सो हेलो एवरीवन, जैसे कि आपने एमपी आर्ट एंड कल्चर की जो मैराथन है उसको देख लिया होगा और बहुत सारे उस पर व्यूज़ भी आ रहे हैं, कमेंट्स भी आ रहे हैं, तो सभी चीज़ों को वहाँ पे नोटिस भी किया जा रहा है कि क्या चीज़ें चाहिए कौन सी नहीं। और उसी के साथ जो है हम लोग आज MP Geography की मैराथन आपके लिए लेके आ गए हैं, जिसमें मध्य प्रदेश में geography से रिलेटेड जो जो प्रीलिम से रिलेटेड फैक्ट्स आपके बन सकते हैं उसको हम लोगों ने यहाँ पर कवर करने की कोशिश की है कि कौन कौन से आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपको प्रीलिम्स में यहाँ से आ सकते हैं। तो ये एक टॉपिक है हमारा geography ऑफ मध्य प्रदेश, और इस मैराथन में हम लोग क्या क्या कवर करने वाले हैं। तो जो geography ऑफ मध्य प्रदेश वाला जो मैराथन है उसमें हम लोग जो टॉपिक्स कवर करने वाले हैं वो मेन टॉपिक कौन कौन से इस मैराथन में, एक सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ एमपी, कि मध्य प्रदेश का जनरल इंट्रोडक्शन, कि मध्य प्रदेश कहाँ है, किससे बॉर्डर शेयर करता है, कितने स्टेट से बॉर्डर शेयर करता है। ये वाला जो एक पोर्शन है कि जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ एमपी वाला जो पोर्शन है हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं। उसके अलावा हम लोग यहाँ पर इसी टॉपिक में एक और चीज़ देखने वाले हैं कि मध्य प्रदेश का रिवर सिस्टम, पूरा का पूरा जो ड्रेनेज सिस्टम है मध्य प्रदेश का, वो इस टॉपिक में हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे। और उसी के साथ जो तीसरी चीज़ यहाँ पर निकल के आ रही है रिवर सिस्टम के अलावा, वो इस टॉपिक में जो हम कवर करने वाले हैं वो है मध्य प्रदेश के मिनरल्स, एमपी के मिनरल्स। उसके अलावा चौथे नंबर पे हम लोग देखेंगे मध्य प्रदेश में जो ट्राइबल ग्रुप है, क्योंकि ट्राइबल्स ही जो है किसका पार्ट है, geography का पार्ट है, तो मध्य प्रदेश के जो सारे ट्राइबल ग्रुप है उसको हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं। पांचवें नंबर पे हम लोग यहाँ पर देखेंगे माउंटेन रेंजेस ऑफ मध्य प्रदेश। क्या देखने वाले हैं, मध्य प्रदेश की माउंटेन रेंजेस। तो यहाँ पर एक और पॉइंट हमको याद रखना है कि माउंटेन रेंजेस ऑफ एमपी वाला जो पोर्शन है वो भी हम यहाँ पर तैयार करने वाले हैं। छठवें नंबर पे हम लोग यहाँ से देखेंगे तो एक और चीज़ क्या निकल के आ रही है छठवें नंबर पे, तो छठवें नंबर पे एक और है नेक्स्ट जो टॉपिक है माउंटेन रेंजेस के अलावा minerals, tribal groups, river system, उसके अलावा ज्योग्राफिकल डिवीजन ऑफ एमपी, एक ओवरव्यू यहाँ पर देखेंगे कि मध्य प्रदेश को ज्योग्राफिकल डिवीजन कैसा है। उसके अलावा हम लोग यहाँ पर एमपी का एक और टॉपिक खत्म कर देंगे, एनर्जी सिनारियो इन एमपी। कौन सा टॉपिक करने वाले, एनर्जी सिनारियो इन एमपी। एक और टॉपिक हम यहीं पर कवर कर देंगे मध्य प्रदेश की डेमोग्राफी, कि एमपी की डेमोग्राफी कैसी है, क्योंकि ह्यूमन geography का पार्ट है कहीं ना कहीं, तो डेमोग्राफी वाला पोर्शन भी यहीं पर हो जाएगा। और इसी के साथ हम यहाँ पर एमपी का जो एनर्जी सिनारियो है उसको भी कवर करेंगे कि मध्य प्रदेश में कौन कैसा है करके आपको एनर्जी सिनारियो दिखता है। मतलब बेसिकली जो जो आपकी वो जो geography वाली यूनिट में जितने भी पार्ट्स दिए हुए हैं कि river system, minerals, tribal group, mountain, geographical geographical part of MP, energy, demography, है ना। और उसके अलावा एक और चीज़ देख लेंगे क्लाइमेट। उसके अलावा एक और जो पार्ट देखेंगे वो देखेंगे क्लाइमेट। और ग्यारहवें नंबर पे देखेंगे हम लोग मध्य प्रदेश की मिट्टी या सॉइल इन एमपी। तो ये इतने पोर्शन है जो हमारे इस टॉपिक में कवर होने वाले हैं। और अगर आप वो उस यूनिट को देखोगे MP Geography जो प्रीलिम्स वाली यूनिट है उसमें आपको सारे के सारे ये वाले जो पोर्शन है मिलने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं आप उसका एक क्विक रिवीजन इसके थ्रू हम करने की कोशिश करेंगे और जितने पॉसिबल फैक्ट्स हो सकते हैं देने की कोशिश करूंगा कि आपके एक रिवीजन बेसिस पे हो जाए। और एक और चीज़ है कि कुछ भी वाहियात जैसे नहीं पढ़ेंगे हम लोग इसमें, जो सीधा सीधा है, जो एग्जाम ओरिएंटेड है, उनको हम लोग कोशिश करेंगे यहाँ कवर करने की। तो सबसे पहले एमपी के जनरल इंट्रोडक्शन की बात करते हैं। तो जनरल इंट्रोडक्शन में आप मेरे पीछे जो एमपी का मैप देख रहे हैं, ये एमपी का बिल्कुल नया मैप है जो आपके पीछे लगा हुआ है।
जैसे कि आप यहाँ से देखोगे मध्य प्रदेश का जो नया मैप है तो आपको यहाँ से दिख रही होगी ये वाला जो पोर्शन है ये गुजरात वाली बॉर्डर वाला दिख रहा होगा, ये राजस्थान वाली बॉर्डर जो लगी हुई है, फिर यहाँ से आपकी जो छत्तीसगढ़ की जो बॉर्डर लगना चालू हो जाती है। तो ये वाले जो कुछ रीजन्स है इनको हम लोग को देखना है, तो ये वाला जो है याद रखिएगा। चलिए <clears throat> है ना, तो यहाँ पर ये वाले पोर्शन में क्या क्या चीज़ें हमको दिख रही है मध्य प्रदेश में। जब हम एमपी की बात करते हैं तो एमपी का सबसे एमपी का सबसे नदर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है जो आपको मध्य प्रदेश दिख रहा है, तो मध्य प्रदेश का सबसे नदर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट और मध्य प्रदेश का सबसे सदर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट। तो एमपी जो इतना बड़ा स्टेट आपको दिख रहा है जिसमें आपको टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट कितने हो गए, अब तीन नए डिस्ट्रिक्ट बने हैं तो टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट कितने हो गए 55। तो एमपी में आज की तारीख में कितने जिले हो चुके हैं, 55 डिस्ट्रिक्ट्स है। और हमारे पास कितने डिवीज़न हो चुके हैं, तो मध्य प्रदेश में 10 डिवीज़न है, मतलब 10 संभाग जो है एमपी में दिखाई देते हैं। बाकी इनकी बात करेंगे। और फिर जब हम देखते हैं कि एमपी कितने स्टेट्स से अपनी बॉर्डर शेयर करता है, तो मध्य प्रदेश पांच स्टेट से अपनी बॉर्डर शेयर करता है। जब हम देखते हैं नॉर्थ में, तो नॉर्थ में अपनी बॉर्डर यूपी और राजस्थान से शेयर करता है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर उत्तर प्रदेश और राजस्थान, इधर आप देखोगे वेस्ट में तो गुजरात, साउथ में आप देखोगे तो महाराष्ट्र, ईस्ट साउथ ईस्ट में देखो छत्तीसगढ़, और इस तरीके से मध्य प्रदेश अलग अलग इन पांच राज्यों से अपनी बॉर्डर शेयर कर रहा है। फिर आपसे एक बहुत बेसिक सा क्वेश्चन पूछता है कि मध्य प्रदेश अपनी स्मॉलेस्ट बॉर्डर किससे शेयर करता है, तो मध्य प्रदेश जो अपनी स्मॉलेस्ट बॉर्डर है, मध्य प्रदेश जो अपनी सबसे छोटी सीमा है, तो एमपी अपनी जो स्मॉलेस्ट बॉर्डर है वो किससे शेयर करता है, राजस्थान गुजरात से शेयर करता है। तो एमपी की स्मॉलेस्ट बॉर्डर किससे लगी हुई है, गुजरात से। लेकिन वो यहीं से आपसे पूछता है कि एमपी की लॉन्गेस्ट बॉर्डर कौन सी है, तो लॉन्गेस्ट जो बॉर्डर है वो राजस्थान से लगी हुई है। एमपी की लॉन्गेस्ट बॉर्डर किससे लगी हुई है, राजस्थान से। लेकिन एमपी की जो लॉन्गेस्ट बॉर्डर है कैसे, डिस्ट्रिक्ट वाइज एमपी की अगर आप देखोगे कि लॉन्गेस्ट बॉर्डर या मध्य प्रदेश के मैक्सिमम डिस्ट्रिक्ट कौन से स्टेट से बॉर्डर शेयर करते हैं, तो मध्य प्रदेश के जो मैक्सिमम डिस्ट्रिक्ट है, मध्य प्रदेश के जो मैक्सिमम डिस्ट्रिक्ट है 14 के अराउंड, वो अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं किसके साथ, उत्तर प्रदेश के साथ। तो मध्य प्रदेश के मैक्सिमम डिस्ट्रिक्ट अगर आपसे पूछे मध्य प्रदेश अपनी सबसे बड़ी सीमा किस राज्य के साथ बनाता है, तो वो है राजस्थान। लेकिन मध्य प्रदेश डिस्ट्रिक्ट वाइज मतलब जिलों के अनुसार अपनी सबसे बड़ी बॉर्डर किससे बनाता है, तो वो है आपका क्या, उत्तर प्रदेश। तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा। और इसी मैप में आपको दो तीन चीज़ें मैं नई भी दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर आपको दिख रहा है छिंदवाड़ा से अलग होकर एक नया जिला बना हुआ है पांडुरना, जो महाराष्ट्र से बॉर्डर शेयर कर रहा है। रीवा से अलग होकर एक नया डिस्ट्रिक्ट बना है मऊगंज, जो आपका यूपी से बॉर्डर शेयर कर रहा है, है ना। और यहीं से आप देखोगे तो एक और नया डिस्ट्रिक्ट बना हुआ है मध्य प्रदेश में, जो आपका कौन सा है, सतना डिस्ट्रिक्ट से अलग होके हुआ है आपका मैहर। तो मैहर तो कैसा है, किसी भी स्टेट से अपनी बॉर्डर शेयर नहीं करता, तो ये भी याद रखिएगा।
कि मैहर जो नया जिला बना है ये किसी से भी अपनी बॉर्डर शेयर नहीं कर रहा है। मऊगंज अपनी बॉर्डर यूपी से कर रहा है, महाराष्ट्र जो पांडुरना है वो अपनी बॉर्डर महाराष्ट्र से शेयर कर रहा है। और फिर एक और चीज़, क्या पांडुरना के अलग होने के बाद क्या छिंदवाड़ा अपनी बॉर्डर शेयर नहीं करता महाराष्ट्र से? तो करता है, छिंदवाड़ा भी अपनी बॉर्डर महाराष्ट्र से शेयर कर रहा है। तो ये भी एक चीज़ अपने को याद रखना है। तो अब जो टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स हो गए हैं जो महाराष्ट्र से बॉर्डर शेयर कर रहे हैं वो कितने हैं? दस जिले हैं जो महाराष्ट्र से बॉर्डर शेयर करते हैं। और एक बहुत खास बात है, मध्य प्रदेश का यह जिला कौन सा? अलीराजपुर। एमपी का अलीराजपुर एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो आप देखोगे गुजरात से ही बॉर्डर शेयर करता है और महाराष्ट्र से ही बॉर्डर शेयर करता है। तो एक क्वेश्चन आता है, एमपी का वह कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जो गुजरात से भी और महाराष्ट्र से ही बॉर्डर शेयर करता है? तो वो अलीराजपुर है। दो हज़ार अठारह के प्री का क्वेश्चन है ये। उसके अलावा आपसे पूछेगा मध्य प्रदेश का वह इकलौता डिस्ट्रिक्ट, सिर्फ एकमात्र डिस्ट्रिक्ट जो अपनी बॉर्डर छत्तीसगढ़ से भी शेयर करता है और महाराष्ट्र से भी शेयर करता है, तो वो कौन सा है? हमारा बालाघाट। और मध्य प्रदेश का वो एकमात्र डिस्ट्रिक्ट जो अपनी बॉर्डर, क्या दो डिस्ट्रिक्ट है ऐसे, जैसे मुरैना और शिवपुरी, कि मुरैना और शिवपुरी को आप देखोगे कि अपनी बॉर्डर किससे, राजस्थान से भी शेयर करते हैं और यूपी से भी शेयर करते हैं। वैसे ही आप देखोगे कि जो शिवपुरी है वो भी अपनी बॉर्डर राजस्थान से भी शेयर कर रहा है और यूपी से भी शेयर करता है। तो ये एक चीज़ अपने को यहाँ से इतनी याद रखना है इन जिलों के बारे में। तो ये आपका एक बेसिक जनरल इंट्रोडक्टरी पार्ट था कि मध्य प्रदेश की सबसे लॉन्गेस्ट बॉर्डर किससे लगी हुई है, राजस्थान से। मध्य प्रदेश की सबसे छोटी बॉर्डर किससे लगी हुई है, आपके गुजरात से। डिस्ट्रिक्ट वाइज सबसे ज़्यादा जिले किससे अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं, तो डिस्ट्रिक्ट वाइज सबसे ज़्यादा जिले उत्तर प्रदेश से बॉर्डर शेयर करते हैं। और फिर हम देखेंगे महाराष्ट्र से पांडुरना बनने के बाद कितने जिले बॉर्डर शेयर कर रहे हैं, तो दस जिले बॉर्डर शेयर कर रहे हैं। और फिर यहीं से हमने एक और चीज़ देखी कि मध्य प्रदेश में तीन नए जिले बने हैं। मऊगंज, मऊगंज किससे अलग करके बनाया गया, रीवा से। सतना किससे अलग कर, करके बनाया गया है, सतना सेपरेट, सतना से सेपरेट किया गया मैहर को, और छिंदवाड़ा से सेपरेट किया गया है पांढुर्ना को। और तहसीलों के पॉइंट ऑफ व्यू से भी मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला इसको कहा जा रहा है, कौन सा आपका जो पांढुर्ना बना हुआ है। तो आप की वो बात की बात है, अभी तो हम इतनी बातें याद रखें। और फिर नेक्स्ट हम यहीं से देखते हैं, तो मैंने आपको तीन चीजें बताई थी अभी इसी मैप में कि एमपी का सबसे नदर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, तो एमपी का सबसे नदर्न मोस्ट पॉइंट जो है मुरैना डिस्ट्रिक्ट है। एमपी का सबसे सदर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा है, तो एमपी में देखो सबसे सदर्न मोस्ट कौन सा डिस्ट्रिक्ट दिख रहा है, एमपी का सबसे सदर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट जो आपको दिखेगा वो कौन सा, बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट दिखेगा। सबसे नदर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा डिस्ट्रिक्ट दिखेगा, मुरैना डिस्ट्रिक्ट दिखेगा। एमपी का सबसे ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट, एमपी का सबसे ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट, तो एमपी का सबसे ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा है, अलीराजपुर डिस्ट्रिक्ट। और एमपी का सबसे जो west, sorry western most point जो है अलीराजपुर डिस्ट्रिक्ट, और एमपी का सबसे ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट, तो एमपी का सबसे ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट जो है आपका सिंगरौली, और एमपी का वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट जो है आपका कौन सा, अलीराजपुर। तो ये भी फैक्ट यहाँ से देख सकते हैं, ये वेस्ट पॉइंट, ये नॉर्थ और ये साउथ, ये चार चीज़ें हमारे पास और निकल के आ गई। तो आपने बोला कि प्रेजेंटली मध्य प्रदेश में टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट कितने हैं, 55, मध्य प्रदेश में टोटल डिवीजन कितने हैं, 10, और मध्य प्रदेश का लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट जो है हमको इस तरीके से दिखाई देता है, 72 डिग्री है ना, 74 डिग्री 9 मिनट ईस्ट और 21 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ से 26 डिग्री 30 डिग्री 30 मिनट नॉर्थ तक। मध्य प्रदेश अपनी बॉर्डर कितने स्टेट के साथ शेयर कर रहा है? मध्य प्रदेश अपनी बॉर्डर 5 स्टेट्स के साथ शेयर कर रहा है, जिससे मैंने आपको बताया कौन कौन सा है। एक तो आपका यूपी हो गया, एक आपका राजस्थान हो गया, एक आपका महाराष्ट्र हो गया, एक आपका गुजरात हो गया और एक आपका छत्तीसगढ़ हो गया। तो मध्य प्रदेश अपनी बॉर्डर 5 राज्यों के साथ शेयर करता है। एमपी का सबसे सदर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट है मुरैना, और मुरैना जिले के बारे में हमने क्या देखा कि मुरैना अपनी बॉर्डर यूपी प्लस राजस्थान से अपनी बॉर्डर शेयर करता है। कौन सा? Morena district. Southern most point है कौन सा? बुरहानपुर। बुरहानपुर किससे अपनी बॉर्डर शेयर कर रहा है? बुरहानपुर अपनी बॉर्डर महाराष्ट्र से शेयर कर रहा है। ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट है कौन सा? सिंगरौली। सिंगरौली अपनी बॉर्डर जो है आप देखोगे छत्तीसगढ़ और यूपी शेयर कर रहा है। और फिर यहीं से आप चले गए तो एक और चीज निकल के आ गई, वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट अलीराजपुर। तो अलीराजपुर में हमने क्या देखा कि जो आपका अलीराजपुर डिस्ट्रिक्ट है वो गुजरात और महाराष्ट्र दोनों से अपनी बॉर्डर शेयर कर रहा है। तो ये आपका कौन सा निकल के आ गया? अलीराजपुर जिला। तो इस तरीके से मध्य प्रदेश का एक बेसिक सा एस्पेक्ट देखा। फिर उसके बाद हम देखते हैं state emblems of MP, basic general introductory part, इसमें ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करेंगे कि मध्य प्रदेश के राजकीय चिन्ह, स्टेट एम्बलम्स इन एमपी। तो मध्य प्रदेश का जो स्टेट एम्बलम है ये आप मेरे सामने देख रहे हो, और स्टेट एम्बलम में आपको पीछे ये जो ग्रीन कलर का दिख रहा है एक पेड़ है, जो कौन सा पेड़ है? Banyan tree. कौन सा ट्री है आपका? बनियान ट्री, बरगद का पेड़ जो है आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और मध्य प्रदेश के एम्बलम में क्या लिखा हुआ है? सत्यमेव जयते। क्या लिखा हुआ है? सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। तो ये भी चीज़ यहाँ से याद रखिएगा। और वीट और जो है पैडी है ना, मतलब धान और चावल, ये दो जो फसलें हैं जो आपको मध्य प्रदेश के इसमें दिखाई देती है। तो याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश के स्टेट एम्बलम में कौन सी फसलें हैं। तो मध्य प्रदेश के स्टेट एम्बलम में दो जो फसल हमें दिखाई देती है, एक है वीट और एक है पैडी, जो हमें यहाँ पर दिखाई देती है। तो ये भी चीज़ याद रखना है। और बीच में जो अशोका पिलर का वो जो था अशोक स्तंभ, वो हमें दिखाई देता है। तो मध्य प्रदेश का स्टेट एम्बलम है। मध्य प्रदेश के स्टेट एम्बलम में कौन सा ट्री है? तो बनियान ट्री है। मध्य प्रदेश के एक और आप चीज़ यहाँ से देखोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि दो जो क्रॉप दिखाई देगी, एक तो आपकी कौन सी वीट और एक तो आपकी राइस। फिर नेक्स्ट यहाँ से चल रहे हैं तो मध्य प्रदेश का जो स्टेट बर्ड है जिसको बोलते हैं दूधराज या शाह बुलबुल है ना, जिसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं पैराडाइज फ्लाई कैचर, इसको एक और नाम से कहा जाता है महारानी और टाइटेनिक। तो ये भी याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश के स्टेट बर्ड को और किन किन नामों से जाना जाता है। तो पैराडाइज फ्लाई कैचर तो हम ये कह रहे हैं दूधराज को, इसके अलावा इसको आपका महारानी और टाइटेनिक के नाम से भी कहते हैं। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा।
ठीक। और ये अपनी बॉडी का कलर एक फिक्स्ड एज के बाद पहुंचने के बाद चेंज कर लेता है। तो ये इसकी एक खास बात है कि एक फिक्स जब एज आती है तो ये जो अपनी बॉडी है उसका कलर धीरे धीरे क्या है, चेंज करने लगता है। तो ये आपके कौन है, पैराडाइज फ्लाई कैचर, शाह बुलबुल। इसके अलावा मध्य प्रदेश का जो स्टेट आप देखोगे एनिमल, तो मध्य प्रदेश का स्टेट एनिमल कभी ऑप्शन ए टाइगर आ जाए तो जल्दीबाजी मत करना, थोड़ा सा शांत रखना कि मध्य प्रदेश का स्टेट एम्बलम कौन सा है, आपका स्वैम्प डियर है। क्या है, स्वैम्प डियर, जिसको हम लोग किस नाम से कहते हैं, जिसको हम लोग बारह सिंघा के नाम से भी कहते हैं। और ये बेसिकली हमें मध्य प्रदेश के एक नेशनल पार्क में मिलता है जिसका नाम है कान्हा नेशनल पार्क। कौन सा national park, Kanha national park. और उसी से मुझे एक और चीज़ याद आई कि हमें एमपी का जो मैराथन है उसमें एक और टॉपिक कवर करना है, forest and national parks in MP. पूरा पूरा जो फॉरेस्ट वाला पार्ट है वो भी हमें इस geography की इसमें कवर करना है, जिसमें मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क, जिसमें मध्य प्रदेश की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जिसमें एमपी के बायोस्फीयर रिजर्व्स और जिसमें एमपी के टाइगर रिजर्व्स। तो ये पूरा पूरा ये वाला पोर्शन भी यहाँ पर कवर होगा, तो इसको भी देख लीजिएगा। तो फिर जैसे हम यहाँ से कर रहे हैं तो मध्य प्रदेश में हमको ये कहाँ मिलता है, बारासिंगा कान्हा नेशनल पार्क में आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा। और ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा कि इसके अलावा ये कहाँ जो स्वैम्पी इलाके वहाँ पर ज़्यादा मिलना पसंद करता है। और यहाँ पर इसका जो है जो साइंटिफिक नेम है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। चलिए आगे चलते हैं। तो state flower of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh का राजकीय पुष्प कौन सा है, तो मध्य प्रदेश का जो राजकीय पुष्प है वो आपको लिली जो है वो दिखाई देगा जो आपके सामने है। फिर नेक्स्ट जो है मध्य प्रदेश का जो स्टेट ट्री है तो वो कौन सा है, बनियान ट्री है, जो मध्य प्रदेश का स्टेट ट्री है, जो आपने एम्बलम में भी देखा होगा बिल्कुल ऐसा ही बना हुआ है। और फिर उसी के बाद आप देखते हो कि state fish, state fish Madhya Pradesh की कैसी है, महाशीर, जिसको हम लोग टोरटोर भी कहते हैं। और साल दो हज़ार दस ग्यारह के आसपास इसको जो है साल दो हज़ार ग्यारह के आसपास इसको स्टेट फिश का स्टेटस दिया गया। किसका, स्टेट फिश का। और महाशीर बेसिकली आपको मध्य प्रदेश में कौन सी नदी में मिलती है, तो महाशीर आपको नर्मदा रिवर में मिलती है। और Mahseer breeding centre, Mahseer breeding centre कहाँ पर है, तो महाशीर ब्रीडिंग सेंटर मध्य प्रदेश में कहाँ पर है, बड़वाह में सिचुएटेड है। कहाँ सिचुएटेड है, बड़वाह। और बड़वाह मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, तो बड़वाह मध्य प्रदेश के खरगोन डिस्ट्रिक्ट में पड़ने वाला है। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा कि जो आपका स्टेट फिश ऑफ मध्य प्रदेश क्या है, महाशीर है। महाशीर ब्रीडिंग सेंटर कहाँ है, बड़वाह में है। चलिए फिर नेक्स्ट जो यहाँ से चल रहा है मध्य प्रदेश का स्टेट स्पोर्ट्स, तो ये आपको जो दिख रहा होगा इमेज आप यहाँ देखोगे तो इसको बोलते हैं हम लोग क्या, मलखंब। मलखंब का मध्य प्रदेश में जो मेन सेंटर है वो क्या है, मलखंब में मध्य प्रदेश का जो मेन सेंटर है वो उज्जैन है। और साल 2013 की बात है, 2013 में एमपी गवर्नमेंट ने क्या किया था, 2013 में एमपी गवर्नमेंट ने मलखंब को स्टेट स्पोर्ट्स डिक्लेयर किया था। क्या किया था, स्टेट स्पोर्ट्स डिक्लेयर किया था। और फिर इसी मलखंब के लिए एमपी गवर्नमेंट एक अवार्ड देती है जिसका नाम है प्रभाष जोशी खेल रत्न। कौन सा अवार्ड दिया जाता है, एमपी जो एमपी गवर्नमेंट जो अवार्ड देती है उसका नाम है प्रभाष जोशी खेल रत्न। तो ये एमपी गवर्नमेंट ने 2013 से स्टार्ट किया था। और इसके जो हमको वो दिखाई देते हैं जो पहले रिसिपेंट थे वो थे अजय वक्तारिया। ये इसके जो पहले रिसिपेंट थे वो थे अजय वक्तारिया, जिनको पहली बार मलखंब जो आपका ये प्रभाष जोशी खेल रत्न मिला था वो किसके मिला था? अजय वक्तारिया को। और जो प्रभाष जोशी जी जो है ये कहाँ के रहने वाले थे? तो प्रभाष जोशी जी जो है ये जर्नलिस्ट थे। प्रभाष जोशी कौन थे? जर्नलिस्ट थे और मध्य प्रदेश के सीहोर डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले थे। सीहोर डिस्ट्रिक्ट में जगह पड़ती है आष्टा, जहाँ से पार्वती रिवर निकलती तो वहाँ के रहने वाले। तो ये आपका क्या निकल के आ गया? मलखम्ब। और एमपी गवर्नमेंट मलखम्ब अकेडमी कहाँ पर बना रही है? तो एमपी गवर्नमेंट जो है वो मलखम्ब अकेडमी कहाँ पर बन रही है? तो मलखम्ब अकेडमी जो है आपकी वो बन रही है कहाँ पर? उज्जैन में। तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा कि मलखम्ब अकेडमी कहाँ पर है? तो मलखम्ब अकेडमी मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? आपका उज्जैन में सिचुएटेड है। तो एक ये भी फैक्ट यहाँ से हमको याद रखना है। रहेगी इतनी बातें याद तो आपका यहाँ से ये निकल के आया। फिर नेक्स्ट चलते हैं state theatre of Madhya Pradesh. Already आपको कल्चर का मैराथन पढ़ा चुका हूँ, बहुत डिटेल में मैंने मार्च के बारे में बताया था कि कार्तिक के मेले के समय गोपाल जी महाराज जिन्होंने मार्च को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया है मालवा में, और इसी मार्च को मध्य प्रदेश का स्टेट फोक थिएटर भी कहते हैं और इसको क्या कहते हैं हम लोग, एक म्यूजिकल ड्रामा भी कहते हैं। तो मार्च बेसिकली, और ये एमपी में कौन से रीजन में होता है? तो मार्च जो है बेसिकली मालवा रीजन में परफॉर्म होता है। कौन से रीजन में? मालवा रीजन में मार्च परफॉर्म होता है। मार्च के इन्वेंटर कौन बताया था? गोपा जी महाराज, जो मालवा रीजन में आपको ये दिखाई देते हैं, जिन्होंने इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट किया। और ये मार्च क्या है? मध्य प्रदेश का स्टेट फोक थिएटर है। नेक्स्ट यहाँ से चल रहे हैं मध्य प्रदेश का स्टेट फोक डांस। तो स्टेट फोक डांस क्या है? राई है। और इस राई को कहाँ परफॉर्म किया जाता है? तो मध्य प्रदेश का जो स्टेट फोक डांस है राई, इसको मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड रीजन में परफॉर्म कर रहा है। कौन से रीजन में? बुंदेलखंड रीजन में। और इसको एक कम्युनिटी परफॉर्म करती है जिसको बोला जाता है बेड़िया कम्युनिटी। और बेड़िया कम्युनिटी की जो महिलाएं इसको परफॉर्म करते हैं उसको कहते हैं बेढ़नी। उसको क्या कहा जाता है? बेढ़नी। तो आप देखोगे उसको बेढ़नी कहा जाता है। ये मध्य प्रदेश के कौन से रीजन में सेलिब्रेट होता है? बुंदेलखंड रीजन में। और इसी राय से मैंने आपको बताया था राम सहाय पांडे, जो राई के एक फेमस जो है डांसर आपको दिखेंगे। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। तो मध्य प्रदेश की स्टेट क्रॉप कौन सी है? तो मध्य प्रदेश की जो स्टेट क्रॉप है वो कौन सी है? आपकी सोयाबीन है। और मध्य प्रदेश को सोया स्टेट के नाम से भी हम लोग कहते हैं, याद रखिएगा। इसी के बाद डिस्ट्रिक्ट अंडर डिविजन्स। अब ये जो टॉपिक है डिविजन्स इन एमपी, मध्य प्रदेश के डिविजन्स के बारे में बताइए। तो मध्य प्रदेश में हमें टोटल जो है कितने डिवीजन दिखते हैं? मध्य प्रदेश में हमें टोटल जो है टेन डिवीजन्स दिखते हैं। कितने? दस डिवीजन। अब जिनको नहीं पता हो कि डिवीजन या संभाग क्या होते हैं उनके लिए स्टेट हेडक्वार्टर और जो आपका डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर होता है, है ना, या स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल जो है डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है, इनके बीच में कोऑर्डिनेशन के लिए क्या बनाए जाते हैं? डिवीजन्स बनाए जाते हैं। इसको हम लोग हिंदी में संभाग कहते हैं। तो हमारे मध्य प्रदेश में हमें कितने डिवीजन दिखते हैं? मध्य प्रदेश में हमारे पास दस संभाग है। और एमपी का जो सबसे लेटेस्ट बना हुआ डिवीजन है वो कौन सा है? वो है आपका शहडोल डिवीजन, जिसको साल दो हज़ार में बनाया गया था। तो इसके बनते के साथ ही एमपी में कितने डिवीज़न हो गए थे, एमपी में जो टोटल नंबर ऑफ डिवीज़न हो गए, हो गए थे वो हो गए थे टोटल कितने, 10। और 2008 में ही एक और चीज़ हुई थी, मध्य प्रदेश का एक डिवीज़न है जिसका नाम है होशंगाबाद डिवीज़न, जो पुराना डिवीज़न था उसका नाम चेंज करके क्या किया गया, नर्मदापुरम किया गया। तो नाम ही चेंज हुआ है बस 2008 में, और इसमें कंफ्यूज मत होना। नर्मदापुरम जिले का नाम 2022 में बदला है और नर्मदापुरम जो संभाग का नाम है वो 2008 में बदला है, तो ये भी याद रखिएगा। और मध्य प्रदेश में फिर वो आपसे क्वेश्चन पूछता है, एमपी का वह कौन सा डिवीज़न है जिसमें सबसे ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट है, तो एमपी का वो डिवीज़न है मध्य प्रदेश का जबलपुर डिवीज़न या जबलपुर संभाग, जिसमें आपको सबसे ज़्यादा ज़िले दिखाई देते हैं। और कौन कौन से ज़िले हैं, वो है आपका जबलपुर, कटनी, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, डिंडोरी, मंडला, है ना, बालाघाट, और अभी एक नया जो बन गया वो क्या है, पांडुरना। तो ये आपका कहाँ चला गया, जबलपुर में चला गया, इंदौर डिवीज़न। अब आपको जैसे किसी को याद नहीं होता कि हम कैसे याद करें, जबलपुर नहीं हो रहा छोड़ दो, हटा दो उसको, इंदौर डिवीज़न याद करने की कोशिश करते हैं। अब कंफ्यूज हो गए कि इंदौर में बड़वानी भी आ रहा, खरगोन भी आ रहा, नीमच, रतलाम भी आना चाहिए। जितने भी आदिवासी क्षेत्र है, ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स है, वो इंदौर डिवीज़न में जाएंगे। और जितने भी मालवी कल्चर के मेन जिले हैं जैसे नीमच, मंदसौर, रतलाम, आगर मालवा, है ना, उज्जैन, ये सब उज्जैन डिवीज़न का पार्ट बनेंगे, देवास। और जो ट्राइबल कल्चर वाले जिले हैं जिसमें आप देखोगे धार, अलीराजपुर, झाबुआ, खरगोन, बड़वानी, है ना, खंडवा, ये सारे डिस्ट्रिक्ट कौन से डिवीज़न का पार्ट बनेंगे, ये सारे डिस्ट्रिक्ट जिस डिवीज़न का पार्ट बनेंगे वो कहलाएगा इंदौर डिवीज़न। तो याद रखिएगा कि ये जो है आपके कौन से आठवें नंबर पे आपको ये इंदौर जिले में आठ जिले दिखेंगे। सबसे पहला तो आपका इंदौर, मैंने बोला आदिवासी जिले, इंदौर संभाग में कैसे आदिवासी डिस्ट्रिक्ट, ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट, तो इंदौर, धार, झाबुआ, अलीराजपुर, बड़वानी, खरगोन, खंडवा, बुरहानपुर। देखा पूरे जो दक्षिण मतलब निमाड़ वाला पोर्शन है वो आपका इंदौर संभाग में चला गया। और जो नॉर्थ में आप देखोगे कौन सा, नॉर्थ में आप देखोगे जो मालवा वाला रीजन है, जैसे आपको नहीं समझ में आ रहा हो तो हम एक बार फिर एक हेल्प ले सकते हैं किसकी, हमारे मैप की। तो आप देखोगे ये रहा इंदौर, और ये जो नीचे वाले पोर्शंस आपको दिख रहा है कौन से, ये जो नीचे वाले पोर्शंस आपको दिख रहे हैं यहाँ पे देखो धार, अलीराजपुर, झाबुआ, बड़वानी, है ना, खरगोन, आपका खंडवा, आपका बुरहानपुर, ये वाले जिले। और यहाँ से आप देखोगे, आप देखो मालवी कल्चर के जिले कौन से, रतलाम, मंदसौर, नीमच, आगर मालवा, शाजापुर, उज्जैन, देवास, तो ये एक अलग बने। तो ये इंदौर में बेसिकली आपको क्या दिख रहा है, इंदौर में आपको ये जो ये नीचे वाले जो जिले आपको दिख रहे हैं ये पूरे पूरे कहाँ चले गए, ये आपके इंदौर डिवीज़न में चले गए। जो बचा वो ऊपर चला गया नॉर्थ में, तो वो कहाँ चला गया, वो आपका उज्जैन डिवीज़न में चला गया। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से थोड़ा सा देख लीजिएगा। और इस कंसेप्ट के साथ हो आपको ये थोड़ा सा याद भी हो जाए। तो ये क्या चला गया आपका, एक चला गया इंदौर डिवीजन और एक और क्या चला गया आपका, अब आता है भोपाल। भोपाल में देखो एक तो भोपाल स्वयं है, अब चार जिले कौन से भोपाल से लगे हुए, जैसे आपको पता है कि मध्य प्रदेश के मैप में भोपाल से लगा हुआ डिस्ट्रिक्ट है सीहोर, भोपाल से बॉर्डर शेयर करता है रायसेन, भोपाल से बॉर्डर शेयर करता है राजगढ़ और भोपाल से बॉर्डर शेयर करता है विदिशा। तो जो बॉर्डर शेयर करने वाले जिले, और क्या मैं सही हूँ तो बिल्कुल भोपाल अपने आप में एक है ना। उसके अलावा आप देखोगे सीहोर, सीहोर की स्पेलिंग करेक्ट कर लीजिएगा, रायसेन, राजगढ़, विदिशा, तो ये सारे जो है भोपाल से बॉर्डर शेयर करते हैं। ग्वालियर में भी यही होगा, है ना। ग्वालियर में जैसे आप देखोगे ये फिर कंफ्यूजिंग वाला पॉइंट, क्योंकि चंबल के जो जिले हैं भिंड, मुरैना, श्योपुर, ये अलग है, ये ग्वालियर संभाग का पार्ट नहीं है, चंबल डिवीजन का पार्ट है। कौन से डिवीजन का? चंबल डिवीजन का। और चंबल डिवीजन का हेडक्वार्टर क्या होगा? चंबल डिवीजन का हेडक्वार्टर होगा मुरैना। पहले 2011 के पहले तक ये हेडक्वार्टर ग्वालियर हुआ करता था, लेकिन अब ये शिफ्ट होके कहाँ हो गया है? तो ये हेडक्वार्टर शिफ्ट होके अब मुरैना चला गया है, तो इसको भी याद रखिएगा। तो यहाँ पे याद रखिएगा चंबल डिवीजन का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुरैना। और इसमें आते हैं श्योपुर, मुरैना और भिंड। तो फिर ग्वालियर डिवीजन में कौन से जिले आते हैं? ग्वालियर डिवीजन में आता है स्वयं ग्वालियर जो डिविजनल हेडक्वार्टर है, ग्वालियर से जस्ट बॉर्डर शेयर करता है दतिया, ग्वालियर से बॉर्डर शेयर करता है शिवपुरी, और शिवपुरी के जस्ट नीचे आपको मिलेंगे गुना और अशोकनगर। शिवपुरी के जस्ट नीचे आपको क्या मिलने वाला है? गुना और अशोकनगर। तो आप देखेंगे कि देखो ग्वालियर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर और दतिया, तो वहीं बॉर्डर शेयर कर रहा है उसके साथ, तो एक ये, और यहीं से आप देखोगे चंबल डिवीजन को देख लो उसके साथ, तो भिंड, मुरैना और श्योपुर जो नॉर्थ में जो बॉर्डर शेयर कर रहा है, जैसे कि आप देखोगे एमपी के मैप में हम इसको फिर देखने की कोशिश करें तो ये जो नॉर्थ में आप देखोगे श्योपुर, मुरैना और भिंड, ये कौन सा चला गया? ये आपका पूरा चला गया चंबल डिवीजन। ये आपका कौन सा चला गया? चंबल डिवीजन। यहाँ पर है ग्वालियर, है या नहीं है? ग्वालियर के बाजू में दतिया, नीचे है शिवपुरी, यहाँ है गुना, यहाँ है अशोकनगर। ये कौन सा चला गया? तो ये आपका चला गया ग्वालियर डिवीजन। आप समझे थोड़ा सा लोकेशन वाइज, तो ये आपका क्या है? चंबल डिवीजन और ग्वालियर डिवीजन। फिर आप जाते हो रीवा, तो रीवा में रीवा रीवा में अभी नए जिले बढ़े हैं, क्योंकि रीवा था, सतना था, सीधी थी, सिंगरौली थी। रीवा अभी जो दो नए जिले बने हैं वो दोनों चले कहाँ कहाँ? रीवा डिवीजन में। तो जो मैहर भी है वो रीवा डिवीजन का पार्ट बन चुका है, मऊगंज भी रीवा में। तो पहले रीवा डिवीजन में चार जिले आते थे, अब रीवा डिवीजन में छह जिले हो गए हैं साल 2023 से। तो ये अपडेट है, इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा कि मैहर और मऊगंज जो नए जिले बने हैं वो कौन से डिवीज़न में ऐड हुए हैं, तो रीवा डिवीज़न में ऐड हुए हैं। तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा कि रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, मैहर और मऊगंज। तो रीवा में कितने? छह जिले। फिर हम आगे आते हैं तो हमारे पास एक और डिवीजन आता है, नर्मदापुरम डिवीजन, है ना। अब नर्मदापुरम डिवीजन यहाँ पर है, नर्मदापुरम। नर्मदापुरम के जस्ट नीचे आप साइड में देखोगे तो हरदा जिला और यहाँ साइड में देखोगे तो बैतूल जिला। तो इन तीनों जिलों को मिला के बनाया जाता है कौन सा डिवीजन? नर्मदापुरम डिवीजन, ठीक है, जिसमें बैतूल, जिसमें आपका नर्मदापुरम और जिसमें आपका हरदा। तो ये तीन जिले मिलके क्या बनते हैं? ये तीन जिले मिलके बनाते हैं नर्मदापुरम डिवीजन। तो इस नर्मदापुरम डिवीजन में कितने जिले आते हैं? तो इस नर्मदापुरम डिवीजन में आता है नर्मदापुरम खुद, हरदा और बैतूल, ठीक। इसमें बैतूल थोड़ा सा अजीब लगेगा क्योंकि देखो हरदा और नर्मदापुरम से तो नर्मदा रिवर ट्रैवल करती है, बैतूल से नर्मदा नहीं बहती। लेकिन बैतूल की लोकेशन ऐसी हो गई कि बैतूल इंदौर से भी दूर पड़ जा रहा था, इधर जबलपुर डिवीजन से भी दूर पड़ जा रहा था, और सबसे ज़्यादा किसके करीब हो रहा था? होशंगाबाद के, नर्मदापुरम के। इसलिए बैतूल को किसमें डाल दिया गया? बैतूल को नर्मदापुरम डिवीजन में डाल दिया गया। तो याद रखिएगा कि नर्मदापुरम, हरदा और बैतूल। और फिर यहीं से आप देखोगे कि मध्य प्रदेश में एक और डिवीजन है शहडोल। अब यहाँ से आप देखोगे कि ये वाला जो पोर्शन था एमपी का, ये वाला जो पोर्शन था, यहाँ पर आप देखोगे रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, मऊगंज और मैहर, ये तो चला गया। अब इस वाले बेल्ट में जबलपुर के जिले तो हमने अलग ही रखना है, जबलपुर याद ही नहीं करना है हमको, हमको यहाँ पर शहडोल डिवीजन जाना है। तो शहडोल डिवीजन में आपका क्या आएगा? शहडोल डिवीजन में आप देखोगे कि शहडोल, उमरिया, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया और अनूपपुर। तो यहाँ आप देख लेना, यहाँ आपका शहडोल, यहाँ आपका उमरिया, यहाँ आपका अनूपपुर। अब यहाँ बचे जितने भी जिले आपको दिखेंगे, जितने भी जिले बचे वो सब अपने आप कहाँ चले गए? जबलपुर डिवीज़न में। तो आपको उसको रटने की ज़रूरत नहीं। अब तुम बोलोगे हमको कैसे पता, वहाँ क्या बचा? मंडला बचा, डिंडोरी बचा, बालाघाट बचा, कटनी बचा, जबलपुर बचा, छिंदवाड़ा बचा, पांडोरना बचा, है ना। ये जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स है, ये सारे के सारे नरसिंहपुर, ये अपने आप कहाँ चले गए? ये जबलपुर डिवीज़न में चले गए। इसलिए आप क्या करो, इधर रीवा डिवीज़न याद कर लो, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, मऊगंज, मैहर। इधर शहडोल डिवीज़न याद कर लो कि उमरिया, शहडोल और आपका जो है अनूपपुर। और फिर जो लास्ट बचा एक और क्या है आपका उज्जैन सागर डिवीजन, बुंदेलखंड बच गया, बुंदेलखंड का कोई डिवीजन निकल के नहीं आया। तो हमारा ये जो बुंदेलखंड वाला पोर्शन है, इसके यहाँ पर कौन कौन से, तो बुंदेलखंड का जो सबसे बड़ा शहर हम लोग देखते हैं वो कौन सा है? सागर है। और सागर को डिविजनल हेडक्वार्टर बनाया गया और सागर डिवीजन में हमें बहुत सारे जिले दिखाई देते हैं। कौन कौन से जो जिले हैं बुंदेलखंड के कोर डिस्ट्रिक्ट आप क्या देखते हो? बुंदेलखंड के कोर डिस्ट्रिक्ट आप देखते हो क्या? आप देखोगे सबसे पहले निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, दमोह, ये जो बुंदेलखंड के कोर जिले हैं, है ना। जैसे कि आप देखोगे सागर, दमोह, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी, तो ये बुंदेलखंड जो जिले जहाँ पर बुंदेली बोली जा रही है, बुंदेलखंड के जो कोर डिस्ट्रिक्ट्स है, ये सारे कहाँ चले गए आपके इस वाले रीजन में। तो मध्य प्रदेश के 10 डिवीज़न है। इसको याद करने का सबसे बेस्ट तरीका, आप एमपी का मैप याद कर लो, लोकेशन देखो, आपको चीज़ें याद हो जाएगी। और आप क्या करो, आप इंदौर के याद कर लो, आप उज्जैन डिवीज़न के छोड़ दो, जो जो बच्चे का उज्जैन डिवीज़न में, साइड में भोपाल डिवीज़न के याद कर लो, इधर आप सिर्फ सत रीवा डिवीज़न याद कर लो, वो शहडोल डिवीजन याद कर लो, जो बचा वो कहाँ जाएगा, जबलपुर डिवीजन, उधर आप बुंदेलखंड याद कर लो, बस खत्म। नर्मदापुरम में तो तीन जिले हैं बस, बैतूल, हरदा, नर्मदापुरम, चंबल में तीन जिले हैं, भिंड, मुरैना, श्योपुर। ग्वालियर में कितने जिले हैं, ग्वालियर, दतिया, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, पांच जिले ग्वालियर में। फिर यहीं से आप आ गए भोपाल, तो भोपाल में ही पांच जिले, भोपाल स्वयं खुद, भोपाल के अलावा आप देखोगे सागर, सीहोर, रायसेन, विदिशा, तो पांच जिले आपके कहाँ दिख रहे हैं, पांच जिले आपको भोपाल डिवीजन में दिख रहे हैं, है ना। आपके इंदौर डिवीजन में कौन कौन से जिले आ रहे हैं, जो दक्षिणी जिले हैं, जो निमाड़ी जिले हैं, वो आपके इंदौर डिवीजन में चले गए, जो ट्राइबल जिले हैं, जो मालवी कल्चर जिले हैं, वो उज्जैन डिवीजन में। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ से हम लोगों ने लगभग इतना कर लिया और ये आपके लिए एक और फिर सेल चल रही है अभी, दिवाली महाधमाका ऑफर केवल 10 से 15 नवंबर 2023 तक, है ना, जिसमें 90% तक ऑफ मिलेगा, प्लस फ्री में टेस्ट सीरीज और 6 माह की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो उत्कर्ष ऐप पे आप जा सकते हो, आखिरी 3 दिन शेष बचे हुए ऐसा बता रहे हैं, तो आप इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा जो आपके ऑफर है, क्योंकि अगर आपको पढ़ना ही है, आपको ऑनलाइन कोर्सेज लेना ही है, तो ऑफर में लो, पैसा ही बचेगा, है ना। ठीक है, चलिए, और फिर बाकी आपकी इच्छा है। चलिए आगे चलते हैं। तो नेक्स्ट जो है हमारा आ रहा है वो कौन सा है, रिवर सिस्टम या ड्रेनेज पैटर्न ऑफ मध्य प्रदेश। बहुत बढ़िया टॉपिक, क्यों? क्योंकि इस टॉपिक की जब बात होती है ड्रेनेज सिस्टम एमपी की, तो मध्य प्रदेश को एक नाम दिया जाता है नदियों का मायका। क्या कहा जाता है? ब्राइडल होम ऑफ रिवर्स। और bridal home of rivers Madhya Pradesh को क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर अनेक नदियाँ एमपी में निकलती है और दूसरे स्टेट्स तक ट्रैवल करके चली आती है, इसलिए इसको ब्राइडल होम ऑफ रिवर्स कहा जाता है। और इसी के साथ आपके लिए कि हमारे पास एग्जाम में यहाँ से क्या आने वाला है, देखो जनरल इंट्रोडक्शन में तो हमने देख लिया, कहीं पूछ ले वहाँ से कुछ, लेकिन यहाँ पर अपने पास एग्जाम में कौन सा टॉपिक आने वाला है रिवर सिस्टम ऑफ एमपी में, तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि देखो वो क्या पूछता है प्रीलिम्स में। वो सिंपल सा पूछता है रिवर का ओरिजिन पॉइंट। क्या पूछेगा यहाँ से, जो नए नए वो लोग हैं जिन्होंने आज तक कहीं प्रीलिम्स नहीं दिया उनके लिए कि वो सबसे पहले क्या पूछेगा, ओरिजिन पॉइंट। उसके अलावा वो क्या पूछता है, रिवर की लेंथ, कि उस रिवर की टोटल लेंथ कितनी है। उसके अलावा जो नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे कवर करता है वो करता है रिवर की ट्रिब्यूटरीज। क्या कवर करेगा, ट्रिब्यूटरीज अलग अलग रिवर की। और उसी के साथ वो यहाँ पर क्या कवर करने की कोशिश करता है, क्या उस रिवर के ऊपर कोई डैम्स बने हुए हैं, क्या उस रिवर के ऊपर कोई प्रोजेक्ट्स बने हुए हैं। और उसी के साथ वो यहाँ से पूछता है अदर नेम, नदी, कई नदियों के अलग अलग नाम है, है ना, तो उन नदियों के, जैसे उसने पूछ दिया प्रालोक्या कौन सी नदी को कहते हैं, तो शिप्रा रिवर का नाम प्रालोक्या है, तो ऐसे अलग अलग नाम। तो ये कुछ चीज़ें जो है हमको यहाँ पर याद रखना है। और अगर किसी नदी से रिलेटेड कोई ऑर्गेनाइजेशन है, कोई एनजीओ है, या उससे रिलेटेड कोई एजिटेशन हुआ, कोई मूवमेंट हुआ, तो उसकी भी हम लोगों को यहाँ से बात करनी है। तो ये इतनी चीज़ें जो है। और एक और फैक्ट यहाँ से कि वो नदी के ऊपर कोई डैम बना हुआ है तो वो कौन से स्टेट्स का जॉइंट प्रोजेक्ट है, तो एक ये चीज़ भी यहाँ से वो पूछता है। तो ये जो मैंने आपको बातें बताई ना, ये प्रीलिम्स की बेसिक सी एक बात है। और एक और फैक्ट याद आ गया, माउथ, है ना, कि रिवर का माउथ कहाँ है, वह रिवर किसको ज्वाइन करती है जाके। बस प्री में अगर आपने रिवर के इतने डायमेंशन कवर कर लिए तो आपका लगभग काम हो जाएगा। मतलब ये चीज़ मैंने इसलिए बताई कि आपको पता होना चाहिए कि हमको इस टॉपिक में क्या-क्या ध्यान देना है। जब आप खुद भी अपने लेवल पे पढ़ोगे कि origin, length, tributaries, dams, other name, organisation, joint project और माउथ, ठीक रहेगी बात है। चलिए तो इसको याद करते हैं और यहाँ से हम चालू करते हैं रिवर सिस्टम ऑफ एमपी। और रिवर सिस्टम ऑफ एमपी में सबसे पहले मध्य प्रदेश की जो सबसे पहली रिवर है नर्मदा, उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले नर्मदा को मैं तीन डायमेंशन में तोड़ के पढ़ाना चाहूँगा आपको कि हम पढ़ते हैं नर्मदा की geography, नर्मदा की geography के बाद हम पढ़ेंगे क्या, नर्मदा की इकोनॉमिकल डायमेंशन और उसके बाद रिलीजियस डायमेंशन। तो जैसे हम देखते हैं कि आपको मध्य प्रदेश में एक यहाँ पर माउंटेन रेंज दिखाई देगी जिसको बोलते हैं हम लोग सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस। और इसी सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस में आपको एक पहाड़ दिखाई देता है जिसको क्या कहा जाता है, मैकल हिल्स में अमरकंटक। क्या पहाड़ दिखाई दे रहा है, मैकल हिल्स में अमरकंटक। और इसी अमरकंटक से फिर एक रिवर है जो निकल के ट्रैवल करना चालू करती है, जो ऐसे अलग अलग स्टेट्स में बहते हुए ट्रैवल करते हुए करते हुए करते हुए ऐसे चली जाती है। और जब वो अपना ट्रैवल करते हुए जा रही है तो वो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको अरेबियन सी है, वहाँ पर उसको ज्वाइन करेगी। किसको ज्वाइन करेगी, यहाँ पर आपको जो है अरेबियन सी है या गल्फ ऑफ कैम्बे भी कहते हैं हम लोग, अरेबियन सी, या उसको हम लोग वहाँ पर कहेंगे कि अरेबियन सी में जो गल्फ ऑफ कैम्बे है वहाँ पर ये इसको ज्वाइन करती है, किसको, अरेबियन सी को। तो ये इसका माउथ है। और जब ये रिवर जब ट्रैवल कर रही है और इस रिवर का जो नाम है वो क्या नाम है, नर्मदा रिवर। तो जब नर्मदा जी यहाँ पर ट्रैवल करती है तो नर्मदा ट्रैवल करते हुए कुछ अलग अलग स्टेट्स को भी जाती है, जिसमें जब पूरा एमपी का ट्रैवल कर लेगी यहाँ तक नर्मदा, तो नर्मदा जी जब यहाँ तक एमपी का ट्रैवल करेगी तो एमपी के बाद एंटर करेगी कहाँ पर, महाराष्ट्र में। और महाराष्ट्र में ट्रैवल करने के बाद एंटर करेगी कहाँ पर, गुजरात में। तो इस तरीके का ट्रैवल आपको दिखता है। और यहाँ तक जो आप पोर्शन देखोगे तो यहाँ तक का जो पोर्शन है ये ट्रैवल कहाँ दिखेगा, ये आपको मध्य प्रदेश में दिखाई देगा नर्मदा रिवर का। और जब ये ट्रैवल करते हुए नर्मदा रिवर जा रही है तो इसकी जो अपन लेंथ देखेंगे, है ना, इनकी जो अपन लोग लेंथ देखेंगे तो आपको नर्मदा की जो लेंथ है वो सिर्फ मध्य प्रदेश में कितनी दिखाई देती है, तो नर्मदा रिवर की जो लेंथ आपको मध्य प्रदेश में दिखाई दे रही है वो कितनी दिखाई दे रही है आपकी 1077 किलोमीटर। कितनी, 1077 किलोमीटर। और फिर जब आप देखोगे कि नर्मदा की जब आप ओवरऑल लेंथ देखते हो, कितनी ओवरऑल लेंथ देखते हो अपने ओरिजिन से लेके अपने माउथ तक, तो ओरिजिन से लेके माउथ तक नर्मदा की जो लेंथ दिखाई देती है वो कितनी दिखाई देती है, 1312 किलोमीटर्स। कितनी दिखाई देती है, 1312 किलोमीटर्स जो है आपको दिखाई देगी।
तो ये नर्मदा की टोटल लेंथ है। जब आप एमपी में ट्रैवल करती है नर्मदा, तो नर्मदा की एमपी में लेंथ कितनी दिख रही है, 1077 किलोमीटर। और नर्मदा जब एमपी, महाराष्ट्र, गुजरात से होते हुए अपने माउथ तक, मतलब जहां वो समुद्र से मिल रही है वहां तक ट्रैवल कर रही है, तो नर्मदा की लेंथ आपको क्या दिखाई दी, तो वो आपके सामने वहां पर आपको दिख रही है। चलिए, तो वो भी याद रखिएगा। फिर जैसे यहाँ से हमने देखा कि और कौन कौन सी चीज़ है, तो ये हम लोग इसको कौन सा नाम दे रहे हैं, मैकल हिल्स, मैकल हिल्स, और जगह का नाम है क्या, अमरकंटक, मैकल हिल्स, और जगह का नाम है क्या, अमरकंटक। एक तो ये सारी चीज़ें। और जब हम नर्मदा की geography में देखते हैं तो नर्मदा जो निकल के ट्रैवल करना चालू करती है, तो ट्रैवल करते करते नर्मदा अलग अलग जगहों पर पहुंचती है, तो वो कुछ अपने रास्ते में वाटरफॉल बनाती है। क्योंकि देखो आप ट्रैवल किस तरीके देखोगे, वेस्टवर्ड ट्रैवल है। कैसा ट्रैवल है, वेस्टवर्ड ट्रैवल है। और आप यहाँ से देखोगे तो नॉर्थ में आपको एक माउंटेन रेंज दिखाई देगी जिसका नाम क्या है, सतपुड़ा, जिसका नाम क्या है, सतपुड़ा। और साउथ में आपको एक माउंटेन रेंज दिखाई देगी जिसका नाम क्या है, विंध्याचल, जिसका नाम क्या है, विंध्याचल। तो ऊपर आपको नॉर्थ में दिखेगा सतपुड़ा, साउथ में आपको दिखेगा विंध्याचल, और इन्हीं के बीच में क्या है, एक रिफ्ट वैली है, एक पतली सी एक दरार है। तो उस रिफ्ट वैली से जो रिवर ट्रैवल करना बहती है उसको हम लोग कौन सी रिवर कहते हैं, उसको हम लोग नर्मदा रिवर के नाम से कहते हैं। किस रिवर के नाम से कहते हैं, उसको हम लोग नर्मदा रिवर के नाम से कहते हैं, याद रखिएगा। और फिर जैसे आप देखोगे कि नर्मदा अपने रास्ते में बहुत सारे लैंडफॉर्म्स बनाती है, बहुत सारे, तो उसी लैंडफॉर्म में यहाँ पर जब वो निकल के बहना चालू करती है वेस्टवर्ड, तो यहाँ पर आप देखोगे एक जगह है अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट। कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट। तो अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में नर्मदा कुछ वाटरफॉल बनाती है, जिसमें एक वाटरफॉल है कौन सा, कपिल धारा, एक वाटरफॉल है आपका शंभू धारा, और एक और वाटरफॉल है जिसका नाम है दुग्ध धारा। और ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपको दिख रहा है, ये तीनों वाटरफॉल जो आपके बन रहे हैं मध्य प्रदेश के अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में बन रहे हैं। और फिर इसी के बाद जो है आपकी नर्मदा रिवर है वो ट्रैवल कर जाती है कौन से डिस्ट्रिक्ट में, जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में। कौन से डिस्ट्रिक्ट में ट्रैवल कर गई, जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में। और जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में जब ट्रैवल करती है तो जबलपुर डिस्ट्रिक्ट नर्मदा एक और वाटरफॉल बनाती है जिसको हम लोग कहते हैं धुआंधार, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, धुआंधार वाटरफॉल, जिसकी हाइट हमें 18 मीटर के आसपास दिखाई देती है। और ये जो धुआंधार वाटरफॉल है आपको कहाँ पड़ेगा, तो ये धुआंधार वाटरफॉल जो है आपको भेड़ा घाट में पड़ने वाला है। तो भेड़ा घाट कहाँ पर है, Jabalpur. Bheda Ghat is famous for marble rocks, Bandar Kudni and Chausath Yogini temple. Bheda Ghat किन किन चीज़ों के लिए फेमस है, तो भेड़ा घाट जो है बंदर कुदनी के लिए फेमस है, मार्बल रॉक्स के लिए फेमस है और चौसठ योगिनी टेम्पल के लिए फेमस है। फिर वही कि चौसठ योगिनी टेम्पल जो भेड़ा घाट पे वो किसने बनाया, तो भेड़ा घाट वाला जो चौसठ योगिनी टेम्पल है वो कलचुरी पीरियड में बना हुआ था, ठीक है। तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा। फिर नर्मदा ट्रैवल करते करते यहाँ से और आगे निकल जाती है। तो और नर्मदा एक और चीज़ यहाँ भेड़ा घाट में एक और चीज़ क्या करती है, नर्मदा यहाँ बनाती है गॉर्ज। तो भेड़ा घाट गॉर्ज नर्मदा कहाँ बनाती है, तो भेड़ा घाट गॉर्ज कहाँ बनाती है, भेड़ा घाट गॉर्ज नर्मदा जबलपुर डिस्ट्रिक्ट बनाती है। क्या होता है गॉर्ज कि जब रिवर ट्रैवल करती है और जो बेस में हार्ड रॉक है, बेस में कैसी है, हार्ड रॉक है, तो बेस में तो प्रेशर लगा रही है, तो धीरे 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 वो उसने खोखला कर दिया, बेस को गहराई बनाती जा रही है, है ना, और उसमें उतनी हार्डनेस भी कम होती चलेगी समय के साथ। लेकिन साइड में भी हार्ड रॉक है तो उसको इतना वो इरोड नहीं कर पाई, क्योंकि प्रेशर साइड में कम लगेगा, बेस पे ज़्यादा लगेगा। तो क्या होगा कि वो जो वैली है वो कैसी हो जाएगी, ऐसी नैरो सी हो जाएगी और गहराई बहुत हो जाएगी। और ये ऐसा ही हमें दिखता है भेड़ाघाट के आसपास की नर्मदा की जो चौड़ाई है बहुत कम है लेकिन गहरी बहुत ज़्यादा है, तो उसको बोलते हैं भेड़ाघाट गॉर्ज। तो ये नर्मदा का एक और फीचर है जो हमको याद रखना है। और इसी के साथ फिर नर्मदा ट्रैवल करते करते कहाँ चली आती है, नर्मदा ट्रैवल करते करते आपका मंडला, डिंडोरी, जबलपुर, ये वाले जो जिले ट्रैवल करने के बाद एंटर करेगी नरसिंहपुर, नरसिंहपुर के बाद चली आएगी आपका रायसेन, नर्मदापुरम, यहाँ से बहते हुए चली आएगी आपका देवास। और देवास में जैसी पहुंचेगी, देवास और हरदा डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर में, तो देवास और हरदा डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर के पास आपको दिखता है नर्मदा नाभि स्थल। क्या दिखाई देगा? नर्मदा नाभि स्थल। अब यह नर्मदा नाभि स्थल क्या है? ऐसा बताया जाता है कि नर्मदा नदी को एक जीवित नदी माना गया है, तो नर्मदा की जो नाभि है वो यहाँ पर बनी हुई है नर्मदा नदी के बीचों बीच में। और ये जो स्थान है ये देवास और हरदा डिस्ट्रिक्ट के बीचों बीच में आता है, क्योंकि नर्मदा ट्रैवल करती है, नर्मदा एक तरफ देवास जिला एक तरफ हरदा डिस्ट्रिक्ट है। तो ये नर्मदा नाभि स्थल आपका कहाँ, आप इसको हरदा भी आ गया तो कोई गलत नहीं है, देवास भी आ गया तो कोई गलत गलत नहीं है, लेकिन नेमावर देवास कहते हैं, तो याद रखिएगा। तो नर्मदा नाभि स्थल ये हरदा और देवास डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर पे दिखता है। हरदा और कौन से डिस्ट्रिक्ट के? देवास डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर पे दिखता है, तो इसको भी थोड़ा सा यहाँ से याद रखिएगा। फिर नर्मदा ट्रैवल करते करते चलेगी कहाँ? खंडवा, और खंडवा से ट्रैवल करते हुए चलेगी कहाँ? खरगोन। और फिर हम देखते हैं कि खरगोन में नर्मदा के ऊपर हमें एक और वाटर, खंडवा में हमें एक वाटरफॉल दिखता है जिसका नाम है मानधार वाटरफॉल। तो नर्मदा एक और वाटरफॉल बनाती है जिसका नाम क्या है? मानधार। और ये मानधार वाटरफॉल हमें कौन से डिस्ट्रिक्ट में दिख रहा है? तो मानधार वाटरफॉल मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में दिख रहा है। और उसी के साथ नर्मदा ट्रैवल करते हुए कहाँ आ गई? खरगोन डिस्ट्रिक्ट। और खरगोन डिस्ट्रिक्ट में हमें नर्मदा का एक वाटरफॉल दिखता है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है सहस्त्रधारा। कौन सा धारा? सहस्त्रधारा वाटरफॉल। तो ये जो सहस्त्रधारा वाटरफॉल है मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? तो सहस्त्रधारा वाटरफॉल मध्य प्रदेश के खरगोन डिस्ट्रिक्ट में आपको दिख रहा है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? खरगोन डिस्ट्रिक्ट में आपको जो है सहस्त्रधारा वाटरफॉल दिखने वाला है। और इसी सहस्त्रधारा वाटरफॉल के बारे में अगर आपको मैं एक और बात बताऊं तो यहाँ पर नर्मदा सौ से ज़्यादा धाराओं में बढ़ती है और फिर बहना चालू करती है करती है, इसलिए इसको क्या बोला गया? इसलिए इसको बोला गया सहस्त्रधारा। तो रहेगी इतनी बातें याद कि सहस्त्रधारा वाटरफॉल आपको कहाँ दिख रहा है? सहस्त्रधारा वाटरफॉल आपको खरगोन में दिख रहा है। खरगोन के रास्ते आपका बड़वानी वगैरह अलीराजपुर के रास्ते बहते हुए कहाँ एंटर कर देगी? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र से चली आएगी गुजरात। और गुजरात में फिर नर्मदा जब अरेबियन सी को ज्वाइन करेगी गल्फ ऑफ कैम्बे पे, तो नर्मदा वहां पर क्या बनाती है, नर्मदा यहाँ पर बनाएगी क्या, एस्चुरी। नर्मदा यहाँ पर क्या बनाएगी, नर्मदा यहाँ पर बनाएगी एस्चुरी। अब यहाँ पर एक और चीज़ की एस्चुरी क्या होती है, जब river hard hard rock surface से बहती है, कैसी रॉक सरफेस से, हार्ड रॉक सरफेस से बहती है, तो वहाँ पर रिवर क्या करती है, रिवर्स वहाँ पे एस्चुरी बनाती है, क्योंकि रिवर के पास डिपॉजिट्स बहुत कम होते हैं, अपने माउथ पे सेडिमेंट्स बहुत कम होते हैं, तो वहाँ पर उसका फ्लो किसी भी तरीके से ऑब्स्ट्रक्ट नहीं होता, वो सीधे जाके करेगी और मिल जाएगी जो आपका सी है उससे। लेकिन अगर उसके माउथ पे डिपॉजिट ज़्यादा होंगे तो मिल नहीं पाएगी, वो डेल्टा बनाएगी, वो अलग अलग स्ट्रीम्स में, डिस्ट्रीब्यूटरीज में टूटना चालू हो जाएगी। लेकिन नर्मदा के साथ ऐसा नहीं है, उसके कोई डिपॉजिट्स उतने नहीं हैं, तो सीधा जाके समुद्र से मिलती है, तो उसको क्या बोलते हैं, एस्चुरी कहते हैं। लेकिन एक और चीज़ है, अभी नर्मदा की geography कंप्लीट नहीं हुई। जैसे कि हमने बोला कि नर्मदा कहाँ ट्रैवल कर रही है, नर्मदा रिफ्ट वैली में ट्रैवल कर रही है, है ना, एक तो ये भी चीज़ है। और नर्मदा के पास इतना पानी आता कहाँ से है, ये जो नर्मदा रिवर है उसके पास इतना पानी आता कहाँ से, ये भी तो चीज़ है। हर रिवर जानी जाती है अपनी किसकी वजह से, हर रिवर जानी जाती है अपनी ट्रिब्यूटरीज की वजह से। और नर्मदा के बेसिन में जो इतना पानी है वो इसलिए है क्योंकि नर्मदा की पास अपनी बहुत सी ट्रिब्यूटरीज है, और जो टोटल नंबर ऑफ ट्रिब्यूटरीज है जो हमको नर्मदा रिवर की दिखाई देती है, तो नर्मदा रिवर की जो टोटल नंबर ऑफ ट्रिब्यूटरीज है वो कितनी है, they are mainly 41 tributaries of river Narmada. कितनी ट्रिब्यूटरीज है नर्मदा की, जो टोटल नंबर ऑफ ट्रिब्यूटरीज है 41 है, जिसमें नर्मदा की जो सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है वो कौन सी, तवा। तवा रिवर के बारे में जब हम बात करेंगे, Tawa river originates from Chhindwara district, Chhindwara और बैतूल के रास्ते ट्रेवल करते हुए नर्मदापुरम में एक जगह पड़ती है बांद्रा भान, वहां पर वो नर्मदा को ज्वाइन करती है। तो नर्मदा की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी कौन सी, तवा। तवा के अलावा तवा, शेर, शक्कर, हिरण, हथनी, कोलार, गंजाल, बारना, लोहार, मान, मटियारी, दूधी, है ना, ऐसे करके जो आपका अलग अलग ट्रिब्यूटरी दिखाई देगी। तो मध्य प्रदेश हमको कम से कम ये 8-10 ट्रिब्यूटरी तो याद होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इन नदियों के ऊपर अलग अलग डैम भी बने हुए। तो नर्मदा की एक जो सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है वो हमने कौन सी देखी, नर्मदा की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है। वैसे तो टोटल नंबर ऑफ ट्रिब्यूटरीज कितनी है, नर्मदा की टोटल नंबर ऑफ ट्रिब्यूटरीज है 41। और नर्मदा की पहली ट्रिब्यूटरी आप कौन सी देखोगे जो सबसे बड़ी है, तवा। उसके अलावा आप देखोगे शेर, उसके अलावा आप देखोगे शक्कर, तवा, शेर, शक्कर, हिरण, हथनी, कोलार, गंजाल, बारना। बारना डैम मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो बारना डैम मध्य प्रदेश में रायसेन नदी, रायसेन में बना हुआ है। कोलार डैम मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? सीहोर में है। तो सवा, शेर, शक्कर, हिरण, हथनी, कोलार, गंजाल, बारना, लोहार, फिर एक और दसवें नंबर पे मान, फिर ग्यारहवें नंबर पे आप देखोगे मटियारी। तवा, शेर, शक्कर, हिरण, हथनी, कोलार, गंजाल, बारना, लोहार, मान, मटियारी। और एक और आप देखोगे ट्वेल्थ नंबर पे, तो ट्वेल्थ नंबर पे आपको यहाँ से दिख जाएगी क्या, दूधी। ट्वेल्थ नंबर पे आपको क्या दिख जाएगी, ट्वेल्थ नंबर पे जो आपको रिवर दिखने वाली है उसका नाम क्या है, दूधी रिवर। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखना है, ठीक रहेगी बात याद। तो ये आपकी क्या है, नर्मदा की कुछ ट्रिब्यूटरी हो गई, तवा, शेर, शक्कर, हिरण, हथनी, कोलार, गंजाल, बारना, लोहार, मान, मटियारी, दूधी। अब देखो तवा तो सबसे बड़ी हो गई, अब तुमको जैसे याद नहीं हो रही है तो शेर और शक्कर नरसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट में शेर और शक्कर रिवर नर्मदा को ज्वाइन करते हैं। तवा नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में ज्वाइन करता है। कोलार रिवर सीहोर की बॉर्डर के आसपास नर्मदा को ज्वाइन करती है। कोलार रिवर के ऊपर सीहोर में एक डैम भी बना हुआ है, कोलार डैम लावाखेड़ी में, ठीक। मटियारी नदी के ऊपर एक डैम बना हुआ है मंडला में, तो मटियारी डैम कहाँ पर है, मंडला में, यही पूछ चुकी है पीएससी। आपका जो है गंजाल रिवर, गंजाल रिवर बैतूल से निकल के आती है, बैतूल और हरदा के बीच में बॉर्डर्स बनाती है, फिर आपके हरदा डिस्ट्रिक्ट में नर्मदा को ज्वाइन करती है। बारना रिवर रायसेन से बहते हुए आती है, बारना डैम मध्य प्रदेश में कहाँ पर है, रायसेन में, और फिर ये रायसेन और होशंगाबाद की बॉर्डर पे आपको नर्मदा को ज्वाइन करती है, ठीक। लोहार रिवर भी जो आपको उसी क्षेत्र में बहती हुई दिखाई देगी। हथनी रिवर की अगर आप बात कर रहे हो तो हथनी जो है झाबुआ के रास्ते बहते हुए फिर आपका अलीराजपुर जाती है और ज्वाइन करती है किसको, नर्मदा को। इसके अलावा आप देखोगे ग्यारहवें नंबर पर आपको एक और नदी दिखेगी जिसका नाम क्या है आपका, चोरल। तो चोरल नदी कहाँ पर, इंदौर से बहते हुए जाती है और फिर बड़वा के आसपास ज्वाइन करती है किसको, नर्मदा को। और चोरल इरीगेशन प्रोजेक्ट कहाँ पर है, तो या चोरल डैम कहाँ पर है, तो चोरल डैम आपका कहाँ पर है, चोरल डैम बना हुआ है इंदौर डिस्ट्रिक्ट में। तो यहाँ पर लगभग हमने geography का भी इतना पोर्शन देखा, लेकिन अभी भी बहुत सारी चीज़ें बची हुई है जो किससे एसोसिएटेड है, नर्मा नर्मदा के कुछ अलग अलग नामों से। तो नर्मदा जी के जो कुछ अलग नाम है वो इस प्रकार से है। हाँ जी, तो इसी के बाद हम लोगों को यहाँ से इतना तो कर लिया, नर्मदा की बेसिक geography हमारी हो गई। बस एक चीज़ थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गई कि ऊपर आपको कौन से दिखाई देंगे, ऊपर आपको विंध्याचल दिखाई देंगे, विंध्याचल जो है आपको ऊपर दिखाई देंगे, और नीचे जो है बेसिकली सतपुड़ा, जो सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस है वो आपका साउथ में है। तो बस ये एक चीज़ है। बाकी इसके अलावा नर्मदा रिवर को कुछ अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। तो नर्मदा रिवर को किन किन अदर नेम से जाना जाता है, तो एक हम देखते हैं अदर नेम्स, अदर नेम्स। तो नर्मदा नदी के और कौन कौन से नाम है, जैसे कि हम नर्मदा रिवर के जब अलग अलग नामों की बात करते हैं तो नर्मदा नदी के जो मुख्य नाम हमको दिखते हैं, सबसे पहले तो नर्मदा को एक नाम से जाना जाता है, वो है नेमोडोज। नेमोडोज इसलिए क्योंकि एक पगला भारत आया था जिसका नाम था टॉलमी, और टॉलमी ने भारत की कई सारी नदियों के नाम बिगाड़े थे। तो उन्होंने जब नर्मदा को लिखा तो उसने नर्मदा को क्या लिखा, उसने नर्मदा को लिख दिया नेमोडोस। तो नर्मदा का नाम नेमोडोस कहाँ से आया, नर्मदा को जो नाम नेमोडोस है वो किसके, टॉलमी ने जो है नाम है नर्मदा को ये दिया है। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। उसके अलावा हम देखते हैं तो नर्मदा का हमको एक और नाम दिखता है, वो कौन सा नाम है, शिवपुत्री। कौन सा नाम दिखता है हमें नर्मदा का, जो एक और नाम नर्मदा रिवर का दिखने वाला है, शिवपुत्री। और शिवपुत्री जो है बेसिकली कहाँ, पुराणों के अकॉर्डिंग नर्मदा को शिवपुत्री कहा गया है। ऐसी एक मान्यता है कि जो नर्मदा रिवर है वो शिव जी से प्रकट हुई है, इसलिए उसको शिवपुत्री कहा जाता है और पुराणों में भी इनको शिवपुत्री के नाम से पुकारा गया है। और शिव पुराण के अकॉर्डिंग जो है, जो आपकी नर्मदा रिवर है, इनको नर्मदा की, नर्मदा को शिव की बेटी माना गया है। उसके अलावा जो एक और चीज़ हम देखते हैं इसी रिवर के बारे में, तो नर्मदा का जो एक और नाम हमको दिखता है वो दिखता है कौन सा, रेवा। नर्मदा का एक और नाम कौन सा दिखता है, रेवा। इसके अलावा नर्मदा का जो हमको एक और नाम दिखता है वो कौन सा दिखता है, मक्रवाहिनी। नर्मदा को और किस नाम से जाना जाता है, तो नर्मदा रिवर को मक्रवाहिनी के नाम से जाना जाता है। और इसी के अलावा आप देखोगे नर्मदा रिवर किस माउंटेन रेंजेस से निकलती है, तो नर्मदा रिवर जो है आपके अमरकंटक और मैकल हिल से निकलती है, तो इसलिए इसे कहा जाता है मैकल पर्वत की बेटी, मतलब मैकल सुता। तो नर्मदा के हमें कुछ अदर नेम भी दिखते हैं, जिसे मैकल सुता, नेमोडोस, शिवपुत्री, रेवा और मक्रवाहिनी, इसलिए क्योंकि नर्मदा जी आपने देखी होगी मगरमच्छ के ऊपर बैठी हुई रहती है, इसलिए जो है मक्रवाहिनी के नाम से भी कहा गया है। और इसी के अलावा आप देखोगे तो नर्मदा को एक और नाम दिया गया है, नर्मदा रिवर को लाइफ लाइन ऑफ एमपी। किस नाम से आना जाता है, लाइफ लाइन ऑफ एमपी के नाम से आना जाता है। और एक और एक कहा जाता है रिवर ऑफ प्लेजर। क्या कहा जाता है, रिवर ऑफ प्लेजर के नाम से भी कहा जाता है। तो ये जो रिवर ऑफ प्लेजर है ये भी याद रखिएगा, आनंद की नदी। तो ये आपका जो है नर्मदा के कुछ अलग अलग नाम जो हमको याद रखना है। लेकिन एक और चीज आपको यहाँ से याद रखना है, जब हमने आपको बताया कि नर्मदा नदी के जो अलग अलग नाम है, तो मैंने उसमें आपको एक नाम बताया कि नर्मदा को क्या नाम दिया गया है, नर्मदा नदी को नाम दिया गया है शिवपुत्री। और नर्मदा का ये स्टेटस इतना बड़ा है कि ऐसा बताते हैं कि नर्मदा के अंदर जो भी पत्थर मिलेगा तो नर्मदा का कण कण शिव है, ऐसा नर्मदा नदी को वरदान है। तो ये भी चीज़ यहाँ से याद रखिएगा। इसलिए नर्मदा में जो पत्थर मिलते हैं उसे नर्मदेश्वर शिवलिंग के रूप में स्थापित किया जाता है। तो ये भी एक चीज़ है। लेकिन नर्मदा को हमने एक और नाम दिया है नर्मदा रिवर को, वो कौन सा है अपना लाइफ लाइन ऑफ मध्य प्रदेश। और life line of Madhya Pradesh Narmada को क्यों कहा जाता है, तो इसकी भी अपने आप में एक स्टोरी है। वो स्टोरी क्या है उसके लिए हमें बहुत पीछे जाना पड़ेगा 1947 के अराउंड, कि जब इंडिया का इंडिपेंडेंस हुआ था उसके बाद हमारे यहाँ सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम था, सबसे बड़ा जो चैलेंज था वो ये था कि हमारे यहाँ इरिगेशन की प्रॉब्लम थी, हमारे यहाँ फूड ग्रेन की प्रॉब्लम थी। तो उस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व किया जा सकता था, तो उसके लिए ये था कि मल्टीपर्पस रिवर वैली प्रोजेक्ट बनाएंगे या नदियों के ऊपर डैम्स बनाए जाएंगे। फाइनली नर्मदा के ऊपर ही पूरा वो हुआ और उसके बाद निकल के आए नर्मदा के ऊपर सौ से ज़्यादा डैम बनाए जा सकते हैं पूरे रिवर बेसिन में। और जैसी ये बात निकली तो स्टेट्स के बीच में नर्मदा के पानी को लेके नर्मदा विवाद चालू हो गया। और यहीं से जब विवाद चालू हुआ तो एक बैकग्राउंड निकल के आया। आप देखोगे कि नर्मदा जो है, नर्मदा के पानी को बंटवारे को लेके स्टेट्स के बीच में क्या होगी, लड़ाई छिड़ गई कि कौन नर्मदा का पानी कितना यूटिलाइज करेगा। और फिर सरकार ने इसमें इंटरवेन किया। और जब आप नर्मदा के रिवर वैली प्रोजेक्ट्स का बैकग्राउंड देखते हो, नर्मदा के रिवर वैली प्रोजेक्ट्स का जब आप बैकग्राउंड देखते हो तो आपको एक चीज़ दिखाई देगी। सबसे पहली जो चीज़ है यहाँ से कि जो नर्मदा रिवर है, उसमें जो पानी को लेके बंटवारा जो विवाद हो रहा था कि कौन कितना पानी यूज करेगा, तो उसके लिए एक बॉडी बनाई गई जिसका नाम था एन डब्ल्यू डी टी, जिसका फुल फॉर्म था नर्मदा वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल। क्या नाम था? फुल फॉर्म था नर्मदा वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल। तो क्या बना? नर्मदा वाटर डिस्प्यूट जो आपका ट्राइब्यूनल है वो बनता है। और ये कौन से ईयर में बना है? तो नर्मदा वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल जो है 1969 में बना है। और जिसके चेयरमैन जो थे वो कौन थे? जस्टिस वी रामास्वामी। तो इसके चेयरमैन कौन थे? इसके चेयरमैन थे जस्टिस वी रामास्वामी। और इसको क्या काम दिया गया था? इस ट्राइब्यूनल को काम दिया गया था कि आपको नर्मदा के पानी को शेयर करना है कितने राज्यों में। वो राज्य थे मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, लेकिन एक राज्य जहां से नर्मदा नहीं बहती वो है राजस्थान। तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान। और जैसे कि आप देखोगे कि राजस्थान से एमपी नर्मदा नहीं बहती तो एक और चीज निकल के आएगी, Narmada travels through three state. लेकिन नर्मदा का जो पानी है वो कितने राज्यों में बटा हुआ है? नर्मदा का पानी चार राज्यों में बंटता है। तो ये भी चीज याद रखिएगा, क्योंकि राजस्थान का ऐसा कहना पड़ा कि हमारे यहाँ जो बारिश होती है छोटे छोटे नदी नालों के माध्यम से कहाँ जाती है, वो नर्मदा में जाता है, इसलिए नर्मदा के पानी पे हमारा भी जो राइट है वो रहेगा, इसलिए जो पानी है वो इन चार राज्यों में डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो ये भी चीज याद रखिएगा। और फाइनली इस ट्राइब्यूनल को 10 साल लग गए अपनी रिकमेंडेशन देने के लिए, क्योंकि नर्मदा के बेसिन में अब कितना पानी है इसको पता भी तो लगाना पड़ेगा। तो इस ट्राइब्यूनल को जो बात निकल के आई, इस ट्राइब्यूनल की रिकमेंडेशन कौन सी ईयर में आई? इस ट्राइब्यूनल की रिकमेंडेशन आई 1979 में इसकी रिकमेंडेशन आई। उसमें बोला गया नर्मदा में जो टोटल वाटर है वो कितना है, 28 मिलियन एकड़ फीट। नर्मदा जी में कितना पानी है? 28 मिलियन एकड़ फीट जो है नर्मदा का जो टोटल वाटर है वो हमको दिखाई देता है। तो ये नर्मदा का जो टोटल वाटर है इसमें जो सबसे ज़्यादा पानी किसको मिलेगा, तो इसमें जो 18 MAF, कितना 18 MAF जो वाटर था वो किसको दिया गया, वो मध्य प्रदेश को दिया गया। तो एमपी को कितना पानी मिला था, 18 MAF पानी मिला था। टोटल वाटर कितना था, 28 मिलियन एकड़ फीट जो इसमें वाटर था। और मध्य प्रदेश को कितना पानी दिया गया, 18 मिलियन एकड़ फीट। और इसी ट्राइब्यूनल की रिकमेंडेशन में एक और रिकमेंडेशन थी कि एक और नई बॉडी बनेगी जिसका नाम क्या होगा, नर्मदा कंट्रोल अथॉरिटी। क्योंकि क्या राज्य ये चीज मानेंगे और मानेंगे भी तो इसका प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन कैसे होगा जो हमने रिकमेंडेशन दी है। तो इन रिकमेंडेशन को लागू करने के लिए क्या बोला गया, एक नया ट्राइब्यूनल बना, ये नई एक बॉडी बनी जिसका नाम था नर्मदा कंट्रोल अथॉरिटी। बॉडी का नाम क्या था, नर्मदा कंट्रोल अथॉरिटी, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होगा, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव होगा कि जो नर्मदा वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल ने जो अपने अवार्ड्स दिए हैं उसको प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट करवाना। तो इस नर्मदा कंट्रोल अथॉरिटी का जो हेडक्वार्टर है, इस नर्मदा कंट्रोल अथॉरिटी का जो हेडक्वार्टर कहाँ बना, इसका हेडक्वार्टर विजयनगर इंदौर में सिचुएटेड है। और इसको किस ईयर में सेटअप किया गया, तो इसको 1980 में सेटअप किया गया। कब सेटअप किया गया था, 1980 में इसको सेटअप किया गया था। फिर इसी के बाद आप देखोगे तो एक और चीज निकल के आ रही है कि ये जो नर्मदा का पानी बटा इन चार राज्यों के बीच में, तो मध्य प्रदेश को सबसे ज्यादा पानी मिला, लेकिन मध्य प्रदेश को इसी के साथ एक और चीज मिली कि सरदार सरोवर डैम से जो बिजली बनेगी उसका 57% पोर्शन एमपी को मिलेगा। कितना? सरदार सरोवर डैम, सरदार सरोवर डैम से जो वाटर, जो आपकी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी उसका 57% किसको दिया जाएगा? मध्य प्रदेश को दिया जाएगा। और नेशनल जो नर्मदा कंट्रोल अथॉरिटी है, जो आपकी नर्मदा कंट्रोल अथॉरिटी है, ये आपकी नर्मदा कंट्रोल अथॉरिटी बनाई गई, जो क्या करेगी, ट्राइब्यूनल्स के जो रिकमेंडेशंस है उनको लागू करने का काम करेगी। और फिर बाद में नर्मदा के ऊपर डैम बनना चालू हुए, और जैसे ही नर्मदा के ऊपर डैम बनना चालू हुए तो एक विवाद और आना चालू हुआ, क्योंकि अब देखो अब तो पानी बढ़ चुका है, अब नर्मदा के ऊपर डैम बनना चालू होंगे, तो अब नर्मदा के ऊपर जब डैम बनना चालू हुए तो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स बनना चालू हुए, और फिर एक विवाद की स्थिति बनी कि जो लोगों को डिस्प्लेस किया जा रहा है, है ना, तो उनको कहाँ पर रखा जाएगा, उनको किस तरीके से उनका रिहेबिलिटेशन किया जाएगा। तो फाइनली 1985 में एक और नई बॉडी बनती है जिसका नाम है नर्मदा वैली डेवलपमेंट अथॉरिटी, और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था to shoulder the responsibility of human resettlement and rehabilitation. इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? To shoulder the responsibility of human, to shoulder the rehabilitation of human in Narmada valley projects. तो ठीक, तो इसको भी याद रखिएगा। तो ये आपका क्या निकल के आया, नर्मदा वैली डेवलपमेंट अथॉरिटी। तो एक ये भी चीज यहां से याद रखिएगा, क्या, नर्मदा वैली डेवलपमेंट अथॉरिटी। तो Narmada valley development authority setup हुई है कब? 1985, it was set up in the year 1985। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? To shoulder the responsibility of human resettlement and rehabilitation. ठीक, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ बना? इसका हेडक्वार्टर बना भोपाल। और ये कौन से ईयर में सेटअप किया गया? तो ये सेटअप की गई कब? 1985 में। और इसी 1985 में अब एक और चीज देखोगे कि नर्मदा के ऊपर जब डैम बन रहे थे तो एक और एनजीओ बनता है 1985 में। तो 1985 में आपको एक और एनजीओ दिखता है, और उस एनजीओ की बेसिक डिमांड क्या थी? उस एनजीओ का ऐसा कहना था, 1985 में एक एनजीओ बना जिसको बोला गया नर्मदा बचाओ आंदोलन। उसका नाम क्या था? नर्मदा बचाओ आंदोलन। नर्मदा बचाओ आंदोलन का ये कहना था कि जो लोगों को आप डिस्प्लेस कर रहे हो उनका प्रॉपर प्रॉपर रिहेबिलिटेशन होना चाहिए। और उनका उनका एक और कहना था कि ये जो लोगों को डिस्प्लेस किया जा रहा है ज़मीन के बदले ज़मीन दी जाए। और इनका कहना था कि नर्मदा को भी बचाना, इतने बड़े बड़े डैम्स नर्मदा नदी पर नहीं बनाए जाने चाहिए, छोटे डैम्स बना दीजिए, इससे क्या होगा, नर्मदा की इकोलॉजी भी प्रभावित हो रही है, ऐसा उनका कहना था। तो नर्मदा बचाओ आंदोलन एक एनजीओ के रूप में फॉर्म किया गया। और इसके पायनियर कौन थे? तो इसके पायनियर थे मेधा पाटकर और बाबा आमटे। कौन थे? मेधा पाटकर और बाबा आमटे। तो ये इसके बेसिक जो आपको दिखेंगे पायनियर थे इसके नर्मदा बचाओ आंदोलन के। तो ये आपका एक और चीज यहाँ से निकल के आ गया कि आपका ये बेसिक सा क्या है, ये है निकल के आया आपका बैकग्राउंड कि नर्मदा वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल बना पहले 1969 में, जिसने मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान के बीच नर्मदा के पानी को डिस्ट्रीब्यूट करने की बात की गई। और इसके अकॉर्डिंग ये बोला गया, इस ट्राइब्यूनल को 10 साल लग गए। 1979 में इस ट्राइब्यूनल ने अपनी रिकमेंडेशन दी और उसमें बोला कि नर्मदा में जो टोटल वाटर है वो 28 मिलियन एकड़ फीट है और जिसमें से 18 एमएफ मतलब सबसे ज्यादा पानी किसको दिया जाएगा, मध्य प्रदेश को दिया जाएगा। और इसी के साथ इसने बोला कि सरदार सरोवर डैम में जितनी बिजली बनेगी उसका 57% भी एमपी को मिलेगा। और फिर यहीं से एक और चीज बोली गई कि 1980 में एक नई बॉडी बनेगी जिसका नाम क्या होगा, नर्मदा कंट्रोल अथॉरिटी। उसका नाम क्या होगा, नर्मदा कंट्रोल अथॉरिटी, जिसका हेडक्वार्टर क्या होगा, इंदौर। और फिर 1985 में एक और बॉडी बनेगी जिसका नाम है नर्मदा वैली डेवलपमेंट अथॉरिटी, जो 1985 में बनेगी और जिसका हेडक्वार्टर आपका कहाँ है, जिसका हेडक्वार्टर आपको भोपाल में दिखता है। और इसी 1985 में बना नर्मदा बचाओ आंदोलन। क्या बना है, नर्मदा बचाओ आंदोलन 1985, जिसके पायनियर है मेधा पाटकर और बाबा आमटे। कौन है, मेधा पाटकर और बाबा आमटे जो है इसके मेन पायनियर हमको यहाँ से दिखाई देते हैं। तो ये इतनी चीजें आपकी यहाँ से निकल के आ चुकी है, ठीक रहेगी इतनी बातें। तो इसको भी थोड़ा सा आप यहाँ से याद रख लीजिएगा। तो ये आपका क्या निकल के आ गया, नर्मदा का बेसिक सा बैकग्राउंड। और जब ये सब चीजें क्लियर हो गई, ये इश्यूज पूरे सॉल्व हो गए, नर्मदा पे डैम्स बनना चालू हुए और नर्मदा में अलग अलग जगह पर डैम्स बनना चालू हुए। तो हम लोग नर्मदा, पहले मैं आपको बता दूं कौन कौन से तीन जो सबसे बड़े डैम नर्मदा के ऊपर बने हुए हैं। एक डैम तो बना हुआ है कौन सा, बरगी डैम। कौन सा डैम, बरगी डैम। ये कहाँ पर है, बरगी डैम आपको मध्य प्रदेश के जबलपुर में दिखाई देगा। दूसरा डैम आप देखोगे पुनासा डैम। पुनासा डैम आपको कहाँ बना हुआ है, तो पुनासा डैम जो है ये मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखाई देगा। फिर एक और बना हुआ है कौन सा, तीसरा डैम ओमकारेश्वर डैम। कौन सा, ओमकारेश्वर। तो ये जो ओमकारेश्वर डैम है ये आपको कहाँ दिखाई देगा, ओमकारेश्वर डैम भी, ये भी मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है। और चौथे नंबर पे आप देखोगे महेश्वर डैम। कौन सा डैम, महेश्वर डैम। तो महेश्वर डैम आपको मिलेगा मध्य प्रदेश के खरगोन डिस्ट्रिक्ट में। और अब चारों इन डैमों को हम थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। और इसी वजह से तो नर्मदा को लाइफलाइन ऑफ एमपी कहते हैं। तो क्यों कहते हैं समझते हैं। नर्मदा नदी के ऊपर जो पहला डैम प्रपोज हुआ उसको बोला गया कौन सा डैम, बरगी डैम। और ये जो बरगी डैम है इसकी लोकेशन हमें मध्य प्रदेश में कहाँ दिखती है, तो बरगी डैम की जो लोकेशन है वो मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में दिखाई देती है, इसकी लोकेशन मध्य प्रदेश के जबलपुर में दिखाई देती है। आपको मैंने बताया था कि नर्मदा की एक ट्रिब्यूटरी है बरगी, तो बरगी और नर्मदा के कॉन्फ्लुएंस पॉइंट पे इसको बनाया गया है। और ये जो डैम है ये आपका 1988 में बनके कंप्लीट हो गया था। ये कब कंप्लीट हो गया था, इसको 1988 में बना के कंप्लीट कर दिया गया था। और जब ये बना था तो ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा डैम के रूप में बन के आया था। और इसी के साथ अब यहाँ से देखोगे कि इस डैम का एक और दूसरा नाम है, तो इसको एक अदर नेम के साथ भी जाना जाता है। तो इसका दूसरा नाम क्या है, रानी अवंतीबाई लोधी सागर प्रोजेक्ट। तो इसका एक और नाम क्या है, रानी अवंतीबाई लोधी, रानी अवंती Bai Lodhi Sagar project. Rani Avanti Bai Lodhi Sagar project क्यों? क्योंकि 1857 के रिवोल्ट में रानी अवंतीबाई लोधी जबलपुर वाले इलाके से लड़ी थी, रामगढ़ से, तो इसलिए इनकी याद में इस डैम का नाम क्या गया, रानी अवंतीबाई लोधी सागर प्रोजेक्ट। और इस डैम की हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी कितनी है, इस डैम की जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी है, तो ये जो इसकी कैपेसिटी आपको दिखाई देती है तो 90 मेगावाट के आसपास जो बिजली जनरेट करता है, कितना, 90 मेगावाट के आसपास हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। 90 मेगावाट के पास क्या कर रहा है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहा है। तो आपका एक डैम ये कौन सा निकल के आ गया नर्मदा के ऊपर, तो एक डैम आपका निकल के आया कौन सा डैम, बरगी डैम, तो इसको याद रखिएगा। फिर जब बरगी डैम चला गया तो जो हमें अगला डैम दिखता है नर्मदा के ऊपर वो कौन सा है, वो दिखा आपको अगला डैम जो है जिसका नाम क्या है, पुनासा डैम, जिसका नाम क्या है सेकेंड नंबर पे, उस डैम का आपको नाम दिख रहा है, उसका नाम दिख रहा है आपको क्या, पुनासा। अब जब हम पुनासा डैम की बात करते हैं तो इसका एक और नाम है, या इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में अगर आपको बताऊं, बात थी 1984 की, और 1984 में श्रीमती इंदिरा गांधी, श्रीमती इंदिरा गांधी जो थी कहाँ आई थी, श्रीमती इंदिरा गांधी आई थी खंडवा, और उन्होंने इस डैम का शिलान्यास किया था। तो इसकी लोकेशन आपको कहाँ पर दिखती है, इसकी जो लोकेशन आपको मध्य प्रदेश में कहाँ पर दिखेगी, इसकी लोकेशन है मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखेगा। कौन सी नदी के ऊपर बन रहा है, तो नर्मदा नदी के ऊपर बन रहा है। और इसका फाउंडेशन स्टोन कब रखा गया था, तो इसका फाउंडेशन स्टोन जो है 1984 में श्रीमती इंदिरा गांधी ने रखा था। लेकिन यहाँ से जाने के बाद इंदिरा गांधी जी की डेथ हो जाती है, उनका तो असासिनेशन हो जाता है। तो उसके बाद हम देखते हैं कि एमपी गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि पुनासा डैम का जो न्यू नेम होगा, इसको जो नए नाम से जाना जाएगा। तो पुनासा डैम को जो नया नाम दिया गया उसका नाम क्या था, इंदिरा सागर। तो इसको नया नाम क्या दिया गया, इसको नया नाम दिया गया इंदिरा सागर डैम। तो इसको नए नाम जो है इंदिरा सागर डैम के नाम से पुकारा जाने लगा। और इसी के साथ आप यहाँ से देखोगे कि जो पुनासा डैम है ये जो है आपका बन के कब कंप्लीट हो गया, तो एक डैम कंप्लीट हुआ था 2006, 2007 में जो है आपका ये पुनासा डैम जो है बन के कंप्लीट हो गया था। और इससे बेसिकली जो है आप देखते हो कि पूरा जो इरिगेशन फैसिलिटी है निमाड़ रीजन में, निमाड़ इसका जो बेनिफिशियरी डिस्ट्रिक्ट है, जो इसका बेनिफिशियरी है, तो इसका बेनिफिशियरी आपको कौन दिख रहा है, इसका बेनिफिशियरी जो आपको दिखेगा वो दिखेगा कौन सा, निमाड़ जो रीजन है बेसिकली खंडवा डिस्ट्रिक्ट इसका बेनिफिशियरी है। और यहाँ पर हम देखते हैं खंडवा डिस्ट्रिक्ट में 2.5 लाख हेक्टेयर से ज़्यादा लैंड को ये इरिगेट करता है। और यहाँ से हम देखते हैं कि कितनी इसकी पावर जनरेशन कैपेसिटी है, तो इसकी जो पावर जनरेशन कैपेसिटी है ये आपका 1000 मेगावाट के आसपास हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। और जब ये डैम बना तो बहुत सारे छोटे मोटे गाँव डूबे और यहीं पर एक समाधि भी डूब गई जो बड़ी इंपॉर्टेंट समाधि थी, समाधि ऑफ संत सिंगाजी। किसकी समाधि डूब गई? समाधि of Sant Singaji submerged in Indira Sagar dam. Samadhi of Sant Singaji, samadhi of Sant Singaji Submerged in, submerged in Indira Sagar dam. तो इंदिरा सागर डैम में वो समाधि सबमर्ज हो गई संत सिंगा जी की। और फिर यहीं से आप एक और फैक्ट इसी डैम के बारे में जो देखते हो जो आपको बड़ा काम का लगता है वो क्या है कि इस डैम में जब ये डैम बन रहा था तो बहुत ज़्यादा इसका विरोध हो रहा था, क्योंकि इस डैम में एक बहुत बड़ा जो है हरसूद टाउन भी डूब गया। कौन सा? Harsud town submerged due to this project. Harsud town submerge due to this project, क्योंकि हरसूद एक बड़ी तहसील थी, कौन से डिस्ट्रिक्ट की? खंडवा डिस्ट्रिक्ट की, जो वो इसमें सबमर्ज हो गई। और इसी के साथ हम लोग यहाँ से देखते हैं कि इसी डैम के अगेंस्ट में इंदिरा बेसिकली नर्मदा बचाओ आंदोलन इसी डैम की जब डीओपी आई थी उसके अगेंस्ट में हुआ था। तो ये भी फैक्ट हमको यहाँ से याद रखना है। तो मध्य प्रदेश का एक बड़ा डैम है जिसका नाम है इंदिरा सागर डैम, जिसको हम पुनासा डैम और नर्मदा सागर के नाम से भी जानते हैं। मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में संत सिंगा जी की समाधि जो इसमें सबमर्ज हो गई है, एक हज़ार मेगावाट के आसपास हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। और इसी डैम के बारे में एक और खास बात हमको जो याद रखना है कि इसी डैम में क्या बहुत सारे गांव डूबे तो बहुत सारे मछुआरों ने अपना गांव खाली नहीं किया और फिर उनको बेसिक मूलभूत सुविधाएं देने के लिए एमपी गवर्नमेंट ने क्या जलदीप स्कीम लॉन्च की। कौन सी स्कीम लॉन्च की? जलदीप स्कीम। तो जलदीप स्कीम कौन से डैम से लॉन्च की गई? तो जलदीप स्कीम जो है पुनासा डैम से लॉन्च की गई। 2011 एमपीपीएससी प्री का पूछा हुआ क्वेश्चन है। कौन से ईयर में स्कीम आई थी? 2007 में आई थी और 2009 में इसको लागू कर दिया गया था। और इस जलदीप स्कीम के जो बेनिफिशियरी थे, इस जलदीप स्कीम के जो बेनिफिशियरी आपको दिखाई देते हैं वो आपके कौन है? बेसिकली जो फिशरमैन है वो आपको इसके बेनिफिशियरी दिखाई देंगे। तो ये आपकी कौन सी स्कीम है? ये आपकी एक स्कीम आ गई, कौन सी? जलदीप योजना। कौन सी योजना? जलदीप स्कीम। और ये कौन सी नदी के ऊपर बने हुए सब डैम? तो ये आपके नर्मदा रिवर के ऊपर। फिर आप देखोगे तो नर्मदा के ऊपर जो तीसरा बड़ा डैम आपको दिखाई दे रहा है, नर्मदा के ऊपर जो तीसरा बड़ा डैम आपको दिखाई दे रहा है उसका क्या नाम है? उसका नाम है आपका ओमकारेश्वर डैम। उसका क्या नाम है? उसका नाम है ओमकारेश्वर डैम। अब ये ओमकारेश्वर डैम मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो ओमकारेश्वर डैम जो है मध्य प्रदेश में, इसकी लोकेशन आपको जो दिखेगी मध्य प्रदेश में, इसकी लोकेशन जो है ओमकारेश्वर डैम की वो खंडवा डिस्ट्रिक्ट में दिखेगी। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? खंडवा डिस्ट्रिक्ट में आपकी इसकी लोकेशन आपको दिखेगी ओमकारेश्वर डैम की। और इसी के साथ हम यहाँ से देखते हैं कि ये जो है ओमकारेश्वर डैम ये इंदिरा सागर डैम से 28 किलोमीटर जो है नीचे बना हुआ है, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। और हम लोग जब इसकी बात करते हैं तो ये जो ओमकारेश्वर डैम है ये कितने लैंड को इरिगेट करता है? तो 1.57 लाख हेक्टेयर ऑफ लैंड को इरिगेट करता है। कितना? 1.57 लाख हेक्टेयर ऑफ लैंड को इरिगेट करता है। और इसकी जो पावर जनरेशन कैपेसिटी है, बेसिकली जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है जनरेट करता है, तो 520 मेगावाट के आसपास, 520 मेगावाट के आसपास हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा। और इसी के साथ एक और फैक्ट याद रखिएगा कि Omkareshwar floating park, Omkareshwar solar floating park भी इसी डैम में बन रहा है। तो ओमकारेश्वर Solar floating plant, solar floating plant कहां पर या कौन से डैम में बन रहा है? तो ओमकारेश्वर स्लोट या सोलार फ्लोटिंग प्लांट जो कितने मेगावाट का है, 600 मेगावाट का है। तो वो आपके कौन से डैम में, तो वो आपको दिख रहा है कौन से डैम में, तो वो आपको दिखेगा इंदिरा, ये आपके ओमकारेश्वर डैम में। तो एक फैक्ट यहाँ से ये और निकल के आपको आ गया। और उसी के बाद जो हम देख रहे हैं नर्मदा के ऊपर जो चौथा डैम बन रहा है, नर्मदा के ऊपर वो चौथा डैम कौन सा बन रहा है, जो मध्य प्रदेश का एक बड़ा डैम है, तो उसको हम कौन सा डैम बोलते हैं? नर्मदा के ऊपर जो चौथा बड़ा डैम बन रहा है उसका नाम है महेश्वर डैम। उसका नाम क्या है? उसका नाम है उस चौथे डैम का, वो है महेश्वर डैम। महेश्वर डैम मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में बन रहा है? तो महेश्वर डैम मध्य प्रदेश के खरगोन डिस्ट्रिक्ट में बन रहा है। महेश्वर डैम एमपी में कहाँ पर बन रहा है? तो महेश्वर डैम मध्य प्रदेश के खरगोन डिस्ट्रिक्ट में बन रहा है। और इस महेश्वर डैम के बारे में अगर मैं आपको एक बात बताऊं तो पहले इसको एक एस कुमार ग्रुप करके एक कंपनी बना रही थी। कौन सी? एस कुमार ग्रुप करके एक कंपनी बना रही, बाद में लेकिन कुछ विवादों के चलते कैंसिल कर दिया गया। और इस डैम में जब पानी भराएगा, इस डैम में जब पानी आएगा, तो इस डैम में जब पानी आएगा तो एक समाधि डूबेगी, पेशवा बाजीराव की समाधि। किसकी समाधि डूबेगी? पेशवा बाजीराव की समाधि जो है इसमें सबमर्ज हो जाएगी बाजीराव वन की, क्योंकि पेशवा बाजीराव की समाधि नर्मदा नदी के बैंक्स में है। कहाँ पर? रावरखेड़ी विलेज। कौन सी विलेज? रावरखेड़ी विलेज में ये सिचुएटेड है। तो इसको भी थोड़ा सा यहाँ से हमको याद रखना है। रहेगी इतनी बातें याद। तो ये आपका यहाँ से इतनी चीज़ें निकल के आ गई। ये आपके तीन डैम जो बड़े बड़े डैम मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी के ऊपर बने हुए। इसके अलावा नर्मदा के बेसिन में आपको बहुत सारे डैम दिखेंगे और नर्मदा के बेसिन में जो आपको बड़े बड़े डैम्स दिखते हैं उनके नाम क्या है, ये इतना समझ में आ गया। और एक और चीज़ मैं अगर आपको बताऊं, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा डैम कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का सबसे लार्जेस्ट डैम भी कौन सा है? इंदिरा सागर डैम है वाटर कैपेसिटी के हिसाब से। तो ये लार्जेस्ट डैम ऑफ एमपी भी है, एमपी में इससे बड़ा डैम नहीं है वाटर कैपेसिटी के हिसाब से। तो वो आपका पुनासा डैम है, जिसको हम किस नाम से जानते हैं? जिसको हम लोग इंदिरा सागर के नाम से भी जानते हैं। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रहेगा। तो ये आपके हम नर्मदा के तीन डैम हो गए। और फिर जब हम देखते हैं कि नर्मदा की ओवरऑल जितने भी डैम्स नर्मदा नदी के ऊपर बने हुए हैं उनकी हम ओवरऑल कैपेसिटी देखते हैं तो नर्मदा पूरे एमपी में 17 लाख हेक्टेयर ऑफ लैंड को इरिगेट करती है। कितनी? 17 लाख हेक्टेयर ऑफ लैंड को इरिगेट करेगी। उसी के साथ हम देखते हैं कि नर्मदा जो है 17 लाख हेक्टेयर ऑफ लैंड को इरिगेट करने के साथ साथ नर्मदा क्या करती है? नर्मदा मध्य प्रदेश में 2400 मेगावाट के आसपास हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है। 2400 मेगावाट के पास अराउंड हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रही है। और उसी के अलावा आप यहां से देखोगे कि नर्मदा जो है मध्य प्रदेश में 4 करोड़ लोगों को पीने का पानी दे रही है। कितने? 4 करोड़ लोगों को ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी प्रोवाइड करवा रही है। और इसीलिए नर्मदा को क्या कहा जाता है? इसीलिए नर्मदा को मध्य प्रदेश की लाइफ लाइन ऑफ एमपी भी कहा जाता है। और एक तो नर्मदा को माता का दर्जा है, तो रिलीजियस इंपॉर्टेंस भी नर्मदा रिवर का दिखता है। तो इतनी चीज़ें हमको याद रखना है। ये आपके नर्मदा रिवर बेसिन के मेन मेन प्रोजेक्ट्स और डैम्स निकल के आ गए। इसके अलावा जो नेक्स्ट चीज़ यहाँ से देखते हैं तो वो जो डैम्स वगैरह बने हुए नर्मदा की लेफ्ट बैंक और राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज भी आप देख लीजिए। अगर आपको किसी को ये भी पढ़ने का शौक हो तो उसके लिए स्पेशली ये लेके आ गए कि आप देख लेना। बाकी तो हमने नर्मदा की ट्रिब्यूटरीज पूरी अभी याद कर ही चुके हैं। उसके अलावा नर्मदा की इतनी ट्रिब्यूटरीज है जो एडिशनल आपको कभी जब वो वाली याद हो जाए मेन मेन, उसके बाद आप इन ट्रिब्यूटरीज को भी देख सकते हो। फिर जैसे कि हम अगला जा रहे हैं तो कुछ अदर फैक्ट्स भी है जो प्रीलिम से नर्मदा के रिलेटेड है। जैसे कि आप सभी को पता होगा, जैसे पीछे आप मेरे देख रहे हो कि नर्मदा जी की एक फोटो दिख रही है जिसमें नर्मदा जी मगरमच्छ के ऊपर बैठी हुई है और इसलिए नर्मदा जी को मकर वाहिनी के नाम से कहा जाता है। किस नाम से कहा जाता है? नर्मदा जी को मकर वाहिनी के नाम से कहा जाता है। और इसी के साथ आप एक और चीज देखोगे कि ये जो नर्मदा जी की जो फोटो है तो यहाँ पर हमारे मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी को बहुत ही पवित्र माना गया है। तो इसकी सफाई के लिए नर्मदा सेवा यात्रा एमपी गवर्नमेंट ने 2016 में स्टार्ट की थी। क्या? नर्मदा सेवा यात्रा 2016 में एमपी गवर्नमेंट ने स्टार्ट की थी, जिसका मेन मोटिव क्या था? नर्मदा का प्यूरिफिकेशन। फाइनली ये यात्रा 2017 में कंप्लीट हुई अमरकंटक में, और वहां पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आते और फिर वो उसी के साथ 2017 में एक मिशन चालू करते हैं जिसको बोलते हैं नर्मदा सेवा मिशन 2017। तो 2017 में नर्मदा सेवा मिशन स्टार्ट होता है। तो ये दो फैक्ट भी याद रखिएगा। इसके अलावा नर्मदा के किनारे आपको बहुत सारे आइलैंड्स भी दिखते हैं। जैसे जब आप खंडवा डिस्ट्रिक्ट जाते हो तो खंडवा डिस्ट्रिक्ट में आपको मानधाता आइलैंड दिखता है, आपको खंडवा डिस्ट्रिक्ट में सैलाना सैलानी आइलैंड दिखता है। खंडवा डिस्ट्रिक्ट में आप देखोगे तो आपको हनुवंतिया आइलैंड दिखेगा। जब आप गुजरात जाओगे तो आपको साधुबेट आइलैंड दिखेगा। ये वही साधुबेट आइलैंड है जिसके ऊपर स्टैच्यू ऑफ यूनिटी दिखती है आपको। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी नर्मदा नदी के बीचों बीच साधुबेट आइलैंड के ऊपर बना हुआ है। इसी के अलावा आप गुजरात जाओगे तो वहां पर आपका कौन सा है, जो आपका आलिया बेट आइलैंड है जो नर्मदा के माउथ के आसपास है। इसी आलिया बेट आइलैंड को पेट्रोलियम रिजर्व से ऑयल रिजर्व के लिए जाना जाता है। तो नर्मदा के फेमस फेमस आइलैंड्स है। उसके अलावा नर्मदा के किनारे हमें बहुत ही पॉपुलर घाट वगैरह दिखते हैं, क्योंकि एक रिलीजियस रिवर है। तो यहाँ पर नर्मदा का जो सबसे सुंदर और सबसे बड़ा घाट है, एक तो है आपका गौरी घाट जो जबलपुर में है। उसके अलावा आपको नर्मदापुरम में सेठानी घाट दिखता है। उसके अलावा आंवली घाट भी आपको नर्मदापुरम जिले में सीहोर और नर्मदा की नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर पे आंवली घाट है, है ना, तो ये भी याद रखिएगा। तो ऐसे अलग अलग, उसके अलावा नेमावर घाट है, पेशवा घाट हो आपके महेश्वर में है। तो ऐसे अलग अलग घाट जो है मध्य प्रदेश के अलग अलग इलाकों में या अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में आपको दिखाई देंगे। और उसके अलावा एक व्यक्ति है जिनका नाम है अमृत अमृतलाल वेगड़, जिनको क्या कहा जाता है, जिनको नर्मदा पुरुष के नाम से भी कहा जाता है। क्यों?
क्योंकि अमृतलाल वेगड़ जी ने अपना पूरा जीवन नर्मदा को डेडिकेट कर दिया। शायद आप में से बहुत सारे लोग ये जानते होंगे और कुछ लोग नहीं भी जानते होंगे कि जो नर्मदा है, नर्मदा नदी जी की परिक्रमा की जाती है और नर्मदा नदी की जो पहली बार किसी व्यक्ति ने परिक्रमा की थी तो वो ऋषि मार्कंडेय थे, जिनको 45 साल लगे थे नर्मदा की परिक्रमा करने के लिए। क्यों 45 साल लगे थे? क्योंकि मार्कंडेय परिक्रमा सबसे कठिन परिक्रमा होती है नर्मदा की, जिसमें नर्मदा के ओरिजिन पॉइंट से एंड पॉइंट तक पैदल चला जाता है, लेकिन कहीं पर भी नर्मदा क्रॉस नहीं करते। तो आप बोलोगे तो नॉर्मल परिक्रमा है, नहीं, मार्कंडेय परिक्रमा में नर्मदा की किसी ट्रिब्यूटरी को भी क्रॉस नहीं किया जाता। आपको ट्रिब्यूटरी के ओरिजिन पॉइंट से एंड पॉइंट तक बार बार पैदल आना पड़ेगा, घूम घूम के आप कहीं क्रॉस नहीं कर सकते हो। नर्मदा की 41 ट्रिब्यूटरीज है, तो कितना समय लगता है? तो सबसे ज़्यादा समस्या मार्कंडेय परिक्रमा में लगता है, लेकिन उसके अलावा नर्मदा की जो साधारण परिक्रमा होती है तो अमृतलाल वेगड़ जी ने भी परिक्रमा की है और नर्मदा परिक्रमा दो बार की अपने जीवन में, जो साधारण परिक्रमा होती है। तो इसलिए इन्होंने नर्मदा के ऊपर बहुत कुछ लिखा है। एक तो इनकी एक पेंटिंग और एक बुक भी है, सौंदर्य की नदी नर्मदा, जिसके लिए इनको साल 2004 में साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला। इसके अलावा हमको दिखाई देता है तीरे तीरे नर्मदा और नर्मदा तुम कितनी सुंदर हो। तो ये तीन किताबें जो हमें किसकी दिखाई देती है, अमृतलाल वेगड़ की, कि सौंदर्य की नदी नर्मदा, नर्मदा तुम कितनी सुंदर हो और तीरे तीरे नर्मदा। उसके अलावा हम देखते हैं विवाद विरोध और विकास की नर्मदा, है ना। <clears throat> तो ये भी एक किताब है जो लिखी गई है। तो ये ऐसे अलग अलग जो बुक्स हैं हमको नर्मदा नदी के बारे में देखना है। Narmada the eternal river doctor S K Tiwari ने लिखी है। तो ये कुछ बुक्स भी है जो नर्मदा नदी के ऊपर लिखी गई है, जो शायद आपके प्रीलिम्स में आ सकती है। और नर्मदा को 2017 में लिविंग एंटिटी भी डिक्लेयर किया गया है। तो जैसे कि आप देखोगे कुछ अदर फैक्ट्स जो आपको प्रीलिम्स में काम आ सकते हैं, तो वो अदर फैक्ट्स हमको जो प्रीलिम्स में काम आने वाले हैं कौन से, सबसे पहले कि नर्मदा हाइडल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन कौन से ईयर में सेटअप हुआ, साल 2000 में। नर्मदा को रिलीजियस एस्पेक्ट पे, पॉल्यूशन के एस्पेक्ट पे बेतवा, रिलीजियस एस्पेक्ट पे गंगा ऑफ मध्य प्रदेश भी कहा जाता है। नर्मदा को रिवर ऑफ हैप्पीनेस, आनंद की नदी, मैंने बताया था रिवर ऑफ प्लेजर, और नर्मदा का मतलब ही होता है आनंद, है ना, तो इनको रिवर ऑफ प्लेजर भी कहा जाता है। और जैसे कि आप देखोगे कि नर्मदा नदी को डिक्लेयर किया गया living entity in the year 2017, तो ये भी याद रखिएगा। उसके अलावा मैंने बताया आपको अभी थोड़ी देर पहले बताई थी नर्मदा नाभि स्थल, मैंने आपको समझा चुका हूं वहां पर कहां पर, जो आपका हरदा और देवास डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर पे स्टेट फिश जो है महाशीर नर्मदा नदी मिलती है, इसकी बात भी हो चुकी है। समाधि और पेशवा बाजीराव ये डूबेगी। नर्मदा नमामि देवी नर्मदे सेवा यात्रा 2016 में स्टार्ट की गई थी। उसके अलावा हम देखते हैं कि नर्मदा के जो बैंक्स पे जो घाट हमें दिखाई देते हैं अलग अलग घाट और कुछ आइलैंड्स, जिसमें सैलानी आइलैंड, हनुवंतिया आइलैंड आपका खंडवा डिस्ट्रिक्ट में, साधुबेट आइलैंड गुजरात में, जिसमें हमको स्टैच्यू ऑफ यूनिटी और स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है वो 182 मीटर की जो हाइट है नर्मदा नदी के बीचों बीच में है। और एक अगर आप देखोगे आलिया बेट आइलैंड जो किसके लिए फेमस है, अपने ऑयल रिजर्व्स के लिए फेमस है। तो ये भी एक चीज हमको याद रखना है। नर्मदा के तीन famous famous island, Sailani island, Hanuwantiya island, Sadhu Bet island, Alia Bet island है ना, और एक आपका है मानधाता आइलैंड। कौन सा आइलैंड? एक और आपका आइलैंड है मानधाता। तो ये भी मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में? खंडवा डिस्ट्रिक्ट में। इसके अलावा नर्मदा नदी के ऊपर कुछ फेमस फेमस बुक्स लिखी हुई है, जिसमें दो तीन बुक्स अभी मैंने जो एडिशनल बताई थी, सौंदर्य की नदी नर्मदा, क्या इसमें है? बिल्कुल सौंदर्य की नदी नर्मदा है, लेकिन इसके अलावा कुछ अदर किताब में भी हम देखते हैं तो वह है आपके कौन? तीरे तीरे नर्मदा। एक बुक कौन सी है? तीरे तीरे नर्मदा। और एक बुक है नर्मदा तुम कितनी सुंदर हो, और एक और बुक है नर्मदा परिक्रमा। तो ये कुछ बुक्स है और ही is famously known है नर्मदा पुरुष। फिर एक आदिल खान की एक बुक है जिसका नाम है विवाद विरोध और विकास की नर्मदा, जो बेसिकली नर्मदा के ऊपर जो कंट्रोवर्सी थी उसके ऊपर लिखी गई है, in the land of Narmada N P Damodaram. फिर उसके बाद आप देखते हो Narmada the eternal river, doctor S K Tiwari के द्वारा लिखी गई किताब जो है जिसका नाम क्या है? नर्मदा द एटर्नल रिवर, जो किसने लिखी है? एस के तिवारी। और फिर आप देखते हो ecology of river Narmada by Shankaran Unni. तो ये कुछ एडिशनल मेरे को नहीं लगता आपके पास जो मटेरियल नोट्स होगा उसमें होगा, तो आप इसको थोड़ा सा एड ऑन कर लीजिएगा, कभी आ गया तो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सबसे बड़ी नदी मध्य प्रदेश की कौन सी है? नर्मदा रिवर है। तो हमने एक मध्य प्रदेश की रिवर सिस्टम में एक रिवर खत्म की, जो कौन सी रिवर थी? नर्मदा रिवर। होप आपको मैक्सिमम सारे फैक्ट्स नर्मदा के यहाँ पर बहुत अच्छे समझ में आ चुके होंगे। अगला जो रिवर सिस्टम है अब हम उस पर चलते हैं, जो है हमारी मध्य प्रदेश की कौन सी रिवर है? सिंध रिवर। तो जैसी हम सिंध रिवर की बात करते हैं, एक पहली चीज़ है मध्य प्रदेश में अगर आप देखोगे <clears throat> तो यहाँ पर एक जिला पड़ता है विदिशा, और विदिशा जिले से एक रिवर निकलते हुए आपके रास्ते से होते हुए इस तरीके से आप देखोगे कि ऊपर एंटर करते हुए चली आती है, जिसको सिंध रिवर कहा जाता है। ये यहाँ से निकलेगी, फिर ये गुना अशोकनगर के बीच से होते हुए निकल जाएगी कहाँ? शिवपुरी। शिवपुरी से चले जाएगी दतिया, और दतिया से एंटर कर जाएगी कहाँ? यूपी। और यूपी में ज्वाइन करेगी किसको? यमुना रिवर को। तो ये आपकी कौन सी रिवर है? ये आपकी है सिंध रिवर। ये कौन सी रिवर की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं? तो ये जो रिवर है ये हमारी कौन सी रिवर है? सिंध रिवर है। और इसी सिंध रिवर की जब हम बात करते हैं, ये आपकी कहाँ से निकल रही है? विदिशा डिस्ट्रिक्ट के सिरोंज से निकल रही है। तो जब ये यहाँ से निकलती है, यमुना को ज्वाइन करती है, तो इस सिंध रिवर के बैंक्स पे हमें कुछ शहर भी दिखाई देते हैं। जैसे कि आप देखोगे कि सिंध नदी के बैंक्स पे हमको क्या, शिवपुरी, सिंध रिवर के बैंक पे आपको दिखाई देगा शिवपुरी, सिंध रिवर के बैंक पे आपको दिखाई देगा दतिया, सिंध रिवर के बैंक पे आप देखोगे रतनगढ़ देवी का मंदिर है ना। तो ये भी रतनगढ़ देवी स्टाम्पेड भी हुआ था, एक भगदड़ मच गई थी 2013 के आसपास। सिंध नदी के ऊपर नया नया ब्रिज बना हुआ था और इस ब्रिज के ऊपर किसी ने अफवाह उड़ा दी कि ये ब्रिज गिरने वाला है, तो वहाँ पर भगदड़ सी मच गई और बहुत सारे लोगों की जान चली जाती है। तो सिंध रिवर स्टैम्पेड जो 2013 में हुआ था, तो शिवपुरी, दतिया, रतनगढ़ ये सब सिंध नदी के बैंक्स पे है और इसी सिंध नदी के ऊपर बना हुआ है मड़ीखेड़ा डैम। कौन सा डैम बना हुआ है? मड़ीखेड़ा डैम। तो मड़ीखेड़ा डैम कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है? मड़ीखेड़ा डैम आपके सिंध रिवर के ऊपर बना हुआ है। इसी रिवर के ऊपर से एन एच ट्वेंटी सेवन जाता है और एन एच ट्वेंटी सेवन के ऊपर मध्य प्रदेश का लॉन्गेस्ट ब्रिज, कौन सा ब्रिज? मध्य प्रदेश का जो लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज है या रोड ब्रिज है वो कौन सी नदी के ऊपर से आ रहा है? तो वो सिंध नदी के ऊपर से आ रहा है। इसको मध्य प्रदेश का लॉन्गेस्ट ब्रिज कहते हैं। तो ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा किसके, सिंध रिवर के बारे में। ठीक, तो ये ये जो ब्रिज है कहाँ बना हुआ है? शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में ये जो ब्रिज है बना हुआ है। तो ये आपकी एक रिवर हो गई कौन सी? सिंध रिवर। जैसे कि आप यहाँ से देखोगे तो उसके बारे में वही वाली चीजें और कुछ हमको उसकी ट्रिब्यूटरीज देख लेते हैं, पाहुज और क्वारी। ट्रिब्यूटरीज की जब बात करोगे तो इसकी जो प्रोमिनेंट ट्रिब्यूटरीज है तो एक ट्रिब्यूटरी है इसकी पाहुज और एक ट्रिब्यूटरी है इसकी क्वारी, जो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है। थोड़ा सा यहाँ से देख लेते हैं कि सिंध रिवर का ओरिजिन पॉइंट मैंने अभी जो आपको बताया, Sindh river originate from, Sindh river कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है? तो Sindh river originate from Vidisha. फिर इसमें आप देखोगे कि गुना डिस्ट्रिक्ट को दो हिस्सों में डिवाइड करती थी, लेकिन अब गुना से अशोकनगर अलग हो गया तो अब नहीं करती। किसको ज्वाइन करती है? तो यमुना रिवर को ज्वाइन करती है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में 470 किलोमीटर के आसपास ट्रेवल करती है। और आप देखोगे तो शिवपुरी, गुना, दतिया है ना, इन जिलों से ट्रेवल करती है। पाहुज और क्वारी, इसकी दो ट्रिब्यूटरी मैंने आपको अलग से बताई कि इसकी दो ट्रिब्यूटरी और कौन कौन सी है, पाहुज रिवर और क्वारी रिवर, इसकी दो ट्रिब्यूटरी है। तो ये आपकी एक और रिवर हो गई कौन सी? सिंध रिवर। तो इसको भी याद रखिएगा। इसी के साथ हम देखते हैं तो यहाँ पर आपको दिख रहा है माहूर, कुआरी, पाहुज, मड़ीखेड़ा डैम इसके ऊपर बना हुआ है और जो आपका रतनगढ़ देवी टेम्पल है वो भी सिंध नदी के ऊपर बना हुआ है। तो ये आपकी एक रिवर हो गई सिंध रिवर। उसके बाद रिवर निकल के आती है Ken river. Ken river originate from Kaimur hills of Katni district. Madhya Pradesh में केन रिवर कहां से निकलती है? मध्य प्रदेश में जो केन रिवर है वो आपकी निकलेगी कहां से? Kaimur hills of Katni district. जैसे कि आप देखोगे यहां पर आपका कटनी डिस्ट्रिक्ट पड़ता है और इसी कटनी डिस्ट्रिक्ट से आपकी एक रिवर निकलती है केन रिवर, और कटनी से ट्रेवल करते करते वो कहाँ चली जाती है? पन्ना। पन्ना से ट्रेवल करते हुए छतरपुर, और वहां से वो एंटर कर जाती है यूपी। और यूपी में ऊपर ये एक नदी बह रही है जिसका नाम क्या है? यमुना। तो ये किसको ज्वाइन करेगी? तो ये जो आपकी केन रिवर है ये किसको ज्वाइन करेगी? केन रिवर यमुना को ज्वाइन करेगी। केन रिवर के बारे में अगर मैं आपको एक और चीज बताऊं तो केन रिवर का एक और नाम है, केन रिवर को कहा जाता है कर्णावती। केन रिवर को किस नाम से पुकारा जाता है? कर्णावती। और केन रिवर को एक और नाम से पुकारा जाता है शुक्तिमती। तो ये भी फैक्ट याद रखिएगा, कर्णावती और शुक्तिमती के नाम से इस रिवर को पुकारा जाता है। और केन की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम है उर्मिल रिवर। क्या नाम है उसका? उर्मिल रिवर। और उर्मिल रिवर के ऊपर एक डैम बना हुआ है छतरपुर में जिसका नाम है उर्मिल इरिगेशन प्रोजेक्ट। 1970 सेवन में प्लानिंग कमीशन की रिकमेंडेशन के बेसिस पे उर्मिल प्रोजेक्ट बनाया गया था, तो ये भी याद रखिएगा। और इसी के साथ हम देखते हैं कि केन रिवर आपके पन्ना नेशनल पार्क के बीचों बीच से ट्रेवल करती है। पन्ना नेशनल पार्क के बीचों बीच से बहने वाली नदी कौन सी है, तो वो आपकी कौन सी रिवर है, केन रिवर है। तो यहां से आपने देखा एक नदी को, तो हमारी ये कौन सी रिवर हो गई, केन रिवर, जो कहां से निकलती है, Kaimur hills of Katni district. और ये जो है किसको ज्वाइन करेगी, ये जो है यमुना रिवर को ज्वाइन करती है। ये किसका माउथ इसका कहां पर है, यमुना रिवर। और इसकी जो लेंथ है 427 किलोमीटर के अराउंड लेंथ है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में ट्रैवल करती है, बिल्कुल आपको पता है। और इसके ऊपर एक बहुत फेमस वाटरफॉल है, रन्हे वाटरफॉल और एक पांडव वाटरफॉल, तो दो बड़े बड़े वाटरफॉल दिखते हैं। उसके अलावा आप देखोगे कि शुक्तिमती और कर्णावती के नाम से कहते हैं, और सोनार, उर्मिल, बघनेरी और बाना, ये कुछ इसकी मेन ट्रिब्यूटरीज है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं आपको बोलूं उर्मिल रिवर कभी भी आपके प्री में आ सकती है, क्योंकि उर्मिल डैम भी बना हुआ है कहां पर, छतरपुर में। तो ये भी याद रखिएगा कि सोनार, उर्मिल, बाना और बघनेरी, और ये जो नदी है आपके पन्ना नेशनल पार्क के बीचों बीच से ट्रेवल करती है। तो ये आपकी एक और रिवर हो गई। और इसी के साथ हम देखते हैं कि केन नदी को एक और चीज है, इस बार पांच जून को जो इन्वायरमेंट डिपार्टमेंट की जो रिपोर्ट आई थी उसमें बोला गया था कि केन मध्य प्रदेश की सबसे शुद्ध नदी है, सबसे साफ पानी जो है आपको केन नदी में दिखाई देता है। तो ये भी एक फैक्ट हमको इस रिवर के बारे में याद रखना है। और जो केन का जो सरप्लस वाटर है वो ट्रांसफर किया जा रहा है कहाँ पर, बेतवा रिवर में। और इसी के साथ एक प्रोजेक्ट पास हुआ, Ken Betwa river interlinking project, जिसको साल 2021 में कैबिनेट के तरफ से चौवालीस हजार करोड़ रुपए सैंक्शन करके फाइनल अप्रूवल दे दिया गया। हालांकि जो प्रोजेक्ट है वो पास था 2005 से, तो इसको बुलाता है Ken Betwa river linking project. तो ये आपकी कौन सी रिवर हो गई, ये आपकी एक रिवर हो गई कौन सी, केन रिवर। और इसी केन रिवर के ऊपर एक डैम भी बना हुआ है जिसको बोलते हैं गंगऊ डैम, और इसमें एक पत्थर मिलता है जिसको बोलते हैं शजर का पत्थर। कौन सा पत्थर, शजर का पत्थर। जो शजर का पत्थर है बेसिकली छोटे छोटे पत्थर होते हैं जिसपे आर्ट फॉर्म किया जाता है, उस पर वर्क किया जाता है। तो शजर का पत्थर मध्य प्रदेश की कौन सी नदी में मिलता है, तो शजर स्टोन मध्य प्रदेश में केन रिवर में मिलता है। और यहीं पे जो केन रिवर के बारे में कि ये आपके पन्ना टाइगर रिजर्व से ट्रेवल करती है, मैंने अभी बताया था पन्ना नेशनल पार्क से ट्रेवल करती है। तो बस ये इतनी सी एक चीज यहाँ से याद रखिएगा, कौन सी रिवर के बारे में, केन रिवर के बारे में। और जैसे ही हम लोग यहाँ से देखते हैं तो एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि अगर याद नहीं हुआ हो तो जो आपकी केन रिवर है, केन रिवर आपकी कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है, तो केन रिवर ओरिजिनेट हो रही है कहाँ से, कटनी से। इसका माउथ आपको कहाँ दिखाई देगा, तो इसका जो माउथ है वो आपको कहाँ दिखाई देगा, यूपी में। ये यमुना नदी को जाके ज्वाइन कर लेगी। फिर उसके बाद में आप देखोगे तो इसकी ट्रिब्यूटरी आपको कौन कौन सी दिखाई दे रही है, तो इसकी ट्रिब्यूटरी है उर्मिल, बाना बघनेरी, है ना, उर्मिल बाना बघनेरी, है ना। तो ये भी आपको यहाँ से याद रखना है। उसके अलावा आप देखोगे इसके ऊपर एक डैम बना हुआ है जिसका नाम क्या है, गंगऊ डैम। और एक और फैक्ट याद रखिएगा कि ये पेंच पन्ना टाइगर रिजर्व के थ्रू बहती है, ये पन्ना टाइगर रिजर्व के बीचों बीच से बहती है, है ना। तो ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। मध्य प्रदेश की सबसे साफ नदी का दर्जा भी इसके पास है। इसके अलावा आप देखोगे तो मध्य प्रदेश की जो अगली रिवर है वो आपकी कौन सी रिवर है, वर्धा रिवर। अब जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि मध्य प्रदेश में हम लोगों को क्या दिखता है, मध्य प्रदेश में हम लोगों को एक वो जो है, या वर्धा से पहले हम लोग कैसे कर लेते हैं, वर्धा से पहले हम लोग बात कर लेते हैं बेतवा रिवर की। कौन से रिवर की? वर्धा से पहले हम लोग बात कर लेते हैं कौन सी रिवर की, वो है आपकी कौन सी रिवर, वो है आपकी बेतवा रिवर। जैसे कि जब मैंने बात की कि जैसे हमने केन की बात की तो केन के साथ बेतवा की बात हो जानी चाहिए। ये मध्य प्रदेश है, यहाँ पर एक जिला पड़ता है रायसेन, और रायसेन डिस्ट्रिक्ट से एक रिवर ट्रैवल करना चालू करती है निकल के कहाँ की तरफ, नॉर्थ के तरफ, है ना। और नॉर्थ के तरफ वो जब ट्रैवल करना चालू करती है तो इस तरीके से ट्रैवल करते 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 ऊपर जाती है और ऊपर फिर उसे एक और रिवर को ज्वाइन करती है जो यहाँ से ऊपर से बह रही है, जिसका नाम क्या है, इसका नाम है यमुना। और वो जो रिवर है कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है, रिवर जो ओरिजिनेट हो रही है, रिवर ओरिजिनेट हो रही है मध्य प्रदेश के रायसेन डिस्ट्रिक्ट से। कौन से डिस्ट्रिक्ट से? रायसेन डिस्ट्रिक्ट से। हालांकि हम बुक्स में देखते हैं तो हमें नाम पता चलता है कुम्हरा विलेज, लेकिन जब हम मध्य प्रदेश में एक साइट है एमपी पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, उसकी साइट पे देखते हैं तो हमें पता चलता है कि बेतवा रिवर जो एग्जैक्ट है झीरी विलेज रायसेन से निकलती है। कौन सी विलेज? झीरी विलेज रायसेन। तो इसका जब हम ओरिजिन पॉइंट देखते हैं तो आपकी जो बेतवा रिवर है, बेतवा रिवर का ओरिजिन पॉइंट कहां से दिखता है, झीरी विलेज। और ये जो झीरी विलेज है ये कहां पर है, झीरी विलेज जो है आपके रायसेन डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। हालांकि आपकी किताबों में कुम्हरा लिखा रहता है तो उसको मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ कि कुम्हरा भी किताबों में लिखा हुआ है, लेकिन एग्जैक्ट जो है झीरी विलेज। फिर जो आपकी बेतवा रिवर है, फिर जो आपकी ये बेतवा रिवर है, इसके बारे में अगर आपको एक और फैक्ट यहाँ से मैं बताऊं तो ये जो हमारी बेतवा रिवर है इसकी लेंथ कितनी है, इसको लेके बड़ा विवाद है, क्योंकि किताबों में तो 480 लिखी हुई है, है ना, एक बुक में 580 लिखी हुई है। और अगर मैं बोलूं कि मैं आपको बिल्कुल ऑथेंटिक सोर्स बताता हूं, Madhya Pradesh pollution control board और भारत सरकार की गवर्नमेंट के अधीन भी एक साइट बनी हुई है बेतवा रिवर बोर्ड, जो 1976 में बेतवा रिवर बोर्ड बना था, उसका कहना है कि बेतवा नदी की जो लंबाई है वो कितनी है, 654 किलोमीटर जो है बेतवा रिवर की लंबाई है, according to Betwa river board, according to बेतवा रिवर बोर्ड। तो याद रखिएगा according to Betwa river board Betwa river की लंबाई कितनी है, तो बेतवा रिवर बोर्ड के अकॉर्डिंग बेतवा रिवर की जो लंबाई है वो आपकी है कितनी, 654 किलोमीटर। और इसी बेतवा रिवर की हमें बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज दिखती है, या ट्रिब्यूटरीज से पहले हम देखें कि इस बेतवा रिवर के हमें बहुत सारे अदर नेम भी दिखते हैं। बेतवा नदी को कई सारे नामों से जाना जाता है मध्य प्रदेश में, और वो कौन से नाम है, तो मध्य प्रदेश में जो बेतवा नदी के अलग अलग नाम है, सबसे पहला जो नाम हमको दिखाई देता है वो कौन सा है, बेत्रावती। पुराणों में इस नदी को बेत्रावती के नाम से भी कहा गया है। इसके अलावा इस रिवर को एक और नाम से कहा जाता है गंगा ऑफ मध्य प्रदेश। किस नाम से कहा जाता है? गंगा ऑफ एमपी। क्यों? पॉल्यूशन के बेसिस पे है ना, इसमें जो प्रदूषण है उस बेसिस पे इसको गंगा ऑफ मध्य प्रदेश भी कहा जाता है। और इसके अलावा आप देखोगे तो इसके अलावा आपको एक और चीज़ इस नदी में दिखाई देती है कि इसको बोला जाता है लाइफ लाइन ऑफ बुंदेलखंड। और किस नाम से पुकारा जाता है? लाइफ लाइन ऑफ बुंदेलखंड, क्योंकि बुंदेलखंड के एक बहुत बड़े सूखे इलाके से रिवर ट्रेवल करती है, इसलिए इसको लाइफ लाइन ऑफ बुंदेलखंड के नाम से भी जाना जाता है। और इसी बेतवा रिवर में हमें बहुत सारी उसकी क्या दिखाई देती है, इसी बेतवा रिवर की बहुत सारी हमें क्या ट्रिब्यूटरीज दिखाई देती है। क्या दिखाई देती है? ट्रिब्यूटरीज दिखाई देती है। तो बेतवा रिवर की जो मेजर मेजर ट्रिब्यूटरीज है वो कौन कौन सी है, जैसे कि हम बात करते हैं तो बेतवा रिवर की जो मेन ट्रिब्यूटरीज है उसमें जो हम पहली बात कर रहे हैं तो वह है आपकी कौन सी, हलाली रिवर। कौन सी रिवर? हलाली रिवर। और इसी हलाली रिवर के ऊपर एक डैम बना हुआ है, सम्राट अशोक सागर प्रोजेक्ट। कौन सा प्रोजेक्ट? सम्राट अशोक सागर प्रोजेक्ट। कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है? तो हलाली नदी के ऊपर बना हुआ है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है? तो मध्य प्रदेश के विदिशा डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है। तो एक ट्रिब्यूटरी कौन सी हो गई आपकी हलाली, दूसरी ट्रिब्यूटरी हो गई इसकी कौन सी, जामनी, है ना। तो दूसरी ट्रिब्यूटरी इसकी कौन सी हो गई, जामनी। फिर तीसरी ट्रिब्यूटरी आपको इसकी दिखेगी तो बीना, है ना। कौन सी ट्रिब्यूटरी है? बीना। और चौथी ट्रिब्यूटरी आपको इसकी दिखेगी तो वो है आपकी धसान रिवर। कौन सी रिवर? धसान रिवर। तो ये इतनी ट्रिब्यूटरी आपको बेतवा रिवर की दिखती है, हलाली, जामनी, बीना और धसान। उसके अलावा जब आप देखोगे कि बेतवा रिवर के बारे में कि बेतवा रिवर को मध्य प्रदेश की गंगा क्यों कहा जाता है या कौन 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 सी चीजें आपको यहाँ से दिख रही है, तो बेतवा नदी को या लाइफलाइन ऑफ बुंदेलखंड क्यों कहा जाता है, तो बेतवा नदी पे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स या बेतवा नदी पर बहुत सारे डैम्स बने हुए हैं। तो बेतवा नदी पे जो बहुत फेमस डैम बना हुआ है वो कौन सा है? वो है आपका राजघाट प्रोजेक्ट। कौन सा प्रोजेक्ट? राजघाट प्रोजेक्ट। और राजघाट प्रोजेक्ट जो है यहाँ पर बना हुआ है, कहाँ पर? यहाँ पर उत्तर प्रदेश के ललितपुर डिस्ट्रिक्ट में। तो इसकी लोकेशन कहाँ है इसकी? राजघाट प्रोजेक्ट। तो हेडिंग क्या आएगी कि बेतवा नदी के ऊपर जो बहुत फेमस एक डैम है जिसको हम लोग राजघाट प्रोजेक्ट के नाम से भी कहते हैं। और इस राजघाट प्रोजेक्ट का दूसरा नाम क्या है? तो इस राजघाट प्रोजेक्ट को कहा जाता है रानी लक्ष्मीबाई सागर प्रोजेक्ट। किस डैम के नाम से कहा जाता है? रानी लक्ष्मीबाई सागर प्रोजेक्ट के नाम से भी इसको कहा जाता है। और ये बेसिकली मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश का ज्वाइंट प्रोजेक्ट है। एमपी और यूपी गवर्नमेंट का क्या है, ये आपका एमपी और यूपी गवर्नमेंट का जॉइंट प्रोजेक्ट है, जो आपका कौन सा है, रानी लक्ष्मीबाई सागर प्रोजेक्ट है, राजघाट प्रोजेक्ट के नाम से भी कहते हैं। और जो इसकी टोटल यहाँ पे जो हाइड्रो पावर जनरेशन होता है, तो यहाँ पर जो हाइड्रो पावर जनरेशन होता है वो कितना होता है, इसमें जो टोटल हाइड्रो पावर जनरेशन है वो होता है 45 मेगावाट के आसपास जो है हाइड्रो पावर ये जनरेट करती है आपकी कौन सी, रानी लक्ष्मीबाई सागर प्रोजेक्ट जो है। तो एक तो चीज ये है। और फिर समय के साथ हम लोग देख रहे हैं कि बेतवा नदी के बैंक्स पे हमें बहुत सारी चीजें भी दिखती है। तो बेतवा नदी के बैंक्स पे हमको क्या क्या चीजें दिखती है, तो जो बेतवा रिवर के बैंक्स पे जो मेन साइट्स हमें दिखाई देती है, जिसमें सबसे फेमस साइट है आपका भोजेश्वर टेम्पल रायसेन। क्या दिखाई देगा, Bhojeshwar temple Raisen situated on the banks of Betwa river. तो जो आपका भोजेश्वर टेम्पल है रायसेन का, इस नदी के बैंक्स पे है। उसके अलावा आप देखोगे कि जो विदिशा शहर है वो बेतवा नदी के बैंक्स पे है। उसके अलावा आप देखोगे जो चंदेरी है वो बेतवा नदी के बैंक्स पे है। तो विदिशा हो गया, चंदेरी हो गई है ना, भोजेश्वर टेम्पल हो गया, ये सब क्या है आपको इस नदी के बैंक्स पे दिखता है। और इसी के अलावा आपको दिखेगा तो जो बेतवा रिवर है उसमें जो एक और खास बात है, ओरछा, निवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में एक जगह पड़ती है ओरछा, तो ओरछा भी इसी नदी के बैंक्स पे सिचुएटेड है। ओरछा बेसिकली बुंदेलास की कैपिटल थी। और मैंने आपको एक चीज़ ही बताया था कि एक पोएट हुए थे जिनका नाम क्या था, केशव दास, और बेतवा की ड्यूटी ब्यूटी को आपके रसिक प्रिया और कवि प्रिया करके लिटरेचर्स में उन्होंने डिपिक्ट किया है। तो बेतवा के बैंक्स पे भोजेश्वर टेम्पल, विदिशा, चंदेरी और ओरछा आपको दिखाई देगा। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा या भारत सरकार के द्वारा एक प्रोजेक्ट अप्रूव हुआ था, एक प्रोजेक्ट अप्रूव हुआ था जिसको बोला गया Ken Betwa river linking project, जिसको क्या बोला गया, Ken plus Betwa river linking project, जिसमें हम लोग समय के साथ देख रहे हैं केन नदी का पानी बेतवा नदी का पानी सूखता जा रहा है, तो जो केन रिवर है उसका जो सरप्लस वाटर है वो कहाँ डाला जाएगा, वो बेतवा रिवर में डाला जाएगा। तो ये जो Ken Betwa river linking project है साल 2005 में अप्रूव किया गया था। अगर मैं आपको बताऊं, सबसे पहली बार सर आर्थर कॉटन ने 1909 में सजेस्ट किया था कि दो नदियों को आपस में जोड़ देना चाहिए। उसके बाद इंडिया मिनिस्टर हुए के एल राव, उन्होंने बहुत प्रयास किया, इंदिरा गांधी ने प्रयास किया, राजीव गांधी ने प्रयास किया, अटल बिहारी वाजपेयी ने प्रयास किया, और फाइनली हम देखते हैं कि 2005 में जो है आपके ये प्रोजेक्ट अप्रूव हो जाता है, Ken Betwa river linking project. लेकिन इसको जो फाइनल अप्रूवल होता है जो केंद्रीय कैबिनेट की तरफ से 2021 में, इसके लिए हम देखते हैं कि 44,000 करोड़ रुपीस जो है अनाउंस होते हैं। कितने, 44,000 करोड़ रुपी। क्यों ये इतने सालों तक ये प्रोजेक्ट नहीं बन पाया, तो उसकी दिक्कत क्या थी कि इसको लेके बहुत सारी दिक्कतें थी कि पैसों के बंटवारे को लेकर राज्यों के बीच में विवाद था। उसके अलावा आप देखते हो कि पैसों के बंटवारे के अलावा एक सबसे बड़ी समस्या थी पानी को, पानी के बंटवारे को लेकर राज्यों के बीच में विवाद था। तीसरी बात थी कि ये जो डैम बनेगा इन दोनों नदियों को जोड़ने के लिए, तो वो जो डैम बन रहा था उससे पन्ना टाइगर रिजर्व का एक बहुत बड़ा हिस्सा डूब रहा था, तो इसको लेके एनवायरमेंट मिनिस्ट्री का क्लियरेंस भी नहीं मिल पा रहा था। इसलिए आपने अभी रिसेंट में सुना होगा ना रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व बना है पन्ना दमोह के साइड, वो इसलिए क्योंकि जो लैंड एरिया डूब रहा है तो इसलिए फॉरेस्ट को वो अलग से एक नया टाइगर रिजर्व या एक बड़ा एरिया दिया गया। तो ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। तो ये आपका क्या है, Ken Betwa river linking project है और ये फाइनली जब बन जाएगा तो मध्य प्रदेश के नौ डिस्ट्रिक्ट को इससे प्रॉफिट होगा, जिससे कितने 8.11 लाख हेक्टेयर्स को इरिगेट करेंगे। कितने 8.11 लाख हेक्टेयर ऑफ लैंड को एमपी में एमपी में इरिगेट किया जाएगा, एमपी में इरिगेट किया जाएगा। तो ये भी एक फैक्ट अपने को यहाँ से याद रखना है। तो याद रहेगी केन बेतवा रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट। तो ये आपका यहाँ से ये निकल के आ गया। तो ये आपकी एक रिवर थी, कौन सी रिवर, बेतवा रिवर। होप आपको ये बेतवा रिवर आराम से अच्छे से समझ में आ गई होगी। ठीक रही बात यहाँ से, तो ये हमारी कौन सी रिवर होगी नेक्स्ट, तो ये हमारी एक और रिवर होगी बेतवा रिवर। चलिए आगे चलते हैं। तो ये ओरिजिन पॉइंट है Jhiri village of Raisen, length 654 kilometre. और एक और मैंने आपको बताया ना बेतवा रिवर बोर्ड, तो बेतवा रिवर बोर्ड कौन से ईयर में बना, तो बेतवा रिवर बोर्ड जो है, बेतवा रिवर बोर्ड का फॉर्मेशन जो हुआ था, Betwa river board setup in 1976। Betwa river board कौन से ईयर में बना, बेतवा रिवर बोर्ड सेटअप हुआ था 1976 में। इसके अलावा आप यहाँ पर कुछ अदर डैम्स भी देखोगे तो यहाँ पर आपको कुछ अदर डैम्स है, माता टीला डैम वगैरह भी दिखाई देगा, तो जो भी आपका उत्तर प्रदेश में ही बना हुआ है, तो ये भी चीज़ याद रखिएगा। फिर हमने देखा कि एक और रिवर है आपकी वर्धा और वेनगंगा, है ना, वर्धा और वेनगंगा रिवर। जैसे कि इन दोनों नदियों की बात करते हैं, इन दोनों नदियों की बात करते हैं तो वर्धा रिवर जो है आपकी बैतूल से निकलती है, वर्धा रिवर आपके बैतूल से निकलती है, और जो आपकी वेनगंगा रिवर है वो आपके सिवनी डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। वर्धा बैतूल से निकलते से साउथ के तरफ ट्रेवल कर लेती है, वेनगंगा सिवनी से निकल के बालाघाट की तरफ ट्रेवल करते फिर साउथ की तरफ ट्रेवल करती है। ये दोनों नदियां साथ में आती है और साथ मिलती है, और फिर नीचे जो गोदावरी है ये गोदावरी को ज्वाइन करती है एक फिक्स वो बना के, तो उसको क्या कहा जाता है, जब ये दोनों एक होती है तो इनको कहा जाता है प्राणहिता। इनको किस नाम से कहा जाता है, इनको प्राणहिता के नाम से कहा जाता है। वर्धा रिवर बेसिकली मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट से निकलती है और वर्धा रिवर मध्य प्रदेश में मैक्सिमम बत्तीस किलोमीटर के आसपास ट्रेवल करती है, उसके पाँच सौ साढ़े पाँच सौ किलोमीटर के ट्रेवल में। उसके बाद ये पूरा महाराष्ट्र में ट्रेवल करती है। इसको विदर्भ की लाइफलाइन के नाम से भी कहा जाता है। और वर्धा की जो मेन ट्रिब्यूटरी है वो है आपकी जाम, कार और वेना। कौन कौन सी है, जाम रिवर, कार रिवर और वेना रिवर। तो ये वर्धा की ट्रिब्यूटरी, और इसी वर्धा की जो ट्रिब्यूटरी है जाम रिवर, उसके ऊपर हर साल एक मेला लगता है, गोटमार मेला। जो आप कौन सी रिवर देख रहे हो, जाम रिवर, तो मैंने लिखा हुआ भी है।
कि गोटमार मेला जो है यहाँ पर ऑर्गेनाइज होता है। तो आपकी जो वर्धा रिवर है वो बैतूल डिस्ट्रिक्ट में कहाँ से निकलती है, तो वर्धा रिवर जो है बैतूल डिस्ट्रिक्ट में वर्धन पीक मुल्ताई से ओरिजिनेट होती है और फिर ये जो है किससे ज्वाइन करती है, ये वेन गंगा को ज्वाइन करेगी और एक रिवर बनाएगी जिसको प्राणहिता कहते हैं। ये मध्य प्रदेश में सिर्फ 32 किलोमीटर ट्रेवल करती है अपने 528 किलोमीटर्स में से, तो ये भी याद रखिएगा। तो ये कौन से बेसिन की रिवर है, तो ये आपके गोदावरी बेसिन की रिवर है। कौन से बेसिन की रिवर है, गोदावरी बेसिन की रिवर है। तो ये आपकी कौन सी हो गई, आपकी वेन गंगा। तो अब ये नेक्स्ट जो आ रहे हैं वेन गंगा के बारे में, तो वेन गंगा में मैं आपको ये बता रहा हूं कि जो आपकी वेन गंगा रिवर है ओरिजिनेट होती है सिवनी के परसवाड़ा प्लेट्यू से, सिवनी के रास्ते बालाघाट जाती है, बालाघाट के रास्ते एंटर कर जाती है साउथ में। और इस वर्धा नदी के वर्धा रिवर की एक ट्रिब्यूटरी दिखाई देती है जिसमें चंदन रिवर, बावनथड़ी रिवर, ये कुछ प्रोमिनेंट ट्रिब्यूटरीज दिखती है। तो आपको वर्धा, ये जो वेन गंगा रिवर है जब ये वर्धा से जाके मिलती है तो इसने क्या बनाया, प्राणहिता। और यही वेन गंगा ये है, जो वेन गंगा है ये भी दक्षिण की तरफ बहेगी, गोदावरी बेसिन की रिवर है। लेकिन वेन गंगा नदी से इंपॉर्टेंट जो सबसे बड़ा फैक्ट दिखता है कि 1923 में मध्य प्रदेश का जो पहला कैनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट बनाया गया, 1923 में मध्य प्रदेश का जो पहला कैनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट बनाया गया वो कौन सी नदी के ऊपर बनाया गया, तो वो आपकी वेनगंगा रिवर के ऊपर बनाया गया। कौन सा डैम बना के, तो धूती डैम बनाया गया था और फिर इस डैम को, इस कैनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट को बनाया गया। तो ये भी याद रखिएगा। तो ये आपकी इतनी चीज़ें यहाँ से निकल के आ गई। तो ये रिवर कहाँ से निकलती है, ये रिवर ओरिजिनेट होती है Paraswada plateau of Seoni district. ये कॉन्फ्लुएंस करती है किसको, वर्धा रिवर को, और ये एक ट्रिब्यूटरी बनाती है जिसको बोलते हैं प्राणहिता रिवर। इसकी लेंथ जो है वो कितनी दिख रही है, 579 किलोमीटर्स, और ये सिवनी और बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में ट्रैवल करती है। ठीक, तो ये भी याद रखिएगा। और इसके ऊपर इसकी एक ट्रिब्यूटरी है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं बावनथड़ी रिवर। इसकी एक ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम क्या है, बावनथड़ी रिवर। और इसी बावनथड़ी रिवर के ऊपर एक डैम बना हुआ है, बावनथड़ी डैम, जो मध्य प्रदेश, जिसका दूसरा नाम क्या है, इस बावनथड़ी डैम का दूसरा नाम है राजीव सागर प्रोजेक्ट। कौन सा, राजीव सागर प्रोजेक्ट। और ये जो राजीव सागर प्रोजेक्ट है बेसिकली ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र गवर्नमेंट का जॉइंट प्रोजेक्ट है। मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र गवर्नमेंट का जॉइंट प्रोजेक्ट है जो बावनथड़ी रिवर के ऊपर बना हुआ है। पेंच रिवर जो आपकी पेंच नेशनल पार्क में बहती है वो भी इसको ही ज्वाइन कर लेती है। चंदन रिवर, सोनाबेरी रिवर और ये बाघ रिवर एक वो उसकी अलग है और इसकी अलग है, तो बाघ रिवर ये तो आपकी कन्हान रिवर। तो पेंच और कन्हान जो कोल फील्ड्स एरिया के लिए जानी जाती है। इसके अलावा मध्य प्रदेश में पहली बार जो कैनाल बनी थी 1923 में, इसी के ऊपर बनी हुई थी, धूती डैम बना हुआ और फिर अपर वेनगंगा प्रोजेक्ट बनाया गया। तो अपर वेनगंगा प्रोजेक्ट को हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो अपर वेनगंगा प्रोजेक्ट को हम लोग संजय सरोवर डैम के नाम से भी कहते हैं। किस नाम से कहते हैं, इसको हम लोग संजय सरोवर डैम के नाम से भी पुकारते हैं। तो ये आपकी एक और रिवर हो गई, कौन सी, वेनगंगा रिवर। चलिए तो इसको भी याद रखिएगा। और वेनगंगा रिवर के बाद जो हमारी नेक्स्ट रिवर है वो है हमारी कौन सी, सोन रिवर। सोन रिवर का जब आप ओरिजिन पॉइंट देखते हो, या सोन रिवर के बारे में अगर मैं आपको <clears throat> एक बार बताता हूं कि इसका जो ओरिजिन पॉइंट आप देखते हो सबसे पहले तो सोन रिवर आपके अमरकंटक से निकलती है मैकल हिल से। सोन रिवर कहाँ से निकलती है? अमरकंटक के मैकल हिल से। और ये ओरिजिनेट हो गई कहाँ से? मैकल हिल्स अमरकंटक। और अमरकंटक कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है? तो मैकल हिल्स अमरकंटक डिस्ट्रिक्ट कौन सा आ जाएगा? डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा अनूपपुर। डिस्ट्रिक्ट कौन सा आ गया? डिस्ट्रिक्ट इसका आ गया अनूपपुर। और इसी के बाद यहां से देख रहे हो तो ये एक और चीज कौन सी पता चल गई, एक और चीज जो है वो कौन सी पता चल रही है, तो ये जो आपकी सोन रिवर है इसकी लेंथ कितनी है, तो सोन रिवर की जो आपको लेंथ दिखाई देती है वो है कितनी, 780 किलोमीटर्स। सोन रिवर की लेंथ कितनी, 780 किलोमीटर्स दिखती है। और ये जो सोन रिवर है कितने स्टेट्स में ट्रैवल करती है, तो इसका जब आप ट्रैवल या फ्लो देखते हो तो ये फ्लो करती है मध्य प्रदेश, ये फ्लो करती है आपका यूपी, ये फ्लो करती है आपका बिहार। ये जो मेन डिस्ट्रिक्ट है इसके अलावा एक दो स्टेट से बॉर्डर शेयर करती है अपना, लेकिन मेन जो है ये तीन स्टेट्स से है बहती है, एमपी, यूपी और बिहार से। इसके अलावा आप देखोगे कि ये किसको ज्वाइन करती है, सोन रिवर का जो माउथ है इसका माउथ आपको कहाँ दिखता है, तो सोन रिवर का माउथ आपको बिहार में गंगा रिवर के पास दिखता है। बिहार में किसको ज्वाइन करती है, बिहार में गंगा रिवर को ज्वाइन करती है। तो ये आपकी कौन सी रिवर निकल के आ गई, ये आपकी सोन रिवर निकल के आ गई। और इसी सोन रिवर के बारे में जब हम देखते हैं तो सोन रिवर की कुछ ट्रिब्यूटरीज हमको दिखाई देती है, है ना। तो सोन रिवर की कुछ ट्रिब्यूटरी जो फेमस फेमस ट्रिब्यूटरी है वो कौन सी है, जोहिला, जोहिला। फिर उसके अलावा आप देखते हो कन्हार, जोहिला, कन्हार, गोपद, जोहिला, कन्हार, गोपद और नॉर्थ कोयल, और नॉर्थ कोयल। तो अलग अलग नामों से इसको पुकारा जाता है, जोहिला, कन्हार, गोपद और नॉर्थ कोयल के नाम से। तो इसकी जो प्रोमिनेंट ट्रिब्यूटरीज हैं वो ये दिखाई देती है। और इसी नदी के ऊपर हम लोग देखते हैं कि एक बहुत ही शानदार सा डैम बना हुआ है और उस डैम का नाम क्या है, तो उस डैम का नाम है बाण सागर प्रोजेक्ट। कौन सा प्रोजेक्ट है? सोन नदी के ऊपर एक डैम बना हुआ है, उस डैम का नाम क्या है, बाण सागर प्रोजेक्ट। और ये जो बाण सागर प्रोजेक्ट है इसके बारे में अगर मैं बात कहूं तो बाण सागर प्रोजेक्ट जो है, जो बाण बाणभट्ट थे उनका बर्थ हुआ था शहडोल डिस्ट्रिक्ट में, इसलिए बाण सागर प्रोजेक्ट जब सोन रिवर शहडोल से पास होती है तो शहडोल डिस्ट्रिक्ट की देवलोद तहसील के बाद बाण सागर प्रोजेक्ट बना हुआ है। और इस प्रोजेक्ट की खास बात है कि ये तीन स्टेट्स का जॉइंट प्रोजेक्ट है, एमपी, यूपी और बिहार का जॉइंट प्रोजेक्ट के तौर पे दिखता है। और इसी सोन रिवर को हम लोग एक और नाम से जानते हैं, इसको हम लोग, इसका अदर नेम जो क्या है वो इसका अदर नेम है वो है सोनभद्र, है ना, और सुआ। इसका अदर नेम क्या है, सोनभद्र और सुआ के नाम से भी हम लोग इसको कहते हैं। तो ये भी चीज हमको यहाँ से याद रखना है। तो ये आपका कौन सा निकल के आ गया, ये आपकी एक और रिवर हो गई सोन रिवर, जो मध्य प्रदेश में कहाँ बह रही है, मध्य प्रदेश में अमरकंटक के रास्ते नॉर्थ की तरफ ट्रेवल करते हुए चली आती है। फिर जैसे यहाँ से सोन रिवर के बारे में अगर आप देखोगे तो ये एक पूरी डिटेल देख लो, यहाँ पर आपको और प्रॉपर लिखा हुआ मिल जाएगा। सोन रिवर ओरिजिनेट हो रही है मध्य प्रदेश में कहाँ पर, सोन रिवर ओरिजिनेट हो रही है अमरकंटक डिस्ट्रिक्ट, कौन सा आएगा, अनूपपुर। रिविजन कर लीजिए, है ना। <coughs> नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में ट्रेवल कर दिया बिहार के तरफ, किसको ज्वाइन करती है, गंगा को, नियर दानापुर ऑफ बिहार। और दूसरी चीज, it is the second largest tributary, south bank tributary of Ganga. Ganga की दूसरी सबसे बड़ी दक्षिण से या लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी आपको दिखती है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है जो साउथ की तरफ से जा रही है। क्यों? क्योंकि सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी तो यमुना है जो नीचे की तरफ से आ रही है, राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी, और दूसरी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी जो सबसे बड़ी है वो आपकी कौन सी है, सोन रिवर है। और इसी के बाद आप देखते हो सोन रिवर की जो लेंथ है वो है आपकी 780 किलोमीटर, और यहीं से हम देखेंगे एमपी, यूपी और बिहार से ट्रेवल करती है, और ये कैमूर हिल्स के पैरेलल बहती है। कौन से हिल्स के? कैमूर हिल्स के पैरेलल बहती है और फिर गंगा को ज्वाइन करती है। तो आपको ये भी याद रखना है कि सोन और गंगा के ड्रेनेज बेसिन को कौन सी माउंटेन रेंजेस अलग करती है, तो कैमूर हिल्स अलग करती है, क्योंकि वो उसके क्या है, पैरेलल ट्रेवल करती है। तो ये ये भी फैक्ट यहाँ से इसके बारे में याद रखना है। तो ये आपकी सोन रिवर है। सोन रिवर की जो मेन मेन ट्रिब्यूटरीज है हमने देखी जोहिला है ना, गोपद, रिहंद, कन्हार, नॉर्थ कोयल, ये वाला। और एक हमने प्रोजेक्ट देखा बाण सागर प्रोजेक्ट, जिसकी टोटल हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी कितनी है, 430 मेगावाट के आसपास इसकी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी है। और इसका जो पुराने नाम है, इसको एक तो स्वर्ण नदी के नाम से जाना जाता है, हिरण्य बाहू के नाम से कहा जाता है। सोन रिवर का एक और नाम क्या है, हिरण्य बाहू। इसको सोवा के नाम से कहते हैं और इसको सुभागीत के नाम से भी कहते हैं। तो इसको कुछ अलग अलग नामों से भी पुकारा जाता है। तो स्वर्ण नदी, हिरण्य बाहू, सुआ और सुभागीत नदी के नाम से भी सोन रिवर को कहते हैं। तो इसको इतना याद कर लीजिए। फिर नेक्स्ट यहाँ से आ रहे हैं तो एक और रिवर आई है आपकी कौन सी, काली सिंध रिवर। कौन सी रिवर है आपकी, तो जो नेक्स्ट रिवर है आपकी काली सिंध रिवर। काली सिंध रिवर देवास डिस्ट्रिक्ट के पास एक जगह पड़ती है बागली। देवास डिस्ट्रिक्ट के पास एक कौन सी जगह पड़ती है, बागली से ओरिजिनेट होती है और राजस्थान के पास जाके चंबल को ज्वाइन करती है, है ना। और फिर इसी काली सिंध के बेसिन में हमें एक दो डैम्स भी बने हुए दिखते हैं। तो उन डैम्स की बात करें जिसमें एक डैम है जो आपका कहाँ बना हुआ है, आगर मालवा में बना हुआ है। तो ये जो काली सिंध रिवर है, हमारे यहाँ मध्य प्रदेश में तो बेसिन में पानी कम है, लेकिन धीरे धीरे इसका पानी बढ़ता चला जाता है। तो ये आपकी कौन सी रिवर है, काली सिंध रिवर, जो कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है, Kali Sindh originate from Bagli village of Dewas, और ये चंबल रिवर को ज्वाइन करती है कहाँ पर, नोनेरा विलेज ऑफ राजस्थान के पास जाके 590 किलोमीटर के आसपास ट्रेवल करती है। बागली, देवास, सोन, ये इसके बैंक्स पे, और इसकी कुछ ट्रिब्यूटरी है वो है नेवज, परवान और आहू। इसकी ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी देखते हो, तो इसकी जो प्रोमिनेंट ट्रिब्यूटरीज आप देखते हो, नेवज, परमान और परवान और आहू जो इसकी मेन ट्रिब्यूटरी है, तो वो भी फैक्ट यहाँ से सोन रिवर के बारे में याद रखिएगा। फिर एक और रिवर है आपकी कौन सी, Parvati river. Parvati river Sehore district में जगह है आष्टा, वहां से आपकी पार्वती रिवर निकलती है, नॉर्थ की तरफ ट्रेवल चालू करती है और ज्वाइन करती है किसको, चंबल को। और इसी पार्वती रिवर को हम देखते हैं कि ऊपर जब ट्रैवल करने आती है तो राज-, श्योपुर के आसपास से राजस्थान में एंटर करती है और वहाँ ज्वाइन करती है। तो बस छोटी सी एक रिवर है, याद रखिएगा कि पार्वती रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है, आष्टा ऑफ सीहोर से ओरिजिनेट होती है, चंबल को ज्वाइन करती है पलिया राजस्थान में। टोटल लेंथ 471 किलोमीटर है, सीहोर, राजगढ़, गुना, श्योपुर से बहती है। तो ये भी चीज़ हमको यहाँ से याद रखना है। तो ये आपकी एक और हो गई। और एक और रिवर है हमारे पास, कौन सी रिवर, माही रिवर। कौन सी रिवर है, माही रिवर। जैसे कि आप माही रिवर की बात करोगे तो इसको थोड़ा समझते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है, है ना, जो जो इंपॉर्टेंट नदी है उनको आराम से समझ रहे हैं। मध्य प्रदेश में एक चीज है, आपने सुना होगा कि एमपी की एक रिवर है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है। एमपी की एक रिवर है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को, यहां से आपकी माही रिवर निकलती है धार डिस्ट्रिक्ट से, ट्रेवल करते हुए ऐसे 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 ऊपर जाती है, फिर यहां से ऐसे नीचे आ जाती है और ऐसे बहती है। तो ये बीच से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकल रहा है, तो इस तरीके से टीओसी को दो बार काटती है, ठीक। तो ये आप बोलोगे तो ये फिर ये कहाँ से निकलती है, तो माही रिवर का जो आप ओरिजिन पॉइंट देखते हो, माही रिवर का जो आप ओरिजिन पॉइंट देखते हो, तो जो आपकी माही रिवर है वो कहाँ से निकलती है, ये आपकी मिंडा विलेज, मिंडा विलेज। और ये मिंडा विलेज कहाँ पर है, मिंडा विलेज आपको मध्य प्रदेश में पड़ता है, धार डिस्ट्रिक्ट। तो मिंडा विलेज धार से जो आपकी माही रिवर है ओरिजिनेट होती है। और फिर हम देखते हैं कि ये जो माही रिवर है ये ट्रैवल करते हुए कहाँ जाती है, इसका माउथ हमको कहाँ दिखता है, अरेबियन सी बेसिन में। इसका माउथ कहाँ दिखता है, अरेबियन सी बेसिन में हमें इसका माउथ दिखता है। और फिर हम देखते हैं कि ये कितने स्टेट से ट्रैवल करती है, तो माही रिवर जो है आपकी तीन स्टेट से ट्रैवल करती है। कितने स्टेट से ट्रैवल करती है, तो माही रिवर जो है आपके तीन स्टेट से ट्रैवल करती है। जो पहला स्टेट आपको याद रखना है वो कौन सा है आपका, एमपी। जो दूसरा स्टेट आपको याद रखना है वो दूसरा कौन सा है आपका, गुजरात। और जो तीसरा स्टेट जिससे ट्रैवल करती है वो कौन सा है, राजस्थान। और फिर वो आपसे पूछता है मध्य प्रदेश की वो कौन सी रिवर है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को तीन दो बार काटती है, तो it Mahi river cuts Tropic of Cancer cuts TOC Tropic of Cancer twice. तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है जो आपकी माही रिवर है। और इसी के बाद हम एक और चीज़ देखते हैं इसी माही रिवर के बारे में कि ये जो माही रिवर है इसके ऊपर एक डैम बना हुआ है जिसका नाम है माही बजाज सागर डैम। कौन सा डैम बना हुआ है, माही बजाज सागर डैम, जो बांसवाड़ा राजस्थान में बना हुआ है। कहाँ बना हुआ है ये डैम, कहाँ कंस्ट्रक्टेड है, बांसवाड़ा बांसवाड़ा राजस्थान। तो बांसवाड़ा राजस्थान में आपका ये डैम बना हुआ है, एक ये भी चीज़ यहाँ से याद रखिएगा। और इसी के साथ जो आप देखोगे तो छठवें नंबर पे आपको एक और चीज़ दिखती है कि माही रिवर को कहा जाता है Ganga of tribals. Mahi river को किस नाम से कहा जाता है? तो माही रिवर को गंगा ऑफ ट्राइबल्स के नाम से भी कहा जाता है, आदिवासियों की गंगा के नाम से भी इस नदी को पुकारा जाता है। तो ये आपकी एक रिवर हो गई, कौन सी? माही रिवर। तो देख लेते हैं, यहाँ भी हम लोग एक बार देख लेते हैं कि माही रिवर ओरिजिनेट होती है मिंडा विलेज ऑफ सरदारपुर धार, ये तो आ गया था इतना समझ में, है ना। गल्फ ऑफ खंबात मतलब Arabian Sea, Gulf of Khambhat मतलब अरेबियन सी को ज्वाइन कर रही है गुजरात के पास। 576 किलोमीटर के आसपास का ट्रैवल है। वेस्ट में ट्रैवल करती है। वेस्ट में ट्रैवल करने वाली तीन नदियां हमारे पास, नर्मदा, ताप्ती और माही। और एक और चीज है कि टीओसी को कितनी बार कट करती है, तो आपका जो टीओसी है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, उसको ये दो बार कट करती है, है ना। और फिर इसी के बाद हम इंपॉर्टेंट प्लेसेस देखते हैं, धार, झाबुआ और वडोदरा, ये इंपॉर्टेंट प्लेसेस है। और इसकी जो खास खास रिवर है सोम, जाखम और मोरान। नहीं हो याद तो मत करो ना कभी आना, लेकिन मैंने इसलिए इसको यहाँ पर ऐसे ले आए कि आपको कुछ एडिशनल फैक्ट्स और याद दिख जाएंगे। अगर माही रिवर के बारे में इतनी जानकारी आपके पास नहीं होगी तो याद रखना कि सोम रिवर, जाखम रिवर और मोरन रिवर, तो ये कुछ ट्रिब्यूटरीज जो है आपको माही रिवर की दिखाई देगी, तो याद रखिएगा माही रिवर को। और ये आपकी एक और, और इसके अलावा भादर रिवर भी है, Mahi Bajaj Sagar dam, Mahi irrigation project. Third river है मध्य प्रदेश की जो वेस्ट साइड बहती है, मैंने आपको बताया था। इसके अलावा आपकी लूनी और साबरमती भी आपको दिखेगी। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है उसको दो बार काटती है और आदिवासियों की गंगा के नाम से भी हम माही नदी को पुकारते हैं। तो ये आपकी एक और रिवर हो गई, कौन सी? माही। और माही के बाद मध्य प्रदेश की एक और बहुत ही प्रोमिनेंट रिवर है Tons river. Tons river Madhya Pradesh में कहाँ से निकलती है? तो टोन्स रिवर मध्य प्रदेश में एक जिला है जिसका नाम है सतना, और सतना डिस्ट्रिक्ट में हिल्स पड़ती है कैमूर हिल्स। तो कैमूर हिल्स सतना से निकलती है और ट्रैवल करती है नॉर्थ के तरफ और ज्वाइन करती है किसको? गंगा को। किसको ज्वाइन करती है? गंगा को ज्वाइन करती है ट्रैवल करते करते। और इस टोन्स रिवर को हम लोग तमसा के नाम से भी कहते हैं। टोन्स रिवर को हम लोग किस नाम से कहते हैं? तो इस टोन्स को हम लोग तमसा के नाम से भी कहते हैं। और इसी टोन्स के बारे में अगर मैं आपको एक और चीज़ बताऊं तो ये जो आपकी टोन्स रिवर है, ये आपके इसके ऊपर एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी बना हुआ है जिसका नाम है टोन्स हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट, जो कहाँ पर सिचुएटेड है? जो आपके रीवा के सिरमौर में सिचुएटेड है, जो 315 मेगावाट के आसपास हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट जनरेट करता है। तो बस इतनी चीजें आप इसको याद कर लीजिए, गंगा की ट्रिब्यूटरी है। तो तोम, टोन्स रिवर जो है वो आपका कहाँ से, टोन्स रिवर अगर आप देखोगे तो जो तमस कुंड है कैमूर रेंजेस ऑफ विंध्याचल, और डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? सतना डिस्ट्रिक्ट से ओरिजिनेट होती है। इसको गंगा की ट्रिब्यूटरी है। लेंथ आप इसकी 264 देखोगे, वाटर सतना और रीवा डिस्ट्रिक्ट से ट्रेवल करती है। पूर्वा वाटरफॉल इसके ऊपर बना हुआ है। कौन सा वाटरफॉल? पूर्वा वाटरफॉल। और इसका अदर नाम क्या है? तमसा रिवर। तो ये आपकी टोंस रिवर के कुछ मेन से भी कभी तीन नंबर में आ जाए तो आपका पूरा काम यहाँ पर हो जाएगा। <coughs> फिर इसके बाद आप देखोगे तो इसके बाद आप देखोगे तो यहाँ से एक बहुत ही खास बात कि इसकी एक ट्रिब्यूटरी है, इसकी एक ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम है कौन सी रिवर? बीहड़ रिवर। और इसी बीहड़ रिवर के ऊपर एक वाटरफॉल बना हुआ है जिसका नाम क्या है? चचाई फॉल। इसके नाम क्या है? चचई फॉल, जिसकी 130 मीटर के आसपास आपको हाइट दिखती है। इसके अलावा ओड़ा रिवर भी जो है इसकी ट्रिब्यूटरी है। ओड़ा रिवर के ऊपर बना हुआ है बहुटी फॉल। बहुटी वाटरफॉल कौन सी? ओड़ा रिवर के ऊपर, जो मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है। फिर आपका है क्योटी फॉल, तो महान रिवर के ऊपर बना है। महान इरिगेशन प्रोजेक्ट कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के सीधी डिस्ट्रिक्ट में आपको महान इरिगेशन प्रोजेक्ट भी दिखता है। और ये जो महान रिवर है ये आपके संजय गांधी टाइगर, ये संजय टाइगर रिजर्व से भी पास होती है। ये भी एक फैक्ट को यहाँ से देखिएगा। तो Bihar river, Sonkar river, Mahan river, Oda river, Bichhiya river, और जो रीवा जो सिचुएटेड है, रीवा तो बिछिया रिवर के बैंक्स भी सिचुएटेड है मेनली, तो ये भी याद रखिएगा। तो ये आपकी मेन मेन ट्रिब्यूटरी है। तो आप देखो आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसे जो हमको नहीं पता था वो यहाँ हमको पता चल रही है कि बीहड़ रिवर टोन्स की ट्रिब्यूटरी है, महान रिवर टोन्स की ट्रिब्यूटरी है, बिछिया रिवर टोन्स की ट्रिब्यूटरी और ओड़ा रिवर भी जो है आपके टोन्स की ट्रिब्यूटरी है। और टोन्स रिवर को रामायण में भी मेंशन किया गया है। और यहाँ पर आपको यहाँ पे ये भी चीज़ बताते हैं कि रामायण के समय राम भगवान ने जो अपनी पहली रात ऊंचाई थी चौदह साल के वनवास की, तो वो टोन्स नदी के बैंक्स पे बिताई थी। तो ये भी चीज़ याद रखिएगा। तो आपकी कौन सी रिवर है? टोन्स रिवर, जिसको हम लोग तमसा के नाम से भी कहते हैं। लेकिन इसके अलावा मध्य प्रदेश की अभी तो बहुत सारी नदियाँ बची हुई है, उनको हम करते हैं आराम से, जिसमें हमारी मध्य प्रदेश की एक सबसे प्रोमिनेंट रिवर जिसको सभी लोग बहुत चाहते हैं, है ना, कौन सी रिवर है? चंबल रिवर। कौन सी रिवर है? चंबल रिवर। तो ये मध्य प्रदेश में ये चंबल रिवर जो है आपको कहाँ दिखाई देती है, सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं। तो जो चंबल रिवर है मध्य प्रदेश में, उसका हम लोग थोड़ा सा मैप के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि ये है, यहाँ से आपकी चंबल रिवर निकल रही है और यहाँ से निकलने के बाद ऐसे ऊपर नॉर्थ के तरफ ट्रैवल करती है और यहाँ से फिर ट्रैवल करते हुए ऐसे जाती है। तो यहाँ से आप देखोगे यहाँ पर आपको दिखेगा श्योपुर, यहाँ पे दिखेगा मुरैना और यहाँ दिखेगा भिंड। तो श्योपुर, मुरैना, भिंड, यहाँ पर आप देखोगे इंदौर, यहाँ पर आप देखोगे उज्जैन, यहाँ पर आप देखोगे रतलाम, है ना, फिर नीमच और मंदसौर। तो ऐसे अलग अलग जिलों से ट्रैवल करती है। तो ये जो आपकी चंबल रिवर है, बेसिकली सबसे पहले एक हमारे लिए मुद्दा आता है कि इस चंबल रिवर का ओरिजिन पॉइंट क्या है, इस चंबल रिवर का ओरिजिन पॉइंट हमको कौन सा दिखाई देता है, तो चंबल रिवर का जो ओरिजिन पॉइंट है वो क्या है, चंबल रिवर ओरिजिनेट होती है कहाँ से, जानापाव हिल्स। कौन सी हिल्स, जानापाव हिल्स। और जानापाव हिल्स आपका कहाँ पर है, जानापाव हिल्स आपको महू में पड़ता है। और महू मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, महू मध्य प्रदेश के इंदौर डिस्ट्रिक्ट में है। तो चंबल नदी जो है कौन से जिले से निकलती है, Chambal river originates from Indore district. और इसी चंबल रिवर की जब हम लेंथ की बात करते हैं तो चंबल रिवर की जो हम लेंथ देखते हैं वो है 965 किलोमीटर। कितनी लेंथ है, 965 किलोमीटर। और ये 965 किलोमीटर कितने स्टेट्स में दिखती है, MP plus UP plus Rajasthan. तो इतने जिलों में ये जो है ट्रैवल करती है आपकी चंबल रिवर। और फिर ये किसको ज्वाइन करती है, इसका माउथ कहाँ पर है, तो इस रिवर का जो माउथ है चंबल रिवर का, तो इसका माउथ जो आप देखोगे कि ये किसको ज्वाइन करती है, it joins Yamuna river in Uttar Pradesh. तो ये किसको ज्वाइन करती है, यमुना रिवर को ज्वाइन करती है कहाँ पर, उत्तर प्रदेश में। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखना, तो ठीक है, ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। तो इतना चीज़ ओरिजिन, लेंथ, माउथ। और फिर एक और चीज़ निकल के आती है कि इसको हम लोग किन किन नामों से जानते हैं, तो इसका जो एक अदर नेम है, तो इसका जो सबसे प्रोमिनेंट अदर नेम है वो है क्या, चर्मावती। तो इसको किस नाम से जानते हैं, इसको चर्मावती के नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो ये एक और फैक्ट यहाँ से निकल के आ गया। इसी के अलावा जो चंबल रिवर की जो प्रोमिनेंट ट्रिब्यूटरीज है, चंबल रिवर की जो मेन मेन ट्रिब्यूटरीज है, जिसमें आप देखोगे जो सारी नदियाँ मालवा की ही दिखेगी आपको, तो कौन कौन सी नदियाँ हैं, तो वो है आपकी कौन सी, वो है आपकी शिप्रा, वो है आपकी शिप्रा, दूसरे नंबर पे आपकी पार्वती है ना, तीसरे नंबर पे आपकी काली सिंध, शिप्रा, पार्वती, काली सिंध है ना। तो ये आपकी, और फिर आपकी जो है कूनो, तो ये आपकी कुछ चंबल की जो मेन ट्रिब्यूटरीज है आपको यहाँ से दिखाई दे रही है। इसके अलावा आप देखोगे कि राजस्थान में चंबल को बनास रिवर भी ज्वाइन करती है। राजस्थान में चंबल कौन सी रिवर ज्वाइन करती है, राजस्थान में इसको बनास रिवर भी ज्वाइन करती है। इसके अलावा आप देखोगे कि ये जो हमारी कौन सी रिवर है, चंबल रिवर, चंबल रिवर जो है अपने पूरे रा, रास्ते में एक वो बनाती है लैंडफॉर्म, और वो कौन सा लैंडफॉर्म बनाती है, वो बनाती है रेवाइंस। तो ये याद रखिएगा, Chambal river it forms ravines, it forms ravines, ravines मतलब होता है बीहड़, it forms ravines due to, due to gully erosion, it forms ravine due to gully erosion. Gully erosion की वजह से चंबल नदी जो है बीहड़ का निर्माण करती है। जब क्या होता है, जो बीच की मिट्टी होती है कमजोर होती है तो बहती हुई चली जाती है पानी के साथ, और वो जो इरोजन होता है गली इरोजन होता है, जिसमें आजू बाजू जो टीले तरीके से या जो एक वो बन जाती गली ऐसे, उसको हम लोग कौन सा इरोजन कहते हैं, उसको हम लोग गली इरोजन कहते हैं। तो चंबल रिवर जो है वो क्या करती है, रेवाइंस का फॉर्मेशन जो है आपका करती है। तो इस फैक्ट को भी यहाँ से थोड़ा सा देख लीजिएगा। फिर जैसे यहाँ से चले गए तो एक और चीज़ क्या दिखती है कि चंबल नदी और किस चीज़ के लिए जानी जाती है, तो जो चंबल रिवर है इस रिवर में आपको क्या दिखाई देगा? एलिगेटर। चंबल रिवर में आपको क्या दिखाई देगा? चंबल रिवर में आपको एलिगेटर भी दिखाई देगा और एलिगेटर के अलावा गैंजेटिक डॉल्फिन भी आपको चंबल रिवर में दिखाई देगी। कौन सी डॉल्फिन? गैंजेटिक डॉल्फिन आपको मध्य प्रदेश में कहाँ दिखाई देगी? तो गैंजेटिक डॉल्फिन आपको चंबल रिवर में दिखाई देगी। इतनी चीज़ें हमको यहाँ से याद रखना है। और इसी के साथ जो सबसे खास बात है इस नदी के बारे में कि first multipurpose river valley project कौन सी नदी के ऊपर बना था? तो first multipurpose river valley project, first multipurpose river valley project of MP, river valley project, first multipurpose river valley project of MP constructed across Chambal river. और वो जो चंबल रिवर के ऊपर ही जो डैम बना था ये 1953 में इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था और 1960 में पहला डैम बन के तैयार हुआ था। तो इसके ऊपर जो तीन डैम बनाए गए थे, पहला डैम कौन सा था? पहले डैम का नाम था गांधी सागर डैम। कौन सा डैम था? गांधी सागर डैम। और ये जो देखो क्या है, Chambal multipurpose river valley project जो है वो एक बड़ा प्रोजेक्ट है। इसमें को सब एकमात्र एक डैम नहीं है, इसमें बहुत सारे डैम हैं जिसमें सीरीज ऑफ डैम्स बने हुए और इन सीरीज ऑफ डैम्स को मिला के जो चीज बनती है उसको बोला जाता है Chambal multipurpose river valley project. Multipurpose इसलिए क्योंकि पहले जब हम डैम बनाते तो हमारा ऑब्जेक्टिव होता था इरिगेशन और ड्रिंकिंग वाटर। अब जब हम डैम बनाते तो हमारा ऑब्जेक्टिव होता है irrigation, drinking water, flood control, soil soil conservation, है ना, टूरिज्म, फिशरीज, कितने सारे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। तो इतनी चीजें यहाँ से हमारे मोटिव में आ जाती है। तो कहीं ना कहीं ये जो आप देखोगे कि इसलिए इसको क्या बोला गया, मल्टीपर्पस रिवर वैली प्रोजेक्ट। और जवाहरलाल नेहरू क्या बोलते हैं कि multipurpose river valley project are the temples of modern India. तो ये भी एक चीज यहाँ से दिख रही है। तो हमने क्या बोला इसको कि हमने यहाँ से क्या बता दिया एक आपका कि यहाँ पर पहला डैम कौन सा बना, गांधी सागर डैम। और इस गांधी सागर डैम का इनॉग्रेशन कौन से ईयर में हुआ, तो गांधी सागर डैम का इनॉग्रेशन 1960 में हुआ था। और ये जो डैम है ये 115 मेगावाट के आसपास हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहा था। कितना? 115 मेगावाट हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहा था। इसी के साथ ही मध्य प्रदेश का पहला हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट भी बनता है, कौन सा आपका, गांधी सागर प्रोजेक्ट। और इसी के बाद आप जब यहाँ नेक्स्ट देखते हो तो और कौन कौन से डैम आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, तो इसी बेसिन में आपको जो अदर डैम्स दिखाई देते हैं वो सारे कहाँ है, राजस्थान में है। क्योंकि ये जो आपका Chambal multipurpose river valley project है ये एमपी प्लस राजस्थान का जॉइंट प्रोजेक्ट है। ये क्या है, एमपी प्लस राजस्थान का जॉइंट प्रोजेक्ट के तौर पे आप इसको देखते हो, तो इसको भी थोड़ा सा याद अपने को रखना है। तो जैसे कि हम लोग बात कर रहे हैं, पहला है गांधी सागर प्रोजेक्ट, दूसरा है जवाहर सागर प्रोजेक्ट। दूसरा प्रोजेक्ट कौन सा है आपका, जवाहर सागर प्रोजेक्ट। कौन सा? जवाहर सागर प्रोजेक्ट। और ये जवाहर सागर प्रोजेक्ट आपका कहाँ पर है? जवाहर सागर प्रोजेक्ट आपका कोटा राजस्थान में सिचुएटेड है। तीसरा जो प्रोजेक्ट है आपका राणा प्रताप सागर प्रोजेक्ट। कौन सा? राणा प्रताप सागर प्रोजेक्ट। तो और ये राणा प्रताप सागर प्रोजेक्ट कहाँ पर है? तो राणा प्रताप सागर प्रोजेक्ट ये भी आपका कहाँ पर है? ये आपका चित्तौड़ में है, रावत भाटा में। तो ये भी याद रखिएगा, चित्तौड़गढ़ रावत भाटा में सिचुएटेड है। तो ये भी एक चीज़ निकल के आ गई, गांधी सागर, जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर। तो ये तीन जो डैम है हमारे पास निकल के आ रहे हैं, इसको अपने को याद रखना है। ठीक रहेगी बातें याद। तो ये तीनों डैम हमारे लाइन से यहाँ से निकल के ये आ गए, गांधी सागर, जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। तो इसी में इसी इनको ही क्या कहा गया, इनको कंबाइंडली कहा गया Chambal multipurpose river valley project. और ये चंबल नदी के बारे में जो खास खास बात है उसको आपको याद रखिएगा। और कभी आपसे पूछे कि चंबल नदी के बैंक्स पे हमें कौन कौन से शहर दिखाई देते हैं, तो चंबल नदी के बैंक्स पे हमको सबसे इंपॉर्टेंट मालवा में अगर आप देखोगे तो जो नागदा है उज्जैन में वो दिखाई देगा। उसके अलावा आप देखोगे जो रतलाम है वो दिखाई देगा, है ना। तो ये आपके जो मेन है। उसके अलावा आप जो बड़े बड़े शहर नॉर्थ में देखते हैं, जो आपका जो आपका मुरैना वगैरह है वो भी इसको दिखाई देगा। लेकिन मेन जो चीज़ है आपको याद रखना है। तो ये इतनी चीज़ें हमारी चंबल नदी से निकल के आ रही है। और चंबल नदी में क्या मिलता है? एलिगेटर मिलता है और गैंजेटिक डॉल्फिन भी हमको मिलती है। और ये आप याद रखिएगा, चंबल नदी में कौन सा इरोजन होता है? तो गली इरोजन होता है। और इसकी वजह से किसका फॉर्मेशन होता है? इसकी वजह से रेवाइंस या बीहड़ का फॉर्मेशन होता है। शिप्रा, पार्वती, काली सिंध, कूनो, बनास, ये चंबल की मेन मेन ट्रिब्यूटरीज हैं। ठीक, चंबल किसकी किसको जाके मिलती है? यमुना को। और चंबल नदी की लेंथ कितनी है? 965 किलोमीटर इसकी लेंथ है। उसके अलावा हम देखते हैं जो हमारी दूसरी रिवर है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो उस रिवर का नाम क्या है? उस रिवर का नाम है आपकी शिप्रा रिवर। कौन सी रिवर? शिप्रा रिवर। और शिप्रा रिवर मध्य प्रदेश में कहाँ से ओरिजिनेट होती है? तो जैसे ही हम शिप्रा रिवर की बात करते हैं तो हमारी जो शिप्रा रिवर है वो ओरिजिनेट होती है, Shipra river originates from Kakri Bardi hills of Indore. कहाँ से ओरिजिनेट होती है? काकरी बर्डी हिल्स, काकरी बर्डी हिल्स जो मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में पड़ रही है? काकरी बर्डी हिल्स मध्य प्रदेश के इंदौर डिस्ट्रिक्ट में आपको पड़ने वाली है। तो एक चीज़ तो यहाँ से ये भी याद रखना। उसके अलावा आप यहाँ से देखोगे कि ये जो शिप्रा रिवर है इसकी लेंथ कितनी है, तो शिप्रा रिवर की आपको लेंथ दिखाई देती है। शिप्रा रिवर की ओवरऑल लेंथ जो है 195 किलोमीटर के आसपास आपको शिप्रा रिवर की ओवरऑल लेंथ दिखाई देगी। और इसी शिप्रा रिवर के साथ आप जब देखते हो तो ये जो शिप्रा रिवर है ये किसको ज्वाइन करती है, तो Shipra is the tributary of river Chambal. तो it is the tributary of river Chambal. तो शिप्रा जो है चंबल नदी को ज्वाइन करती है कहाँ पे, नियर रतलाम। तो रतलाम बॉर्डर के पास जाके जो है वो किसको, शिप्रा रिवर को ज्वाइन, चंबल रिवर को ज्वाइन करती है। और इसी के अलावा हम देखते हैं कि शिप्रा रिवर को कई सारे अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। जो अदर नेम्स है आपके शिप्रा रिवर के, तो किन किन नामों से जाना जाता है, तो शिप्रा रिवर को जो अलग अलग नामों से जाना जाता है, तो पहला जो नाम है वो तो है आपका कौन सा, प्रालोक्या। पहला जो नाम क्या है शिप्रा रिवर का, वो है प्रालोक्या दूसरा जो नाम है वो कौन सा है, अमृत संभवा, अमृत संभवा, तो प्रालोक्या, अमृत संभवा। फिर एक और नाम हमको मिलता है कनक श्रृंगा, एक नाम कौन सा मिल रहा है, एक और नाम मिल रहा है कनक श्रृंगा। और फिर यहीं से आप देखोगे तो एक और नाम दिखता है सोमवती, एक और नाम कौन सा दिखता है, सोमवती। और एक और पांचवा जो नाम आप देखोगे तो कई लोग इसको अवंती के नाम से भी पुकारते हैं। तो ये कुछ हमको शिप्रा रिवर के जो अदर नेम है आपको दिखाई देंगे। ठीक रहेगी इतनी बातें याद। फिर जैसे देखते हैं कि शिप्रा रिवर के बैंक्स पे, शिप्रा रिवर के बैंक्स पे है ना जो सिंहस्थ महाकुंभ, कौन सा, Simhastha, Simhastha fair, Simhastha fair organised in every twelve year, हर बारह साल में सिंहस्थ का मेला ऑर्गेनाइज होता है, जिसको सिंहस्थ कुंभ कहते हैं। कुंभ का मतलब ही क्या होता है, कुंभ का मतलब कलश होता है। तो सिंहस्थ कुंभ जो है शिप्रा नदी के बैंक्स पे हर बारह सालों में एक बार होता है। तो ये भी चीज़ अपने को यहाँ से याद रखना है। रहेगी इतनी बात याद। तो ये आपकी शिप्रा रिवर के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन यहाँ से निकल के आ गई। लेकिन मैं आपको एक और चीज़ बताऊं कि शिप्रा रिवर की जो मेन ट्रिब्यूटरी है, शिप्रा रिवर की जो ट्रिब्यूटरीज है, शिप्रा नदी में पानी कहाँ से आता है, तो शिप्रा रिवर की जो मेन ट्रिब्यूटरी है वो आपकी कौन कौन सी है, वो है आपकी सबसे मेन इंपॉर्टेंट रिवर, वो है आपकी कान्ह रिवर। कौन सी रिवर, कान्ह रिवर। उसके अलावा आप देखोगे गंभीर रिवर, उसके अलावा आप कौन सा देखोगे, गंभीर रिवर। आप कई लोग बोले कान नहीं वो खान है, तो उसको कान ही था, लेकिन समय के साथ उसका नाम जो है लोगों ने बोलते बोलते उसको खान बोल दिया। लेकिन एक समस्या ये आ गई कि शिप्रा नदी के किनारे हर बारह सालों में सिंहस्थ मेला लगता है। लेकिन अब क्या हुआ कि जब दो हज़ार चार में आखिरी बार सिंहस्थ हुआ था तो बड़ी समस्या आई थी कि आखिरी के समय पानी कम पड़ गया नदी में ये और वो, और फिर दो हज़ार सोलह में फिर से सिंहस्थ ऑर्गेनाइज होना है, तो अब उस समस्या को कैसे सॉल्व करे, तो उस समस्या को सॉल्व करने के लिए एमपी गवर्नमेंट ने क्या किया, उस समस्या को सॉल्व करने के लिए हमने देखा कि एमपी गवर्नमेंट एक कंसेप्ट लेके आई, और वो कंसेप्ट क्या था, एमपी गवर्नमेंट का वो कंसेप्ट था Narmada Shipra, Narmada Shipra link project, Narmada Shipra Simhastha link project, Narmada Shipra Simhastha link project. तो नर्मदा शिप्रा जो सिंहस्थ लिंक प्रोजेक्ट है ये एमपी गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया था। और ये जो नर्मदा शिप्रा सिंहस्थ लिंक प्रोजेक्ट है, इसकी अगर मैं आपको एक खास बात बताऊं तो ये जो है बेसिकली जब शिप्रा नदी में पानी कम पड़ने लगा था, हमने देखा कि हम पानी कहाँ से लाए, तो हमारा ध्यान गया कि एक रिवर है नर्मदा, लेकिन एक सबसे बड़ा चैलेंज था कि शिप्रा मालवा प्लेट्यू पे बह रही है, नर्मदा नीचे वैली में बह रही है, नर्मदा की रिफ्ट वैली में, तो पानी डैम के मदद से तो नहीं, कैनाल की मदद से तो नहीं ला सकते, हमको पाइपलाइन लगाना पड़ेगा, क्योंकि ऐसे कैसे कैनाल चलेगी। तो फिर पाइपलाइन की मदद से इसको अप्रूव किया गया और फाइनली मॉडर्न तरीके से इन दो नदियों को जोड़ने का काम किया गया। और ये जो नर्मदा शिप्रा लिंक प्रोजेक्ट है, ये जो स्टार्ट हुआ था, स्टार्ट हुआ था कब, दिसंबर 2012 और ये कंप्लीट हुआ था, started in December 2012 and completed in February 2012 and this uh, 2014 and this project dedicated to the people of Malwa. This project dedicated to the people of Malwa on 25th of Feb 2014, 25 फरवरी 2014 को ये प्रोजेक्ट जो है मालवा की जनता को डेडिकेट कर दिया गया। तो ये भी याद रखिएगा, started in December 2012 and completed in February 2014। तो उसी के साथ ये जो प्रोजेक्ट है ये मालवा की जनता को क्या कर दिया गया, आपका डेडिकेट कर दिया गया। तो इसी को यहाँ से याद रखिएगा। और एक पाइपलाइन के थ्रू जो है पानी लाया गया, और जो पानी जहाँ पे लाया गया तो एक कौन सा गांव है, उज्जैनी विलेज। कौन सी विलेज? उज्जैनी जो विलेज है वहां पर इन दोनों नदियों इन दोनों नदियों को मर्ज कर दिया गया पाइपलाइन के थ्रू। और ये उज्जैनी विलेज कहाँ पड़ता है, तो उज्जैनी विलेज इंदौर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, क्योंकि शिप्रा रिवर कहाँ से निकलती है, शिप्रा जो है इंदौर डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। आपकी जो चंबल है वो कहाँ से निकलती है, चंबल भी इंदौर से निकलती है। तो आपकी शिप्रा रिवर भी हो गई, आपकी काली सिंध रिवर भी हो गई, पार्वती रिवर भी हो गई, चंबल रिवर भी हो गई, बेतवा रिवर भी हो गई, नर्मदा रिवर भी हो गई, वर्धा हो गई, वेनगंगा हो गई। एक और बड़ी नदी जो हमारी मध्य प्रदेश में बची हुई है उसका नाम क्या है, उसका नाम है तवा रिवर। क्यों? अब तुम बोलोगे तवा रिवर बड़ी रिवर है क्या? बड़ी तो आप ऐसे नहीं बोल सकते, लेकिन मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी रिवर की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है तो तवा रिवर। और तवा रिवर कहाँ से निकलती है, बहुत बड़ी समस्या है इसकी ओरिजिन को लेके। क्यों? क्योंकि MPPSC भी इसलिए कभी इसलिए जिला नहीं पूछता, लेकिन एग्जैक्ट लोकेशन आप इसकी देखोगे तो ये जो है कहाँ से निकलती है, महादेव हिल्स। कहाँ से निकलती है? महादेव हिल्स। 2016 प्री का क्वेश्चन है, उसमें यही पूछा गया था कि तवा रिवर कहाँ से निकलती है। Tawa river originates from Mahadev hills. और ये महादेव हिल्स में कहाँ से भी एग्जैक्ट अगर जिला देखोगे तो छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। कौन से? छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर के पास से निकलती है और फिर एंटर कर जाती है बैतूल डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर में, वहीं से नर्मदापुरम जाती है। और फिर यहीं से आप देखोगे कि ये कितना रिवर जो कितना डिस्टेंस ट्रैवल करती है, तो ये जो डिस्टेंस ट्रैवल करती है वो करती है one ninety five sorry one seventy two kilometre के आसपास जो डिस्टेंस है वो आपकी तवा रिवर कवर करती है। और इसी तवा रिवर के बारे में देखोगे कि इस तवा रिवर का जब आप माउथ देखोगे कि ये किसको ज्वाइन करती है, इस तवा रिवर का आप जब माउथ देखोगे कि ये तवा रिवर किसको ज्वाइन करती है, तो तवा रिवर का जो माउथ है नर्मदा रिवर को ज्वाइन करती है। कौन से रिवर को? नर्मदा रिवर को। कहां पर ज्वाइन करती है? बांद्रा भान करके एक जगह है। कौन सी जगह है? बांद्रा भान करके एक जगह है, वहां ये इसको ज्वाइन करती है। और इसी के साथ आप यहां से देखोगे तो ये जो आपकी ये जो आपकी तवा रिवर है, इसके बारे में एक और चीज है कि ये जो है तवा रिवर के ऊपर एक डैम बना हुआ है जिसका नाम है तवा इरिगेशन प्रोजेक्ट। या उससे पहले हम इसकी ट्रिब्यूटरीज कर लेते हैं कि तवा नदी के ऊपर कौन कौन सी फेमस फेमस ट्रिब्यूटरीज बनी है या तवा नदी की प्रमुख ट्रिब्यूटरी कौन सी है। तो तवा की ट्रिब्यूटरी बहुत कम लोग पता है, तो देख लीजिए। तवा की ट्रिब्यूटरी है माचना, तवा की ट्रिब्यूटरी है मालिनी, है ना, तवा की ट्रिब्यूटरी है देनवा, देनवा, तवा की ट्रिब्यूटरी है सुखतवा, सुख तवा। तो याद रखिएगा माचना, मालनी, देनवा और सुखतवा ये तवा रिवर की मेन मेन ट्रिब्यूटरी है। और तवा किसकी ट्रिब्यूटरी है? तवा नर्मदा की ट्रिब्यूटरी है। और इसी तवा नदी के ऊपर एक डैम अप्रूव हुआ जिसका नाम पड़ा, जिसका नाम क्या पड़ा, उस डैम का नाम पड़ा तवा इरिगेशन प्रोजेक्ट। क्या नाम है उसका? तवा इरिगेशन प्रोजेक्ट। और ये जो तवा इरिगेशन प्रोजेक्ट जो है ये कहाँ पर से कंस्ट्रक्ट होना चालू हुआ? तो नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में, नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में एक जगह पड़ती है इटारसी। इटारसी से 40 किलोमीटर दूर ये जो प्रोजेक्ट है बनना चालू हुआ। और ये जो प्रोजेक्ट जब डैम बना तो ये मध्य प्रदेश का लॉन्गेस्ट डैम कहलाया। मध्य प्रदेश का कैसा dam? Longest dam of MP. और आज ही मध्य प्रदेश का सबसे लॉन्गेस्ट डैम है। क्यों? क्योंकि आप जब देखते हो कि जब नदी को रोका जाता है तो हम लोग उसको डैम कहते हैं, बांध कहते हैं, तो नदी को बांधना पड़ता है। लेकिन कई बार क्या होता है, दो पहाड़ इतने करीब नहीं दिखते कि नदी को हम वहां बांध पाए, तो बहुत लंबी दीवार बनानी पड़ती है, फिर गेट लगाए जाते हैं। तो ऐसा ही तवा के साथ हुआ कि इतना ऐसा कोई हमें एरिया नहीं दिखाई दिया जहां पर दो नदियों को बांधा जा सके, इसलिए सॉरी दो जहां पर नदी के दोनों हिस्सों को बांधा जा सके, इसलिए बहुत बड़ी दीवार बनी और फिर इसको बनाया गया। ऐसी तो जहां पर इसका मुंह है डैम का, या जहां पर इसको रोका गया है, तो वहां पर एक बहुत लंबी वॉल बनी हुई है और उस वॉल को हम लोग क्या कहते हैं, उस वॉल की वजह से इसको क्या कहा गया, लॉन्गेस्ट डैम ऑफ मध्य प्रदेश। और ये जो डैम है मध्य प्रदेश में 3.33 लाख हेक्टेयर ऑफ लैंड को इरिगेट करता है। कितना? 3.33 लाख हेक्टेयर ऑफ लैंड को इरिगेट करता है। और किन किन जिलों में इरिगेट करता है? तो जो इस डैम के जो बेनिफिशरीज है वो है आपके कौन से, Harda, Harda and Hoshangabad, Harda and Narmadapuram district जो है इसके जो बेनिफिशरी है, इसके जो बेनिफिशरी है, तो बेनिफिशरी कौन है? हरदा एंड नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट जो है इस डैम के बेनिफिशरीज है। इसको थोड़ा सा आप देख लीजिएगा। तो ये आपका एक और क्या निकल के आया, तवा डैम। और जब ये तवा इरिगेशन प्रोजेक्ट बन रहा था, जब ये तवा इरिगेशन प्रोजेक्ट बन रहा था तो इसके अगेंस्ट में, इसके अगेंस्ट में एक आंदोलन हो गया जिसको बोला गया मिट्टी बचाओ आंदोलन। इसके अगेंस्ट में कौन सा आंदोलन हो गया? इसके अगेंस्ट में जो आंदोलन हुआ उसको क्या बोला, मिट्टी बचाओ आंदोलन। और ये मिट्टी बचाओ आंदोलन जो आप देखोगे 1976 के अराउंड स्टार्ट हुआ था, क्योंकि किसानों को ऐसा लगा कि वाटर लॉगिंग होने की वजह से क्या होगा, वाटर लॉगिंग होने की वजह से जो होशंगाबाद जिले में पूरा जो ब्लैक सोइल का एरिया है तो उससे क्या होगा कि जो चूना है वो ऊपर आ जाएगा और हमारी मिट्टी खराब हो सकती है। तो इसी के लिए ये मिट्टी बचाओ आंदोलन हुआ था। यूपी पीसीएस में तो पूछा भी जा चुका है। तो मिट्टी बचाओ आंदोलन मध्य प्रदेश में कहाँ हुआ? नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में हुआ। किसके अगेंस्ट में? तो जो आपका तवा इरिगेशन प्रोजेक्ट है उसके अगेंस्ट में हुआ है। तवा की ट्रिब्यूटरीज आप कौन कौन सी देखोगे, माचना, मालनी, देनवा, सुखतवा। तो ये तवा की जो कुछ कुछ फेमस फेमस ट्रिब्यूटरीज है वो आपको यहाँ से दिखाई दे रही है। और ये आपकी एक डैम हो गया, कौन सी एक रिवर हो गई, कौन सी, तवा रिवर। उसके बाद जो नेक्स्ट रिवर आपकी निकल के आ रही है, जो बड़ी रिवर है मध्य प्रदेश में, जिसका नाम हम लोग क्या देख रहे हैं, जिसका नाम हम लोग देख रहे हैं मध्य प्रदेश की ताप्ती रिवर। कौन सी रिवर?
ताप्ती रिवर। और जब भी ताप्ती रिवर की बात आती है तो सबसे पहला एक जिक्र आता है west flowing river. Tapti river एक कैसी रिवर है? तो ताप्ती रिवर जो है आपको कैसी नदी दिखाई देगी? ताप्ती नदी एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, ये वेस्ट में ट्रेवल करती है, लेकिन ये निकलती कहाँ से है? तो ताप्ती नदी originates from Multai of Betul district. Tapti नदी originates from Multai of Betul district. तो मुल्ताई ऑफ बैतूल डिस्ट्रिक्ट से यह निकलती है और फिर ये ट्रैवल करते हुए, इसका ये ट्रैवल करते हुए मतलब इसका माउथ कहाँ है, तो ट्रैवल करते हुए जाती है गुजरात, और गुजरात में गल्फ ऑफ कैम्बे में, गुजरात में गल्फ ऑफ कैम्बे जो है वहाँ पर ये ज्वाइन करती है अरेबियन सी को। और फिर जब ये इतना लंबा ट्रैवल करती है तो एक बहुत बड़ी लेंथ को कवर करती होगी, और वो सबसे बड़ी लेंथ इसकी जो टोटल लेंथ हमको मध्य प्रदेश में या ओवरऑल इसकी लेंथ है वो कितनी दिखाई देती है, तो वो सेवन ट्वेंटी फोर किलोमीटर के आसपास इसकी लेंथ दिखाई देती है। और इसी के बाद जब हम देखते हैं तो इसी ताप्ती नदी के बारे में एक और चीज़ क्या पता चलती है कि इसकी कुछ ट्रिब्यूटरी, तो इस ताप्ती नदी की जो मेन मेन ट्रिब्यूटरी है वो इसकी मेन मेन ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी है? पूर्णा, शिवा, है ना, गिरना, पूर्णा, शिवा, गिरना, और एक और जो है आपका पंजारा। पूर्णा, गिरना, शिवा और पंजारा। तो ये आपकी जो प्रोमिनेंट ट्रिब्यूटरीज जो है, और एक और आप देखोगे तो बोरी, है ना। तो ये कुछ मेन मेन ट्रिब्यूटरीज जो है आपको ताप्ती रिवर की दिखती है मध्य प्रदेश में। इसके अलावा आप देखोगे एक और फैक्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है ताप्ती रिवर के बारे में कि ताप्ती रिवर जो है ये एक, इसके ऊपर एक डैम बना हुआ है, या ताप्ती रिवर का पहले अदर नेम देख लेते हैं। तो ताप्ती रिवर का हमें एक अदर नेम भी दिखता है, क्योंकि पुराणों के अकॉर्डिंग ताप्ती को क्या बोला गया है, पुराणों के अकॉर्डिंग ताप्ती को का क्या कहा गया है, पुराणों के अकॉर्डिंग ताप्ती को सूर्यपुत्री भी कहा गया है। क्या कहा गया है? सूर्यपुत्री के नाम से भी इसको पुकारा जाता है। तो याद रखिएगा कि ताप्ती नदी को और किस नाम से जाना गया, सूर्यपुत्री के नाम से भी जाना गया। और ताप्ती नदी के ऊपर मध्य प्रदेश में हमें एक डैम दिखता है, जो एक बड़ा डैम मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है। तो ताप्ती नदी के ऊपर जो सबसे बड़ा डैम या ताप्ती नदी के ऊपर जो इकलौता डैम हम मध्य प्रदेश में देख रहे हैं वो कौन सा है? पारस डोह। <coughs> कौन सा है? पारस डोह। तो ये पारस डोह जो है मध्य प्रदेश में कहाँ बना हुआ है? पारस डोह जो है मध्य प्रदेश के बैतूल में बना हुआ है। फिर उसके अलावा आप देखोगे उकाई इरिगेशन प्रोजेक्ट, कौन सा? उकाई प्रोजेक्ट। तो ये उकाई प्रोजेक्ट कहाँ पर है? उकाई प्रोजेक्ट जो है आपका गुजरात में है। फिर जैसे आप देखोगे काकरापाड़ा प्रोजेक्ट, तो ये जो काकरापाड़ा प्रोजेक्ट है, काकरापाड़ा प्रोजेक्ट भी आपको कहाँ दिखाई देता है? काकरापाड़ा प्रोजेक्ट भी आपको मध्य गुजरात में दिखाई देगा। तो ये तीन डैम याद रखिएगा, पारस डोह प्रोजेक्ट, उकाई प्रोजेक्ट और काकरापाड़ा प्रोजेक्ट। इसी के अलावा ताप्ती नदी के बारे में एक और चीज देखते हैं कि ताप्ती नदी के बैंक्स पे कोई शहर हमको दिखाई देता है क्या? तो बेसिकली ताप्ती नदी के बैंक्स पे बैतूल दिखाई देता है, लेकिन अगर आपको एग्जैक्ट बात बताऊं कि बैतूल शहर से माचना नदी निकलती है जो तवा को ज्वाइन करती है और ताप्ती बैतूल से दूर से बहती है, लेकिन फिर भी किताबी फैक्ट है तो याद रख लेना। तो एक तो आपका यहाँ से बैतूल, लेकिन बैतूल के पास से एग्जैक्ट माचना रिवर निकलती है, लेकिन बैतूल जिला बोल सकते हो ताप्ती नदी के बैंक्स पे।
बैतूल के अलावा आप देखोगे तो बुरहानपुर, जो बुरहानपुर सिटी है जो मध्य प्रदेश सबसे ज्यादा केले का प्रोडक्शन और गांजे का प्रोडक्शन करता है, तो बुरहानपुर भी ताप्ती नदी के बैंक्स पे है। उसके अलावा आप देखोगे तो आपका बैतूल, बुरहानपुर और एक और आपको दिख रहा है सूरत, जो सूरत पोर्ट भी है वो भी ताप्ती नदी के किनारे है। पहले ऐसे बताते थे जो हज और मक्का यात्रा के जो यात्री आते थे वो सूरत पोर्ट का सबसे ज्यादा यूज करते थे। तो जो सूरत पोर्ट है वो भी आपकी कौन सी नदी के बैंक्स पे बना हुआ है, तो वो आपकी ताप्ती नदी के उस पर बना हुआ है। तो ये आपकी एक रिवर रिवर निकल के आ गई क्या, सूर्यपुत्री मां ताप्ती, जिसका ओरिजिन क्या है, मुल्ताई और बैतूल डिस्ट्रिक्ट, माउथ क्या है, गल्फ ऑफ कैम्बे, लेंथ कितनी है 724 किलोमीटर, और ये किस डायरेक्शन में ट्रैवल करेगी, तो ये वेस्ट में ट्रैवल करेगी। कौन सी डायरेक्शन है, वेस्ट में ट्रैवल करेगी। और ये कितने स्टेट्स में ट्रैवल करने वाली रिवर है, तो जब हम इस रिवर की बात करते हैं तो ये रिवर जो है मध्य प्रदेश में ट्रैवल करेगी, ये रिवर आपका गुजरात में ट्रैवल करेगी, तो ये दो स्टेट्स में ट्रैवल करती है, मध्य प्रदेश और गुजरात। तो ये आपकी एक और रिवर निकल के आ गई, कौन सी रिवर, ताप्ती रिवर। तो आपकी कौन कौन सी रिवर हमने आज देख ली। तो जो मेन मेन रिवर अभी हमने देखते जा रहे हैं तो वो कौन सी, अगर हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करें तो स्टार्टिंग में हमने सबसे पहले कौन सी रिवर देखा था, स्टार्टिंग में सबसे पहले हमने देखा था नर्मदा रिवर। कौन सी रिवर, नर्मदा रिवर। और नर्मदा रिवर के बाद हमने देखा था कौन सी, सिंध रिवर। सिंध रिवर के बाद हमने देख ली कौन सी रिवर आपकी, सिंध रिवर के बाद केन रिवर, केन के बाद हम लोगों ने देख ली आपकी कौन सी, वर्धा रिवर। वर्धा के बाद बेतवा, वर्धा के बाद हमने बेतवा रिवर को भी बहुत अच्छे से देखा है। बेतवा के बाद हमने वेनगंगा रिवर देखा है। उसके बाद हम लोगों ने सोन रिवर, सोन रिवर के बाद हम लोगों ने सोन रिवर का फिर एक रिवीजन किया। उसके बाद हम लोगों ने देखी है कौन सी, काली सिंध रिवर। काली सिंध रिवर के बाद पार्वती रिवर आष्टा, उसके बाद माही रिवर, माही के बाद हम लोगों ने ये माही रिवर का रिवीजन, फिर उसके बाद आप देखते हो टोन्स रिवर को हमने अच्छे से कर लिया, चंबल रिवर हमने यहाँ से कर ली है, क्षिप्रा रिवर हम लोगों ने कर ली है, तवा रिवर हम लोगों ने कर ली है, ताप्ती रिवर को भी हमने यहाँ से कर लिया है। तो ये मध्य प्रदेश की जो मेन मेन रिवर्स है, हम लोगों ने लगभग सारी नदियां जो इंपॉर्टेंट रिवर है मध्य प्रदेश की, उन सभी को यहाँ पर हमने कर लिया। इसके अलावा मध्य प्रदेश में हमारे को कुछ अदर इरिगेशन प्रोजेक्ट्स भी दिखते हैं जो आपको प्रीलिम्स में काम आ सकते हैं। तो वो अदर इरिगेशन प्रोजेक्ट कौन से है उनकी बात करते हैं, जैसे कि जो main other other irrigation projects है। तो इसके अलावा मध्य प्रदेश के कुछ अदर प्रोजेक्ट्स भी हैं। इनके अलावा तो मध्य प्रदेश के जो कुछ अलग अदर प्रोजेक्ट्स देखते हैं वो कौन कौन से हमको दिखाई देंगे। जैसे कि हम लोग देखेंगे मध्य प्रदेश में तो आपको कुछ other projects related to irrigation दिखाई देंगे। जैसे कि आपका पहला निकल के आ रहा है मोहनपुरा इरिगेशन प्रोजेक्ट। कौन सा इरिगेशन प्रोजेक्ट है? मोहनपुरा इरिगेशन प्रोजेक्ट। तो आपका जो मोहनपुरा इरिगेशन प्रोजेक्ट है ये मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? मोहनपुरा इरिगेशन प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश के राजगढ़ डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। और ये कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है? नेवज नदी के ऊपर बना हुआ है। और आपको मैं एक और चीज बता दूं कि इस डैम का जो इनॉग्रेशन है खुद प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किया था, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा आप देखोगे कि मध्य प्रदेश में एक और डैम दिखता है जिसका नाम क्या है? कुंडलिया डैम। कुंडलिया डैम जो है काली सिंध नदी के ऊपर बना हुआ है। कौन सी नदी के ऊपर? काली सिंध नदी के ऊपर। और ये एमपी में कहाँ पर दिखता है? तो मध्य प्रदेश में या आगर मालवा जिले में दिखता है। तो ये आपका एक और कौन सा डैम हो गया? कुंडलिया डैम। इसी के अलावा जो आप अगला डैम देखते हो मध्य प्रदेश में, वो कौन सा डैम दिखता है? वो आपको दिखता है बारना डैम। कौन सा डैम?
बारना डैम। बारना डैम मध्य प्रदेश में रायसेन जिले में बना हुआ है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? रायसेन डिस्ट्रिक्ट में। बारना किसकी ट्रिब्यूटरी है? बारना जो है नर्मदा रिवर की ट्रिब्यूटरी है। तो एक और चीज यहां से याद रखिएगा। उसके अलावा जो हम दूसरा डैम देखते हैं वो कौन सा डैम दिखाई देता है? चोरल इरिगेशन प्रोजेक्ट। कौन सा प्रोजेक्ट है? चोरल इरिगेशन प्रोजेक्ट। और ये जो चोरल इरिगेशन प्रोजेक्ट है ये मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? तो चोरल इरिगेशन प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश के इंदौर डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। इसके अलावा जो आप अगला प्रोजेक्ट देखोगे यहीं से तो आपको क्या दिखाई देता है? अपर बेड़ा प्रोजेक्ट। कौन सा प्रोजेक्ट है? अपर बेड़ा प्रोजेक्ट। तो अपर बेड़ा प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश में कहां पर है? अपर बेड़ा प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश के खरगोन डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है? खरगोन डिस्ट्रिक्ट में। छठवें नंबर पे आप देखोगे एक और प्रोजेक्ट है लोअर गोई प्रोजेक्ट। कौन सा प्रोजेक्ट? लोअर गोई प्रोजेक्ट। तो लोअर गोई प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश के बड़वानी डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? बड़वानी डिस्ट्रिक्ट में। सातवें नंबर पे आप देखोगे मध्य प्रदेश में एक और प्रोजेक्ट है जिसका नाम है सुक्ता प्रोजेक्ट। जो सुक्ता इरिगेशन प्रोजेक्ट है तो सुक्ता इरिगेशन प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है आपका कौन सा प्रोजेक्ट? सुक्ता प्रोजेक्ट। तो इसको भी यहां से याद रखिएगा। इसके अलावा आप देखोगे तो एमपी में आपको जो दूसरा प्रोजेक्ट दिखाई देगा वो आठवें नंबर पे आप देखोगे कौन सा? कोलार इरिगेशन प्रोजेक्ट। तो कोलार इरिगेशन, जैसे आपको लगता है कि कोलार डैम तो भोपाल में है, लेकिन आप लोगों को बहुत गलत लगता है, Kolar dam is situated in Sehore. तो कोलार डैम मध्य प्रदेश में कहां पर है? सीहोर जिले में सिचुएटेड है। नाइन्थ नंबर पे आप देखोगे तो आपको कौन सा डैम दिखाई देगा? कालियासोत डैम। कौन सा डैम? कालियासोत डैम। तो मध्य प्रदेश में ये जो कालियासोत डैम है ये कहां पर है? तो मध्य प्रदेश का जो कालियासोत डैम है वो कहां पर सिचुएटेड है? Kaliasot dam in Bhopal, situated at Bhopal. तो कालियासोत डैम भोपाल। उसके अलावा आप देखोगे आपका एक और डैम है जिसका नाम क्या है? केरवा डैम। तो केरवा डैम मध्य प्रदेश में कहां पर है? जो केरवा डैम है मध्य प्रदेश में आपको दिखाई देता है कहां पर? तो ये केरवा डैम आपका सिचुएटेड है, ये भी कहां पर है? भोपाल में सिचुएटेड है। तो ये भी फैक्ट यहां से याद रखिएगा। तो कालियासोत डैम भोपाल में, केरवा डैम भोपाल में, और इसी के साथ आपको एक और डैम दिखाई देगा उसका नाम है भदभदा डैम। कौन सा डैम? भदभदा डैम। तो भदभदा डैम मध्य प्रदेश में कहां पर है? तो भदभदा डैम भी मध्य प्रदेश के भोपाल में सिचुएटेड है। तो एक ये भी फैक्ट यहां से निकल के आ रहा है हमारे काम का। तो भोपाल के इतने डैम तो हमारे पास ये निकल के आ गए। Mohanpura irrigation project Rajgarh, Kundaliya dam Agar Malwa, Barna dam Raisen, Choral irrigation project Indore, Upper Bera project Khargone, lower Goi project Barwani, Sukta project Khandwa, Kolar dam Sehore, Kaliasot dam Bhopal, Kerwa dam Bhopal और भदभदा डैम आपका भोपाल। इसके अलावा जो अदर जो प्रोजेक्ट्स आप देखोगे तो <clears throat> अदर प्रोजेक्ट आप कौन कौन से देख रहे हो? तो जो अदर प्रोजेक्ट्स आपको मध्य प्रदेश में दिखाई दे रहे हैं तो अदर प्रोजेक्ट बेसिकली जो कौन कौन से है वो एक और निकल के आ रहा है, तो वो उस प्रोजेक्ट का नाम आपका क्या है? उस प्रोजेक्ट का नाम आप देखोगे सापना डैम। कौन सा डैम है? सापना डैम। तो ये सापना डैम मध्य प्रदेश में कहां पर है? तो सापना डैम मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। कहां पर सिचुएटेड है? बैतूल डिस्ट्रिक्ट में। उसके अलावा आप देखोगे मध्य प्रदेश में अगला डैम कौन सा है? सतपुड़ा डैम। सतपुड़ा डैम मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? तो सतपुड़ा डैम मध्य प्रदेश के ये भी बैतूल डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। फिर आपसे वो अगला डैम एक और पूछेगा कि मध्य प्रदेश में ये बताइए कि तिघरा डैम कहां पर है। मध्य प्रदेश में कौन सा तिघरा डैम कहां पर है? तो एमपी में जो तिघरा डैम है वो आपके ग्वालियर में बना हुआ है। कौन सा कहां पर बना हुआ है? ग्वालियर में। फिर उसने आपसे एक और डैम पूछा पंद्रहवें नंबर पे, तो उसने आपसे पूछा जोबट इरिगेशन प्रोजेक्ट कहां पर है। कौन सा irrigation project? Jobat irrigation project. और ये जोबट इरिगेशन प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? जोबट इरिगेशन प्रोजेक्ट मध्य प्रदेश के अलीराजपुर डिस्ट्रिक्ट में है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? अलीराजपुर डिस्ट्रिक्ट में। और इस जोबट इरिगेशन प्रोजेक्ट को एक और नाम से जाना जाता है, शहीद चंद्रशेखर आजाद प्रोजेक्ट। शहीद चंद्रशेखर आजाद प्रोजेक्ट के नाम से भी इसको कहा जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। और ये कौन सी नदी के ऊपर बना हुआ है? हथनी नदी के ऊपर बना हुआ है। फिर उसके बाद आप देखोगे तो सोलहवें नंबर पे आपको एक और प्रोजेक्ट दिखता है जोबट प्रोजेक्ट के बाद, तो उस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? तो वो प्रोजेक्ट हमको दिखाई देता है कौन सा? हरसी डैम और काकेटो डैम। तो ये हरसी और काकेटो डैम मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? तो हरसी और काकेटो डैम मध्य प्रदेश में आपको मुरैना डिस्ट्रिक्ट में दिखेंगे, तो ये भी फैक्ट यहां से याद रखिएगा। उसके अलावा आप देखोगे कि पगारा डैम एमपी में कहां पर है? कौन सा डैम? पगारा डैम मध्य प्रदेश में कहां पर है? तो पगारा डैम भी जो है मध्य प्रदेश में कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? एमपी के मुरैना डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। उसी के अलावा अठारहवें नंबर पे आप देखोगे तो माचागोरा डैम मध्य प्रदेश में कहां पर है? कौन सा डैम? माचागोरा डैम एमपी में कहां पर है? तो माचागोरा डैम जो है मध्य प्रदेश के शिव आपके छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? माचागोरा डैम मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है। यहीं से आप देखोगे उन्नीसवें नंबर पे, तो उन्नीसवें नंबर पे आपको पता चलेगा कि मध्य प्रदेश में एक और डैम है और उस डैम का नाम क्या है? मटियारी डैम। कौन सा डैम है? मटियारी डैम। तो मध्य प्रदेश में मटियारी डैम कौन से डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है? तो मध्य प्रदेश का मटियारी डैम जो है एमपी के मंडला डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? मंडला डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है। तो ये भी एक याद रखिएगा। फिर आपको पता होगा अभी कुछ दिनों पहले मध्य प्रदेश में बांध टूटा था जिसका नाम था कारम डैम। तो मध्य प्रदेश में कारम डैम जो फूट गया था, जो मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? तो कारम डैम मध्य प्रदेश के धार डिस्ट्रिक्ट में हमको दिखता है। तो ये इतने फैक्ट हमारे यहाँ से ये निकल के आ रहे हैं। तो ये कुछ अदर प्रोजेक्ट्स है जो हमने नर्मदा नदी, आपकी बेतवा नदी, चंबल नदी, ताप्ती नदी, अलग अलग नदियों के प्रोजेक्ट्स तो पढ़े थे, लेकिन उनके अलावा भी ये कुछ अदर प्रोजेक्ट्स है जो मध्य प्रदेश के अलग अलग जिलों में हमें दिखाई देते हैं। तो इनको भी थोड़ा सा यहाँ से याद रख लीजिएगा। रहेगी इतनी बात याद। और इसी के बाद हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जा रहे हैं और हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है? Mountain ranges of Madhya Pradesh. एक ऐसा टॉपिक जहां से वो आपको गिफ्ट करता है, जहां से आपको क्या करेगा, वो मार्क्स गिफ्ट करेगा। कुछ नहीं पूछ लेगा वो आपसे नॉर्मल सा कि मध्य प्रदेश में आप सभी को पता है कि हमारे मध्य प्रदेश में बेसिकली दो माउंटेन रेंजेस है। एक माउंटेन रेंज है जिसका नाम है क्या? सतपुड़ा एक माउंटेन रेंज है जिसका नाम है सतपुड़ा माउंटेन रेंज, और एक माउंटेन रेंज है जिसका नाम है क्या, विंध्याचल माउंटेन रेंज। तो मध्य प्रदेश में मुख्यतः आपको ये दो माउंटेन रेंजेस पड़ती है, सतपुड़ा, विंध्याचल। और वो मैक्सिमम टाइम उसने जब भी क्वेश्चन पूछा है उसने सतपुड़ा का जो हाईएस्ट पॉइंट है वहां से क्वेश्चन पूछा है, या तो इन माउंटेन रेंजेस के सब डिवीजन पूछे हैं। वो आपसे पूछ देगा कैमूर हिल्स किसका पार्ट है, सतपुड़ा, विंध्याचल, या आपसे पूछ देगा कि कैमूर, भांडेर, सिंगार ये जो है किसका पार्ट है, विंध्याचल का, सतपुड़ा का, अजंता का, किसका पार्ट है। तो इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ से पूछता है। आपसे पूछ देगा धूपगढ़ जो है, जो हाईएस्ट माउंटेन पीक है मध्य प्रदेश में, वो कहाँ पर है, उस वो आपके सिगार हिल्स में है, वो आपके कैमूर हिल्स में है, वो आपके महादेव हिल्स में है। तो इस टाइप के क्वेश्चन ये वाला जो टॉपिक है वो आपका पूछता है मध्य प्रदेश के कौन से माउंटेन रेंजेस वाला। और जब हम यहाँ से देखते हैं तो मध्य प्रदेश में हमको इस तरीके से माउंटेन रेंजेस का डिवाइडेशन दिखता है कि आप देखोगे कि एमपी के यहाँ मैप में ऊपर आपको विंध्याचल दिखेगा, नीचे आपको क्या मैं, मैं अमर सतपुड़ा दिखेगा। तो सतपुड़ा पहले आपको मैकल दिखता है, फिर महादेव दिखता है, फिर ग्वालीगढ़ दिखता है, फिर राजपीपला हिल्स यहाँ से दिखना चालू हो जाती है। ऊपर आप देखोगे तो ऊपर आपको कैमूर हिल्स वगैरह दिखाई देती है। तो ऐसे अलग अलग हिल्स हैं। और जैसे कि हम लोग देखते हैं तो मध्य प्रदेश में एक बहुत बेसिक सी चीज निकल के आती है कि मध्य प्रदेश में हमारे पास सबसे पहले हम लोग मैप के थ्रू हेल्प कर, मैप के थ्रू अगर लेंगे कि मध्य प्रदेश में जो जो दोनों माउंटेन रेंजेस है, एक है आपकी कौन सी, एक है आपकी कौन सी माउंटेन रेंज है जिसका नाम है आपका सतपुड़ा। एक माउंटेन रेंज है जिसका नाम आपका क्या निकल के आ रहा है, एक माउंटेन रेंज है जिसका नाम हमको क्या दिख रहा है, उस माउंटेन रेंज का नाम हमको दिख रहा है सतपुड़ा। तो एक सतपुड़ा माउंटेन रेंज है जो मध्य प्रदेश में हमें इस तरीके से दिखाई देती है। और एक माउंटेन रेंज है विंध्याचल जो हमें मध्य प्रदेश में इस तरीके से दिखाई देती है, जो कैसी है, टूटी फूटी है। तो ये हमको यहाँ से ऐसे करके दिखाई देंगे। ये ऊपर जो आपको दिख रही है ये आपकी कौन सी माउंटेन रेंज है, ऊपर जो आपको दिखाई दे रही है विंध्याचल, और नीचे जो आपको दिखाई दे रही है सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस है। जब हम बात करते हैं तो ये जो सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस है, पहली इसकी बात कि इसका नाम जो है वो सतपुड़ा कहाँ से आया है, तो इसका जो नाम है वो सतपुड़ा ऐसे आया है कि अगर आप इसको देखोगे कि सतधनपुड़ा, सात हिल्स को जब आप एक साथ कंबाइंड करते हो तो उसको बोला गया सतपुड़ा की series of seven hills is known as Satpura, Satdhanpura, तो इसको बोला गया सतपुड़ा। सतपुड़ा को ऐसे बताते हैं कि एवरेज जो 900 किलोमीटर के आसपास है, मैक्सिमम 1200 किलोमीटर के अराउंड हमको सतपुड़ा की पूरी जो स्ट्रेस दिखता है, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, आपका महाराष्ट्र और आपके गुजरात तक जो सतपुड़ा का पूरा पूरा स्ट्रेस दिखता है इन चार राज्यों में। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। और जब ये इतना बड़ा स्ट्रेच हमको दिख रहा है सतपुड़ा का, तो सतपुड़ा के इतने बड़े स्ट्रेच को, ये तो पूरी एक रेंज है, इसको छोटी छोटी हिल्स में तोड़ा गया है। तो जो चार हिल्स हमको दिखाई देती है, एक जो हिल हमारे पास निकल के आ रही है वो कौन सी हिल है, वो है हमारी कौन सी, मैकल हिल्स। और ये मैकल हिल्स मध्य प्रदेश में हमें कहाँ पड़ती है, तो मैकल हिल्स जो है सतपुड़ा का ईस्टर्न पार्ट है। मैकल हिल्स जो है क्या है, सतपुड़ा का ईस्टर्न पार्ट है। और इसी मैकल हिल्स में आप लोग देखते हो कि इस मैकल हिल्स में जो है अमरकंटक आपको दिखाई देता है। क्या दिखाई देता है, इसी मैकल हिल्स में आपको अमरकंटक दिखाई देता है, जिसकी जो हाइट है वो कितनी है, 1048 मीटर्स के आसपास आपको हाइट दिखाई देती है। और इन्हीं मैकल हिल्स से हम लोग देखते हैं कि आपकी नर्मदा आपकी सोन, आपकी जोहिला, ये जो नदियां हैं आपकी कहाँ से निकलती है, इसी मैकल हिल से निकलती है। और इन्हीं मैकल हिल में हम लोग देखते हैं कि बॉक्साइट के रिजर्व्स के लिए भी ये जाने जाते हैं। किसके लिए जाने जाते हैं? बॉक्साइट के रिजर्व्स के लिए। बेसिकली मैकल हिल आपको ईस्टर्न पार्ट मतलब अनूपपुर वगैरह के आसपास दिखाई देंगे, तो ये भी एक फैक्ट है। फिर उसके बाद हम देखते हैं महादेव हिल्स। तो महादेव हिल जो है ये क्या है, ये मिडिल पोर्शन है। महादेव क्या है, महादेव हिल जो है मिडिल पोर्शन है। यहाँ पर जो है सतपुड़ा बहुत ज्यादा लंबे और बहुत ज्यादा चौड़े हो जाते हैं। सतपुड़ा क्या होते हैं, सतपुड़ा बहुत ज्यादा ऊंचे हो जाते हैं, सतपुड़ा बहुत ज्यादा चौड़े हो जाते हैं। महादेव हिल्स का ही सबसे बड़ा एक्सटेंशन बेसिकली आपको कहा बैतूल, छिंदवाड़ा और आपके नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलता है। तो ये महादेव हिल आपको किन जिलों में दिखती है, तो ये आपको दिखती है बैतूल, ये आपको दिखेगी छिंदवाड़ा, बैतूल, छिंदवाड़ा, और ये आपको मिलेगी कहां पर, नर्मदापुरम। तो ये आपको किन किन जिलों में मिलेगी, बैतूल, छिंदवाड़ा और नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में आपको ये जो है महादेव हिल्स दिखने वाली है। कहां कहां पर, बैतूल, छिंदवाड़ा और नर्मदापुरम में आपको ये महादेव हिल्स मिलने वाली है। और फिर हम देखते हैं कि महादेव हिल मैंने आपको बताया कि जैसे सबसे ऊंचे और सबसे चौड़े हैं, तो होशंगाबाद में हम लोग देखते हैं कि होशंगाबाद में इसका सबसे ऊंचा पॉइंट है 1350 मीटर का, जिसको हम लोग किस नाम से कहते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं धूपगढ़ के नाम से, जिसको हम लोग किस नाम से कहते हैं, धूपगढ़। तो मध्य प्रदेश का हाईएस्ट पॉइंट भी क्या है, धूपगढ़। लेकिन अगर मैं आपको एक्चुअली बताऊं, धूपगढ़ की ओरिजिनल हाइट 1352 मीटर है, ये 1350 तो किताबों में लिख रही थी, ओरिजिनली आपको धूपगढ़ जाओगे तो उसकी हाइट 1352 मीटर है। और ये धूपगढ़ हमको मध्य प्रदेश में कहां पड़ता है, तो ये जो धूपगढ़ है मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में, नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में। ये जो महादेव हिल्स है यहाँ पर हमें बहुत ज्यादा बायोडाइवर्सिटी दिखाई देती है। और इसी के साथ जब हम देखते हैं तो ये जो महादेव हिल वाला पोर्शन है, <clears throat> ये जो महादेव हिल वाला जो पोर्शन आप लोग देख रहे हो, यहां पर आपको एक और चीज जो दिखाई देगी जो आपके लिए बड़े काम की है कि यहां पर आपको बायोडाइवर्सिटी के साथ साथ सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, यहीं पर आपको Bori wild life sanctuary, Bori wild life sanctuary, और यहीं पर आप देखोगे कि आपका पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व, यहीं पर आपको क्या दिखाई देगा, यहीं पर आपको दिखाई देगा पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व। तो ये इतनी चीजें आपको यहाँ पर दिखने वाली है किसमें, महादेव हिल्स में। तो महादेव हिल्स की जैसे हम बात करते हैं, मिडिल पोर्शन है ये बैतूल, छिंदवाड़ा, नर्मदापुरम, 1350 मीटर इसकी हाइट है, 1352 की बात करते हैं, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व यहाँ पर बढ़ेगा। और यहीं पे आप देखते हो कि मध्य प्रदेश की जो दूसरी हाईएस्ट हिल्स है जिसमें आप देखते हो चौरागढ़, तो चौरागढ़ भी आपका कहाँ पे, चौरागढ़ की हाइट कितनी है, जैसे कि आप देखोगे तो जो आपका चौरागढ़ है, चौरागढ़ की हाइट कितनी है, तो चौरागढ़ की हाइट है आपकी 1330 किलोमीटर, 1330 मीटर। चौरागढ़ की हाइट कितनी देखोगे, 1330 मीटर। और ये चौरागढ़ भी आपको कहां पड़ता है, चौरागढ़ भी आपको पचमढ़ी नर्मदापुरम में पड़ता है। तो ये आपका क्या है, महादेव हिल्स।
और इसी महादेव हिल से हम लोग बोलते हैं कि एक रिवर ओरिजिनेट होती है। तो इस महादेव हिल से जो रिवर ओरिजिनेट होती है उस रिवर का नाम क्या है, तो उस रिवर का जो नाम है, उस रिवर का नाम आप देखोगे, उस रिवर का नाम है तवा रिवर। तवा रिवर आपकी कहाँ से ओरिजिनेट होती है, तो तवा रिवर आपकी महादेव हिल से ओरिजिनेट होती है। धूपगढ़ कहाँ है, तो महादेव हिल्स में है। बड़ा महादेव केव कहाँ पर है, बड़ा महादेव केव कहाँ पर है, तो जो बड़ा महादेव केव भी है, बड़ा महादेव भी केव जो है वो भी महादेव हिल्स में है, पंचमढ़ी में। तो इतनी चीजें हमको यहाँ से याद रखना है। उसके बाद में हम देखते हैं राजपीपला हिल्स। जो राजपीपला हिल्स वाला पोर्शन है बेसिकली बुरहानपुर के आसपास से लगना चालू हो जाता है और फिर महाराष्ट्र तक इसका एक्सटेंड है। और यहाँ पर धीरे धीरे सतपुड़ा की जो हाइट है वो कम होने लगती है। सतपुड़ा की हाइट क्या हो रही है, धीरे धीरे अब सतपुड़ा की हाइट कम होने लगेगी। और यहाँ पर क्या है, पासेस बने हुए हैं। यहाँ पर क्या बने हुए हैं, यहाँ पर बने हुए हैं पासेस। और उन पासेस को किस नाम से कहा जाता है, उन पासेस को कहा जाता है बुरहानपुर पास। क्या कहा जाता है, बुरहानपुर पास। और पुराने जमाने में हम लोग देखते हैं मिडिवल पीरियड में कि जब नॉर्थ से आर्मीज आती थी, उनको साउथ के ऊपर अटैक करना होता था, तो वो इसी पासेस का यूज करते थे दक्खन की तरफ जाने के लिए। क्यों? क्योंकि पहले उनको विंध्याचल क्रॉस करना है, नॉर्थ से आ रहे हैं, फिर नर्मदा को क्रॉस करना है, फिर सतपुड़ा के घने जंगल क्रॉस करना है, फिर सतपुड़ा इतनी ऊंची माउंटेन रेंज क्रॉस करना है। तो वो देखते थे कि सतपुड़ा की हाइट सबसे कम कहां पर है, सतपुड़ा में दर्रे या सतपुड़ा में पासेस कहां पर है। तो सतपुड़ा में पासेस उनको कहां पर मिलते थे, बुरहानपुर के आसपास। इसलिए फिर यहां पर एक किला ही बनाया गया, असीरगढ़ का किला, और यहीं को फिर इसको क्या नाम दिया गया, गेट वे टू दक्खन, या बोला गया दक्खन का प्रवेश द्वार, या की टू डेक्कन के नाम से भी इसको कहते हैं। तो ये जो आपका यहाँ पर एक किला पड़ता है, कौन सा किला है वो, असीरगढ़ फोर्ट। यहाँ पर आपको कौन सा फोर्ट दिखाई देगा, असीरगढ़ फोर्ट is situated here. तो असीरगढ़ फोर्ट जो है आपका यहीं पर है। और यहीं से जैसे अगर मैं बात करूं तो इसको किस नाम से कहा गया है, इसको कहा गया है की टू डेक्कन। इसको किस नाम से कहा गया है, तो इसको दक्खन का प्रवेश द्वार या की टू डेक्कन के नाम से भी कहा गया है। तो एक ये भी फैक्ट यहां से हमको याद रखना है। क्या याद रखना है, तो ये आपकी चीज यहां से एक और चीज निकल के आ गई, ये कौन सी हिल्स है, राजपीपला हिल्स। और यहीं से आप चले गए तो ग्वालीगढ़, ग्वालीगढ़ बेसिकली आपके कहाँ, महाराष्ट्र में पड़े हैं। ग्वालीगढ़ का एक्सटेंशन मध्य प्रदेश में ज्यादा नहीं दिखाई देता। तो ये एक माउंटेन रेंज हो गई हमारी, कौन सी, सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस। जो हमारा पंचमढ़ी है वो इन्हीं सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस में महादेव हिल्स में सिचुएटेड है। जो हमारा अमरकंटक हिल स्टेशन है वो भी इन्हीं महादेव हिल्स में सिचुएटेड है। जो हमारा कुकरू खामला है जो बैतूल में आपको दिखाई देता है वो ग्वालीगढ़ और महादेव के एंड पॉइंट पे, मतलब ग्वालीगढ़ और महादेव के बीच में जो पोर्शन है वो कौन सा है, कुकरू है, जिसकी हाइट हमको 1140 मीटर के आसपास दिखाई देती है। तो ये आपका कहां पर है, ये आपके बैतूल डिस्ट्रिक्ट में दिखाई देता है। तो ये आपकी कौन सी रेंजेस हो गई, ये हमारी निकल के आगे कौन सी, सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस। और इसी के बाद हम जो दूसरी रेंजेस देखते हैं तो वो कौन सी निकल के आती है, वो है आपकी विंध्याचल रेंजेस। देखो ये वाला जो ये वाला जो पार्ट था सतपुड़ा का, इसको हमने क्या बोला, मैकल बोला, इसको क्या बोला, महादेव बोला। ये इधर चले गए तो ग्वालीगढ़ बोला, फिर इधर चले गए तो राजपीपला बोला, समझ गए। फिर जैसे हम देखते हैं तो विंध्याचल के भी ऐसी बहुत सारे सब डिवीजन है। जो विंध्याचल माउंटेन रेंजेस है विंध्याचल माउंटेन रेंजेस के भी आपको कुछ सब डिवीजन दिखते हैं। और विंध्याचल माउंटेन रेंजेस के क्या क्या सब डिवीजन है, तो विंध्याचल माउंटेन रेंजेस को मध्य प्रदेश में तीन हिस्सों में तोड़ा जा सकता है। इसको भी कि जो इसका पहला पार्ट है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Kaimur hills. Vindhyachal mountain ranges का पहला पार्ट क्या है, इसको बोला गया कैमूर हिल्स। और ये जो कैमूर हिल्स है कौन सा पार्ट है, कैमूर हिल्स जो है ईस्टर्न पार्ट है, ईस्टर्न पार्ट है जो यहां से आप देखोगे ये वाला जो पार्ट है इसको आप कैमूर बोल सकते हैं, जो बिहार तक जाता है, तो कैमूर हिल्स ईस्टर्न पार्ट है। उसी के साथ आप देखोगे तो इसमें दूसरा पार्ट मिलेगा आपको भांडेर हिल्स। कौन सा हिल्स, भांडेर हिल्स। और भांडेर हिल्स को आप देखोगे कैसा पार्ट है, भांडेर हिल्स आपका मिडिल पार्ट है। और फिर आप देखोगे कौन सा, वेस्टर्न पार्ट। तो वेस्टर्न पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, सिंगार हिल्स। वेस्टर्न पार्ट को हम लोग किस नाम से बोलते हैं, वेस्टर्न पार्ट को हम लोग सिंगार के नाम से कहते हैं। तो सिंगार हिल्स आपका कहां पर है, वेस्टर्न पार्ट में है। और ये आपको इसको ये यहां से याद रखना जो मालवा वाले रीजन में आपको दिखाई देंगे। और यही विंध्याचल माउंटेन जो है इसमें आपको जो है बेसिकली ये आपको यहाँ पर दिखाई देगा लाइम स्टोन वगैरह, लाइम स्टोन और रेड सैंडस्टोन वगैरह से बना हुआ है। तो रेड सैंडस्टोन ये आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो विंध्यन रॉक सिस्टम यहाँ पर हमको दिखता है। और जब हम सतपुड़ा की बात करते हैं तो सतपुड़ा जो है बेसाल्टिक रॉक सिस्टम से बना हुआ है, ये जो है आपका लाइमस्टोन रेड सैंडस्टोन से बना हुआ है। अब जैसे कि यहाँ से बात करते हैं जो कैमूर वाला पोर्शन है वो ईस्टर्न पार्ट है, है ना। कैमूर वाला पोर्शन ईस्टर्न पार्ट जो आपका मैहर, आपका कटनी, आपका सतना, ये वाला जो पोर्शन है इसको कैमूर वाला पार्ट बोल दिया है ना। और कैमूर जो एग्जैक्ट जगह है वो मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, कटनी डिस्ट्रिक्ट में है, कैमूर सीमेंट फैक्ट्री कटनी, है ना। फिर जैसे यहाँ से आ गए तो ये भांडेर मिडिल वाला पोर्शन है और सिंगार जो है हमने इस वाले पोर्शन को कहा। देखिए सतपुड़ा क्या थे, सतपुड़ा एक कंटिन्यूअस माउंटेन रेंज है। आप इसको देखोगे तो ऐसे करके पूरे सतपुड़ा चलते आएंगे, Satpura is a continuous mountain range. लेकिन जब आप विंध्याचल को देखते हो तो Vindhyachal are the discontinuous mountain ranges. Vindhyachal क्या है, टूटे फूटे माउंटेन रेंजेस है, ये आपको बिल्कुल ही एक जैसे पैरेलली जाते हुए नहीं दिखेंगे। इसलिए आप देखते हो कि विंध्याचल जियोलॉजिस्ट, कई जियोलॉजिस्ट ऐसा मानते हैं कि विंध्याचल को हम लोग एक कंप्लीट माउंटेन रेंज की तरह नहीं मान सकते। तो ये भी एक समस्या यहां से है, लेकिन ठीक है कोई बात नहीं, हमारे को तो यहां से बस अपने काम का एक चीज बची है कि विंध्याचल से रिलेटेड कोई फैक्ट है क्या। तो मध्य प्रदेश में जो मैक्सिमम रिवर्स ओरिजिनेट होती है वो कहां से होती है, विंध्याचल से होती है। इसमें आप देखते हो बेतवा, शिप्रा, पार्वती, काली सिंध, जितनी भी नदियां है, चंबल, ये सब विंध्याचल माउंटेन रेंजेस से ही तो ओरिजिनेट होती है। लेकिन वो आपसे पूछता है कि इसी विंध्याचल माउंटेन रेंजेस का हाईएस्ट पॉइंट क्या है, तो इस विंध्याचल माउंटेन रेंजेस का जो हाईएस्ट पॉइंट है वो कौन सा है, सद्भावना पीक। कौन सी पीक, सद्भावना, सद्भावना पीक, जिसको हम लोग एक नाम से कहते हैं, उसका हाईएस्ट पॉइंट क्या है, सद्भावना पीक। और इस सद्भावना पीक को ही हम लोग किस नाम से कहते हैं, इसको ही हम लोग कालूमार के नाम से कहते हैं। इसको ही हम लोग किस नाम से कहते हैं, इसको ही हम लोग कालूमार के नाम से कहते हैं। और ये सद्भावना पीक मध्य प्रदेश के हमें कौन से डिस्ट्रिक्ट में दिखती है, तो ये सद्भावना पीक मध्य प्रदेश के हमें दमोह डिस्ट्रिक्ट में दिखती है। और इसकी हाइट कितनी है, इसकी हाइट जो हमको दिखाई दे रही है 752 मीटर्स हमको इस सद्भावना पीक की हाइट दिखने वाली है। तो ये आपकी एक माउंटेन रेंज हो गई, कौन सी, आपकी विंध्याचल माउंटेन रेंजेस है, तो ये भी याद रखिएगा। तो इसका हाईएस्ट पॉइंट है। इसी विंध्याचल माउंटेन रेंजेस में आप देखोगे तो जो आपका मैहर में शारदा माता टेम्पल इसी विंध्याचल माउंटेन रेंजेस में है। आपके सीहोर डिस्ट्रिक्ट में सलकनपुर देवी का मंदिर जो विजासन देवी टेम्पल है जहाँ पे देवी लोक बन रहा है, वो भी आपके इसी विंध्याचल माउंटेन रेंजेस में है। जो भीमबेटका रॉक शेल्टर्स है वो भी विंध्याचल माउंटेन रेंजेस में है। तो विंध्याचल माउंटेन रेंजेस टूरिज्म और रिवर के पर्सपेक्टिव से बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उसके अलावा लाइम स्टोन और रेड सैंडस्टोन वगैरह के रिजर्व्स के लिए भी इनको जाना गया है। तो ये आपकी कौन सी माउंटेन रेंजेस हो गई, ये हमारी विंध्याचल माउंटेन रेंजेस है जो मध्य प्रदेश में नर्मदा के नॉर्थ में है, क्योंकि नर्मदा के नर्मदा क्या कर रही है, नर्मदा इन दोनों के बीचों बीच से बह रही है, नर्मदा इस रिफ्ट वैली से बह रही है। तो नर्मदा के नॉर्थ में हमको कौन सी माउंटेन रेंजेस मिलेगी, नर्मदा के नॉर्थ में हमको विंध्याचल माउंटेन रेंजेस मिलेगी और नर्मदा के साउथ में हमको सतपुड़ा माउंटेन रेंजेस मिलेगी। तो ये आपका एक बहुत छोटा सा टॉपिक था माउंटेन रेंजेस ऑफ मध्य प्रदेश। बहुत बेसिक बेसिक चीजें, ज्यादा यहाँ से पूछता भी नहीं है आपको, तो बस इतना याद रखना है कि सतपुड़ा का ईस्टर्न पार्ट आपका Maikal, middle part Mahadev, western part Rajpipla और महाराष्ट्र में लगा हुआ पार्ट ग्वालीगढ़। सतपुड़ा का सबसे हाईएस्ट पॉइंट है धूपगढ़, 1350 मीटर हाइट है जो महादेव हिल्स में सिचुएटेड है। तवा रिवर महादेव हिल्स से निकलती है। अमरकंटक जो है आपका मैकल हिल्स में सिचुएटेड है। नर्मदा, सोन और जोहिला जो मैकल हिल्स से निकलती है। इतनी चीजें राजपीपला में जो आपका बुरहानपुर पास से सिचुएटेड है, यहीं पर असीरगढ़ का किला है, इसको कीटू डेक्कन कहते हैं। दूसरा चले गए तो एक और चीज है, सतपुड़ा कंटिन्यूस माउंटेन रेंज है और यहाँ पर ग्रेनाइट और बेसाल्टिक रॉक सिस्टम हमको बना से ये बना हुआ मिलता है। ऊपर चले गए तो नर्मदा के नॉर्थ में आपको विंध्याचल माउंटेन रेंजेस मिलते हैं ना, जो इसका ईस्टर्न पार्ट है इसको हम लोग कैमूर कहते हैं, जो बिहार तक जाता है। कैमूर हिल्स बेसिकली आपको कटनी और सतना के आसपास ज्यादा एक्सटेंड दिखता है। उसके अलावा आप देखोगे कि इन्हीं कैमूर हिल्स में हम लोग देखते हैं लाइमस्टोन सैंडस्टोन के रिजर्व्स हमें दिखाई देते हैं। और फिर आप देखोगे कि इसी कैमूर हिल्स से हम लोग देखते हैं एक रिवर निकलती है जिसका नाम है टोन्स रिवर और केन रिवर। ये कहाँ से निकलती है, दोनों कैमूर हिल्स से निकलती है। और जो केन रिवर है वो कटनी से निकलती है, टोन्स रिवर आपकी सतना से निकलती है। फिर आप देखोगे इन्हीं कैमूर हिल्स में जो मैहर है जिसमें शारदा माता का टेम्पल है। फिर आप देखोगे विंध्याचल माउंटेन रेंजेस में रायसेन के पास हमको एक केव दिखाई देती है, भीमबेटका रॉक शेल्टर्स। और इसी के बाद आप यहाँ से देखोगे कि इन्हीं विंध्याचल माउंटेन रेंजेस में हमें एक और चीज़ दिखाई देती है, तो वो चीज़ क्या है, तो इन्हीं विंध्याचल माउंटेन रेंजेस में जो हमें एक और चीज़ दिखाई देती है उनका नाम क्या है, वो है कि यहाँ से मैक्सिमम रिवर जो है मध्य प्रदेश की इन्हीं माउंटेन रेंजेस से निकल रही है, जिसमें हमने देखा शिप्रा, पार्वती, काली सिंध, पार्वती, चंबल, ये अलग अलग नदियां, ये सभी भी आपकी विंध्याचल माउंटेन रेंजेस से है। इसी के साथ आप देखोगे रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, वो भी विंध्याचल माउंटेन रेंजेस सिचुएटेड है। इसके अलावा सौसर हिल्स भी है एमपी में, लेकिन वो अलग है। लेकिन सौसर हिल्स का भी और विंध्याचल माउंटेन रेंज का हाईएस्ट पॉइंट देख लीजिए कि साधु मा, सा, सद्भावना पीक, जिसको कालूमार के नाम से जाना था, दमोह डिस्ट्रिक्ट में सात सौ बावन मीटर। और एक और फैक्ट याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश में सौसर हिल्स कहाँ पड़ती है, पांडुरना, पहले छिंदवाड़ा में आती थी, अब पांडुरना पड़ेगी। लमेटा हिल्स कहाँ पड़ेगी, तो लमेटा हिल्स मध्य प्रदेश है, जबलपुर में पड़ने वाली है। चिल्पी हिल्स कहाँ मिलेगी, तो चिल्पी हिल्स आपको बालाघाट में मिलेगी। तो ये कुछ एडिशनल फैक्ट्स है जो कभी प्रीलिम से पूछ लिए गए तो आपकी स्थिति गंभीर ना हो, इसलिए बता देता हूं कि मध्य प्रदेश में अभी कभी वो प्रीलिम से आपसे पूछ ले कि लमेटा हिल्स मध्य प्रदेश में कहां पर है, तो लमेटा हिल्स मध्य प्रदेश में आपको जबलपुर में मिलेगा। ये आयरन ओर और फेल्सपार के रिजर्व्स के लिए जानी जाती है लमेटा हिल्स। उसके अलावा वो आपसे पूछेगा, तो उसके अलावा वो आपसे क्या पूछेगा, सौसर हिल्स। कौन सी हिल्स? सौसर हिल्स। तो ये जो सौसर हिल्स है, सौसर हिल्स आपको मध्य प्रदेश में कहाँ मिलने वाली है? तो ये सौसर हिल्स जो है आपको मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में मिलने वाली है। सौसर हिल्स मध्य प्रदेश में कहाँ पर? छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में मिलने वाली है। तीसरी जो चीज़ आपसे देखेंगे तो वो आपसे बोलेगा चिल्पी सीरीज कहाँ पर मिलने वाली है। तो ये जो चिल्पी सीरीज है या चिल्पी हिल्स आपको मध्य प्रदेश में कहाँ मिलने वाली है? तो ये चिल्पी सीरीज जो है मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में मिलेगी। चिल्पी सीरीज कहाँ मिलेगी? चिल्पी सीरीज मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में मिलने वाली है। तो ये आपके एक, दो और तीन, ये तीनों चीजें यहाँ से निकल के आ गया। लमेटा हिल जबलपुर, सौसर हिल्स आपके छिंदवाड़ा। लेकिन अब छिंदवाड़ा से क्या हुआ है, छिंदवाड़ा से पांडुरना अलग हो गया और सौसर तहसील कहाँ आ गई है, पांडुरना में। तो इसका आंसर क्या चले आएगा, पांडुरना। और चिल्पी हिल्स कहाँ पर है, बालाघाट। तो ये तीन अलग से हिल्स है जो अलग है, इनको थोड़ा याद रखिएगा। तो ये एक पोर्शन हमारा और निकल के आ गया। अगले टॉपिक पे हम चलते हैं। तो अगला टॉपिक क्या है मध्य प्रदेश में? <coughs> अगला टॉपिक है मध्य प्रदेश के फॉरेस्ट ऑफ एमपी, मध्य प्रदेश के वन, मध्य प्रदेश के जंगलों की बात करते हैं। आप सभी को मध्य पता है मध्य प्रदेश को वन प्रदेश या फॉरेस्ट स्टेट के नाम से जाना जाता है। और यहाँ से किस किस टाइप के क्वेश्चन आपके प्रीलिम से बन सकते हैं, तो जैसे अगर मैं आपसे बात करूँ कि यहाँ से क्या क्वेश्चन बन सकता है, तो वो यहाँ से आपसे बेसिकली डेटा पूछ सकता है। वो यहाँ से पूछ सकता है आपसे ईयर कि मध्य प्रदेश में फॉरेस्ट का नेशनलाइजेशन कब हुआ, मध्य प्रदेश में तेंदुपत्ते का नेशनलाइजेशन हुआ, मध्य प्रदेश में फॉरेस्ट रेंजर ट्रेनिंग कॉलेज कब बना, मध्य प्रदेश में लोकमानी की योजना कब लेके आए, ऐसे करके। तो आपसे डेटा, ईयर। इसके अलावा वो आपसे यहाँ से एक और चीज़ पूछ सकता है, वो यहाँ से आपसे पूछेगा नेशनल पार्क्स। वो यहाँ से आपसे क्या पूछ सकता है, वो यहाँ पर आपसे मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क पूछ सकता है, वो यहाँ से मध्य प्रदेश की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पूछ सकता है, वो आपसे मध्य प्रदेश के बायोस्फीयर रिजर्व्स पूछ सकता है, वो आपसे मध्य प्रदेश के फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स पूछ सकता है कि मध्य प्रदेश के फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स के नाम बताइए। और वो आपसे यहाँ से और कुछ क्या पूछेगा, तो कुछ रैंडम हम लोग देख लेंगे, अगर मिसलिनियस कुछ लगेगा तो। तो इतने टॉपिक जो है आपके प्रीलिम्स में फॉरेस्ट वाले टॉपिक से आ सकते हैं। और इसी से हम देखेंगे कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं। तो सबसे पहले एक थोड़ा सा यहाँ पर सीधे क्या निकल के आ गया है अपने पास, हम्म ठीक। तो जैसे कि आप लोग देखोगे, अगर मैं बोलूं कि यहाँ से कुछ चीज़ें मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ कि कैसे हम उसको कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं, सबसे पहले अगर कुछ मिसलेनियस फैक्ट्स जैसे नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पे आने से पहले, नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पे आने से पहले अगर मैं आपसे बोलूं कि हम लोग क्या करें कि एक ऐसा रैंडम टॉपिक जो बेसिकली होता है ना मिक्स, तो प्रीलिम्स के रिलेटेड जो इधर उधर के फैक्ट्स आपके जो होते रहते हैं तो उनको थोड़ा सा करने की कोशिश करते हैं। तो प्रीलिम्स रिलेटेड फैक्ट्स हमें यहाँ से क्या क्या दिखाई देते हैं, तो कुछ ईयर्स है, कुछ ईयर्स है जो हमें प्रीलिम्स रिलेटेड फैक्ट दिखाई देते हैं। तो वो ईयर्स कौन कौन से हैं पहले उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले एक बात निकल के आती है, जो पहला ईयर अपने पास निकल के आ रहा है, वो जो पहला ईयर निकल के आ रहा है उसकी पहले बात कर लेते हैं।
वो कौन सा है, पहले मैं हेडिंग यहाँ पे दे दूँ कि हम लोग मध्य प्रदेश के कुछ प्रोमिनेंट ईयर्स कर रहे हैं और मध्य प्रदेश का जो पहला ईयर निकल के आ रहा है वो है 1951। 1951 वो ईयर है जब पहली बार राजा मार्तंड सिंह ने किसको देखा था, मोहन को देखा था। फर्स्ट वाइट टाइगर जो था मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश का जो पहला वाइट टाइगर था, मध्य प्रदेश का पहला वाइट टाइगर कौन सा था, मोहन। तो मोहन को पहली बार 1951 में किसने देखा, राजा मार्तंड सिंह। किसने देखा, राजा मार्तंड सिंह। और यहां से आपको एक और फैक्ट पता है, राजा मार्तंड सिंह कौन सी डायनेस्टी के रूलर थे, तो राजा मार्तंड सिंह जो थे बघेल डायनेस्टी के रूलर थे। और आपको पता है कि रीवा पे रूल क्या करते थे, इसलिए रीवा को बोला जाता है लैंड ऑफ व्हाइट टाइगर्स। लेकिन जो मोहन को पहली बार देखा गया था, तो आज वो जो जगह है सीधी जिले में पड़ती है, संजय नेशनल पार्क में। बहुत सारे लोगों को बहुत मिसकंसेप्शन गलत है कि रीवा में देखा गया था, रीवा में नहीं, सीधी के संजय डुबरी नेशनल पार्क के जंगलों में देखा गया था। लेकिन वो उस टाइम पूरा रीवा स्टेट ही तो कहलाता था, सीधी वगैरह सब रीवा स्टेट का ही तो पार्ट था। और बाद में फिर मोहन को गोविंदगढ़ वो ले आए और फिर वहीं पे जो ब्रीडिंग वगैरह हुई तो व्हाइट टाइगर्स का कुनबा वहां पर डेवलप हो गया, इसलिए रीवा को क्या बोला गया, लैंड ऑफ व्हाइट टाइगर्स के नाम से रीवा को जाना जाता है। और फिर इसको अभी थोड़ी देर बाद मैं जस्टिफाई भी करने वाला हूँ जब मैं आपको संजय डुबरी नेशनल पार्क पढ़ाऊंगा। फिर जैसे आप यहाँ से देखोगे तो 1951 मोहन व्हाइट टाइगर, और फिर यहाँ से आप एक और नाम आपका कौन आता है, ईयर आया 1952। ईयर क्या आ गया 1952। 1952 में क्या आई, first forest policy of MP. क्या ले, लेके आए हम लोग, फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी। तो मध्य प्रदेश की पहली फॉरेस्ट पॉलिसी। अब तुम बोलोगे 1956 में बना मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश की पहली फॉरेस्ट पॉलिसी 1952 में कैसे आ गई, क्योंकि उस टाइम सेंट्रल प्रोविंसेस वाला रीजन था, तो इसलिए हम लोग वो वाली फॉरेस्ट पॉलिसी आई थी, तो उसको ही हम एमपी की पहली फॉरेस्ट पॉलिसी मानते हैं। फिर ईयर आ गया 1963। 1963 में क्या हुआ था, तो 1963 में सेटअप हुआ सफरी। क्या सेटअप हुआ, SAFRI, state forest research institute. State forest research institute, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सफरी के नाम से कहते हैं। और ये सफरी कहां पर बना, ये आपका जबलपुर में बना। स्टेट फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट ये कहां पर सेटअप हुआ है, जबलपुर में सेटअप हुआ। और इसी के साथ आप यहां से देखोगे तो एक और अगली चीज आपको दिखाई देगी जो चौथे नंबर पे आपको दिखाई देगी 1964। तो मध्य प्रदेश में तेंदू पत्ते का नेशनलाइजेशन कौन से ईयर में हुआ, तो मध्य प्रदेश में जो तेंदू पत्ता है उसका जो नेशनलाइजेशन है, मध्य प्रदेश में तेंदू पत्ते का जो नेशनलाइजेशन है वो कौन से ईयर में हुआ, तो मध्य प्रदेश में तेंदू पत्ते का जो नेशनलाइजेशन है वो कब हुआ, वो 1964 में हुआ है। उसी के बाद एक और ईयर आपके पास जाता है, वो कौन सा जाता है, 1960, सॉरी 1970। मध्य प्रदेश में कौन सा ईयर जाता है, मध्य प्रदेश में अपने पास जो नेक्स्ट ईयर जाता है वो जाता है 1970। इस 1970 में क्या हुआ था, मध्य प्रदेश में फॉरेस्ट का नेशनलाइजेशन हुआ था। मध्य प्रदेश में किसका नेशनलाइजेशन हुआ था, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने फॉरेस्ट का नेशनलाइजेशन कर दिया था। तो यहां से आप देखेंगे, मैं अगर आपको एक दो चीज बताऊं कि 1964 में तेंदू पत्ते का नेशनलाइजेशन से मतलब यह है कि अब तेंदू पत्तों पे अधिकार उसके सेल, उसको बेचने से, उसके बेचने के रेट पे उस पर पूरा अधिकार सरकार का होगा।
जो बीच के जो बिचौलिए माफिया थे उन पे नहीं होगा, क्योंकि तेंदुपत्ता कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश की जनजातियों की इकॉनमी से बहुत ज़्यादा एसोसिएट है, इसलिए गवर्नमेंट ने बोला कि हम इस पर कंट्रोल करेंगे तो उनको ज़्यादा उससे बेनिफिट मिल सकेगा, ये इसलिए इसका नेशनलाइजेशन किया गया था। फिर आप देखोगे छठवें नंबर पे तो आपको एक और ईयर दिखता है 1972। 1972 में भारत सरकार का वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया था। क्या आया था? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। तो 1972 में क्या आया? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया था। और इसी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के थ्रू 1973 में क्या आ गया? 1973 में आ गया प्रोजेक्ट टाइगर। तो 1973 में हमने क्या लॉन्च कर दिया? 1973 में लॉन्च हो गया क्या? प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च हो गया। और इसी के बाद आप देखते हो आठवें नंबर पे ईयर आ गया कौन सा? ईयर आ गया 1975। और 1975 में क्या हुआ? 1975 में देख, देखते हो Madhya Pradesh forest development corporation को सेटअप किया गया। किसको? MP forest development corporation, MP forest development corporation को सेटअप किया गया। तो ये भी एक फैक्ट यहां से याद रखिएगा। तो MP development MP forest development corporation कब? 1975 में सेटअप की गई। तो ये भी एक फैक्ट यहां से याद रखना, ठीक रहेगी इतनी बातें याद। तो फिर एक और चीज है, फिर नौवें नंबर पे हम लोग देखोगे तो नाइन्थ नंबर पे आपको दिखाई देगा 1976 में एमपी गवर्नमेंट ने स्टार्ट की थी सोशल फॉरेस्ट्री स्कीम। कौन सी स्कीम? Social forestry scheme. तो सोशल फॉरेस्ट्री स्कीम कब चालू हुई? तो सोशल फॉरेस्ट्री स्कीम 1976 में चालू हुई। जैसे कि मैं आपको यहां से एक चीज बता दूं, 1975 में एमपी फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, हिंदी में बोलूंगा तो और अच्छे समझ में आएगा, मध्य प्रदेश वन विकास निगम। तो ये वन मध्य प्रदेश वन विकास निगम जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? इसका हेडक्वार्टर आपको दिखाई देता है, इसका हेडक्वार्टर है मध्य प्रदेश के भोपाल में। और ये मध्य प्रदेश वन विकास निगम होता है, इसका जो चेयरमैन होता है, इसके जो चेयरमैन होते हैं मध्य प्रदेश के कौन होते हैं? मध्य प्रदेश के जो वन मंत्री है वो इसके चेयरमैन होते हैं। तो इसको भी थोड़ा सा यहां से याद रखिएगा। तो मध्य प्रदेश के जो वन मंत्री होते हैं वो किसके चेयरमैन होते हैं? तो मध्य प्रदेश के वन मंत्री जो है आपके एमपी फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के हेड होते हैं। फिर आपके पास जो नेक्स्ट ईयर निकल के आ रहा है, तो जो नेक्स्ट ईयर है वो कौन सा निकल के आ रहा है? नेक्स्ट ईयर है वो जो आपका कौन सा निकल के आ रहा है, कितने हो गए थे हमने नाइन देख लिए है। फिर टेंथ नंबर पे आप देखोगे, टेंथ नंबर पे आपको अगला ईयर निकल के आ रहा है 1979। 1979 में क्या हुआ था? Forest ranger training college setup किया गया था। कहां पर? बालाघाट में। तो मध्य प्रदेश में फॉरेस्ट रेंजर ट्रेनिंग कॉलेज कहां पर है? तो forest ranger training college MP में कहां पर है? बालाघाट में है। तो ये भी फैक्ट यहां से याद रख सकते हैं। और अगर मैं आपको एक और बात यहां से बताऊं कि मध्य प्रदेश का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एकमात्र ऐसा डिपार्टमेंट है जो महिला आरक्षण नहीं देता, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। फिर जैसे आप देखते हो तो एक और चीज निकल के आ गई ग्यारहवें नंबर पे, ईयर आ गया कौन सा? 1982।
ईयर कौन सा आ गया 1982। और 1982 पे आप क्या देखते हो कि मध्य प्रदेश में आप लोग देखोगे एक इंस्टीट्यूट सेटअप हुआ जिसका नाम था IIFM। पिछले ही प्री में आया है और कई लोग गलत करके आए हैं। 1982 में एक इंस्टीट्यूट सेटअप हुआ जिसका नाम है IIFM, जो कहां पर सिचुएटेड है? IIFM situated है Bhopal. Indian Institute of Forest Management, IIFM कहां पर है? IIFM Bhopal में है, जिसका फुल फॉर्म है Indian Institute of Forest Management, जो फॉरेस्ट मैनेजमेंट में MBA करवाता है। फिर आप देखोगे बारहवें नंबर पे, तो बारहवें नंबर पे आपको क्या दिखाई देगा? तो बारहवें नंबर पे आपको दिखाई देगा 1982 के बाद आपके पास ईयर आ गया कौन सा? 1987। 1987 में आप देखते हो कि जो पहली फॉरेस्ट डेवलपमेंट रिपोर्ट है, जो फर्स्ट फॉरेस्ट रिपोर्ट है, फर्स्ट जो फॉरेस्ट रिपोर्ट है वो पब्लिश हुई थी 1987 में। फिर आप देखते हो 1988, 1988 में क्या हुआ? 1988 में जबलपुर में tropical deciduous forest, tropical deciduous forest research institute setup हुआ, tropical deciduous forest research institute. तो ये कहाँ सेटअप हुआ? Tropical deciduous forest research institute आपका सेटअप हुआ 1988 में। और ये कहां पर है? तो ये आपके जबलपुर में सिचुएटेड है। कहां पर सिचुएटेड है? तो ये मध्य प्रदेश के जबलपुर में है tropical deciduous forest research institute. फिर आप देखोगे तो चौदहवें नंबर पे आपको एक और चीज दिखाई देती है, तो आपका निकल के आता है ईयर आता है 1989, है ना, सॉरी 1995। 1995 में क्या हुआ है? 1995 में जो आपका फॉरेस्ट्री रिसर्च इंस्टीट्यूट या फॉरेस्ट्री रिसर्च सेंटर कहाँ सेटअप किया गया? तो फॉरेस्ट्री जो है रिसर्च इंस्टीट्यूट सेटअप किया गया कहाँ? जबलपुर में। तो फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट या forest research forestry research institute कहाँ सेटअप किया गया? तो ये मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में इसको सेटअप किया गया है। तो ये भी याद रखिएगा। देखो तीन इंस्टीट्यूट हो चुके हैं। जब वो बोलेगा स्टेट फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, तो state forest research institute Safri कहाँ पर है? तो सफरी जबलपुर में। फिर आपसे पूछेगा कि जो tropical deciduous research forest institute कहाँ पर, तो वो आपका जबलपुर में है ना। और फिर यहीं से आपसे पूछेगा कि फॉरेस्ट्री रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है, तो ये आपका आपका कहां पर है? ये हमारा है छिंदवाड़ा में। और वहीं आपसे पूछेगा IIFM कहां पर है, तो IIFM आपका भोपाल में। और इसी के साथ आप फिफ्टींथ नंबर पे देखोगे, तो इसी के साथ जब आप फिफ्टींथ नंबर पे देखोगे तो फिफ्टींथ नंबर पे आपको कौन सा दिखाई देगा? तो पंद्रहवें नंबर पे आपको एक और ईयर दिखाई देगा, साल 2001। साल 2001 में क्या हुआ? तो साल 2001 में लोकवानिकी एक्ट एमपी गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया। कौन सा एक्ट? लोकवानिकी एक्ट। तो याद रखिएगा कौन सा एक्ट? लोक वानिकी एक्ट। तो लोक वानिकी एक्ट कौन से ईयर में इंट्रोड्यूस हुआ है? तो लोक वानिकी एक्ट साल 2001 में इंट्रोड्यूस हुआ है। और फिर यहाँ पे सोलहवें नंबर पे आप देखोगे 2002, तो लोक वानिकी रूल्स, कौन सा रूल्स? लोक की रूल्स, तो लोकवानी की रूल्स कब इंट्रोड्यूस हुए? तो लोकवानी की रूल्स जो है, लोकवानी की रूल्स आप देखते हो तो लोकवानी की रूल्स एमपी गवर्नमेंट लेके आई थी 2002 में। और इसी 2002 में हम लोग देखते हैं क्या, बायोडाइवर्सिटी एक्ट पास हुआ था। तो 2002 में ही हम कौन सा एक्ट देखते हैं, बायोडाइवर्सिटी एक्ट। तो बायोडाइवर्सिटी एक्ट कौन से ईयर में आया? तो बायोडाइवर्सिटी एक्ट जो है आपको दिखाई देगा 2002 में। और उसी के साथ आपसे पूछता है कि मध्य प्रदेश में, इसी के साथ तो आपसे एक और फैक्ट पूछेगा कि मध्य प्रदेश में बायोडाइवर्सिटी डिपार्टमेंट कब सेटअप हुआ, या आपसे पूछेगा, सीधा सा क्वेश्चन है, दो ईयर आ गया 2005। तो 2005 में तीन चीजें हुई है। 2005 में लेटेस्ट फॉरेस्ट पॉलिसी आई है एमपी गवर्नमेंट की, क्या आई है? Latest forest policy. Latest forest policy किसकी? एमपी गवर्नमेंट की। तो एमपी गवर्नमेंट की लेटेस्ट फॉरेस्ट पॉलिसी कब? 2005। इसी के साथ आप देखते हो तो 19वें नंबर पे 2005 में एक और चीज हुई है। तो 2005 में आपको एक और चीज दिखाई देगी, वो क्या है कि आप देखोगे मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने इको टूरिज्म बोर्ड बनाया है। तो एमपी इको टूरिज्म बोर्ड जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? जिसका हेडक्वार्टर भोपाल में है। तो MP tourism board, eco eco tourism board का हेडक्वार्टर कहां पर है? भोपाल में है। और ये कौन से ईयर में बना है? ये 2005 में बना है। फिर आप देखोगे 20वें नंबर पे, तो 20वें नंबर में आपको फिर एक चीज दिखाई देगी 2005 में फिर से। तो 2005 में आप देखोगे एमपी बायोडाइवर्सिटी बोर्ड क्या बनेगा? एमपी बायोडाइवर्सिटी बोर्ड, इसका हेडक्वार्टर भी कहां पर है? भोपाल में है। तो एमपी बायोडाइवर्सिटी बोर्ड, तो एमपी बायोडाइवर्सिटी बोर्ड का हेडक्वार्टर कहां पर है? एमपी बायोडाइवर्सिटी बोर्ड का हेडक्वार्टर आपको भोपाल में दिखाई देगा। तो MP biodiversity board setup in the year 2005 with its headquarter at Bhopal. So these are the famous institutions related with Madhya, related with forest in Madhya Pradesh. So institutions are 1951 first time the white tiger Mohan sighted at Sidhi, है ना, by Raja Martand Singh of Rewa. फिर नेक्स्ट जो ईयर है 1952, first forest policy of Madhya Pradesh introduced in the year 1952। 1963 state forest research institute setup at Jabalpur. 1964, 1963 का हो गया state forest research institute Jabalpur. 1964 Tendupatta was nationalised by MP government. 1970 forest were nationalised by MP government. 1972 wild life protection act introduced by government. 1973 project tiger introduced by government. 1970 1975 में आप देखते हो Madhya Pradesh forest development corporation with its headquarter है भोपाल, और इसके जो चीफ होंगे, इसके जो चेयरमैन होंगे वो कौन होंगे? Honourable forest minister of Madhya Pradesh. अभी कौन है एट प्रेजेंट? विजय शाह जी जो है। 1976 में आप देखोगे सोशल फॉरेस्ट्री स्कीम, और फिर यहीं से देखोगे तो आपको जो नेक्स्ट ईयर दिखाई देता है वो दिखाई देता है 1979 फॉरेस्ट रेंजर ट्रेनिंग कॉलेज कहां सेटअप किया गया? बालाघाट। इसके बाद ईयर आता है 1982। 1982 में आप देखते हो कि IIFM Indian Institute of Forest Management कहां सेटअप किया गया? भोपाल। 1987 में आप देखते हो फर्स्ट फॉरे, फर्स्ट जो फॉरेस्ट रिपोर्ट है वो पब्लिश की गई। 1988 tropical deciduous forest research institute उसको सेटअप कहां किया गया? उसको सेटअप किया आपका जबलपुर में। 19 फिर आप देखते हो 95 की फॉरेस्ट्री रिसर्च इंस्टीट्यूट कहां पर? छिंदवाड़ा में सेटअप किया गया। 2001 लोकवानिकी एक्ट, 2002 लोकवानिकी रूल्स, 2002 बायोडाइवर्सिटी एक्ट, 2005 latest forest policy, 2005 में आप देखोगे eco tourism board setup at Bhopal, 2005 में आप देखोगे कि एक और फैक्ट दिखाई देगा यहीं से कि क्या हुआ था कि मध्य प्रदेश में आपको एमपी बायोडाइवर्सिटी बोर्ड को सेटअप किया गया था भोपाल में। तो यहां से इतने ईयर निकल के आ गए और नेक्स्ट जो कुछ ईयर्स आपको दिखाई दे रहे हैं तो यहां से आपके 20 ये हो गए। उसके अलावा जो कुछ इंपॉर्टेंट काम काम के ईयर है, जो अगर मैं आपको बोलूं कि आपके लिए एग्जाम के लिए पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो कौन सा है, जैसे कि हम लोग देखेंगे 21 पे एक और ईयर आपको दिखाई देता है 2008, 2000, सॉरी 2009। तो 2009 में आपको क्या दिखाता दिखाई देता है, state action plan for climate change. 2009 में क्या दिखाई देगा, state action plan for climate change. तो state action plan for climate change introduce in the year 2009। Basically क्या हुआ, 2008 में भारत सरकार लेके आई थी national action plan for climate change और उसी के पैरेलली 2009 में मध्य प्रदेश सरकार ने अपना लॉन्च कर दिया था state action plan for climate change. तो इसको भी थोड़ा सा यहां से याद रखिएगा, इन द ईयर 2009 है ना। तो ये एक और फैक्ट यहां से ये निकल के आ गया। फिर ईयर चला गया कहां, ईयर चला गया आपका 2010। 2010 में क्या हुआ, forest development agency, state forest development agency setup in which year. तो state forest development agency setup in which year, तो स्टेट फॉरेस्ट डेवलपमेंट एजेंसी को सेटअप किया गया था कब, इसको सेटअप किया गया था 2010 में। फिर जैसे आप यहां से देखोगे 23 वाले में, तो 23 में आपको दिखाई देगा कि ईयर आ गया 2013 और 2013 में क्या हुआ, स्टेट बाम्बू मिशन। 2013 में क्या आप देखते हो, state bamboo mission started by MP government. 2013 में क्या हुआ है, तो 2013 में याद रखिएगा state bamboo mission, state bamboo mission, state bamboo mission started by MP government, state bamboo mission started by MP government. और फिर एक ईयर आता है, वो ईयर कौन सा है, 24वें नंबर पे आप उसको देखोगे तो वो ईयर आपका निकल निकल के आता है 2016। ईयर कौन सा है, 2016। और वो जो ईयर क्या था, इसमें मध्य प्रदेश की पहली व्हाइट टाइगर सफारी स्टार्ट की गई थी। कौन सी, मध्य प्रदेश की पहली व्हाइट टाइगर सफारी जो है स्टार्ट की गई थी कहां पे, मुकुंदपुर सतना। तो first white tiger safari, first white tiger safari of Madhya Pradesh, first white tiger safari of MP, first white tiger safari of MP start की गई यहां से, कहां पर, मुकुंदपुर। मुकुंदपुर, और ये मुकुंदपुर कहां पड़ता है, तो ये मुकुंदपुर जो है आपके मध्य प्रदेश के सतना डिस्ट्रिक्ट में पड़ने वाला है। मुकुंदपुर मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में, सतना डिस्ट्रिक्ट में। तो इतने फैक्ट्स आपके सीधे सीधे निकल के आ गए। तो ये इतनी चीजें हमको यहां से याद रखना है। अगर आप देखोगे तो ये मैंने आपको बोला था ना कि बहुत इधर उधर के जो कचरा फैक्ट है उसको मैं पहले करवा देता हूँ, फिर हम national park wild life sanctuary तो हर कोई पढ़ा रहा है आपको, वो तो आप कहीं ना कहीं पढ़ ही लोगे, उसको भी हम लोग भी करेंगे। लेकिन ये क्या है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हमारे पास एक बार सारे ईयर्स हो जाए तो अपने आधे से ज्यादा काम हो जाएगा। तो आप लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और आपको एक एक बड़े लेवल पे एक डेटा एक जगह पर अवेलेबल हो गया है, तो इसको भी थोड़ा सा देख लीजिएगा। होपफुली आपको ये अच्छा लगा होगा, याद भी हो गया होगा। आगे चलते हैं, जैसे कि हम लोग इसमें नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर चल रहे हैं।
तो ये तो होगा ये, लेकिन इसके अलावा भी मध्य प्रदेश में अलग अलग कुछ फैक्ट्स है जो हमको याद रखना है। अदर फैक्ट्स जैसे हम लोग जो कर ही रहे हैं उस पेज में कि अदर फैक्ट्स और कौन कौन से दिखाई देते हैं प्रीलिम्स के लिए, तो जो अभी रैंडम में करवा रहा हूं उसमें मैं आपको बताता हूं फॉरेस्ट से। तो आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश को जो है एमपी स्टेट को क्या कहा जाता है, मध्य प्रदेश को कहा जाता है टाइगर स्टेट। मध्य प्रदेश के इसको ऐसे देख सकते हैं कि अदर फैक्ट्स में हम लोग देखते हैं कि एमपी के पास बहुत सारे क्या है स्टेटस है। एमपी के पास क्या है, एमपी के पास बहुत सारे स्टेटस है। जैसे कि मध्य प्रदेश को क्या कहा जाता है, <clears throat> आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश को कहा जाता है क्या, टाइगर स्टेट। मध्य प्रदेश को क्या कहा जाता है, एमपी को कहा जाता है टाइगर स्टेट। एमपी को क्या कहा जाता है, एमपी को कहा जाता है एलिगेटर स्टेट। एमपी को कहा जाता है टाइगर स्टेट। एमपी को कहा जाता है एली, एलिगेटर स्टेट। एमपी को कहा जाता है लेपर्ड स्टेट। पूरे एमपी में आपको 3000 से ज़्यादा तेंदुए दिखाई देते हैं, इसलिए एमपी को आपका लेपर्ड स्टेट भी कहते हैं। एमपी को कहते हैं वल्चर स्टेट। मध्य प्रदेश में साढ़े नौ हजार से ज़्यादा गिद्ध है। मध्य प्रदेश में कितने, साढ़े नौ हजार से ज़्यादा गिद्ध है, इसलिए मध्य प्रदेश को वल्चर स्टेट भी कहते हैं। मध्य प्रदेश एकमात्र स्टेट है इंडिया का जिसके पास चीता है, तो मध्य प्रदेश को चीता स्टेट का भी टाइटल दिया गया है। तो मध्य प्रदेश के पास एक और टाइटल कौन सा है, तो मध्य प्रदेश को चीता स्टेट के नाम से भी कहते हैं। तो हमने क्या बोला, tiger state, alligator state, leopard state, vulture state, cheetah state. और इसी के साथ आप देखोगे कि वो आपसे पूछता है <coughs> कुछ अलग से फैक्ट्स, तो उन अलग से जो फैक्ट्स हैं उनकी हम बात करते हैं, जो कहीं ना कहीं क्या है कि मध्य प्रदेश में जो टोटल टाइगर्स की पॉपुलेशन है, तो वो हमको पता चलता है कि मध्य प्रदेश में देखो सबसे पहले जब 2006 में, जब सबसे पहले 2006 में सेंसस हुआ था टाइगर सेंसस, तब मध्य प्रदेश में 300 टाइगर थे। फिर जब 2010 में टाइगर सेंसस हुआ तो मध्य प्रदेश में 257 टाइगर्स है। फिर 2014 में जब टाइगर सेंसस हुआ मध्य प्रदेश में 308 टाइगर है। जब 2008-18 में टाइगर सेंसस हुआ मध्य प्रदेश में 526 टाइगर निकले। और फिर जब 2022 में टाइगर सेंसस हुआ तो मध्य प्रदेश में टोटल नंबर ऑफ टाइगर कितने हो गए, तो मध्य प्रदेश में टोटल नंबर ऑफ टाइगर नए टाइगर सेंसस के अकॉर्डिंग कितने हैं, 785 टाइगर्स मध्य प्रदेश में टोटल हो चुके हैं। इसको याद रखिएगा। मैंने आपको बताया था कि मध्य प्रदेश में 3000 से ज्यादा लेपर्ड है, इसलिए मध्य प्रदेश को लेपर्ड स्टेट भी कहते हैं। मध्य प्रदेश को vulture state, alligator state, wolf तेंदुआ स्टेट। और मध्य प्रदेश बायोडायवर्सिटी बोर्ड मैंने आपको बताया कौन से ईयर बना, 2005। इसके अलावा हमारे पास कुछ फैक्ट्स है कि जैसे मैंने आपको बोला था कुछ अदर रैंडम फैक्ट्स है कि मध्य प्रदेश का पहला इन्वायरमेंट कोर्ट कहां पर सेटअप किया गया, तो मध्य प्रदेश का पहला इन्वायरमेंट कोर्ट जो है वो आपका भोपाल में सेटअप किया गया। और मध्य प्रदेश का पहला इंडस्ट्रियल कोर्ट कहां सेटअप किया गया, तो वो इंदौर में सेटअप किया गया। तो जो पहला इन्वायरमेंट कोर्ट है मध्य प्रदेश का वो कहाँ सेटअप किया गया है, वो पहला इन्वायरमेंट कोर्ट जो है सेटअप किया गया है कहाँ पर, भोपाल में, साल 2000 में। और फिर आप देखते हैं गिद्धराज पर्वत एमपी में कहाँ पर है, गिद्धराज पर्वत सतना में है। डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट भोपाल कब सेटअप किया गया, तो डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट भोपाल जो है सेटअप किया गया 1987 में।
उसी के अलावा आप देखते हो कि बक्सवाहा फॉरेस्ट, अभी रिसेंट में हमने देखा है कि मध्य प्रदेश का एक जो क्षेत्र है, एक जिला है छतरपुर डिस्ट्रिक्ट, वहां पे जो बक्सवाहा के जो जंगल है वहां पे डायमंड के रिजर्व्स मिले हैं। तो बक्सवाहा के जो जंगल है वहां डायमंड के रिजर्व्स मिले हैं। और ये बक्सवाहा फॉरेस्ट एरिया मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में दिखता है? बक्सवाहा फॉरेस्ट एरिया मध्य प्रदेश के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखने वाला है। मध्य प्रदेश में हम लोग देखते हैं कि fifth of June world environment day, अभी ये बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत जगह पूछा जा रहा है इस क्वेश्चन को कि 5 जून 2020 को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे को मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने कौन सा कैंपेन चलाया था? तो एमपी गवर्नमेंट ने चलाया था thanks mom campaign. Thanks mom मतलब अर्थ को हम लोग thanks कह रहे हैं, तो ये जो thanks mom campaign है ये चलाया गया था। इसमें ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, प्लांटेशन ड्राइव होगा, ज्यादा से ज्यादा प्लांटेशन करेंगे। State level environment impact assessment authority, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट कि मध्य प्रदेश में स्टेट लेवल इंपैक्ट जो state level environment impact assessment authority कब सेटअप की गई? तो 2006। और ये जो अथॉरिटी थी ये कहां पर सिचुएटेड है? तो ये भोपाल में है। तो ये याद रखिएगा, state level environment impact assessment authority was setup in Bhopal in 2006। Madhya Pradesh tiger foundation society 1997 में सेटअप की गई। और सतपुड़ा मेलघाट टाइगर कॉरिडोर जो है बैतूल डिस्ट्रिक्ट से पास होता है। क्या होता है सतपुड़ा मेलघाट टाइगर कॉरिडोर? जब आप दो टाइगर रिजर्व्स को जब आप दो टाइगर रिजर्व्स को जोड़ते हो तो उनके बीच में कुछ पैचेस होते हैं, उनके बीच में कुछ पैचेस होते हैं, तो आप वहां ज्यादा से ज्यादा प्लांटेशन कर देते हो और एक पूरा रूट दे देते हो किसको, टाइगर्स को। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, तो उसके लिए हम कॉरिडोर बनाते हैं ताकि दो बड़े बड़े टाइगर रिजर्व्स को जोड़ा जा सके। तो बीच वाले जो एरिया उसको जोड़ा जाता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं टाइगर कॉरिडोर। उसको किस नाम से हम लोग कहते हैं, उसको हम लोग टाइगर कॉरिडोर के नाम से भी कहते हैं। तो इसको याद रखिएगा कि सतपुड़ा मेलघाट टाइगर कॉरिडोर, देखो सतपुड़ा नेशनल पार्क नर्मदापुरम में है, नर्मदापुरम जिले के जस्ट नीचे बैतूल डिस्ट्रिक्ट है और बैतूल डिस्ट्रिक्ट के जस्ट नीचे परतवाड़ा है महाराष्ट्र का, वहां पर है मेलघाट टाइगर रिजर्व। तो ये टाइगर जो मेलघाट और सतपुड़ा कॉरिडोर है कौन से जिले से पास होगा, बैतूल जिले से। बस यही क्वेश्चन है कि Satpura Melghat tiger corridor passes through which district of Madhya Pradesh, so it passes through Betul district of Madhya Pradesh. तो एक फैक्ट आपका यहां से ये भी निकल के आ गया। इसके अलावा आप देखोगे district wise wise highest forest cover, तो एक हमने किया है एरिया वाइज, एक हमने किया है आपका परसेंटेज वाइज, तो दोनों चीजें आपको यहां से निकल के आ रही है। जैसे हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश में जब हम एरिया वाइज देखते हैं तो एमपी में सबसे ज्यादा एरिया वाइज जो फॉरेस्ट कवर है कहां पर, बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में है। और दूसरे नंबर पे छिंदवाड़ा, आप देखो छिंदवाड़ा से पांडुरना अलग हो गया है, लेकिन अभी तो नया डेटा नहीं आया है, नया डेटा अब अगले साल आएगा, तो अभी तो हम लोगों को छिंदवाड़ा ही मानना पड़ेगा। अब आज के आदमी तो अलग कर नहीं सकते पूरे डेटा। तो पहले नंबर पे तो बालाघाट, दूसरे नंबर पे एरिया वाइज कहाँ, छिंदवाड़ा में सबसे ज्यादा जंगल है, तीसरे नंबर पे बैतूल जिले में सबसे ज्यादा जंगल है और चौथे नंबर पे श्योपुर जिले में सबसे ज्यादा जंगल है। तो बालाघाट, छिंदवाड़ा, बैतूल और श्योपुर, ये जो चार जिले हैं यहाँ पर एरिया वाइज आपको सबसे ज्यादा फॉरेस्ट दिखता है। कहां पर, बालाघाट, छिंदवाड़ा, बैतूल और श्योपुर। उसके अलावा जब वो परसेंटेज वाइज बात करता है तो परसेंटेज वाइज मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा फॉरेस्ट आपको दिखेगा। फिर से वही हमारा जिला आ गया बालाघाट जिसके 53.34% पे आपका फॉरेस्ट है और इकोलॉजिकली बैलेंस के लिए 33% एरिया पे फॉरेस्ट होना चाहिए। कितने? 33% एरिया फॉरेस्ट होना चाहिए। लेकिन हमारे तो बालाघाट जिले में कितना है, वहां पर 53.34% जो है फॉरेस्ट कवर है बालाघाट में। श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में आप देखोगे तो 52.1% है, उमरिया में 49.1 है और मंडला में 44% है। तो ये जो है मध्य प्रदेश में परसेंटेज वाइज है। और फिर वो आपसे पूछता है कि मध्य प्रदेश में lowest forest cover area wise और परसेंटेज वाइज किस जिले में है, तो आंसर सिर्फ एक जाएगा, उज्जैन। उज्जैन में आप देखोगे मात्र 0.4% इलाके पे जो है फॉरेस्ट कवर हमको दिखाई देता है। तो ये आपका एक और है डिस्ट्रिक्ट वाइज फॉरेस्ट कवर, एक हमने देखा है एरिया वाइज और एक और हमने देखा है क्या परसेंटेज वाइज, तो ये भी एक फैक्ट है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, तो अब अपन लोग लेके आ रहे हैं कौन से, हमारे नेशनल पार्क्स। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क्स की बात करेंगे कि मध्य प्रदेश में आपको कौन कौन से नेशनल पार्क मिलते हैं। और एक और यहाँ से एक मैं बात बताना भूल गया आपको जल्दी जल्दी में कि मध्य प्रदेश में अगर वो आपसे फॉरेस्ट कवर पूछे तो मध्य प्रदेश का फॉरेस्ट कवर कितना है, 30.72% के आसपास जो मध्य प्रदेश का फॉरेस्ट का जो एरिया है वो कितना है, 30.72% के आसपास फॉरेस्ट का एरिया है। और इसी के साथ हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश में जो दूसरी चीज़ है अब क्या है, मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क। जैसे कि आप देखते हो नेशनल पार्क क्या होते हैं, नेशनल पार्क वो एरिया होते हैं, एक बहुत बड़ा जंगल जिसको गवर्नमेंट जो रिजर्व फॉरेस्ट के अंडर में आता था और जिसको गवर्नमेंट ने क्या डिक्लेयर कर दिया, उसको गवर्नमेंट ने बोल दिया कि आज से ये नेशनल पार्क है, मतलब यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटीज ना के बराबर हो जाएगी कि हमारे फॉरेस्ट के परमिशन के अलावा यहाँ कोई एंटर नहीं करेगा, यहाँ किसी प्रकार की कोई लकड़ी नहीं काटी जाएगी, किसी प्रकार की कोई पोचिंग नहीं होगी, किसी प्रकार की कोई इकोनॉमिकल एक्टिविटी नहीं होगी, ये पूर्ण रूप से जैसा एक जंगल होता है बिना किसी ह्यूमन डिस्टर्बेंस का वैसा या फॉरेस्ट होगा, तो उनको नेशनल पार्क बोला जाता है। जो बेसिकली क्या है, आप एनवायरनमेंट में पढ़ते हो इन सीटू और एक्स सीटू कंजर्वेशन, तो जो आपके नेशनल पार्क्स होते हैं वो कहीं ना कहीं इन सीटू कंजर्वेशन साइट्स है, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। तो ये आपके नेशनल पार्क्स है। और जैसे कि हम लोग नेशनल पार्क्स की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश तो पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क्स कभी आपसे पूछे कि पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क आपको कौन से स्टेट में दिखता है, तो पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा जो नेशनल पार्क है आपको मध्य प्रदेश स्टेट में दिखाई देते हैं। और वो कौन कौन से नेशनल पार्क है तो उनकी एक बार हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं और डिटेलिंग ही करेंगे। तो मध्य प्रदेश का जो पहला नेशनल पार्क आपके लिए आ रहा है वो कौन सा नेशनल पार्क है, उसका नाम है कान्हा नेशनल पार्क। कौन सा नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश का पहला? तो एमपी का जो पहला नेशनल पार्क है उसका नाम है कान्हा नेशनल पार्क। ये कान्हा नेशनल पार्क कौन से ईयर में सेटअप हुआ था? तो कान्हा नेशनल पार्क को 1955 में सेटअप किया गया था और इसी के साथ ये मध्य प्रदेश का फर्स्ट नेशनल पार्क बना। ये क्या बना? मध्य प्रदेश का पहला नेशनल पार्क बना। और इसी के साथ जब हम देखते हैं तो ये जो हमारा कान्हा नेशनल पार्क है ये मध्य प्रदेश का पहला प्रोजेक्ट टाइगर भी बना। 1973 73, 74 में इसको प्रोजेक्ट टाइगर डिक्लेयर कर दिया गया था। तो प्रोजेक्ट टाइगर बनने वाला भी मध्य प्रदेश का पहला नेशनल पार्क कौन सा? कान्हा नेशनल पार्क। और ये कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? तो कान्हा नेशनल पार्क आपको दिखाई देता है मध्य प्रदेश के मंडला और बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में आपको कान्हा नेशनल पार्क दिखाई देता है। फिर आप देखोगे कि 940 स्क्वायर किलोमीटर एरिया के साथ, कितने एरिया के साथ? 940, कितना एरिया है? 940 स्क्वायर किलोमीटर, 940 स्क्वायर किलोमीटर एरिया के साथ ये मध्य प्रदेश का लार्जेस्ट नेशनल पार्क है। कैसा है? Largest national park of MP भी दिखाई देता है। फिर जैसे यहाँ से एक और चीज चले गए तो यहाँ से एक और फैक्ट निकल के आ रहा है इसी नेशनल पार्क के साथ कि ये जो कान्हा नेशनल पार्क है किसके लिए जाना जाता है? तो कान्हा नेशनल पार्क ये बारहसिंघा के लिए जाना जाता है। ये नेशनल पार्क किसके लिए जाना जाता है? बारहसिंघा। तो ये भी फैक्ट याद रखिएगा, बारहसिंघा को हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो बारहसिंघा को हम लोग स्वैम्प डियर के नाम से भी कहते हैं। तो ये बारहसिंघा जो मध्य प्रदेश का क्या है, स्टेट एनिमल भी है। इसी के साथ आप देखोगे इसी नेशनल पार्क के बारे में तो ये जो नेशनल पार्क है यहाँ पर आपको बहुत सारे तालाब मिलते हैं। और कभी आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश में श्रवण ताल कौन से नेशनल पार्क में है, तो मध्य प्रदेश में जो श्रवण ताल है वो आपके कान्हा नेशनल पार्क में सिचुएटेड है। फिर वो आपसे एक और क्वेश्चन यहाँ से पूछेगा, वो क्वेश्चन क्या पूछेगा? तो आपसे सीधे सिंपल सा क्वेश्चन पूछेगा, मध्य प्रदेश का वो कौन सा नेशनल पार्क है जिसका official mascot Bhoor Singh the Barasingha है? जिसका ऑफिशियल मैस्कॉट क्या है? Bhoor Singh the Barasingha, Bhoor Singh the Barasingha इसका ऑफिशियल मैस्कॉट है। और जो भूर सिंह द बारहसिंघा जो है उसको किसने डिजाइन किया था? उसको डिजाइन किया था किसने? रोहन चक्रवर्ती ने। उसको किसने डिजाइन किया था? उसको डिजाइन किया था रोहन चक्रवर्ती ने। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये है आपका भूर सिंह द बारहसिंघा को अगर आप देखोगे तो ये है, ये मध्य प्रदेश का स्टेट एनिमल है ये भूर सिंह द बारहसिंघा। और यहीं से एक और चीज बोलते हैं, इस तरीके से डिजाइन किया गया था। और इसको क्या कान्हा में ये घास बहुत मिलती है, क्योंकि कान्हा में क्या है स्वैम्पी ये एरिया ज्यादा है तो वहां पर ये घास बहुत होती है और इसको ये घास खाना बहुत पसंद है। तो ये आपको याद रखिएगा। तो इसको किसने डिजाइन किया है? तो इसको डिजाइन किया है आपके किसने? रोहन चक्रवर्ती ने। और इसी के साथ आप देखोगे तो एक चीज और दिखाओगे, कहां चला गया है ना, ये वाला जो श्रवण ताल की मैं बात कर रहा था, तो श्रवण ताल जो है आपको यहां पर दिखाई देगा। तो ये आपका एक और चीज यहां से ये निकल के आ गई, तो इसको भी यहां से देख लीजिएगा। तो मध्य प्रदेश में हम लोग क्या देख रहे हैं कि श्रवण ताल आपको कहां दिखाई दे रहा है, इसी नेशनल पार्क में। फिर एक और फैक्ट निकल के आ रहा है, मध्य प्रदेश का वो कौन सा नेशनल पार्क है जहां बैगा वुमेन को ट्रेनिंग दी जाती है? बैगा वुमेन को वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन ट्रेनिंग दी जाती है। तो बैगा वुमेन को वाइल्ड लाइफ conservation training, Baiga women को वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन ट्रेनिंग कौन से नेशनल पार्क में दी जाती है? तो बैगा वुमेन को वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन ट्रेनिंग जो है जिस नेशनल पार्क में दी जाती है उसका नाम कौन सा नेशनल पार्क है? उसका नाम है आपका कान्हा नेशनल पार्क। तो ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा, ठीक रहेगी बात याद। फिर जैसे यहाँ से आ गए तो एक और चीज़ क्या निकल के आ गई इसी नेशनल पार्क के साथ, तो ये कान्हा नेशनल पार्क के बारे में आपको याद रखना है कि यहाँ पे एयर स्ट्रिप भी है। मध्य प्रदेश का वह नेशनल पार्क जो एयर स्ट्रिप के लिए जाना जाता है, तो आपका कौन सा नेशनल पार्क है? मध्य प्रदेश का कान्हा नेशनल पार्क है। तो ये इतनी चीज़ें आपको कान्हा नेशनल पार्क देखे जाता है। इसके अलावा कुछ चीज़ें यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये भूर सिंह द बारह सिंगा का फोटो मैंने बता दिया, ये एरिया वाइज हमने बता दिया था। उज्जैन ये वाली बात तो ऑलरेडी हमारी हो चुकी है, तो इसको भी देख लीजिएगा। और फिर ये मध्य प्रदेश के कुछ ऐसे और अदर फैक्ट्स भी जो रह गए थे, जैसे कि अब चलो एक नेशनल पार्क के बीचों बीच में आ गए, जैसे कि फर्स्ट बटरफ्लाई पार्क एमपी का कहाँ पर है, कैसे आपसे उसने पूछ लिया कि फर्स्ट बटरफ्लाई पार्क जो है एमपी का कहाँ पर है आपके, तो ये आपका रायसेन में है। मध्य प्रदेश का जो पहला जो वैली ऑफ बटरफ्लाई कहाँ पर है, तो पंचमढ़ी है। संजीवनी इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, भोपाल में है। जड़ी बूटी बैंक कहाँ पर है, पंचमढ़ी में है। बायोडाइवर्सिटी ट्रेनिंग सेंटर उमरिया में है और बाम्बू ट्रीटमेंट प्लांट आपके सतना डिस्ट्रिक्ट में है। तो ये भी कुछ ऐसे फैक्ट आपको देख लेना, इसको एड ऑन कर लीजिएगा, है ना। ये नेशनल पार्क के बीचों बीच वाली स्लाइड में फंस गए, तो अब चलो ठीक है, कोई नहीं, इसको देख लेते हैं कि ट्रॉपिकल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका कहाँ पर है, जबलपुर, ये तो ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूँ। संजीवनी इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, भोपाल। जड़ी बूटी बैंक आपका कहाँ, Pachmarhi. Biodiversity treatment training centre आपका उमरिया। और बाम्बू ट्रीटमेंट प्लांट मध्य प्रदेश में कहाँ पर है, तो बाम्बू ट्रीटमेंट प्लांट मध्य प्रदेश के सतना डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है, तो इसको भी याद रखिएगा, हो ना। और फिर यहीं से हम जो नेक्स्ट लेके जा रहे हैं तो बाम्बू डे सेलिब्रेट करते हैं कब, 3 जुलाई को वर्ल्ड बाम्बू डे सेलिब्रेट होता है। 18 सितंबर को मध्य प्रदेश लोकवाणी की एक्ट वगैरह बताया और अंकुर स्कीम अभी एमपी गवर्नमेंट ने लॉन्च की है, ठीक रहेगी बात यार। तो ये कुछ एडिशनल फैक्ट अपने को यहाँ से दिख रहा है। और इसी के साथ हमारा एक नेशनल पार्क खत्म हो गया, जिसको हमने क्या देखा, कान्हा नेशनल पार्क, जिसके बारे में लगभग सारी चीजें मैंने बता दी। और एक चीज और रह गई कि पार्क इंटरप्रिटेशन स्कीम चलती है यहाँ पर with the help of World Bank. बाकी सारी चीजें हमारी हो चुकी है, ट्रेनिंग प्रोवाइड की गई है with the help of Baiga women. तो ये आपका एक और कौन सा नेशनल पार्क हो गया, ये आपका एक और नेशनल पार्क हो गया जिसको हमने बोला कान्हा नेशनल पार्क। और ये प्रोजेक्ट टाइगर से रिलेटेड कुछ बातें हैं, बाकी उसके बारे में बाद में बात करेंगे, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हो कि ये प्रोजेक्ट टाइगर होता क्या है। बेसिकली प्रोजेक्ट टाइगर का जो कंसेप्ट था वो 1973 में आया था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के बाद, जिसका मेन मोटिव क्या था कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइगर के कंजर्वेशन करने के लिए, और इसको जो पावर डिराइव होती है प्रोजेक्ट टाइगर को, वो डिराइव होती है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट से। फादर ऑफ प्रोजेक्ट टाइगर के नाम से हम किसको जानते हैं, वर्ल्ड में गैनी मैनफोर्ड को जानते हैं, और एमपी में या सॉरी इंडिया में हम लोग कैलाश सांखला जी को जानते हैं। तो इसी के साथ जो हमारा दूसरा नेशनल पार्क जा रहा है वो दूसरा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश का कौन सा है, बहुत बढ़िया नेशनल पार्क है जिसके बारे में आप सभी जानते हैं, उसका नाम क्या है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क। कौन सा नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश का? बांधवगढ़ नेशनल पार्क। और ये बांधवगढ़ नेशनल पार्क सबसे पहले इसके बारे में हमारे पास कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, तो ये जो बांधवगढ़ नेशनल पार्क है सबसे खास बात की इसकी लोकेशन, तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में अपने को मिलता है, तो इसका जो डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश के आपको उमरिया डिस्ट्रिक्ट में आपको बांधवगढ़ नेशनल पार्क मिलने वाला है। इसी के साथ आप देखोगे कि बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो है कौन से ईयर में सेटअप किया गया था, जैसे आपके कान्हा कब सेटअप किया गया था 1955, बांधवगढ़ नेशनल पार्क को सेटअप किया गया है 1968 में। अब जैसे इसका नाम है बांधवगढ़, बांधव मतलब क्या, बांधव मतलब होता है भाई, बंधुधन अ है ना, इसका संधि विच्छेद कर दोगे तो बंधुधन अ, और गढ़ का मतलब होता है किला, मतलब भाइयों का किला। ऐसा बताते हैं कि त्रेता युग में भगवान राम ने इस किले को लक्ष्मण के लिए बनवाया था, इसलिए इसको बांधवगढ़ के नाम से कहा जाता है। बाद में बघेल डायनेस्टी जो पहले गहोरा पे रूल करते थे, तो गहोरा की जो बघेल डायनेस्टी है वो राजा रामचंद्र के समय बांधवगढ़ पे आके रूल करने लगे, और फिर बांधवगढ़ के जो रूलर थे विक्रमादित्य या विक्रमजीत सिंह बघेल, उन्होंने अपनी कैपिटल शिफ्ट रीवा कर दी और फिर ये किला जो है खाली ही पड़ा रहा। लेकिन ये इतिहास के पन्नों में कहीं नहीं मिलता कि बांधवगढ़ का किला किसने बनाया और किले के आसपास का जो फॉरेस्ट एरिया है वो पूर्ण रूप से किस प्रकार से शिकारगाह की तरह यूज होने लगा सिर्फ उस समय जो डायनेस्टी पीरियड में। लेकिन एक घना जंगल हमें यहाँ पर दिखाई देता है। और फिर बाद में गवर्नमेंट ने 1968 में जब अवैध वन कटाई चालू होने लगी थी तो इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर कर दिया गया। तो ये आपका कौन सा नेशनल पार्क है, ये हमारा कौन सा नेशनल पार्क की हम लोग बात कर रहे हैं, बांधवगढ़ नेशनल पार्क की बात कर रहे हैं। लोकेशन कहाँ, उमरिया। सेटअप कब किया गया, 1968। और इसी नेशनल पार्क की अगर मैं आपको एक और खास बात बताऊं तो ये नेशनल पार्क के जो फेमस फेमस फीचर्स आपको मिलते हैं, तो जो मेन फीचर्स है इस नेशनल पार्क के जो यहाँ पर मिलता है, सबसे पहले तो यहाँ पर जो चीज मिलती है वो है शेष शैया विष्णु। यहाँ पर क्या मिलती है आपको, एक मूर्ति मिलती है किसकी, शेष शैया विष्णु की, शेष शैया विष्णु। और ये जो शेष शैया विष्णु है ये ऐसा बताते हैं कि ये जो मूर्ति है आपकी जो कलचुरी डायनेस्टी है, और कलचुरी डायनेस्टी के एक मिनिस्टर थे गोल्लक, उन्होंने इसको बनाया है। तो शेष शैया विष्णु की मूर्ति आपको कहां पर मिलेगी, आपको बांधवगढ़ नेशनल पार्क में मिलेगी। ये नेशनल पार्क टाइगर डेंसिटी के लिए जाना जाता है। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा टाइगर्स की डेंसिटी या इंडिया में सबसे ज्यादा टाइगर्स की डेंसिटी किस नेशनल पार्क में, तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क में। इन मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा टाइगर, मैक्सिमम टाइगर पहले कान्हा में हुआ करते थे, लेकिन अब मध्य प्रदेश में मैक्सिमम टाइगर्स कौन से नेशनल पार्क में हो गए, तो मध्य प्रदेश में मैक्सिमम टाइगर अब बांधवगढ़ में हो गए हैं। चौथी एक बात यहां से एक और देखोगे इसी नेशनल पार्क के बारे में, बांधवगढ़ नेशनल पार्क के बारे में, तो ये जो बांधवगढ़ नेशनल पार्क है यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, कबीर चौरा। कबीर चौरा क्या है, जो कबीर पंथीस का एक बहुत ही फेमस टेम्पल है कबीर चौरा, तो वो इसी नेशनल पार्क में मिलेगा। दूसरी खास एक और खास बात क्या है कि यहाँ पर आपको मिलेगा सीता मंडप। सीता मंडप क्या है, सीता मंडप एक साइट है, एक केव है जहां पर सीता टाइग्रेस का मूवमेंट सबसे ज्यादा दिखाई देता था, इसलिए उस केव का नाम ही क्या रख दिया, सीता मंडप। तो वो भी आपका कहां पर है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क में है। तीसरी एक और खास बात है कि इस बांधवगढ़ नेशनल पार्क से हम लोग एक और चीज देखते हैं कि Charan Ganga river flows through this national park. Which river, Charan Ganga river, Charan Ganga river flows through which national park, तो Charan Ganga river flows through बांधवगढ़ नेशनल पार्क। तो चरण गंगा रिवर यहीं से ट्रेवल करती है। और इसी के साथ जब हम एक और चीज देखते हैं इसी नेशनल पार्क के बारे में, तो इस नेशनल पार्क में आपको क्या दिखाई देगा कि यहाँ पर पहली बार आप लोग देख रहे हो hot air balloon safari start की है। पहली बार किसी टाइगर रिजर्व में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने hot air hot air balloon safari hot air balloon safari किस टाइगर रिजर्व में चालू की गई है? तो हॉट एयर बलून सफारी जो है आपके बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में स्टार्ट की गई है। तो इतने फैक्ट्स आपको बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा कि लोकेशन उमरिया, सेटअप इन 1968, फीचर्स जो देखोगे शेष शैया विष्णु, क्या ये प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा है? तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क भी प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा है। यहाँ पर आपको शेष शैया विष्णु की मूर्ति मिलेगी। यहाँ पर टाइगर डेंसिटी सबसे ज्यादा है, मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइगर यहाँ है। कबीर चौरा करके एक फेमस टेम्पल है, सीता मंडप एक केव है यहाँ है, चरण गंगा रिवर यहीं से ट्रेवल करती है। और हॉट एयर बलून सफारी जो है यहीं पर आपको अभी इस टाइगर रिजर्व से स्टार्ट की गई है। उसके अलावा इस टाइगर रिजर्व में आपको एक बहुत ही फेमस टाइगर मिलता था जिसका नाम है चार्जर। तो कभी आपसे पूछे कि चार्जर टाइगर मध्य प्रदेश के कौन से टाइगर रिजर्व में मिलता था, तो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में या बांधवगढ़ नेशनल पार्क में मिलता था। तो एक और चीज यहाँ से याद रखिएगा, तो ये बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व या बांधवगढ़ नेशनल पार्क की एक और चीज है मध्य प्रदेश की। सारी बात यहाँ से देख लोगे तो सारी बात मैं आपको बता चुका हूँ, बस ये आपके लिए रिवीजन के लिए और लगा दी कि उमरिया 1968, 1993, 94 में इसको प्रोजेक्ट टाइगर का स्टेटस दिया गया था। और ये जो नेशनल पार्क है सराउंडेड है कितनी हिल से, तो this national park is surrounded by 32 hills. Charan Ganga river यहां से ट्रेवल करती है, मैक्सिमम टाइगर डेंसिटी है, सीता मंडप, शेष शैया विष्णु, और इंडिया में पहली बार हॉट एयर बलून सफारी यहाँ स्टार्ट की गई है। ब्रदर्स फोर्ट इसका नाम है, कबीर चौरा एक और देख लीजिए, और टाइग्रेस सीता और चार्जर आपको यहाँ दिखाई देते हैं। तो ये आपका एक और हो गया कौन सा, Bandhavgarh national park. Next national park निकल के आता है आपके पास पेंच नेशनल पार्क। जैसे कि आप पीछे फोटो देख रहे हो, एक टाइग्रेस का फोटो लगा है जिसका नाम है कॉलर वाली, उसका नाम क्या है, कॉलर वाली टाइग्रेस। और एक उसके जस्ट पीछे लिखा हुआ है यहाँ पर 29, तो इसने 29 कप्स को जन्म दिया है। जितनी जिंदगी जी है तो इसने अपनी पूरी उम्र में 29 बच्चों को जन्म दिया है, इसलिए इसको कॉलर वाली, तो इसको एक टाइटल क्योंकि कॉलर लगा हुआ था लेकिन माता राम के नाम से भी कहते हैं। तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश में कौन से टाइगर रिजर्व में माता राम को देखा जाता था, तो माता राम आपके मध्य प्रदेश के पेन जो पेंच जो नेशनल पार्क है वहां पर देखी जाती थी, याद रखिएगा। और इसका एक और नाम क्या था, माता राम अका कॉलर वाली, तो याद रखिएगा कौन से national park, Pench national park. और ये आपको दिखाई देगा कि जब इनकी डेथ हुई थी अभी तो बहुत ही सम्मान के साथ उसको किया गया था। तो जैसे ही हम बात कर रहे हैं इस नेशनल पार्क के बारे में, पेंच नेशनल पार्क के बारे में, तो हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है। और जैसे हम देख रहे हैं तो थोड़ा सा ऐसे लिख के करेंगे जल्दी याद होगा कि इस पेंच नेशनल पार्क की लोकेशन कहाँ दिखाई देती है। जैसे कि आप देखोगे इस पेंच नेशनल पार्क की जो लोकेशन है, लोकेशन पेंच नेशनल पार्क की मध्य प्रदेश में कहाँ दिखाई देगी, पेंच नेशनल पार्क की लोकेशन आपको छिंदवाड़ा और सिवनी डिस्ट्रिक्ट में दिखाई देगी। पेंच नेशनल पार्क को कब सेटअप किया गया, 1975 में सेटअप किया। इस पेंच नेशनल पार्क को पेंच इसलिए कहा जाता है क्योंकि पेंच रिवर यहाँ से फ्लो करती है। पेंच नेशनल पार्क को प्रोजेक्ट टाइगर का में कब शामिल किया गया? पेंच नेशनल पार्क को प्रोजेक्ट टाइगर में 1992 में शामिल किया गया। इस पेंच नेशनल पार्क को रुडियार्ड किपलिंग की एक फेमस बुक है जंगल बुक, रुडियार्ड किपलिंग की एक फेमस बुक है जंगल बुक, उसमें भी मेंशन किया गया है। इसलिए मध्य प्रदेश गवर्नमेंट अभी यहाँ क्या बना रही है, तो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट यहाँ पर अभी मोगली लैंड बना रही है। इस नेशनल पार्क को एक और नाम से जाना जाता है और वो एक और नाम क्या है, वो एक और नाम है इंदिरा प्रियदर्शनी नेशनल पार्क। वो एक और नाम क्या है, इंदिरा प्रियदर्शनी नेशनल पार्क। तो मध्य प्रदेश के कौन से नेशनल पार्क को इंदिरा प्रियदर्शनी के नाम से भी जाना जाता है? तो मध्य प्रदेश के पेंच नेशनल पार्क को इंदिरा प्रियदर्शनी के नाम से भी जाना जाता है। एक और चीज है कि पहला लाइट प्रूफ और साउंड प्रूफ, पहला लाइट प्रूफ और साउंड प्रूफ, पहला राइट प्रूफ और साउंड प्रूफ नेशनल हाईवे किस नेशनल पार्क से पास हो रहा है? तो पेंच नेशनल पार्क से पास हो रहा है। फिर एक और है कि यहां से पेंच नेशनल पार्क में माता राम और कॉलर वाली टाइग्रेस वो कौन से नेशनल पार्क में दिखती है? तो पेंच नेशनल पार्क में देखी जाती थी, डेथ हो गई है, ये भी फैक्ट यहां से याद रखिएगा। और एक और चीज मैं आपको यहां से बताऊं, ये जो अलग क्वेश्चन है ना माता राम, अभी केबीसी में ही पूछा गया था कि कॉलर वाली टाइग्रेस कौन से नेशनल पार्क में अभी डेथ हुई है। तो ये इतनी चीजें आप पेंच नेशनल पार्क के बारे में याद रखिएगा। तो ये इतनी चीजें यहां से निकल के आ गई। उसी के अलावा एक फैक्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, मेमोरियल ऑफ टुरिया जंगल सत्याग्रह, मेमोरियल ऑफ टुरिया जंगल सत्याग्रह ये कहां पर है? तो टुरिया जंगल सत्याग्रह का जो मेमोरियल है वो आपको कहां दिखाई देता है? तो मेमोरियल ऑफ टुरिया जंगल सत्याग्रह जो 1930 में टुरिया जंगल सत्याग्रह हुआ था दुर्गा शंकर मेहता की लीडरशिप में, जिसमें सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के तहत शिवनी से एक बहुत बड़ी जो फोर्सेज है वो कहां आई थी, वो आपके यहाँ पर इन जंगलों में आई थी और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के तहत विद्रोह कर रही थी, विरोध कर रही थी ब्रिटिशर्स का। लेकिन जो साइमन था वहां का लोकल ऑफिसर, उसने क्या किया, ओपन फायर करवा दिया, जिसमें कई सारे निर्दोष जो आदिवासी लोग थे उनकी जान चली गई और इसको ही बोला गया टुरिया जंगल सत्याग्रह जो 1930 में हुआ था। और ये जो कांड हुआ, ये जो सत्याग्रह हुआ, ये कहां पर हुआ? तो ये इसी पेंच के जंगलों में हुआ था। इसलिए मेमोरियल ऑफ टुरिया जंगल सत्याग्रह ये किस नेशनल पार्क में? तो पेंच नेशनल पार्क में। जैसे कि हम लोग यहाँ से बात करते, अब देखो सिंपल सा तुम्हारे लिए प्री के लिए एक ये भी देख लो कि पेंच नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के सिवनी और छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में है। कब सेटअप किया गया? 1975, और इसको प्रोजेक्ट टाइगर में सब शामिल किया गया 1992। पेंच रिवर यहां से बीचों बीच से ट्रेवल करती है। इसको हम इंदिरा प्रियदर्शनी नेशनल पार्क के नाम से भी कहते हैं। रुडियार्ड किपलिंग की एक फेमस बुक है जंगल बुक, उसमें इसको मेंशन किया गया है। मेमोरियल ऑफ टुरिया जंगल सत्याग्रह जो है वो भी इसी नेशनल पार्क में दिखाई देता है। और इस्टेब्लिशमेंट ऑफ मोगली लैंड, जो मोगली लैंड है तो मोगली लैंड का जो इस्टेब्लिशमेंट है वो मोगली लैंड जो है वो भी आपको मध्य प्रदेश के कौन से नेशनल पार्क में दिखता है, इसी में। और यहीं से आप देखते हो कि लंगड़ी बाघिन और कॉलर वाली टाइग्रेस जो है आपको मध्य प्रदेश के किस नेशनल पार्क में दिखेगी, तो पेंच नेशनल पार्क। और पहला जो है साउंड प्रूफ और लाइट प्रूफ नेशनल हाईवे, जिसका नाम चेंज करके अब एन एच फोर्टी सेवन कर दिया गया, एन एच फोर्टी फोर कर दिया गया, पहले एन एच सेवन के नाम से जाना जाता था। तो ये सारी चीजें हम ऑलरेडी डिस्कस करके आ चुके थे, तो ये आपका निकल के आ गया। फिर नेक्स्ट यहाँ से चल रहे हैं कि largest hill of Pench national park is Kala Pahad. ये बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप व्यापम और एमपीएसआई वगैरह की तैयारी कर रहे हो कि काला पहाड़ मध्य प्रदेश के कौन से नेशनल पार्क में मिलने वाला है, तो जो काला पहाड़ है मध्य प्रदेश के पेंच नेशनल पार्क में आपको मिलेगा। तो काला पहाड़ मध्य प्रदेश के कौन से नेशनल पार्क में? पेंच नेशनल पार्क में। और अभी अभी रिसेंटली एमपी गवर्नमेंट ने एक नई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना दी है जिसका नाम है कर्माझिरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो इस पेंच नेशनल पार्क से एडजेसेंट है। ठीक, फिर नेक्स्ट आगे जा रहे हैं तो अगला नेशनल पार्क आ रहा है हमारे पास पन्ना नेशनल पार्क। कौन सा national park? Panna national park. जब हम पन्ना नेशनल पार्क की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश का जो पन्ना नेशनल पार्क है इसको 1981 के अराउंड सेटअप किया गया था। जिले की लोकेशन को लेके तो टेंशन है ही नहीं, क्योंकि पन्ना मतलब पन्ना नेशनल पार्क। और जैसे कि आप इसकी बात करते हो कि जो पन्ना नेशनल पार्क है इसको मध्य प्रदेश का सरिस्का भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सरिस्का ऑफ एमपी। जिस जिस तरीके से सरिस्का में एक एक समय पे बहुत टाइगर्स का नंबर्स कम होता चला गया था, उसी तरह से मध्य प्रदेश के इसी पन्ना नेशनल पार्क में भी जो टाइगर्स के नंबर है वो सडनली डिक्रीज होते चले गए और उसी के साथ इसलिए इसको कंपेयर किया गया सरिस्का ऑफ एमपी। बाद में प्रोजेक्ट टाइगर इसमें बहुत ही एक्सटेंसिव लेवल पे चलाया गया और हमें इसमें बहुत सारे टाइगर्स आज हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश के मैक्सिमम जो टाइगर्स है आपको कहाँ पर दिखाई देते हैं। मध्य प्रदेश के जो मैक्सिमम टाइगर्स है आपको पेंच नेशनल पार्क में दिखाई देते हैं। तो ये जो पेंच नेशनल पार्क है किस ईयर में सेटअप किया गया? This national park established in the year 1981 और ये आपके मध्य प्रदेश के पन्ना नेशनल पन्ना डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। और एक और याद रखिएगा, Ken river flows through this national park. Which river? Ken river flows through this national park. And due to the Ken Betwa River interlinking project, one of the biggest area of this national park, one of the largest area of this national park submerged, one of the largest area of this national park submerged due to this Ken Betwa River linking project. हालांकि हमारे काम की जो जो बातें यहां से निकल के आ रही है, इसका लोकेशन, इसका ईयर, लेकिन पीछे आप एक इमेज देख रहे होगे वल्चर का। वल्चर मतलब क्या? गिद्ध का। तो पीछे आप जो इमेज देख रहे हो वल्चर का या गिद्ध का, तो इससे आप ये समझिए कि ये जो वल्चर्स है मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा कौन से जिले में दिखाई देते हैं, तो मध्य प्रदेश के पन्ना डिस्ट्रिक्ट में आपको सबसे ज्यादा वल्चर्स दिखाई देते हैं। और फिर पन्ना नेशनल पार्क आज की तारीख में प्रोजेक्ट टाइगर का भी स्टेटस रखता है, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ टाइगर्स बहुत बड़े लेवल पे बड़े हैं और इसी वजह से इसको डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की फंडिंग भी आती है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड की फंडिंग मध्य प्रदेश के किस नेशनल पार्क को मिलती है, तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की जो फंडिंग है मध्य प्रदेश के पेंच नेशनल पार्क को मिलती है। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिए, सॉरी पन्ना नेशनल पार्क को मिलती है, पेंच बोल रहा हूँ, किस नेशनल पार्क को? पन्ना नेशनल पार्क को मिलती है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की फंडिंग इसको पन्ना नेशनल पार्क को मिल रही है। और यहीं से आपका पूरी डिटेलिंग हम देख लेते हैं कि पन्ना नेशनल पार्क जिसकी लोकेशन मध्य प्रदेश के पन्ना और कुछ हिस्सा छतरपुर को भी टच होता है, 1981 में इस नेशनल पार्क को बनाया गया था और जो केन रिवर है, कौन सी रिवर, केन रिवर जो है वो इस नेशनल पार्क से ट्रैवल करती है। और this this national park is known for reptiles, बिल्कुल सही बात है, जो रेप्टाइल्स मतलब जिसको हिंदी में हम लोग सरीसृप के नाम से भी कहते हैं, तो सरीसृप या रेप्टाइल्स के लिए मध्य प्रदेश का कौन सा नेशनल पार्क फेमस है, तो रेप्टाइल्स के लिए मध्य प्रदेश का पन्ना नेशनल पार्क फेमस है। और ये पन्ना यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व का भी पार्ट है। और इसी के साथ आप देखते हो, मैंने आपको एक बात बताई कि पन्ना नेशनल पार्क को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड की फंडिंग भी आती है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की फंडिंग भी आती है। और इसको क्या कहा जाता है, सरिस्का ऑफ मध्य प्रदेश के नाम से भी पुकारा जाता है। तो ये मध्य प्रदेश का एक और नेशनल पार्क हो गया आपका कौन सा, पन्ना नेशनल पार्क, तो इसको याद रखिएगा। इसी के अलावा जो नेक्स्ट नेशनल पार्क आप देख रहे हो, जो पीछे एक बहुत बढ़िया फोटो आया है जिसका नाम क्या है, उसका नाम है आपका कौन सा, वो है आपका कूनो नेशनल पार्क। कौन सा national park, Kuno Palpur national park. और ये जो कूनो नेशनल पार्क है इसकी अपनी खुद की एक बहुत बड़ी स्टोरी है। 1981 में इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया था, लेकिन समय के साथ क्या हुआ, समय के साथ इसको अप्रूव किया गया कि यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एशियाटिक लायंस लाएंगे। कहाँ से, गुजरात से। गुजरात से क्या लेके आएंगे, एशियाटिक लायन। लेकिन गुजरात से एशियाटिक लायन किस किन्हीं कारणवश नहीं आ पाए। फिर यहाँ पर बोला गया कि प्रोजेक्ट चीता चलाया जाएगा और फाइनली हमने देखा कि 15 सितंबर 2022 को यहाँ पर 8 चीते छोड़े गए लाकर। और ये 15 सितंबर डेट मुझे इसलिए याद रहेगी क्योंकि 15 सितंबर आपको इसलिए याद रखना है कि नरेंद्र मोदी का बर्थडे आपको याद रखना है, सॉरी सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर, तो सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर आपको याद रखना है, नरेंद्र मोदी का बर्थडे था, इसलिए उस दिन उन्होंने यहाँ पर जो 8 चीते छोड़े थे जो कहाँ से लाए गए थे, नामीबिया से लाए गए थे। और ये कूनो नेशनल पार्क क्या प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा है, तो कूनो नेशनल पार्क आपका प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा नहीं है। और इसको कूनो पालपुर इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ से कूनो रिवर ट्रेवल करती है। और एक और फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा, ये कूनो पालपुर या कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलता है, तो ये मध्य प्रदेश के श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है। मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है। बस इतनी चीजें। लेकिन जब यहाँ पर चीता रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम चल रहा था तो उस चीता रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम की वजह से सहरिया ट्राइबल ग्रुप को डिस्प्लेस किया गया है, है ना। तो ये भी चीज हमको याद रखना। और ये यहाँ पर आप देखोगे तो एक कूनो रिवर ट्रैवल भी कर रही है, आपको कूनो रिवर दिख रही है। ये जो कूनो नेशनल पार्क का जो पूरा का पूरा जो फॉरेस्ट एरिया है वो आपको दिखाई दे रहा है, तो उसको भी थोड़ा सा यहाँ से याद रखिएगा। और यहीं पर हमने देखा कि जो बर्थडे के दिन नरेंद्र मोदी ने जो यहाँ पर चीते छोड़े थे, तो ये आप लोग देखते हो African cheetahs are coming to the national park. और ये जो आपको दिख रहा है ये कौन है, ये जो भाई है इसका नाम है चिंटू। इसका नाम क्या है, चिंटू, क्योंकि कूनो नेशनल पार्क का जो ऑफिशियल मैस्कॉट है उसका नाम क्या है, चिंटू चीता। कूनो नेशनल पार्क का जो ऑफिशियल मैस्कॉट है उसका नाम क्या है, उसका नाम है चिंटू चीता। तो वो भी चीज़ याद रखिएगा, ठीक। उसी के बाद हम यहाँ से देखते हैं कि यहाँ पे चिंटू चीता जो है ऑफिशियल मैस्कॉट है, ये यहाँ लिखा भी है कि Chintu cheetah was the official mascot of Kuno Palpur national park. और ये जो हमने मध्य प्रदेश शासन की साइट से ही हमने ये बात की है। चलिए आगे चलते हैं, तो अपने पास डिटेल आ गई है, तो डिटेल की बात करते हैं कि कूनो पालपुर नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में दिखता है? तो कूनो पालपुर नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के श्योपुर और मध्य प्रदेश के मुरैना डिस्ट्रिक्ट में दिख रहा है। इसको डिक्लेयर किया गया था वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इन 1981 और फिर इसको डिक्लेयर किया गया national park in the year 2018 और कूनो रिवर जो है फ्लो करती है इस नेशनल पार्क से। तो ये मध्य प्रदेश का सबसे लेटेस्ट नेशनल पार्क है, मध्य प्रदेश का सबसे लेटेस्ट नेशनल पार्क है, याद रखिएगा। कौन सा आपका? कूनो नेशनल पार्क 2018 में। इसी के अलावा याद रखिएगा कि कूनो रिवर यहां से ट्रेवल कर रही है और this national park is re known for the rehabilitation of Asiatic lions. Asiatic lions के लिए पहले जाना जा रहा था कि गिर नेशनल पार्क से हम लोग यहाँ पे एशियाटिक लायंस लेके आएंगे और रिसेंटली हम लोग देख रहे हैं, रिसेंटली आपको कौन सी चीज दिखाई दे रही है, recently on seventeen recently on seventeen of September 2022, recently on seventeen of September 2022 यहाँ पर जो आठ जो चीता है वो यहाँ पर छोड़े गए थे, जो कूनो से लाए गए थे। तो चीता लेकिन नाइन क्यों लाए गए? क्योंकि 1952 में जो चीता है उनको एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया था। क्या एक्सटिंक्ट? और इसका ऑफिशियल मैस्कॉट क्या है? चिंटू चीता। मतलब 1952 के बाद भारत में चीते नहीं देखे गए, एक्सटिंक्ट हो गए थे, तो याद रखिएगा। तो ये आपका एक और नेशनल पार्क आ गया, क्या? कूनो नेशनल पार्क। चीते कब लाके छोड़े गए? Seventeen of September 2022 on the birthday of PM Modi. इस दिन पीएम मोदी का बर्थडे था, इसलिए ये सेलिब्रेट भी उसी तरीके से हो गया। फिर नेक्स्ट नेशनल पार्क है सतपुड़ा टाइगर रिजर्व या सतपुड़ा नेशनल पार्क के नाम से हम उसको कहते हैं। तो ये जो आपका सतपुड़ा टाइगर रिजर्व है और सतपुड़ा नेशनल पार्क है, उसके बारे में हम कौन कौन सी चीजें देख रहे हैं, ठीक। तो एक और आपका है सतपुड़ा टाइगर रिजर्व जो आपको यहाँ पर दिख रहा है। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व बेसिकली कहाँ पर है? पंचमढ़ी नर्मदापुरम में सिचुएटेड है और इसको हम लोग एक नाम से कहते हैं सतपुड़ा नेशनल पार्क। इसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये जो फॉरेस्ट एरियाज हैं इनके बारे में ब्रिटिशर्स भी ऐसा कहा करते थे कि इंडिया में जितने भी फॉरेस्ट एरियाज है उसमें सबसे बेहतर फॉरेस्ट कोई से है तो वो सतपुड़ा के फॉरेस्ट है। 1981 के अराउंड इस सतपुड़ा नेशनल पार्क को बनाया गया था जो आपके महादेव हिल्स नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। और बाद में हम लोग देखते हैं कि 1999-2000 के अराउंड इसको प्रोजेक्ट टाइगर का भी हिस्सा बनाया गया है। जब इस नेशनल पार्क की बात होती है तो एक बहुत खास बात आती है कि इसकी ऑफिशियल मैस्कॉट, इसकी जो ऑफिशियल मैस्कॉट है वो है निन्नी या एक जो क्या है वो जाइंट स्क्विरल, एक बहुत बड़ी गिलहरी जो इसकी ऑफिशियल मैस्कॉट है। कभी आपसे पूछे कि सतपुड़ा नेशनल पार्क की ऑफिशियल मैस्कॉट क्या है तो वो है आपकी क्या, नन्ही या एक जाइंट स्क्विरल भी है। इसके अलावा इस नेशनल पार्क का एक और बहुत बड़ा फैक्ट इंपॉर्टेंट है कि टाइगर्स की डीएनए टेस्टिंग मध्य प्रदेश के कौन से नेशनल पार्क में होती है तो वो आपके कौन से, आपके सतपुड़ा नेशनल पार्क में होती है। और इसी के साथ कि तवा डैम का बैकवाटर कौन से नेशनल पार्क तक आया हुआ है, तो तवा डैम का जो बैकवाटर है वो इसी सतपुड़ा नेशनल पार्क तक आया हुआ है, तो इसको भी थोड़ा सा हमको याद रखना है। तो ये हमारा एक नेशनल पार्क हो गया, कौन सा, सतपुड़ा नेशनल पार्क। और यहीं से आप उसका एंट्रेंस गेट देखोगे कि सतपुड़ा टाइगर रिजर्व का। और ये मैंने आपको बताया था कि वहाँ पर जो जाइंट स्क्वायरल है, है ना, बेसिकली ये जो आपको पीछे जो दिख रही है सतपुड़ा नेशनल पार्क का ऑफिशियल मैस्कॉट है नन्ही, जिसको कहा जाता है Nanhi the giant squirrel. It is the official mascot of Satpura national park. Satpura national park के बारे में हम इंफॉर्मेशन देखते हैं तो ये जो नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में है। इसको प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा 1999 में बनाया गया था और इसको नेशनल पार्क 1981 में बनाया गया था। इस नेशनल पार्क से एक रिवर ट्रेवल करती है जिसको कहा जाता है देनवा रिवर। कौन सी river? Denwa river flows through this national park. और यहाँ पर टाइगर्स की डीएनए टेस्टिंग भी होती है। और ये जो है तवा के बैक वाटर्स में सिचुएटेड है, जो मैंने आपको बात बताई थी कि तवा डैम के बैक वाटर्स में जो मढ़ाई है वो यहीं पर सिचुएटेड है। बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इससे एडजेसेंट है and Bori wildlife sanctuary is famous for teak forest. एक और ये भी फैक्ट याद रखिएगा। इसके अलावा हम देखते हैं कि इसका ऑफिशियल मैस्कॉट क्या है, नन्ही द जाइंट स्क्वायरल। और फिर यहीं से आप लोग देखते हो भोपाल का एक और नेशनल पार्क है वन विहार नेशनल पार्क। बात थी 1979 की और एक जिला था मध्य प्रदेश का भोपाल। तो जो भोपाल जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर जो अच्छा खासा डेंस फॉरेस्ट था उसको कंजर्व करने के लिए बात की जा रही थी कि उसको किस तरीके से कंजर्व किया जाए, क्योंकि भोपाल को नया कैपिटल बनाया गया था 1972 में भोपाल डिस्ट्रिक्ट बन गया है और कंस्ट्रक्शंस अपने पीक पे चल रहे थे। तो फाइनली गवर्नमेंट ऑफ एमपी decision लेती है कि हम लोग भोपाल के आसपास के जो फॉरेस्ट है उसको हम लोग नेशनल पार्क डिक्लेयर कर देते हैं ताकि जो डिफॉरेस्टेशन है उससे बचा जा सके। और हम लोग देखते हैं कि 1979 में वन विहार नेशनल पार्क को बनाया जाता है और ये एक ऐसा पहला नेशनल पार्क बनता है जिसमें मध्य प्रदेश में जहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ है या जो आपके वाइल्ड एनिमल्स है उनका एडॉप्टेशन होता है। उसी के अलावा अभी नाइट सफारी जो है मध्य प्रदेश के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने इसी नेशनल पार्क से स्टार्ट की है। तो Van Vihar national park location कहाँ पर है आपका? Bhopal. It was established in 1979। It is a kind of zoo, wild animals adopted in this national park. और नाइट जंगल सफारी एमपी गवर्नमेंट ने स्टार्ट की है, तो ये भी आपका यहाँ से कंप्लीट हुआ। और ये आपका नेक्स्ट नेशनल पार्क निकल के आ रहा है माधव नेशनल पार्क। नाम से ही समझ में आ गया होगा, जैसी माधव नेशनल पार्क बोला तो ग्वालियर साइड का क्षेत्र होगा और बिल्कुल ग्वालियर डिवीजन की बात हो रही है। ग्वालियर डिवीजन में एक डिस्ट्रिक्ट पड़ता है शिवपुरी। तो ग्वालियर डिवीजन में जो जगह पड़ती है शिवपुरी, शिवपुरी के आसपास के जो फॉरेस्ट एरियाज है, पहले ये ब्रिटिश पीरियड में या जो डायनेस्टीज वाले जो फेज थे वहाँ पर शिकार गाह हुआ करता था, राजा महाराजा यहाँ के शिकार किया करते थे। बाद में धीरे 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 जब हम लोग देखते हैं कि 1911 के अराउंड का फेस आ गया, अंग्रेजों का भी शौक बनता चला गया शिकार करना टाइगर्स का, क्योंकि उनके यहाँ तो टाइगर इतने मिलते नहीं है। और फिर हम देखते हैं कि जो किंग जॉर्ज है वो मैसेज भेजते हैं यहाँ के रूलर्स को कि मैं आना चाहता हूँ माधव नेशनल पार्क या इन शिवपुरी के जंगलों में और शिकार करना चाहता हूँ, तो उनके रुकने की कुछ व्यवस्था बनानी पड़ेगी। इसलिए फिर हम लोग देखते हैं कि किंग जॉर्ज के लिए एक कैसल बनाया गया जिसको जॉर्ज कैसल भी कहते हैं, जो इन्हीं जंगलों में सिचुएटेड है। और फाइनली इंडिया के इंडिपेंडेंस के बाद अवैध कटाई से बचाने के लिए इन इस जंगल को क्या डिक्लेयर किया गया, इस जंगल को नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया इन द ईयर 1958। और इसी जंगल के बारे में, इसी नेशनल पार्क के बारे में एक खास बात है कि सांख्य सागर लेक और बरही रिवर आपको यहीं इसी नेशनल पार्क में दिखती है। क्या ये प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा है? तो ये प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा नहीं है। क्या वन विहार प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा था? वन विहार प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा नहीं है। क्या आपका कूनो पालपुर प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा है? तो कूनो पालपुर प्रोजेक्ट चीता का हिस्सा है, ना कि प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा है। तो ये आपका एक नेशनल पार्क है, कौन सा? माधव नेशनल पार्क, जो मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखाई दे रहा है? ये मध्य प्रदेश के शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में दिखाई दे रहा है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, Madhav national park situated in Shivpuri, established in the year 1958। कौन सी रिवर यहाँ से ट्रैवल करती है? बरही रिवर ट्रैवल करती है। वो जो स्टोरी बताई थी किंग जॉर्ज की, तो जॉर्ज कैसल मध्य प्रदेश के कौन से नेशनल पार्क में है? माधव नेशनल पार्क में। और यहाँ पर एक लेक पड़ती है, मैंने आपको बताया था सांख्य सागर लेक, जिसे अभी अभी इसी साल रामसर वेटलैंड साइट डिक्लेयर किया गया है। क्या डिक्लेयर किया गया? Ramsar wetland site. और एन एच फोर्टी फोर जो है वो इसी नेशनल पार्क से पास होता है। तो ये भी फैक्ट हमको यहाँ से याद रखना है। Recently it is propose for project tiger, इसको प्रोजेक्ट टाइगर के लिए प्रपोज कर दिया गया है। तो ये भी याद रखिएगा, है ना, एन एच फोर्टी फिफ्टी टू याद रखना, ये अभी इसको प्रोजेक्ट टाइगर के लिए प्रपोज किया गया है, ना कि बनाया है। तो ये आपका एक और कौन सा निकल के आ गया? Madhav national park Shivpuri. Next को चल रहे हैं, मैंने आपको बोला था जब मैं बताया था कि रीवा को लैंड ऑफ वाइट टाइगर कहते हैं, लेकिन मोहन को पहली बार सीधी डिस्ट्रिक्ट में देखा गया। ये उसका जस्टिफिकेशन आपके सामने लगा हुआ है। सफेद बाघ मोहन की जन्मस्थली परिक्षेत्र वस्तुआ पोड़ी वीट पटखोड़ा, जिला जो है सीधी, संजय टाइगर रिजर्व सीधी की पनखोड़ा बीट है। मतलब जिस लोगों को ये गलत फैक्ट पता था ना कि रीवा में देखा गया, तो वो यहाँ पर आपको एमपी का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खुद बोलता है कि संजय टाइगर रिजर्व सीधी के परखोरा बीट में बरगड़ी नाले के किनारे एक गुफा से रीवा के महाराज मार्तंड सिंह को सफेद बाघ मोहन 27 मई 1951 को शिकार अभियान में पकड़ा गया। कब? 1951 में, इन्हीं जंगलों में। और इसी सफेद बाघ मोहन के वंशज संपूर्ण विश्व में आपको दिखाई देते हैं। और एक और चीज यहाँ से याद रखिएगा कि इसी सफेद बाघ का एक जोड़ा चंपक और चमेली को इंग्लैंड भेजा गया था। चंपक और चमेली जो थी वो कहाँ भेजी गई थी? इंग्लैंड भेजे गए थे। तो ये आपका एक नेशनल पार्क है संजय डुबरी नेशनल पार्क, जो मध्य प्रदेश के कौन से जिले में पड़ता है? या मध्य प्रदेश के सीधी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो याद रखिएगा संजय डुबरी नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो Sanjay Dubri national park situated in Sidhi district of Madhya Pradesh. इस नेशनल पार्क को भी 1981 के अराउंड सेटअप किया गया था। इस नेशनल पार्क की सबसे खास बात हम लोग क्या देखते हैं कि इस नेशनल पार्क से महान रिवर ट्रेवल करती है, बहुत सारी दूसरी रिवर भी ट्रेवल करती है। यह प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा है। सफेद बाघ मोहन पहली बार यहीं देखा गया था, है ना। तो ये भी फैक्ट याद रखिएगा। साल 2000 से पहले मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा नेशनल पार्क हुआ करता था, लेकिन बाद में जब साल 2000 में मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया गया तो ये इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा कहाँ चला गया? छत्तीसगढ़ में चला गया। तो ये आपका एक नेशनल पार्क था, कौन सा? संजय डुबरी नेशनल पार्क। और इसकी इंफॉर्मेशन अपने पास निकल के आ रही है।
कौन से डिस्ट्रिक्ट में? सीधी डिस्ट्रिक्ट में है। संजय डुबरी नेशनल पार्क की लोकेशन आपको कहाँ दिखती है? सीधी। और ये जो नेशनल पार्क है छत्तीसगढ़ को दे दिया गया, इसका बहुत बड़ा हिस्सा छत्तीसगढ़ में चला गया साल 2000 के बाद। वहाँ पर इसको गुरु घासीदास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नाम से जाना जाता है। ये जो है 1981 में सेटअप किया गया था, 2008-2009 में इसको प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा बनाया गया। ये जो नेशनल पार्क है एलिफेंट के लिए, टाइगर्स के लिए, वाइल्ड वाटर बफेलो के लिए जाना जाता है। पहला व्हाइट टाइगर मोहन रीवा के राजा मार्तंड सिंह ने यहीं पर देखा था और इस नेशनल पार्क को डुबरी नेशनल पार्क के नाम से भी हम लोग कहते हैं। इस फैक्ट को जरूर याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश के किस नेशनल पार्क को डुबरी नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश के संजय नेशनल पार्क को डुबरी नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। ठीक रहेगी इतनी बात याद, तो इसको भी अपने को यहाँ से याद रखना है। तो ये एक और फैक्ट यहाँ से निकल के आ गया। अभी आप देखोगे कि रिसेंट में एक नया टाइगर रिजर्व बना है, वीरांगना रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व, लेकिन अभी इसको नेशनल पार्क का स्टेटस नहीं दिया है। Basically Nauradehi wild life sanctuary को मर्ज करके और आसपास के फॉरेस्ट इलाके को मर्ज करके इसको बनाया गया, रानी दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को मर्ज करके बनाया गया है। और ये इसी के साथ मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व बन गया रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व, लेकिन ये नेशनल पार्क अभी तक नहीं बना है। और इसको बनाने का मोटिव यह है क्योंकि Ken Betwa river interlinking project की वजह से एक बहुत बड़ा हिस्सा पन्ना टाइगर रिजर्व का सबमर्ज होने वाला है और उसी वजह से क्या हो रहा है, उसी वजह से ये हुआ कि आपको अलग से फॉरेस्ट एरिया बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि टाइगर्स की डेंसिटी और टाइगर्स वगैरह ज़्यादा है पन्ना में, तो इसलिए यहाँ पर एक नया टाइगर रिजर्व बना है जिसका नाम है वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, जो आपका सागर, दमोह, नरसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट तक आपको फैला हुआ दिखता है। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट तक? सागर, दमोह और नरसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट तक। अभी कब बनाया गया इसको? 2023 में इसको बनाया गया है। ये भी याद रखिएगा, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व बन चुका है और ये एमपी का सेवंथ टाइगर रिजर्व है। एमपी का कौन से नंबर का टाइगर रिजर्व है? एमपी का सेवन नंबर का टाइगर रिजर्व है और इंडिया का ये फिफ्टी फोर्थ नंबर का टाइगर रिजर्व है। बिल्कुल ताज़ा ताज़ा करंट है आप लोगों के लिए, तो याद रखिएगा। और इसमें याद रखिएगा, it will cover the areas within the Nauradehi wild life sanctuary and Durgavati wild life sanctuary. ये जो है कवर करती है और एरिया कहाँ का? नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का और आपकी रानी दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का। नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में आप क्या देखते हो? ये मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हुआ करती है और यहीं से हम देखोगे कि इसमें से green corridor Panna tiger reserve तक बनाया जाएगा और यहीं पर एक किला भी आपको दिखाई देगा जिसको बोलते हैं सिंगौरगढ़ का किला। अगर आप एमपी हिस्ट्री पढ़ी होगी कभी तो गोंडवाना डायनेस्टी में आप देखते हो कि मध्य प्रदेश के दमोह डिस्ट्रिक्ट में रानी दुर्गावती का सिंगौरगढ़ का किला है। तो ये जो सिंगौरगढ़ का किला अब इसी रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व में हमको दिखाई देता है। तो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व जो है सागर, दमोह, नरसिंहपुर में है। ये एरिया वाइज मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है या सेवंथ टाइगर रिजर्व, और इसी के साथ मध्य प्रदेश का सातवां टाइगर रिजर्व बना, फिफ्टी फोर्थ नंबर का इंडिया में इसका नंबर है। नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हमको यहीं पर दिखती है। पन्ना टाइगर रिजर्व यहाँ पर जो है पन्ना टाइगर कॉरिडोर से इसको कनेक्ट किया जाएगा और सिंगौरगढ़ फोर्ट भी इसमें सिचुएटेड है। नेक्स्ट यहाँ से आ रहे हैं तो एक और नेशनल पार्क निकल के आ गया, जो जिसका नाम है फॉसिल नेशनल पार्क। कौन सा national park? Fossil national park, जिसको घुघुवा नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ से देखिएगा, अब देखो राष्ट्रीय जीवाश्म या बोल सकते हैं नेशनल फॉसिल पार्क, और एक और नाम याद रखना घुघुवा नेशनल पार्क। 1983 में इसको बनाया गया था और इसी के साथ इसको ये मध्य प्रदेश का स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है। मध्य प्रदेश का कैसा है? ये एमपी का स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है, इससे छोटा नेशनल पार्क पूरे एमपी में नहीं है। और ये जो घुघुवा नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में हमको दिखता है? ये मध्य प्रदेश के डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। तो याद रखिएगा नेशनल फॉसिल पार्क 1983 में सेटअप हुआ, स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश का, डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। और यहीं से एक और चीज़ की किस चीज़ के फॉसिल है, तो बेसिकली जो आपके प्लांट्स है, आपकी जो पत्ती लीव्स है, आपके जो पेड़ों के जो ट्रंक्स है, उसके जो फॉसिल्स है वो यहाँ पर आपको दिखाई देते हैं। तो ये कौन सा नेशनल पार्क हो गया? घुघुवा नेशनल पार्क, जो मध्य प्रदेश के डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में 1983 में इसको बनाया गया और ये मध्य प्रदेश का स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है। और यहीं से इसकी इन्फॉर्मेशन फिर देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में, डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में दिख रहा है। फिर यहीं से आप देखोगे इस नेशनल पार्क के बारे में कब बनाया गया, ऑन फिफ्थ ऑफ मई 1983। फिर यहीं से आप देखोगे इसका एरिया कितना है, 0.27 square kilometre. It is the smallest national park of Madhya Pradesh. Madhya Pradesh का स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है। यहाँ पे 65 मिलियंस ईयर अगो के फॉसिल रखे हुए हैं। और यहीं पर हम देखेंगे घुघुवा फॉसिल्स में जो है क्या क्या रखा हुआ है, पेड़ों के फॉसिल है, प्लांट्स के फॉसिल है, लीव्स के फॉसिल है, फ्रूट्स के है, फ्लावर्स के, ऐसे करके, और इसको घुघुआ के नाम से भी जाना जाता है। तो ये इतनी चीज़ें हमको याद रखना है। 1983 और आपका ये वाला, तो ये कौन सा मध्य प्रदेश का सबसे छोटा नेशनल पार्क घुघुआ, और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है, कान्हा। तो छोटा और बड़ा दोनों याद रहेगा, तो इसको भी यहाँ से देख लीजिएगा। नेक्स्ट जो आ रहा है Omkareshwar national park. Omkareshwar national park पता नहीं प्रपोज है कई सालों से, लेकिन है तो देख लीजिएगा, वैसे तो एग्जिस्ट नहीं करता। मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में ओमकारेश्वर नेशनल पार्क। और इसी के साथ आप देखते हो डायनासोर फॉसिल पार्क, अभी ये रिसेंट बना हुआ नेशनल पार्क एक और है, जो हम सबसे नया तो नहीं बोल सकते क्योंकि सबसे नया हमारा कौन सा है, सबसे नया कूनो है, लेकिन डायनासोर फॉसिल पार्क जो हम देखेंगे इसको फाइनली आपका दो हज़ार आठ छः में इसको बनाना चालू किया था और 2008 के अराउंड पे इसका नोटिफिकेशन आ गया था। तो इसको भी याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में, धार डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ पर एग वगैरह जो है देखे गए हैं किसके, डायनासोर्स वगैरह के। तो आपका डायनासोर फॉसिल पार्क मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो डायनासोर फॉसिल पार्क मध्य प्रदेश के धार डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। 2008-9 का जो है ये आपको नेशनल पार्क दिखता है, तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा। और इसी के साथ मध्य प्रदेश के सारे नेशनल पार्क हम लोगों ने ख़त्म कर लिए। और फिर यहीं से नेशनल पार्क ख़त्म करने के साथ साथ अगर मैं आपको एक और चीज़ यहाँ पर बात करूँ आपसे कि चलो नेशनल पार्क तो ठीक है, उसके अलावा इसके अलावा आपसे अगर एक नॉर्मल सी एक बात पूछे कि मध्य प्रदेश में टोटल कितने टाइगर रिजर्व है, तो अपने मध्य प्रदेश में टोटल कितने टाइगर रिजर्व है एक बार फिर से बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश में जो मेन मेन टाइगर रिजर्व है, पहला टाइगर रिजर्व कौन सा है? कान्हा टाइगर रिजर्व, जो आपके कान्हा नेशनल पार्क को कहते हैं, है ना, जो मध्य प्रदेश का पहला टाइगर रिजर्व भी है। दूसरा जो हम देखेंगे पन्ना टाइगर रिजर्व, कौन सा tiger reserve? Panna tiger reserve, इसको भी याद रखेंगे। तीसरा जो हम देखेंगे आपका पेंच टाइगर रिजर्व, कौन सा? पेंच टाइगर रिजर्व, ये आपका तीसरा टाइगर रिजर्व बनेगा। उसी के साथ आप चौथे नंबर पे देखोगे संजय टाइगर रिजर्व या संजय डुबरी टाइगर रिजर्व। तो संजय डुबरी टाइगर रिजर्व आपका कहाँ पर है? संजय डुबरी टाइगर रिजर्व आपका सीधी जिले में है, है ना, चौथे नंबर का। पांचवें नंबर का टाइगर रिजर्व आप देखोगे तो आपको दिखाई देगा बांधवगढ़ नेशनल पार्क। कौन सा national park? Bandhavgarh national park या बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व। तो आपका ये छठवां नंबर का टाइगर, पांचवा नंबर का टाइगर रिजर्व हो गया। और यहीं पर आप सिक्स नंबर पे देखोगे तो देखो सबसे ऊपर आपने देख लिया सबसे पहले कान्हा, कान्हा के बाजू में आपका कौन सा हो गया? कान्हा के बाजू में पेंच हो गया, उसके ऊपर चले गए बांधवगढ़, फिर हो गया आपका पन्ना, पन्ना के बाद हो गया संजय, और फिर अभी हमारा सेवन्थ नंबर पे बना है रानी या वीरांगना रानी दुर्गावती। अभी सेवन्थ नंबर का देख लेते हैं, सिक्स्थ का स्किप हो रहा है। वीरांगना, वीरांगना रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व, ये मध्य प्रदेश का सेवन्थ नंबर का टाइगर रिजर्व बन गया है। तो ये भी याद रखिएगा, वीरांगना रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व ये आपका कहाँ पर है? सागर, दमोह और नरसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट में। तो ये आपके कुछ टाइगर रिजर्व्स है, कान्हा, पन्ना, पेंच, संजय, बांधवगढ़, है ना। तो ये मध्य प्रदेश के फेमस फेमस टाइगर रिजर्व है। कौन सा कुछ छूटा है? एक टाइगर रिजर्व जो हमसे छूटा है माधव या सतपुड़ा टाइगर रिजर्व। एक और टाइगर रिजर्व कौन सा? सतपुड़ा टाइगर रिजर्व। तो एक टाइगर रिजर्व आपका ये भी है। तो ऐसे मध्य प्रदेश के टोटल टाइगर रिजर्व्स कितने हैं? मध्य प्रदेश में total number of tiger reserve जो है आपको कितने दिखाई देते हैं? सात टाइगर रिजर्व है। उसके अलावा हम देखेंगे मध्य प्रदेश की वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, तो मध्य प्रदेश की जो प्रोमिनेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, जहाँ उसकी बात करते हैं कौन कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हमें दिखती है। तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज क्या होती है? जिनका एरिया नेशनल पार्क से थोड़ा छोटा होता है या ऐसा कोई ज़रूरी भी नहीं है, और ये कंजर्व कंजर्व फॉरेस्ट में ज़्यादा बनती है। और मध्य प्रदेश की जो पहली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसका नाम है नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। 1975 में जब नौरादेही को बनाया गया तो मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनी, और ये आज तक मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जिसका एरिया 1100 स्क्वायर किलोमीटर से भी ज़्यादा है। अभी हम लोगों ने देखा है कि नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का एक बहुत बड़ा हिस्सा टाइगर रिजर्व में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो ये भी याद रखिएगा, एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी? नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और ये Nauradehi wildlife sanctuary Madhya Pradesh के कौन से डिस्ट्रिक्ट में दिखती है? तो Nauradehi wildlife sanctuary Madhya Pradesh के सागर डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। तो Nauradehi wildlife sanctuary situated in Sagar district of Madhya Pradesh. It is situated in Sagar district of Madhya Pradesh. Area 1197 square kilometre. 1975 में इसको स्टैब्लिश किया था। और इसका सिग्निफिकेंट फैक्ट क्या है कि एरिया वाइज ये मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। एरिया वाइज ये एमपी की सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। और यहीं पे हम लोग देखते हैं कि अभी टाइगर रिजर्व्स की बहुत बात कर रहे हैं, तो किसी भी टाइगर रिजर्व को टाइगर रिजर्व का स्टेटस कौन देता है? तो किसी भी टाइगर रिजर्व को टाइगर रिजर्व का स्टेटस जो देता है वो एनटीसीए देता है, जो किस ईयर में बना था? National tiger conservation authority NTCA, वो बना था आपका 2005 में। तो एनटीसीए कौन से ईयर में बना है? एनटीसीए 2005 में बना है। तो याद रखिएगा Nauradehi wild life sanctuary location कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के सागर डिस्ट्रिक्ट में है। एरिया क्या है? 1197 square kilometre, established in 1975। Area wise Madhya Pradesh का लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। चलिए फिर एक और चीज़ है काउ सेंचुरी। काउ सेंचुरी के बाद हम बात करते हैं कि ये जो काउ सेंचुरी है ये क्या है, या जो गौ अभ्यारण्य है। मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने डिसाइड किया था कि हम लोग अपने यहाँ काउ सेंचुरी बनाएंगे। 2013 में इसको प्रपोज किया गया था और फाइनली 2017-18 में इसको फाइनली बना दिया गया। जो मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? शाजापुर डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। और शाजापुर डिस्ट्रिक्ट में भी कहाँ एक गांव पड़ता है सलारिया, तहसील पड़ती है सुसनेर और डिस्ट्रिक्ट पड़ता है शाजापुर। तो वहाँ पर आपकी क्या सिचुएटेड है? वहाँ पर आपकी काउ सेंचुरी सिचुएटेड है। 2017 में इसको फाइनली कंप्लीट किया गया, 12-13 से प्रपोज थी और ये मध्य प्रदेश की पहली काउ सेंचुरी बनी है। उसके अलावा मध्य प्रदेश में जो अगली काउ सेंचुरी बनना है, कहाँ बनना है? रीवा डिस्ट्रिक्ट में प्रपोज है। तो मध्य प्रदेश में काउ सेंचुरी आपका कहाँ हो गई? मध्य प्रदेश में काउ सेंचुरी शाजापुर में हो गई। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी हो गई? नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सागर में हो गई। इसके अलावा आप देखोगे नरसिंहगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। जब भी हम नरसिंहगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करते हैं तो हमारे पास एक वर्ड आता है कि Narsinghgarh is famously known as Kashmir of Malwa. Narsinghgarh को क्या कहा जाता है? नरसिंहगढ़ को कश्मीर ऑफ मालवा के नाम से भी कहा जाता है। नरसिंहगढ़ मध्य प्रदेश के कौन से जिले में सिचुएटेड है? तो नरसिंहगढ़ जो है मध्य प्रदेश के राजगढ़ डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है? Narsinghgarh is situated in Rajgarh district of Madhya Pradesh. तो एक ये भी चीज अपने को यहाँ से याद रखना है कि नरसिंहगढ़ कहाँ पर सिचुएटेड है, लोकेशन क्या है इसकी, राजगढ़ डिस्ट्रिक्ट। सिग्निफिकेंट फैक्ट क्या है, चिड़ीखो लेक हमको यहाँ पर दिखती है और इसको कश्मीर ऑफ मालवा के नाम से भी कहा जाता है। इसको किस नाम से कहा जाता है? तो इसको कश्मीर ऑफ मालवा के नाम से भी पुकारा गया। तो ये भी एक चीज़ हमको यहाँ से याद रखना है। तो आपका नरसिंहगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के राजगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है। चिड़ीखो लेक हमको यहाँ पर दिखाई देती है और इसी चिड़ीखो लेक और माउंटेन रेंजेस से जो घिरा हुआ है, इस वजह से इसको कश्मीर ऑफ मालवा के नाम से भी हम लोग कहते हैं। तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश में कश्मीर ऑफ मालवा के नाम से इसको नरसिंहगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को कहा है। तो एक फैक्ट ये और निकल के आ गया। नेक्स्ट जो फैक्ट जा रहा है रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से रिलेटेड रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अगर आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश की वो कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो टाइगर्स के लिए जानी जाती है, जहां बहुत सारे टाइगर्स है, तो वो है रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। जब आप भोपाल से नर्मदापुरम की तरफ जाओगे तो रायसेन जिले का जो पोर्शन पड़ता है, सीहोर जिले का जो पोर्शन पड़ता है, बीच में विंध्याचल माउंटेन रेंजेस का, वहीं पर सिचुएटेड है आपकी रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। कहाँ पर? जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की अगर आप लोकेशन की बात करोगे तो इसकी लोकेशन आपको मिलेगी यहाँ कहीं। इसकी लोकेशन आपको मिलेगी क्या, सॉरी, इसकी लोकेशन आपको मिलेगी यहाँ पर इसकी लोकेशन आपको मिलेगी। तो Ratapani wild life sanctuary basically Raisen में और सीहोर में सिचुएटेड है। 1976 में इसको बनाया गया था और इसका इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि नंबर ऑफ टाइगर्स ऐसा बताते हैं कि यहाँ 40 प्लस टाइगर्स है जो रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में है। और 2013 से ये एनटीसीए में प्रपोज है कि इसको स्टेटस मिलना चाहिए टाइगर रिजर्व का, लेकिन अभी तक नहीं मिला है, फाइनलाइज नहीं किया गया है। तो ये रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इसी रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में आप सभी को पता होगा कि एक बहुत ही फेमस फोर्ट है एक रानी किमला का, रानी कमलापति का, और उस फोर्ट का नाम क्या है, गिन्नौरगढ़ फोर्ट। तो कभी आपसे पूछा कि गिन्नौरगढ़ फोर्ट मध्य प्रदेश की कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में सिचुएटेड है, तो गिन्नौरगढ़ फोर्ट जो है रानी कमलापति ये आपकी रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में सिचुएटेड है। गिन्नौरगढ़ फोर्ट किससे एसोसिएटेड है, तो रानी कमलापति से एसोसिएटेड है, ये भी फैक्ट याद रखिएगा। फिर आता है आपकी घाटी गांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है मध्य प्रदेश में जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए जानी जाती है, एक है करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और एक है घाटी गांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। घाटी गांव पड़ता है ग्वालियर में, करेरा पड़ता है शिवपुरी में। और जो सोन चिड़ैया थी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, वो समय के साथ एक्सटिंक्ट होती जा रही थी, तो इसी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को कंजर्व करने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए घाटी गांव और करेरा बर्ड सेंचुरी को बनाया गया था कि ताकि कभी सोन चिड़ैया जो अभी नहीं दिखाई देती कभी वो वापस आएगी तो उसको अपना नेचुरल हैबिटेट मिलना चाहिए। तो इसी के साथ क्या निकल के आ गया आपका घाटी गांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और आपका करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ये दो चीज़ें याद रखिएगा, घाटी गांव कहाँ है ग्वालियर में और करेरा कहाँ है आपका शिवपुरी में। तो Ghatigaon wildlife sanctuary situated in Gwalior, G for Gwalior, G for Ghatigaon. 1981 में इसको बनाया गया और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए इसको जाना जाता है। नेक्स्ट जो यहाँ से देखोगे करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो करेरा आपको यहाँ पर है शिवपुरी में है। करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को 1981 में बनाया गया है, इसको भी प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन ऑफ सोन चिड़ैया के लिए बनाया गया और फाइनली अभी रिसेंट की जो न्यूज़ है इसको डी नोटिफाइड कर दिया गया है। ये क्वेश्चन पूछ सकता है मध्य प्रदेश में अभी देखो, अभी वो समय है जब लोग हम लोग वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बना रहे हैं <coughs> लेकिन पहली बार हम लोग अभी ये देख रहे हैं कि मध्य प्रदेश में किसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को डी नोटिफाइड किया गया है। तो मध्य प्रदेश में वो किस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को डी नोटिफाइड किया गया है, तो आपकी करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को डी नोटिफाइड कर दिया गया है। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से हमको याद रखना है। इसी के बाद आता है राला मंडल, मध्य प्रदेश की smallest wildlife sanctuary. Rala Mandal जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, राला मंडल के जो जंगल है जो इंदौर जिले में पड़ते हैं, ये एक समय पे होलकरों की शिकारगाह हुआ करता था। यहाँ होलकरों ने अपना छोटा सा कैसल ही बना रखा है एक पहाड़ी के ऊपर। लेकिन इंडिया के इंडिपेंडेंस के बाद जब यूनियंस में मर्ज हो चुके थे बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स या सारे प्रिंसली स्टेट्स जो हमारे हम देखते हैं, उसके बाद धीरे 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 हमको एक चीज़ दिखाई देती है कि क्या हुआ है कि ये वाले जंगल कटना चालू हो गए थे, तो इनको भी कंजर्व करने के लिए इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कन्वर्ट कर दिया गया और ये मध्य प्रदेश की सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनी जिसको बोला जाता है राला मंडल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और इनके बारे में एक खास बात है कि फॉक्स कंजर्वेशन सेंटर मध्य प्रदेश की कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में बनाया जा रहा है, तो फॉक्स कंजर्वेशन सेंटर मध्य प्रदेश की राला मंडल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में बनाया जा रहा है। बिल्कुल सही बात है। तो मध्य प्रदेश के कौन से इंदौर डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है, स्मॉलेस्ट बर्ड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और ये किसके लिए जानी जाती है, फॉक्स कंजर्वेशन सेंटर के लिए कि मध्य प्रदेश में लोमड़ी का कंजर्वेशन सेंटर कहां पर बनाया जा रहा है, तो आपके राला मंडल में बनाया जा रहा है। फिर आती है सरदारपुर और सैलाना, दो बर्ड बर्ड सेंचुरी है। सरदारपुर है धार में, सैलाना है रतलाम में। कहाँ पर? सरदारपुर बर्ड सेंचुरी आपका धार डिस्ट्रिक्ट में है, सैलाना जो है आपकी रतलाम डिस्ट्रिक्ट में है। ये दोनों जो बर्ड्स के कंजर्वेशन और प्रिजर्वेशन के लिए जानी जाती है। खरमोर बर्ड जो है उसको कंजर्व करने के लिए इसको बनाया गया। तो सरदारपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या सरदारपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ आपका? धार डिस्ट्रिक्ट 1983। और इसी के साथ आप देखते हो सैलाना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो ये सैलाना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है रतलाम डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। It is known for preservation and conservation of Kharmore bird, it is known for preservation and conservation of Kharmore bird और पैराडाइज फ्लाई कैचर, और पैराडाइज फ्लाई कैचर। फिर इसमें याद रखिएगा cactus garden is also situated in Ratlam, cactus garden is also situated in Ratlam. तो ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश में कैक्टस गार्डन कहाँ पर है, तो कैक्टस गार्डन भी रतलाम में सिचुएटेड है, है ना। रतलाम के महाराज थे, उन्होंने इसको बनवाया था कैक्टस गार्डन को, या सैलाना के। तो सैलाना है आपका कहाँ? रतलाम में, और सरदारपुर कहाँ है? धार में। इसी के अलावा चंबल वाइल्ड, चंबल जो है घड़ियाल सेंचुरी आपका कहाँ है? मुरैना डिस्ट्रिक्ट में आपको चंबल घड़ियाल सेंचुरी दिखेगी, जो एलिगेटर के प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन के लिए जिसको बनाया गया था चंबल घड़ियाल सेंचुरी को। इसी के साथ आप देखते हो काली भीत या काली घोड़ी के जंगल के नाम से जाना जाता है, जो बियर कंजर्वेशन के लिए जो आपकी बनाई गई है। तो ये आपके मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में? बैतूल डिस्ट्रिक्ट में। आप देखते हो बैतूल और खंडवा डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे बॉर्डर शेयर करते हैं, तो वहाँ बीच के जो फॉरेस्ट एरिया है वहाँ पर एक बर्ड, वहाँ पर एक सेंचुरी बनाई बनाई जा रही है जो प्रपोज है, जिसका नाम क्या है? काली भीत सेंचुरी। तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। इसी के अलावा आप देखोगे बगदरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कौन सी wild life sanctuary? Bagdara wild life sanctuary, जो मध्य प्रदेश के सीधी डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? सीधी डिस्ट्रिक्ट में, और 1978 में इसको बनाया गया था। इसके अलावा मध्य प्रदेश की जो अदर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, अगर हम उसकी बात करें, केन घड़ियाल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मध्य प्रदेश के पन्ना डिस्ट्रिक्ट में, खियोनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मध्य प्रदेश के देवास और सीहोर डिस्ट्रिक्ट में, ओरछा तो आप सब पता ही दोगे निवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में, गंगऊ छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में है ना, पाता पा, पनपठा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी शहडोल में, फेन मिनिकोर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मंडला में। तो फेन कहाँ पर है? फेन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मंडला। क्योंकि अभी देखो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थी ना, सबसे बड़ी सबसे छोटी जो किसी एनिमल के लिए प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन के लिए थी, उन सबको हम ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हैं, उनको हमने डिटेलिंग में किया। अब ये क्या है, छोटी छोटी है, इनको मतलब बस एक फैक्ट है कि ये कौन से डिस्ट्रिक्ट्स में है, तो डिस्ट्रिक्ट वाइज देख रहे हैं कि केन घड़ियाल पन्ना, खियोनी जो है आपके सीहोर और, और देवास, ओरछा जो है Niwari, Gangau wild life sanctuary Chhatarpur Panna, Panpatha Umaria Shahdol और फेन मिनिकोर आपका मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? मंडला डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। और इसी के बाद आप देखते हो तो कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और दिखती है, जिसमें सिंघौरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कौन सी? सिंघौरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपके मध्य प्रदेश के आपको ओबेदुल्लागंज रायसेन में दिखेगी, Surmania wild life sanctuary Khandwa मिलेगी, Mayur Mayur wild life sanctuary Jhabua, और फिर एक और है बड़ी इंपॉर्टेंट कट्ठीवाड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, क्योंकि ये जानी जाती है नूर जहां मैंगो के लिए कि मध्य प्रदेश में नूर जहां मैंगो कहाँ पर मिलता है, तो Noor Jahan mango Kathiwada wild life sanctuary Alirajpur में मिलता है। फिर आपकी Mandhata wild life sanctuary Khandwa, Bori wild life sanctuary जो टीक फॉरेस्ट के लिए जानी जाती है, जो नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। किसके लिए जानी जाती है? टीक के लिए। और कौन से जिले में सिचुएटेड है? नर्मदापुरम में। और इसी के अलावा हम देखते हैं रानी दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है और आ भी सकती है क्योंकि इसको टाइगर रिजर्व बना दिया गया है, तो दमोह डिस्ट्रिक्ट में है। और गांधी सागर जो है, गांधी सागर डैम कहाँ पर है? मंदसौर। तो गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका नीमच और मंदसौर डिस्ट्रिक्ट में। बेसिकली इसका आंसर एग्जैक्ट कभी जाओगे तो इसका एग्जैक्ट आंसर जो आपको लगाना है वो है लगाना है क्या? मंदसौर। तो सिंघौरी, औबेदुल्लागंज, सुरमानिया खंडवा, मयूर झाबुआ, कट्ठीवाड़ा जो नूरजहाँ के लिए फेमस है Alirajpur, Mandhata wildlife sanctuary Khandwa, Bori wildlife sanctuary Narmadapuram, Rani Durgavati Damoh और गांधी सागर जो है आपके मंदसौर में सिचुएटेड है। और इसी के साथ हम देखते हैं मध्य प्रदेश की जितनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हम लोगों ने यहाँ से कर लिया। और यहीं से आता है बायोस्फीयर रिजर्व्स इन मध्य प्रदेश। क्या एमपी में तीन बायोस्फीयर रिजर्व है। बायोस्फीयर रिजर्व क्यों बनाए जाते हैं? एक हम लोग देखते हैं मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम हुआ था। क्या हुआ था? एक प्रोग्राम हुआ था यूनेस्को का, उस प्रोग्राम का नाम, नाम था एमएबी प्रोग्राम। उस प्रोग्राम का नाम क्या था? MAB programme, man and biosphere programme, जो 1970s के अराउंड हुआ था। जो कब हुआ था? जो 1970s 71 के अराउंड जो एमएबी प्रोग्राम आपको दिखाई देता है हुआ था। और इसमें बोला गया था कि आपको क्या करना है, जो बायोडाइवर्सिटी है उसको प्रिजर्व करना है, जो बड़े बड़े जो एरियाज है उसको प्रिजर्व और कंजर्व करना है। और इसी के लिए हम लोग देखते हैं कि बायोस्फीयर प्रोग्राम चलता है। और फिर यहीं से देखते हैं इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, to preserve flora and fauna. और बायोस्फीयर रिजर्व का एक मेन ऑब्जेक्टिव ये भी होता है to avoid man and animal conflict. क्या अवॉइड करना है? To avoid man and animal conflict. तो मैन एंड एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को अवॉइड करने के लिए भी जो आपका बायोस्फीयर रिजर्व्स बनाए जाते हैं। और यहीं से जब आप देखोगे तो एक चीज़ आपको दिखाई देती है कि मध्य प्रदेश में कितने बायोस्फीयर रिजर्व्स आपको दिखाई देते हैं। तो मध्य प्रदेश में बेसिकली आपको तीन बायोस्फीयर रिजर्व दिखाई देते हैं। एक तो है आपका पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व, जिसको मध्य प्रदेश का पहला बायोस्फीयर रिजर्व कहा जाता है, जो 1999 में हम लोगों ने इसको क्या किया था, हम लोगों ने इसको कंजर्व एरिया डिक्लेयर किया गया था और 2009 में इसको फाइनली यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व बोला गया। फिर एक आप देखोगे तो आपका कौन सा है, अमरकंटक अचानकमार बायोस्फीयर रिजर्व। कौन सा? अमरकंटक अचानकमार बायोस्फीयर रिजर्व। ये मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? ये मध्य प्रदेश के अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखेगा अमरकंटक अचानकमार। अचानकमार वाला एरिया जो है आपका छत्तीसगढ़ में पड़ता है। साल 2005 में इसको ministry of environment and climate change ने कंजर्वेशन एरिया डिक्लेयर किया था और फाइनली 2012 में इसको बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर कर दिया यूनेस्को के अंतर्गत। फिर जैसे आप देखोगे कि जो अगला जो था हमारा Panna biosphere reserve, Panna biosphere reserve जो सबसे लेटेस्ट बना हुआ बायोस्फीयर रिजर्व है, इसको नोटिफाइड किया था as a conservation area in the year 2011। और फाइनली हम लोग देखते हैं कि 2020 में इसको क्या किया गया, इसको बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर किया गया यूनेस्को के प्रोग्राम के अंतर्गत। तो ये मध्य प्रदेश के तीन बायोस्फीयर रिजर्व है। ऑब्जेक्टिव क्या होता है बायोस्फीयर रिजर्व बनाने का? तो सबसे पहला क्या, to to preserve flora and fauna, to preserve, to preserve और कंजर्व, है ना, ऐसे करेंगे, to conserve flora and fauna. इसके अलावा जो एक आप देखोगे, to avoid man and animal conflict, to avoid man and animal Conflict, to avoid man and animal conflict. तो ये इतनी चीज़ें हमको यहाँ से दिखाई दे रही है, तो इसको भी याद रखिएगा, पचमढ़ी, अमरकंटक और पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व। फिर एक और आप देखोगे तो मध्य प्रदेश में तीनों बायोस्फीयर रिजर्व आपको डिटेलिंग में बता देता हूँ कि तीन बायोस्फीयर रिजर्व है मध्य प्रदेश में। आपको यहाँ पर जिसको नोट्स और बनाना हो तो देख लीजिएगा। तीन बायोस्फीयर रिजर्व है मध्य प्रदेश में। पहला जो है पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व, जिसको मैंने बताया गया कि फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व था, है ना, 1999 में हम लोग देखते हैं कि इसको बनाया गया कंजर्वेशन एरिया, और 2009 में इसको यूनेस्को डेजिग्नेट कर दिया गया। अमरकंटक अचानक मार जो है वो आपका मध्य प्रदेश के अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट मिलेगा। पचमढ़ी तो नर्मदापुरम में मिलेगा, आप सभी को पता है। तो पचमढ़ी जो कहाँ मिलेगा वो आपके नर्मदापुरम में मिलेगा। और इसी के साथ आप देखते हो कि कंजर्वेशन एरिया जो है अमरकंटक का 2005 में क्रिएट किया गया, लेकिन 2012 में इसको यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व का स्टेटस दे दिया गया। और फाइनल जो आप देखते हो पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व, और जो पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व है इसकी लोकेशन आपको कहाँ मिलती है, तो पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व की लोकेशन आपको मध्य प्रदेश के पन्ना छतरपुर में मिलेगी। 2011 में इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नोटिफाइड किया था ऐसा बायोस्फीयर रिजर्व, लेकिन इसको मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम जो है यूनेस्को का उसमें 2020 में शामिल किया गया। तो ये आपका एक और पोर्शन निकल के आ गया क्या, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व। और इसी के साथ जो मैक्सिमम टॉपिक्स थे हमारे किसके, जितने हमारे मैक्सिमम टॉपिक थे कौन से, फॉरेस्ट के, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के और नेशनल पार्क्स के, हम लोगों ने यहाँ पर ख़त्म किए। और बस जो एक लास्ट चीज़ बचती है फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स। अभी रिसेंट में हमने एक नया टॉपिक देखा है जो MPPSC ने ऐड किया है, वो क्या है, फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स इन एमपी। क्या ऐड किया है, मध्य प्रदेश के फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स। पता नहीं इसको क्यों ऐड किया, लेकिन इंपॉर्टेंट है क्योंकि मध्य प्रदेश में जो आपके है जो फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स है कहीं ना कहीं ट्राइबल इकोनॉमी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब मैंने वो चीज़ बोली कि पता नहीं क्यों, क्योंकि प्री में यहाँ से कैसा क्वेश्चन आएगा समझ नहीं आता, क्योंकि उसने अभी तक दिया भी नहीं है। अब वो ये पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा फॉरेस्ट प्रोड्यूस है या नहीं है। तो जैसे कि जब हम फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स की बात करते हैं तो फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स मध्य प्रदेश में हमको पहले तो क्या हार्डवुड टिम्बर मिलती है, क्या मिलती है, हार्डवुड टिम्बर। और ये हार्डवुड टिम्बर की जब बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में दो सबसे फेमस लकड़ियाँ हमको मिलती है फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स में। एक तो क्या है आपकी, एक आपको मिलेगा क्या, साल। और जो साल है जो हम लोग उसको किस नाम से जानते हैं, शाल को हम लोग जानते हैं शौरिया रोबस्टा। शाल का साइंटिफिक नेम क्या है, शाल का साइंटिफिक नेम है शौरिया रोबस्टा के नाम से साल को कहा जाता है, जो मध्य प्रदेश के चार परसेंट के वनों में पाई जाता है। फिर आप देखोगे कि एक और मध्य प्रदेश में जो हार्डवुड टिम्बर है उसका नाम क्या है, उसका नाम क्या है आपका टीक। और टीक जो है बेसिकली क्या है, टीक के बारे में खास बात कि ये जो है इसका साइंटिफिक नेम क्या है, इसका साइंटिफिक नेम है टेक्टोना ग्रैंडिस। जो सागौन है उसको साइंटिफिक नेम क्या है, सागौन को जो वैज्ञानिक नाम है साइंटिफिक नेम जो है टेक्टोना ग्रैंडिस है, जो मध्य प्रदेश के 19 परसेंट के फॉरेस्ट एरिया में पाई जाती है। तो 19 परसेंट फॉरेस्ट मध्य प्रदेश में सागौन का हमको मिलता है। और मध्य प्रदेश में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है आप याद रखिएगा कि सागौन के लिए जानी जाती है। Bori valley is famous for सागौन। तो एक फैक्ट यहाँ से ये भी निकल के आ गया। इसके अलावा जो दूसरे फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स आपको दिखते हैं तो दूसरे फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स क्या है, सबसे पहले आप देखोगे तो एक है आपका तेंदुपत्ता। एक कौन सा है आपका तेंदू पत्ता, तो तेंदू पत्ता मध्य प्रदेश में आप देखोगे सागर, रायसेन, दमोह, इन जिलों में आपका तेंदू पत्ता मिलता है। तेंदू पत्ते का नेशनलाइजेशन एमपी गवर्नमेंट ने 1964 में किया था। और फिर इसी के साथ आप देखते हो कि तेंदू पत्ता कलेक्टर्स के लिए एमपी गवर्नमेंट ने चरण पादुका स्कीम लॉन्च की थी। कौन सी स्कीम लॉन्च की थी तेंदू पत्ता कलेक्टर्स के लिए? एमपी गवर्नमेंट ने चरण पादुका स्कीम लॉन्च की थी। तेंदू पत्ता किसमें काम आता है? तेंदू पत्ता जो है बीड़ी इंडस्ट्री में यूज होता है। कौन सी इंडस्ट्री है? बीड़ी इंडस्ट्री में यूज होता है। इसके अलावा आप देखोगे कि मध्य प्रदेश में जो है लाख भी होता है, और गवर्नमेंट लाख फैक्ट्री मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? जो गवर्नमेंट लाख फैक्ट्री मध्य प्रदेश में उमरिया में है। जो गो, गोंद का जो पेड़ होता है, है ना, उसमें से जो लाख है आप हम हम लोगों को मिलता है। उसके अलावा हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश का एक और फॉरेस्ट प्रोड्यूस है जिसको बोलते हैं कत्था, या जिसको हम लोग कटेचू के नाम से भी कहते हैं, जो मध्य प्रदेश के शिवपुरी वाले इलाके में हमें दिखाई देता है। मध्य प्रदेश के कौन से इलाके में? मध्य प्रदेश के शिवपुरी वाले इलाके में दिखाई देता है। तेंदुपत्ता, लाख, कत्था। और इसी के साथ आप देखोगे कि यहीं से आपको एक और चीज़ दिखाई देती है, तो उसमें हम लोग क्या देखते हैं कि वो है आपका मध्य प्रदेश का क्या, भिलावा। अब वो आपसे पूछेगा कि भिलावा का यूज़ क्या है, तो भिलावा बेसिकली मेडिसिनल पर्पस के लिए यूज़ होता है, और ये भिलावा मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में होता है। और यहीं से एक और फैक्ट याद रखिएगा कि Bhilawa ink factory, Bhilawa ink factory Madhya Pradesh में कहाँ पर है? तो जो भिलावा इंक फैक्ट्री है वो मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? भिलावा इंक फैक्ट्री मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में सिचुएटेड है। तो इसको भी थोड़ा सा हमको याद रखना है। भिलावा इंक फैक्ट्री मध्य प्रदेश में कहाँ है? भिलावा इंक फैक्ट्री छिंदवाड़ा में सिचुएटेड है। फिर पाँचवें नंबर पर आप देखोगे तो पाँचवें नंबर में आपको एक और चीज़ कौन सी मिलेगी, तो आपके देखोगे हर्रा। मध्य प्रदेश में हर्रा सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? तो मध्य प्रदेश में जो हर्रा है वो आपके छिंदवाड़ा, उसके अलावा आप देखोगे शिवपुरी, है ना, तो छिंदवाड़ा, शिवपुरी, मंडला, है ना, ये वाले जो ज़िले हैं यहाँ पर आपका हर्रा सबसे ज़्यादा होता है। तो छिंदवाड़ा, मंडला, शिवपुरी, इन जिलों में जो आपका है ये हर्रा सबसे ज़्यादा होता है। तो ये भी चीज़ अपने को यहाँ से याद रखना है। तो ठीक है, तेंदुपत्ता, लाख, कत्था, भिलावा, हर्रा, ये जो आपके हैं मध्य प्रदेश में जो मेन मेन फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स हमको दिखाई देते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं तो जैसे मैंने आपको बताया, अभी मैंने आपको पढ़ाया वैसा का वैसा यहाँ पर आपको फिर देखेंगे कि मध्य प्रदेश में टीक होता है। टीक का साइंटिफिक नेम क्या है? Tectona grandis. अब हम रिवीजन कर ले रहे हैं। फर्नीचर इंडस्ट्री में सागौन का सबसे ज़्यादा यूज होता है, मध्य प्रदेश के साउथ एमपी में सबसे ज़्यादा मिलते हैं। बोरी वैली जो नर्मदापुरम में है इसके लिए जानी जाती है। मध्य प्रदेश का 19.36% जो एरिया है वो सागौन के अंतर्गत आता है। और फिर यहीं से आप देखोगे साल, साल आप देखोगे कि जो ताजमहल वगैरह में यूज़ हुआ है, आपके जो उसका ताजमहल का जो बेस बना है वो साल की लकड़ी से बना हुआ है। रेलवे के जो स्लीपर्स बनते हैं वो साल की लकड़ी से बना हुआ है, तो उस बनते हैं। तो साल जो है इसका साइंटिफिक नेम क्या है? शौरिया रोबस्टा। और इसी के साथ आप देखोगे तो साल जो है मध्य प्रदेश में four point five, four point one five percent जो है फॉरेस्ट एरिया कवर करता है। बेसिकली मंडला, डिंडोरी, बालाघाट, मतलब जो ईस्टर्न एमपी है, कैसा एमपी? साउथ ईस्टर्न एमपी और फिर ईस्टर्न एमपी में। और इसी साल के पेड़ के बारे में हमने देखा था कि बैगा ट्राइब ऐसा मानती है कि हमारे जो देवता है, हमारे जो देव है बूढ़ा देव, वो साल के पेड़ में रहते हैं। तो एक फैक्ट यहाँ से आ गया।
फिर आप देखते हैं तेंदुपत्ता, तेंदुपत्ता जिसका हम लोगों को साइंटिफिक डायस्पेरिसियस मेलानोक्सिल मिलता है। तो ये जो इसका रैंक है मध्य प्रदेश में, इसकी जो रैंक है मध्य प्रदेश में तेंदुपत्ता, पूरे इंडिया में हम लोग तेंदुपत्ता की जो फर्स्ट रैंक है, और यहीं से याद रखिएगा सागर, सागर डिस्ट्रिक्ट जाना जाता है तेंदुपत्ता प्रोडक्शन के लिए। इसके अलावा मध्य प्रदेश में रायसेन, नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट में भी होता है। और फिर यहाँ से तेंदुपत्ता को 1964 में नेशनलाइज किया, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। चरण पादुका स्कीम एमपी गवर्नमेंट ने लॉन्च की थी, कहाँ से? सिंगरौली से, फॉर तेंदुपत्ता कलेक्टर्स, जिसमें स्लीपर्स, पानी की बॉटल और साड़ी वगैरह डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी। तो चरण पादुका स्कीम जो है कहाँ पर, चरण पादुका स्कीम तेंदुपत्ता कलेक्टर्स की लॉन्च की गई थी। खैर, खैर बेसिकली कत्था जो है हम उसकी बात कर रहे हैं, जिसको कटेजू के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश में कत्था इंडस्ट्री शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है और खैरवार ट्राइबल ग्रुप जाना जाता है कत्था कंस्ट्रक्ट, कत्था बनाने के लिए। लाख इंडस्ट्री कहाँ है? तो गवर्नमेंट लाख इंडस्ट्री मध्य प्रदेश में कहाँ सिचुएटेड है? उमरिया में। लाख क्या होता है? लाख एक प्रकार से रेजिन सिक्रेशन होता है जो लाख इंसेक्ट्स के, तो उससे हम लोग लाख देखते हो। लाख के यूजेस क्या क्या देखते हैं? बैंगल्स बनाने में, है ना। बैंगल्स के अलावा आप देखोगे कि सील बनाने में, है ना, टॉयज बनाने में, तो लाख का यहाँ यहाँ यूज़ होता है। और फिर इसके अलावा देखोगे कि last research centre of Indian government कहाँ है? झारखंड में सिचुएटेड है। इसके अलावा भिलावा जो है, भिलावा ईस्टर्न एमपी में दिखता है। भिलावा इंक फैक्ट्री आपके छिंदवाड़ा में है। हर्रा जिसको मायरोबेलन के नाम से भी कहते हैं, और इसका भी मेडिसिनल यूज़ है। महुआ, महुआ जो है मधुका लॉन्गिफोलिया, ये जो है अल्कोहल फॉर्मेशन में है, अल्कोहल प्रोडक्शन में यूज़ होता है। इसके अलावा आप देखोगे ऑयल बनाया जाता है, इसके तेल से खाना भी बनता है। उसके अलावा आप देखोगे कि मेडिसिनल यूजेस भी है। तो ये आपका क्या है, महुआ हो गया। और उसके बाद बाम्बू, तो मध्य प्रदेश में जो है बाम्बू बेसिकली बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में आपको इसका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन दिखेगा। और एमपी गवर्नमेंट ने जो बाम्बू जो है, बाम्बू ट्रीटमेंट प्लांट कहाँ पर है? सतना में है। और इसी के साथ आप देखोगे कि मध्य प्रदेश में जो है बाम्बू मिशन स्टार्ट किया था, कौन से ईयर में? 2013 में एमपी गवर्नमेंट ने बाम्बू मिशन स्टार्ट किया था। तो एक ये भी चीज़ यहाँ से निकल के आ रही है, तो ये भी याद रखिएगा कि आपका क्या निकल के आ गया, बाम्बू। और फिर यहीं से हम देखते हैं कि आंवला, आंवला जो है बेसिकली मध्य प्रदेश के पन्ना डिस्ट्रिक्ट को आंवला डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है। कभी आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट को आंवला डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है, तो मध्य प्रदेश के पन्ना डिस्ट्रिक्ट को आंवला डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है। बाहेड़ा, इसका भी मेडिसिनल यूज होता है, तो याद रखिएगा। और फिर यहीं से आप देखोगे तो गम, गोंद वगैरह जो है ये कुछ है। तो गोंद मध्य प्रदेश के अलग अलग जिलों में होती है, पन्ना, शिवपुरी, मुरैना, है ना, रायसेन वगैरह, इन अलग अलग जिलों में गोंद का प्रोडक्शन हम लोग करते हैं। तो ये मध्य प्रदेश का हमारे क्या मैक्सिमम जो है फॉरेस्ट रिजर्व, और एक है हमारी फॉरेस्ट पॉलिसी एमपी गवर्नमेंट की। तो मैंने बता ही दिया था कि 2005 में एमपी गवर्नमेंट अपनी फॉरेस्ट पॉलिसी लेके आई थी। बस इतनी चीज़ें हैं। तो बाकी यहाँ पे हमारा ये वाला टॉपिक लगभग कंप्लीट हो गया कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की फॉरेस्ट पॉलिसी 2005, जिसके बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स थे, क्राइटेरिया थे। और इसी के बाद जो हमारा अगला टॉपिक जा रहा है वो है, तो इसी के बाद जो है अगला जो टॉपिक देखेंगे हम लोग क्लाइमेट ऑफ मध्य प्रदेश। बहुत बेसिक, बहुत छोटा, 10 मिनट में ख़त्म हो जाएगा। <clears throat> बेसिक साहब मैं आपको यहीं पर ऊपर ऊपर सारी चीज़ बताता हूँ, फिर हम लोग एक्सप्लेन करेंगे।
कि मध्य प्रदेश का क्लाइमेट कैसा है। अगर आपसे कोई पूछे कि मध्य प्रदेश का क्लाइमेट कैसा है, तो मध्य प्रदेश का क्लाइमेट है tropical monsoon type of climate. कैसा क्लाइमेट है? Tropical monsoon type of climate, उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु के नाम से भी इसको कहा जाता है। तो tropical monsoon type of climate मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि मध्य प्रदेश के बीचों बीच से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है, तो उस वजह से क्या होता है, यहाँ पे ट्रॉपिकल कंडीशन डेवलप होती है। मध्य प्रदेश में जो रेनफॉल है वो 112 सेंटीमीटर से ज़्यादा होता है, इसलिए हम लोग देखते हैं मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट है। इसलिए कंबाइंडली मध्य प्रदेश के क्लाइमेट को क्या कहा जाता है, tropical monsoon type of climate के नाम से हम लोग कहते हैं। और यहीं से हम लोग देखते हैं कि मध्य प्रदेश में जब हम बोलो, लोग बोल रहे हैं कि tropical monsoon type of climate है, तो क्या कोई और कोई फैक्टर्स है क्या टीओसी के अलावा जो मध्य प्रदेश के क्लाइमेट को अफेक्ट करता है? तो बिल्कुल बहुत सारे फैक्टर्स है जो मध्य प्रदेश के क्लाइमेट को अफेक्ट करते हैं। एक तो मध्य प्रदेश क्या है, मध्य प्रदेश एक लैंड लॉक्ड स्टेट है। मध्य प्रदेश कैसा स्टेट है? मध्य प्रदेश एक लैंड लॉक्ड स्टेट है। लैंड लॉक्ड होने की वजह से क्या होता है कि मध्य प्रदेश जो स्टेट है उस पर हमको क्या दिखाई देता है, जो सी के इफेक्ट है, जो कोस्टल इफेक्ट्स है, वो मध्य प्रदेश में नहीं दिखाई देते। उसी के अलावा आप देखते हो कि जो नदर्न एमपी है, कौन सा नदर्न एमपी मतलब जो उत्तरी मध्य प्रदेश है, उससे आप लोग क्या देखते हो कि हिमालय जो है उससे क्लोज प्रॉक्सिमिटी पे है। हिमालय क्या है, उससे क्लोज प्रॉक्सिमिटी पे है, और उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से मध्य प्रदेश का जो बुंदेलखंड वाला रीजन है, मध्य प्रदेश का जो सेंट्रल इंडिया प्लेट्यू वाला रीजन है, ग्वालियर चंबल वाला क्षेत्र जो है, भिंड मुरैना वाला, ये जो है बहुत ज़्यादा ठंडा होता है। क्यों? क्योंकि हिमालय से जो हवाएं है वो वहाँ तक आती है और यहाँ पे हमको शीतलहर का प्रभाव दिखता है। और इसी के अलावा आप देखोगे कि मध्य प्रदेश में एक और जो इम्पैक्ट है, दो बड़ी माउंटेन रेंजेस, टू जो है लार्ज माउंटेन रेंजेस जो है आपकी कौन कौन सी, सतपुड़ा और आपकी एक और है विंध्याचल, ये मध्य प्रदेश के बीचों बीच से ट्रैवल करती है। इस वजह से मध्य प्रदेश में मानसूनल इफेक्ट्स भी दिखते हैं और कहीं कहीं पर हमें गर्मी भी बहुत ज़्यादा दिखती है। तो दो बड़ी बड़ी माउंटेन रेंजेस हमको दिखाई देती है। फिर जो मध्य प्रदेश की geography है वो अलग अलग हिस्सों में डिवाइडेड है। मध्य प्रदेश में हमको वैली दिखाई देगी, मध्य प्रदेश में हमको प्लेट्यू दिखाई देगा, मध्य प्रदेश में हमें प्लेन दिखाई देगा, और फिर यहीं से आप देखोगे तो ये इस वजह से मध्य प्रदेश में हमको माउंटेनियस रीजन दिखाई देंगे। तो इस वजह से मध्य प्रदेश की जो geography है या मध्य प्रदेश का क्लाइमेट है बहुत ज़्यादा अफेक्ट होता है। और फिर यहाँ से बोलता है कि चलो ये तो ठीक है, आपने बता दिया tropical monsoon type of climate, लेकिन 2009 और 2016 पीएससी में हमने देखा है कि मध्य प्रदेश पीएससी ने इसका आंसर माना है मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट की मध्य प्रदेश में किस प्रकार का क्लाइमेट मिलता है। मध्य प्रदेश में मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट जो है हमको 2016 और 2009 पीएससी में एमपी ने एमपीपीएससी ने आंसर दिया है। क्यों दिया है? क्योंकि ये वर्ड ऑप्शन में नहीं था। अगर ये ऑप्शन में होता तो आंसर जाता tropical monsoon type of climate, लेकिन ऑप्शन में क्या है, ऑप्शन में मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट है, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। तो जो है आपका tropical monsoon type of climate आपको एमपी में दिखता है। और फिर एक और यहाँ से बात करोगे तो अदर फैक्ट्स हमको क्या निकल के आते हैं कि जो मध्य प्रदेश में जो है क्लाइमेट जो है वो बेसिकली आपके लिए एक वो भी चीज़ कि क्लाइमेट जो है स्पेसिफिक क्लाइमेट की डेफिनेशन क्या होती है, अगर जिन लोगों को यही नहीं पता हो तो क्लाइमेट क्या होता है, एक गिवन ज्योग्राफिकल एरिया में जो लॉन्ग टर्म वेदर कंडीशन होती है, क्या होती है, गिवन ज्योग्राफिकल एरिया में जो लॉन्ग टर्म वेदर कंडीशन होती है उसको हम लोग वहाँ का क्लाइमेट कहते हैं, जो 15 साल 20 25 साल में बनती है। तो मध्य प्रदेश का क्लाइमेट कैसा बताया कि मध्य प्रदेश का climate tropical monsoon type of climate है, या MPPSC इसको मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट ही मानती है। 2009 2016 पीएससी में प्रीलिम्स में MPPSC ने इसका answer monsoon type of climate माना है। अगर ऑप्शन में ट्रॉपिकल मानसून ना हो तो आपको बिल्कुल वही लगाना है। और फिर उसी के अलावा हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश के चौदह जिलों से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है। कितने जिलों से? चौदह जिलों से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है, जिसमें आप लोगों को जिले के नाम अगर याद नहीं होते तो जिले के नाम याद करने के अगर मैं बताऊं कि तीन ऐसे जिले हैं जो आर से चालू होते हैं, है ना, तीन ऐसे जिले हैं जो एस से चालू होते हैं, तीन ऐसे जिले हैं जो यूवी है, यूवी मतलब क्या, सन, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मतलब सनरेज डायरेक्टली पड़ रही है तो यूवी रेज आएगी तो यूवी। और फिर हम देखते हैं राजगढ़, रतलाम, रायसेन, तीन R, triple R, Rajgarh, Ratlam, Raisen, Sagar, Sehore, Shahdol, तीन S, triple S, triple R, triple S, Sagar, Sehore, Shahdol. फिर यूवी उज्जैन, उमरिया, विदिशा, उज्जैन, उमरिया, विदिशा। फिर आप देखोगे दो आपके वर्ड याद रख लेना, केडी, कटनी, दमोह, दो वर्ड और क्या याद रखना है, केडी, कटनी, दमोह। और फिर उसी के बाद आप देखते हो कि याद रखना है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मध्य प्रदेश के दो बड़े महानगरों से होकर निकलती है। देखो ग्वालियर तो बिल्कुल ही ऊपर हो जाएगा, तो ग्वालियर और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मध्य प्रदेश के बीचों बीच से निकलती है तो ग्वालियर नहीं होगा, और इंदौर नीचे हो जाएगा तो इंदौर से भी निकलती है, लेकिन बीच में दो बड़े शहर कौन से हो गए, भोपाल और जबलपुर। तो ये कहाँ से निकलेगी, भोपाल और जबलपुर से भी निकलेगी। तो यहाँ से आपके हो गए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, और एक और है आपका आगर मालवा। तो इस तरीके से आप देखते हो कि मध्य प्रदेश में जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को आप इतने जिलों से निकालोगे, लेकिन कुछ कुछ किताबों में यहाँ पर इसको शाजापुर भी लिखा हुआ है, तो यहाँ पर देख लीजिएगा ऑप्शन क्या आता है उसके अकॉर्डिंग चले आएगा। तो मैंने आपको ट्रिक क्या बताई कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आप कैसे याद कर सकते हो कि तीन R, Rajgarh, Ratlam, Raisen, triple R, तीन एस, सागर, सीहोर, शहडोल। फिर हमको सन से कौन सी रेज आती है, अल्ट्रावायलेट रेज, तो यूवी, उज्जैन, उमरिया, विदिशा। फिर मध्य प्रदेश के दो महानगरों से निकलती है तो भोपाल और जबलपुर, और केडी याद रख लो कटनी, दमोह, और उसके बाद आपका आगर मालवा। चलो ये हो गया मध्य प्रदेश के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कितने जिलों से, चौदह जिलों से पास होती है। मध्य प्रदेश में कैसा क्लाइमेट है, तो मध्य प्रदेश में मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट है, ये भी चीज अपने को याद रखना है। दो हज़ार नौ और दो हज़ार सोलह पीएससी में इसको पूछा गया है। इसके अलावा आपसे बोलता है कि मध्य प्रदेश में तीन टाइप के सीजन मिलते हैं। मध्य प्रदेश में कितने टाइप के सीजन मिलते हैं, तीन टाइप के सीजन मिलते हैं, जिसमें हम लोग क्या बोलते हैं, सियाला, यूनाला, ऐसे करके अलग अलग नाम से कहते हैं। जैसे कि आप देखोगे कि जो सीजन्स है मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में तीन अलग अलग सीजन है, तीन अलग अलग सीजन है। उन सीजन्स के नाम क्या है, सबसे पहले तो मध्य प्रदेश में पड़ेगा समर सीजन, फिर मध्य प्रदेश में पड़ेगा कौन सा, रेनी सीजन, और मध्य प्रदेश में फिर पड़ेगा आपका विंटर सीजन। समर, रेनी और विंटर। समर सीजन मतलब गर्मियों के महीने को क्या कहा जाता है, विंटर, बारिश के महीने को क्या कहा जाता है, विंटर को। मध्य प्रदेश में कुछ लोकल डायलेक्ट्स है या लोकल वर्ड्स है, इनके लिए जो यूज़ होते हैं, तो लोकल वर्ड्स में इनको किन किन नामों से पुकारा गया है तो ये बताइएगा जरा सा। जैसे कि हम देखेंगे, हमने पहला क्या देखा, समर। तो समर आपका जो समर जो सीजन है इसको हमने क्या बोला, इसको बोल दिया यूनाला। समर सीजन को एमपी में लोकल लैंग्वेज में क्या बोलते हैं यहाँ पे, यूनाला। <clears throat> रेनी सीजन को मध्य प्रदेश में कहा जाता है चौमासा। रेनी सीजन को मध्य प्रदेश में क्या कहा जाता है, चौमासा। और विंटर सीजन को मध्य प्रदेश में किस नाम से कहा जाता है, तो विंटर सीजन को कहा जाता है आपका सियाला। विंटर सीजन को क्या कहा गया, विंटर सीजन को कहा गया सियाला। तो याद रखिएगा यूनाला, चौमासा और सियाला। तो मध्य प्रदेश के ये तीन सीजन आपको दिखाई देते हैं। समर सीजन को हमने बोल दिया यूनाला, रेनी सीजन को हमने बोल दिया चौमासा, और विंटर सीजन को हमने क्या बोल दिया, विंटर सीजन को हम लोग सियाला के नाम से भी कहते हैं। तो ये जो तीन सीजन है, और इसी के बाद वो हमसे पूछता है कि चलो ये तीनों सीजन तो हो गए, अब लेकिन इनको याद कैसे करें। तो देखो ठंड, विंटर, विंटर में शॉल का यूज़ कर रहे हो तो सियाला, विंटर में शॉल का यूज़ कर रहे हो सियाला। चारों तरफ बारिश हो रही है चौमासा, रेनी, और जो बचा तो नाले सूख गए कब, गर्मी में, तो समर हो गया यूनाला, विंटर हो गया सियाला, रेनी हो गया चौमासा। और इसके अलावा देखते हैं कि मध्य प्रदेश का एवरेज रेनफॉल कितना है, मध्य प्रदेश का एवरेज रेनफॉल कितना है। तो मध्य प्रदेश का जो एवरेज रेनफॉल आपको दिखाई देता है वो दिखता है 112 सेंटीमीटर। मध्य प्रदेश का एवरेज रेनफॉल कितना है, 112 सेंटीमीटर। और मैक्सिमम रेनफॉल मध्य प्रदेश में कहाँ रिसीव होता है, maximum rainfall received at point. तो अगर एट पॉइंट की बात करोगे तो मध्य प्रदेश में मैक्सिमम रेनफॉल जो है वो रिसीव होता है कौन से डिस्ट्रिक्ट में, वो वो रिसीव होता है नर्मदापुरम के पंचमढ़ी में। कहाँ रिसीव होता है, नर्मदापुरम के पंचमढ़ी में रिसीव होता है, जहाँ पर एवरेज रेनफॉल कितना होता है 199 सेंटीमीटर। ये पंचमढ़ी का एवरेज रेनफॉल है। फिर आपसे पूछेगा, क्या पूछेगा कि मध्य प्रदेश में मिनिमम रेनफॉल या मैक्सिमम रेनफॉल एट पॉइंट, क्या at point at district, Madhya Pradesh में मैक्सिमम रेनफॉल कौन सा डिस्ट्रिक्ट रिसीव करता है। तो मध्य प्रदेश में मैक्सिमम रेनफॉल जो डिस्ट्रिक्ट रिसीव करता है उस डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या है, तो उस डिस्ट्रिक्ट का नाम है आपका कौन सा मैक्सिमम रेनफॉल रिसीव करने वाला डिस्ट्रिक्ट, तो उस डिस्ट्रिक्ट का नाम है आपका बालाघाट डिस्ट्रिक्ट। मध्य प्रदेश में मैक्सिमम रेनफॉल कौन से डिस्ट्रिक्ट में होता है, मध्य प्रदेश में मैक्सिमम रेनफॉल बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में होता है। और फिर एक और जो चीज यहाँ से निकल के आती है, मध्य प्रदेश में मिनिमम रेनफॉल कहाँ पर होता है, मध्य प्रदेश में मिनिमम रेनफॉल कौन से डिस्ट्रिक्ट में होता है, या मध्य प्रदेश का most dry district of MP ऐसा भी तो पूछ सकता है, which is the most dry district of Madhya Pradesh. तो मध्य प्रदेश का जो सबसे सूखा जिला है वो कौन सा है, भिंड डिस्ट्रिक्ट है। तो इसको भी याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश से सब, मध्य प्रदेश का सबसे सूखा सूखा जिला कौन सा है, भिंड है।
तो एक चीज़ यहाँ से ये निकल के आ गई कि एवरेज रेनफॉल जो मध्य प्रदेश का 112 सेंटीमीटर, मैक्सिमम रेनफॉल मध्य प्रदेश का पंचमढ़ी होता है, maximum rainfall district wise Balaghat में होता है। और अगर आप देखोगे मिनिमम रेनफॉल भिंड जिले में सबसे ड्राई डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश को समर सीजन को यूनाला कहते हैं, रेनी सीजन को चौमासा कहते हैं, विंटर सीजन को सियाला कहते हैं। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर 14 जिलों से पास होती है। तो ये कुछ हमारे पास फैक्ट्स निकल के आ गए। और फिर एक और याद रखिएगा, एक लोकल विंड चलती है मध्य प्रदेश में जिसको शब ए मालवा के नाम से कहते हैं। किस नाम से कहते हैं? शब ए मालवा के नाम से कहा जाता है, जो मालवा में शाम के समय चलती है और मालवा का जो टेम्परेचर है उसको कम करती है। गर्मी आप देखते होंगे कि इंदौर के आसपास के इलाके या जो आपके मालवा के आसपास के जो इलाके हैं, ये क्या है, ये प्लेट्यू के ऊपर है, ये ऊपर है 500 मीटर ज़्यादा एलिवेशन पे। तो जैसी शाम का समय होता है धीरे धीरे मालवा का जो टेम्परेचर है वो कम होने लगता है, यहाँ पे उतनी गर्मी महसूस नहीं होती, एक ठंडी हवा चलती है और उसको ही कहा जाता है शब मालवा। क्या ये कोई मैजिक है? तो बेसिक geography है कि ऊपर प्लेट्यू है नीचे वैली है, तो एनाबेटिक और कैटाबेटिक विंड का कंसेप्ट चलेगा, हवाएं एक दूसरे को एक्सचेंज करेगी। तो इसको क्या बोला गया, इसको शब मालवा कहा गया। तो शब मालवा क्या है? It is a famous local wind of Malwa region. Shab Malwa क्या है? It is a famous local wind, famous local wind of Malwa region. Shab Malwa को फेमस लोकल विंड कहा गया है मालवा रीजन की। तो एक ये भी फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। और इसी के अलावा आप देखते हो तो ये आपकी पूरी इंफॉर्मेशन है, यहाँ रिटर्न फॉर्म में भी देख लो कि मध्य प्रदेश में समर सीजन को हमने क्या बोला, तो मध्य प्रदेश में समर सीजन को हमने बोल दिया यूनाला, मध्य प्रदेश में रेनी सीजन को हमने बोल दिया चौमासा, मध्य प्रदेश में विंटर सीजन को हमने बोल दिया सियाला। मध्य प्रदेश में जनवरी के महीने में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से जो बारिश होती है उसको मावठा कहा जाता है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से जनवरी में जो बारिश होगी उससे गेहूं की फसल को बहुत ज़्यादा फायदा होता है और उस बारिश को मावठा के नाम से कहते हैं। मध्य प्रदेश का जो सबसे गर्म पॉइंट है या हॉटेस्ट प्लेस है एमपी का वो है गंज बासौदा, 48.9 डिग्री सेंटीग्रेड 1995 में रिकॉर्ड किया गया। जो कोल्डेस्ट प्लेस है मध्य प्रदेश की वो शिवपुरी है। मैक्सिमम रेनफॉल रिसीव करता है मध्य प्रदेश कहाँ पर? पंचमढ़ी में। मध्य प्रदेश में मैक्सिमम रेनफॉल कहाँ रिसीव होता है? पंचमढ़ी में 199 सेंटीमीटर मैक्सिमम रेनफॉल जो रिसीव होता है डिस्ट्रिक्ट वाइज आप बालाघाट में। और मध्य प्रदेश का एवरेज रेनफॉल कितना है? 112 सेंटीमीटर। ये मध्य प्रदेश का एवरेज रेनफॉल है। तो ये आपको एक बेसिक बेसिक फैक्ट जो है आपको मध्य प्रदेश के बारे में और पता चल गया। मावठा कौन सी क्रॉप के लिए बहुत हेल्पफुल है? तो वीट के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। और इसके अलावा मध्य प्रदेश को चार अलग अलग क्लाइमेटिक डिवीजन पे तोड़ा गया है। सबसे पहला क्लाइमेटिक डिवीजन आता है नदर्न प्लेन। नदर्न प्लेन इसमें आपका भिंड, मुरैना, आपका ग्वालियर, दतिया, श्योपुर ये वाले जिले आते हैं। नदर्न प्लेन यहाँ कैसा क्लाइमेट मिलता है? यहाँ कॉन्टिनेंटल टाइप ऑफ क्लाइमेट मिलता है। यहाँ पे एवरेज रेनफॉल 75 सेंटीमीटर के अराउंड रहता है। और यहाँ पर क्या है, गर्मी बहुत एक्सट्रीम पड़ेगी, ठंड बहुत एक्सट्रीम पड़ेगी, लेकिन बारिश कम होगी। और इस क्लाइमेट को हम लोग क्या कहते हैं, इस क्लाइमेट को हम लोग कॉन्टिनेंटल टाइप ऑफ क्लाइमेट कहते हैं। नदर्न प्लेन से 50 से 75 सेंटीमीटर के आसपास रेनफॉल, और ये बोथ अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल ब्रांच से रेनफॉल रिसीव करता है। यहाँ पे एवरेज टेम्परेचर 42 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है और यहाँ पे एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशन है जिसको हम लोग कॉन्टिनेंटल टाइप ऑफ क्लाइमेट के नाम से भी कहते हैं। फिर हमको दिखता है क्या, मालवा प्लेट्यू। मालवा प्लेट्यू में जो एवरेज रेनफॉल है वो 75 सेंटीमीटर के आसपास दिखती है। मालवा प्लेट्यू वेस्ट में मतलब अपना मैक्सिमम रेनफॉल अरेबियन सी से रिसीव करता है।
ऐसा कहा जाता है कि पूरी दुनिया में सबसे अच्छा क्लाइमेट कहीं का है या इंडिया में सबसे अच्छा क्लाइमेट कहीं का है तो मालवा का है। और ये किसने कहा था? ये फयान ने कहा था। तो ये भी चीज़ आप याद रखिएगा। और यहाँ से आप देखते हो मालवा में कैसा मॉडरेट टाइप ऑफ क्लाइमेट है, आपका टेम्परेट क्लाइमेटिक कंडीशन पड़ती है। और यहीं पे मालवा की एक लोकल विंड है जो आपको दिखती है, शब ए मालवा, जो आपको याद रखना। फिर विंध्य माउंटेन रेंजेस वाला रीजन, ये जो है बोथ अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल से रेनफॉल रिसीव करता है। और ये क्या ईस्टर्न साइड है, बे ऑफ बंगाल के तरफ आपके ज़्यादा झुकाव इसका दिखेगा। तो साइक्लोनिक इफेक्ट जो होते हैं बे ऑफ बंगाल से, उसके वजह से भी यहाँ पर बारिश होती है। तो बे ऑफ बंगाल के साइक्लोनिक इफेक्ट्स की वजह से रेनफॉल भी यहाँ पर होगी, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। और लास्ट जो आता है नर्मदा वैली रीजन, तो जो नर्मदा वैली रीजन है वहाँ पर रेनफॉल एक सौ दस, सौ से एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर के आसपास होती है। यहाँ भी बोथ अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल से बारिश होगी, मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट आपको मिलता है। तो ये और कोपन के अकॉर्डिंग मध्य प्रदेश को तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है। कोपन के अकॉर्डिंग मध्य प्रदेश के क्लाइमेट को तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है। तो वो ये हिस्से आपके जो सामने दिख रहे हैं, सबसे पहले hot summer Mediterranean climate, hot summer Mediterranean climate, tropical savanna climate और हॉट सेमी एरिड क्लाइमेट। और ये जो कोड है वो याद रख लीजिएगा, आपको बस ये कोड याद रखना है कि सी एस ए मतलब क्या, सी एस ए मतलब हो गया hot summer Mediterranean climate, C S A मतलब क्या, hot summer Mediterranean climate, A W A मतलब ट्रॉपिकल सवाना क्लाइमेट और B S H hot semi arid है ना, बी एस एच मतलब क्या, hot semi arid, A W मतलब सवाना और सी एस ए मतलब समर मेडिटेरियन। तो याद रखना जहां सी आ गया, जहां सी आ गया वहां मेडिटेरियन वर्ड आ जाएगा, जहां डब्ल्यू वर्ड आ गया वहां सवाना आ जाएगा, यहाँ एस एच वर्ड आ गया वहाँ एरिड आ जाएगा, जहाँ एस एच वर्ड आ गया वहाँ एरिड आ जाएगा। ऐसे याद रखने के लिए आप दो चार बार इसको देख लोगे तो आराम से आपको याद हो जाएगा। और इसी तरीके से हम लोग इसको तोड़ सकते हैं किसके, आपके मध्य प्रदेश के क्लाइमेट को। तो ये आपका एक टॉपिक यहाँ पे धीरे धीरे हम लोगों ने कंप्लीट कर दिया, क्या, क्लाइमेट ऑफ मध्य प्रदेश। और इसी के साथ जो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग लेके जा रहे हैं वो क्या है, मध्य प्रदेश का। तो नेक्स्ट जो टॉपिक है वो यहाँ से हमारा है क्या, मिनरल्स ऑफ एमपी। जैसे कि इसकी बात करते हैं मध्य प्रदेश के मिनरल्स, तो एमपी का जो मिनरल वाला टॉपिक है इतना गजब है कि इतना छोटा सा और आपको प्री में सीधे सीधे हर बार यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। कभी ऐसा नहीं हुआ कि MPPSC प्री में मिनरल से रिलेटेड जो उसने क्वेश्चन से नहीं पूछे हैं। तो मध्य प्रदेश के मिनरल्स की जब हम बात करते हैं तो मध्य प्रदेश के मिनरल की जब बात करते हैं तो एमपी में जो मिनरल्स है वो कहाँ कहाँ पर, पर मिलते हैं। जैसे कि हम बात करेंगे मेनली सीधे मिनरल्स के ऊपर आएंगे, उसके उससे पहले कि 1995 में मिनरल्स के एक्सकेवेशन के लिए, 1995 में मिनरल्स के एक्सकेवेशन के लिए मध्य प्रदेश गवर्नमेंट अपनी पहली मिनरल पॉलिसी लेके आया था। एमपी गवर्नमेंट अपनी फर्स्ट मिनरल पॉलिसी लेके आया था 1995 में। लेकिन क्या हुआ कि साल 2000 में मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हो गया, इस वजह से मध्य प्रदेश सरकार को अपनी लेटेस्ट मिनरल पॉलिसी लेके आनी पड़ी। मध्य प्रदेश सरकार को क्या करना पड़ा, अपनी लेटेस्ट मिनरल पॉलिसी लेके लॉन्च करनी पड़ी साल 2010 में। और उसी के बाद हम देखते हैं कि फिर 1962 के में भी हम एक बॉडी देखते हैं, MP mineral development corporation, MP mineral development corporation, इसको सेटअप कब किया गया, तो इसको भोपाल में सेटअप किया गया था 1962 में। तो ये कुछ फैक्ट है जो हमको मिनरल से रिलेटेड कुछ बॉडीज के दिखते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश में कोल की माइनिंग जो है, कोल की माइनिंग एक कंपनी करती है जिसका नाम है एनसीएल, और इसी एनसीएल की कुछ सब कंपनीज है जिसको हम लोग बोलते हैं वेस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड। क्या? वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिसका हेडक्वार्टर जो है आपका नागपुर में सिचुएटेड है। एक और कंपनी हम देखते हैं जिसका नाम है SECL, South Eastern Coalfield Limited, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बिलासपुर में है। साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर? बिलासपुर में है। और एक और कंपनी हम देखते हैं जिसका नाम है एनसीएल, नदन कोलफील्ड्स लिमिटेड। तो नदन कोलफील्ड लिमिटेड इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? आपका सिंगरौली में है। तो मध्य प्रदेश में हम लोग देखते हैं ऐसे कुछ कंपनियां हमको दिखाई देती है। और आप लोग जैसे देखोगे कि ये जो जितनी भी तीनों कंपनियां हैं ये कोल इंडिया की सब्सिडरी कंपनीज है। किसकी सब्सिडरी कंपनीज है? कोल इंडिया की सब्सिडरीज कंपनीज है। WCL Western Coalfields Limited headquarter Nagpur, SECL headquarter Bilaspur, NCL headquarter Singrauli, जो मध्य प्रदेश में माइनिंग का काम करते हैं। मध्य प्रदेश में किसका काम करते हैं? माइनिंग का काम करते हैं। लेकिन किसकी माइनिंग का काम करते हैं? तो मध्य प्रदेश में कोल की माइनिंग का काम जो है ये तीनों बॉडीज करती है। इसके अलावा जब मध्य प्रदेश के जब हम मेजर मिनरल्स की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश के जो हमको मेन मेन मिनरल्स मिलते हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट मिनरल हमारा कौन सा है, इसकी ही बात कर लेते हैं, कोल। तो मध्य प्रदेश में कोल की जो फेमस फेमस माइंस है, या कोल को तीन हिस्सों में तोड़ा जाता है, ये आपके कौन कौन से रीजन है? सबसे पहले आपका सतपुड़ा तवा शाहपुर रीजन, पेंच कन्हान रीजन और बघेलखंड रीजन। तो जो तवा शाहपुर रीजन है, तवा शाहपुर रीजन में आपको एक कोल फील्ड दिखती है। बेसिकली आपसे पूछेगा कि कोल का तवा शाहपुर रीजन कहाँ पर है, तो कोल का जो तवा शाहपुर रीजन है, तो कोल का जो तवा शाहपुर रीजन है आपको मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा। और यहाँ पर आपको कौन से कोल फील्ड्स मिलेंगे? पाथाखेड़ा कोल फील्ड्स आपको यहाँ पर मिलेगी। कौन सी कोल फील्ड्स? पाथाखेड़ा कोल फील्ड्स। तो आपसे कभी कोई पूछेगा कि मध्य प्रदेश में पाथाखेड़ा कोलफील्ड कहाँ है, तो मध्य प्रदेश में पाथाखेड़ा कोलफील्ड बैतूल डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। और इसी पाथाखेड़ा कोलफील्ड से जो कोयला है किसको भेजा जाता है? इसी पाथाखेड़ा कोलफील्ड से जो कोयला है भेजा जाता है किसको? सतपुड़ा थर्मल पावर प्लांट को। इसके अलावा आप देखोगे कि मध्य प्रदेश में जो आपको अगला वो जो दिखता है वो कौन सी है? मध्य प्रदेश में जो आप देखोगे कि जो अगली जो आपको दिखाई देती है वो कौन सा है? पेंच कन्हान रीजन। अगला जो क्या है कौन सा? पेंच कन्हान रीजन। और जो पेंच कन्हान रीजन है, ये जो पेंच कन्हान रीजन है यहाँ पर जो है ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा? तो पेंच कन्हान रीजन मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में आपको पड़ने वाला है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में आपको पेंच कन्हान रीजन पड़ने वाला है। और यहीं से हम बात करते हैं तो जो तीसरी चीज़ निकल के आ रही है पेंच कन्हान के बाद जो है आपका कौन सा? बघेलखंड। और बघेलखंड में आपको एक कोल फील्ड दिखती है। हालांकि पेंच कन्हान के बारे में एक फैक्ट और बता दूं कि इस पेंच कन्हान कोल फील्ड्स में आपको क्या है कि आपको कुछ माइंस मिलती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, चिक आपका तामिया माइंस। आपसे कभी कोई पूछे तामिया कोलफील्ड्स कहाँ पर है, तो तामिया कोलफील्ड छिंदवाड़ा में है। ठीक, आपसे कोई पूछेगा कि न्यूटन चिखली कोल माइंस, कौन सी coal mines? Newton Chikhli coalfields कहाँ पर है, तो न्यूटन चिखली कोलफील्ड्स भी आपकी छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में है। आपसे कोई पूछेगा कि मध्य प्रदेश में परासिया माइंस कहाँ पर है? तो परासिया माइंस ही मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में है। आपसे किसी ने पूछा कि मध्य प्रदेश में एक लहरा माइंस कहाँ पर है? तो एक लहरा माइंस ही मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में है। और कभी आपसे किसी ने पूछा कि तवा माइंस मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो तवा माइंस आपके मध्य प्रदेश के बैतूल में है। छतरपुर कोल माइंस कहाँ पर है? तो छतरपुर बैतूल जिले में एक छोटा सा गाँव पड़ता है, तो वहाँ पर छतरपुर माइंस वहाँ पर आपको दिखेगी। तो तवा शाहपुर बैतूल डिस्ट्रिक्ट में, पेंच कन्हान आपका छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में। और जो तीसरा पार्ट जाता है वो है आपका बघेलखंड वाला। जो तीसरा पार्ट जाता है वो कौन सा आपका बघेलखंड। और बघेलखंड में आप दो रीजन इसके देखते हैं। बघेलखंड में दो रीजन कौन कौन से देखोगे? तो बघेलखंड के वो दोनों रीजन जैसे आप देखोगे, पहला रीजन कौन सा निकल के आएगा वो है आपका सिंगरौली बेसिन, वो है आपका सिंगरौली बेसिन। और एक और बेसिन आपका कौन सा है? सुहागपुर बेसिन। कौन सा बेसिन? सुहागपुर बेसिन। फिर जैसे कि हम यहाँ से बात करते हैं कि जो हमारा एक बेसिन जा रहा है कौन सा? सिंगरौली बेसिन है ना। हमारा कौन सा बेसिन जा रहा है? हमारा एक बेसिन जा रहा है सिंगरौली बेसिन। तो इस सिंगरौली बेसिन की खास बात क्या है? तो इस सिंगरौली बेसिन में आपको एक कोल फील्ड मिलती है जिसका नाम है झिंगुरडा। एक कोल फील्ड मिलती है जिसका नाम क्या है? झिंगुरडा कोल फील्ड, जिसको थिकेस्ट कोल फील्ड बोला गया। जिसको क्या बोला गया? जिसको थिकेस्ट कोल फील्ड बोला गया है। तो कभी आपसे पूछे कि झिंगुरडा तो जो है वो कहाँ पर है? तो झिंगुरडा आपके सिंगरौली में, और ये थिकेस्ट कोल फील्ड। और यहाँ से जो कोयला जाता है, यहाँ से जो कोयला है वो विंध्याचल थर्मल पावर प्लांट को भेजा जाता है। किसको भेजा जाता है? विंध्याचल थर्मल पावर प्लांट को यहाँ से कोयला भेजा जाता है। फिर जैसे कि आप देखोगे कि यहीं पर आपको दिखेगा सुहागपुर बेसिन। कौन सा बेसिन? सुहागपुर बेसिन, जो मध्य प्रदेश के आपके कौन से डिस्ट्रिक्ट में दिखेगा? ये मध्य प्रदेश के उमरिया और शहडोल डिस्ट्रिक्ट में दिखने वाला है। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में? उमरिया और शहडोल डिस्ट्रिक्ट में आपको कौन सा बेसिन मिलने वाला है? यहाँ पर आपको मिलने वाला है क्या? सुहागपुर बेसिन। और यहीं पर आपको मिले हैं कोल बेड मीथेन के रिजर्व्स। यहाँ पर किसके रिजर्व्स मिले हैं? तो यहाँ पर मिले हैं कोल बेड मीथेन के रिजर्व्स। तो अभी कभी आपसे पूछे कि कोल बेड मीथेन के रिजर्व्स कौन से बेसिन में मिले, तो कोल बेड मीथेन के रिजर्व सुहागपुर बेसिन में मिले हैं। और कोल बेड मीथेन क्या है? कोल के बेड के ऊपर मीथेन गैस के ट्रेसेस मिले, जिसको एनर्जी बनाने के लिए क्रिएट यूज किया जा सकता है। और ये कोल बेड मीथेन के रिजर्व जो है किसने ओन कर लिए है? रिलायंस इंडिया लिमिटेड ने इसको ओन कर लिया। और यहाँ से अब एक पाइपलाइन बन रही है जो प्रयागराज के पास फूलपुर पड़ता है, वहां तक वो पाइपलाइन कनेक्ट होगी इस गैस के सप्लाई के लिए। इसी के साथ यहाँ की जो प्रोमिनेंट माइंस जो आपको दिखती है वो मिलती है कौन सी? जोहिला माइंस, जोहिला माइंस। फिर आपको एक और माइंस दिखती है Korar mines, Johila mines, Korar mines, Sonhat mines, Sonhat mines. तो ये जो तीनों माइंस है ये आपकी कहाँ पर है? आपकी इसी सोहागपुर बेसिन में है। और यहाँ से जो कोयला निकलता है ये SECL कोयला निकालती है। यहाँ से कोयला निकालने वाली कंपनी का नाम क्या है? SECL है। सिंगरौली से कोयला निकालने वाली कंपनी का नाम NCL है। और ये जो तवा शाहपुर और छिंदवाड़ा बेसिन से कोयला निकालने वाली कंपनी का नाम क्या है? WCL है। यहाँ से WCL कोयला निकालती है। तो इस तरीके से मध्य प्रदेश में जो कोल है वो निकलता है। वैसे तो मध्य प्रदेश की कोल में जो रैंक है वो थर्ड रैंक है कोल के प्रोडक्शन में, लेकिन पिछली बार जब हमने देखा तो पिछली बार MPPSC ने पुराना डेटा ही माना है। MPPSC अभी भी कोल में एमपी की रैंक कौन सी मानता है, फोर्थ रैंक मानता है। और जाते जाते एक खास बात बता दूं कि मध्य प्रदेश में कौन सा कोयला मिलता है, तो मध्य प्रदेश में बिटुमिनस कोल मिलता है। मध्य प्रदेश में कौन सा कोल मिलता है, तो मध्य प्रदेश में बिटुमिनस कोल मिलता है। तो ये भी याद रखिएगा, जो सेकंड क्वालिटी का कोल है, सबसे हाईएस्ट क्वालिटी का कोल है आपका एंथ्रासाइट, एंथ्रासाइट के बाद बिटुमिनस, बिटुमिनस के बाद लिग्नाइट और लिग्नाइट के बाद पीट। तो ऐसे चार प्रकार के जो ग्रेड है कोल में मिलते हैं। तो मध्य प्रदेश में हाईएस्ट क्वालिटी का कोल जो है वो बिटुमिनस कोल मैक्सिमम मिलता है। मध्य प्रदेश की पहली मिनरल पॉलिसी 1995 में आई थी, लेटेस्ट मिनरल पॉलिसी 2010 में आई कि किस तरीके से हम लोग नए मिनरल्स का एक्सकेवेशन कर सकते हैं, किस किस तरीके से मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हैं। मध्य प्रदेश में एमपी मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन 1962 में सेटअप किया गया। मध्य प्रदेश में कोल के जो रीजन है, तवा शाहपुर बैतूल में, पेंच कन्हान आपका छिंदवाड़ा में, सिंगरौली आपका सिंगरौली जिले, झिंगुडा माइंस जो थिकेस्ट कोल फील्ड है, सुहागपुर में आपको जोहिला माइंस, कोरार माइंस और सोनहट माइंस आपको सुहागपुर में दिखती है। तो ये कोल से रिलेटेड बेसिक बेसिक सी जो बातें हैं जो हमको याद रखना है। उसके अलावा मध्य प्रदेश के जो अदर मिनरल हमको मिलने वाले हैं, तो मध्य प्रदेश का एक और मिनरल आपका कौन सा है, वो है आपका क्या, मैंगनीज। एक और मिनरल कौन सा है मध्य प्रदेश का, वो है मैंगनीज। मैंगनीज की जब बात करते हैं तो मध्य प्रदेश की मैंगनीज प्रोडक्शन में जो रैंक है, Madhya Pradesh rank first in the production of manganese. Madhya Pradesh की रैंक मैंगनीज प्रोडक्शन में जो रैंक है वो फर्स्ट रैंक है। इसी के साथ आप देखोगे कि ये जो आपका मैंगनीज है ये कहाँ यूज़ होता है, मैंगनीज का यूज़ बेसिकली स्टील इंडस्ट्री में होता है। कौन सी इंडस्ट्री में होता है, मैंगनीज का यूज़ बेसिकली स्टील इंडस्ट्री में होता है। अब एक और चीज़, मध्य प्रदेश में मैंगनीज क्यों मिल जाता है, क्योंकि मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट के आसपास वाले इलाकों में धारवाड़ रॉक सिस्टम मिलता है और जहाँ धारवाड़ रॉक सिस्टम वहाँ मैंगनीज कॉपर वगैरह मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो एक ये भी चीज़ हमको यहाँ से याद रखना है। इसी के अलावा मैंगनीज मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलता है, तो मैंगनीज मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में मिलता है। मैंगनीज मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलता है, तो मैंगनीज मध्य प्रदेश के बालाघाट। इसके अलावा मैंगनीज मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में भी जो मैंगनीज है आपको मिलता है। लेकिन मैंगनीज का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन मध्य प्रदेश का कौन सा डिस्ट्रिक्ट करता है, तो मैंगनीज का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन एमपी का बालाघाट डिस्ट्रिक्ट करता है। और मैंगनीज की जो फेमस फेमस माइंस है जो हमको एमपी में दिखाई देती है, तो मैंगनीज की जो सबसे प्रोमिनेंट माइंस जो है एमपी में दिखाई देती है वो कौन सी है, आपकी Bharveli mines, Bharveli manganese mines. कौन सी माइंस है, भारवेली माइंस। ये मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो भारवेली माइंस जो है मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में आपको पड़ेगी। भारवेली माइंस मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में, बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में आपको पड़ने वाली है। उसके अलावा आप देखोगे कि मैंगनीज की एक माइंस है सीता पटोर माइंस। कौन सी माइंस है, सीता पटोर माइंस। सीता पटोर माइंस भी आपकी बालाघाट में है। फिर मैंगनीज की एक और माइंस है उकवा माइंस। उकवा माइंस भी मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में है। और मैंगनीज की एक और माइंस है तिरोड़ी माइंस। तो तिरोड़ी माइंस भी जो मैंगनीज की है, मैंगनीज की वो कहाँ पर है, वो आपके बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में है। तो ये चारों जो मैंगनीज की माइंस मैंने आपको बताई है, ये चारों मैंगनीज की माइंस मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपको मिल रही है, तो ये सारी की सारी माइंस मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में है। इसको अपने को याद रखना है। Bharveli mines, Sitapatore mines, Ukwa mines और तिरोड़ी माइंस। तो सभी सभी माइंस कहाँ पर है, सभी की सभी माइंस आपके मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखाई देती है। और मैंगनीज के प्रोडक्शन है मध्य प्रदेश की रैंक क्या है? मैंगनीज के प्रोडक्शन है मध्य प्रदेश की जो रैंक है वो फर्स्ट रैंक है। तो इसको भी अपने को थोड़ा सा यहाँ से याद रखना है, रहेगी इतनी बातें याद। फिर जैसे यहाँ से चले गए तो एक और चीज़ मध्य प्रदेश में जो बहुत खास है कि मैंगनीज की माइनिंग मध्य प्रदेश में कौन करता है, तो मैंगनीज की जो माइनिंग है वो कौन सी बॉडी करती है, तो एक कंपनी है जिसका नाम है M O I L, M O I L manganese ore India limited, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नागपुर। तो मध्य प्रदेश में जो मैंगनीज की माइनिंग का काम करती है वो एम ओ I L करती है। और अगर आप पूछो कि एग्जाम में लिए क्या है, तो एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि भारवेली मैंगनीज माइंस मध्य प्रदेश में कहाँ पर है, तो भारवेली मैंगनीज माइंस मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में है। तो मध्य प्रदेश में हमको क्या मिल रहा है? मध्य प्रदेश में हमको मिल गया मैंगनीज। और मैंगनीज के बाद अगर देखते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट मिनरल मध्य प्रदेश का एक और कौन सा है, वो है आपका कॉपर। वो है आपका क्या? कॉपर। तो मध्य प्रदेश में कॉपर का प्रोडक्शन कहाँ पर होता है? जैसे कि हम बात करें कि मध्य प्रदेश की कॉपर में रैंक क्या है, तो मध्य प्रदेश में कॉपर की रैंक जो है फर्स्ट है। मध्य प्रदेश पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा कॉपर का प्रोडक्शन एट प्रेजेंट कर रहा है। मध्य प्रदेश मैंगनीज का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कर रहा है। कॉपर का सबसे ज़्यादा यूज़ कहाँ पर होता है? इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज में होता है। कौन सी इंडस्ट्री में? इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज में, यूटेंसिल्स वगैरह बनाने में कॉपर का यूज़ होता है। उसके अलावा आप देखोगे मध्य प्रदेश में कॉपर सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है, तो मध्य प्रदेश में कॉपर सबसे ज़्यादा बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में होता है, तो ये भी याद रखिएगा। और मध्य प्रदेश में जो कॉपर की जो सबसे प्रोमिनेंट माइन है, मध्य प्रदेश में कॉपर की जो सबसे प्रोमिनेंट माइन है उसका नाम क्या है? उसका नाम है मलाजखंड कॉपर माइन। उसका नाम क्या है? मलाजखंड, उसका नाम है मलाजखंड कॉपर माइंस। और ये मलाजखंड कॉपर माइंस मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? मलाजखंड कॉपर माइंस मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में है। ये कैसी माइन है? ये एक ओपन पिट माइन है। ये कैसी माइन है? ओपन पिट माइन है। और यहाँ पर माइनिंग करने के लिए कंपनी है जिसका नाम है Hindustan copper limited. Hindustan copper limited. तो हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड ने अपना प्लांट यहाँ पर सेटअप किया था इन द ईयर 1982। तो हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड का प्लांट यहाँ कब सेटअप किया गया? तो हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड का जो प्लांट है 1982 में यहाँ पर सेटअप किया गया था। तो मलाजखंड कॉपर माइन कहाँ पर है? मलाजखंड कॉपर माइन आपके बालाघाट में सिचुएटेड है। फिर जैसे यहाँ से देखोगे तो एक और चीज हम देख रहे हैं, तो कॉपर में क्या है? कॉपर में फर्स्ट रैंक है प्रोडक्शन में, इलेक्ट्रिकल यूटेंसिल्स में होता है। मध्य प्रदेश के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट कॉपर के प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है। मलाजखंड कॉपर माइन कहाँ पर है? बालाघाट में। इसके अलावा मध्य प्रदेश में जो अदर माइन दिखती है, एक और है आपकी कौन सी? शीतल पानी माइंस। तो शीतल पानी माइंस मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो शीतल पानी माइंस ही मध्य प्रदेश के बालाघाट और मंडला डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर पे दिखती है। तो शीतल पानी माइंस जो है बालाघाट और मंडला डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर पे, बेसिकली इसका जो मेन एरिया है बालाघाट ही पड़ने वाला है। तो यहाँ से भी हिंदुस्तान कॉपर प्रोजेक्ट लिमिटेड ही कॉपर निकालता है। तो याद रखिएगा कि मलाजखंड कॉपर माइन आपका कहाँ पर सिचुएटेड है? तो मलाजखंड कॉपर माइन आपका बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। एक और याद रखना कि मैग्नीज माइन कहाँ पर है? तो मैग्नीज भारवेली माइंस जो है मैग्नीज वो भी कहाँ पर है? आपके बालाघाट में है। तो ये दो मिनरल आपके काम काम के यहाँ से निकल के आ गए, एक आ गया आपका मैंगनीज, दूसरा आ गया आपका कॉपर। फिर तीसरी चीज चलते हैं तो तीसरे अब मिनरल जो है हम लोग लाइन से बड़े बड़े मिनरल्स हैं उनको देखते चलेंगे कि जैसे आपसे पूछेगा कि मध्य प्रदेश में लाइमस्टोन का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा कौन करता है, तो आप सभी को पता है कि लाइमस्टोन कहाँ मिलेगा?
जहां पर विंध्यन रॉक सिस्टम मिलेगा वहां पर लाइमस्टोन मिलेगा। और मध्य प्रदेश में विंध्यन रॉक सिस्टम आपको कटनी के आसपास, ग्वालियर के आसपास अलग अलग इलाकों में मिलते हैं। तो मध्य प्रदेश में लाइमस्टोन का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कौन सा डिस्ट्रिक्ट करता है? मध्य प्रदेश में लाइमस्टोन का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कटनी डिस्ट्रिक्ट करता है। इसलिए कटनी डिस्ट्रिक्ट को एक टाइटल के नाम से पुकारा जाता है। कटनी डिस्ट्रिक्ट को हम लोग क्या कहते हैं? Lime city of MP. Madhya Pradesh में चूना नगरी के नाम से किसको कहा जाता है? मध्य प्रदेश के चूना नगरी के नाम से कटनी डिस्ट्रिक्ट को कहा जाता है। और फिर यहीं से एक और फैक्ट देखोगे इसी के बारे में कि उस वो जो नेक्स्ट फैक्ट कौन सा निकल के आता है कि लाइमस्टोन कौन सी इंडस्ट्री में होता है? सीमेंट इंडस्ट्री में। इसलिए मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा सीमेंट इंडस्ट्री कहाँ दिखती है आपको? इसी वाले रीजन में दिखती है, कटनी सतना के आसपास। फिर आप देखोगे जिप्सम, जिप्सम भी कहाँ यूज होता है? जिप्सम भी सीमेंट इंडस्ट्री में यूज होता है। और जिप्सम क्या करता है? सीमेंट के सेटिंग टाइम को कम या ज़्यादा करता है। तो जो जिप्सम है, जिप्सम मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलता है? जिप्सम मध्य प्रदेश के रीवा डिस्ट्रिक्ट में मिलता है। और जिप्सम का यूज कहाँ होता है? जिप्सम का यूज सीमेंट इंडस्ट्री में होता है। जिप्सम का यूज कहाँ होता है? जिप्सम का यूज सीमेंट इंडस्ट्री में हमको दिखाई देता है। इसके अलावा आप देखोगे तो इसके अलावा आपको एक और चीज़ क्या है जो दिखाई देगी, तो एक और मिनरल है आपका कौन सा? ग्रेफाइट। तो ग्रेफाइट मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में होता है? तो ग्रेफाइट का यूज़ क्या है? ग्रेफाइट का यूज़ बेसिकली पेंसिल बनाने में, ग्रेफाइट का use basically as a lubricant use होता है। ग्रेफाइट का यूज़ हम लोग देखते हैं कि इलेक्ट्रोड बनाने में होता है। तो ग्रेफाइट मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में होता है? ग्रेफाइट मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में होता है। फिर आप पांचवें नंबर पर देखोगे कि वेनेडियम, वेनेडियम अभी अभी मध्य प्रदेश में मिला है। वेनेडियम बेसिकली रॉकेट वगैरह के मटेरियल बनाने में, मतलब स्पेस रिसर्च में बहुत हेल्प हो जाएगी हमारे को वेनेडियम मिलने से। और वेनेडियम की माइनिंग भी स्टार्ट हो गई है और मध्य प्रदेश में पहली बार वेनेडियम मिला है और इंडिया में वेनेडियम बहुत कम जगह पर मिलता है। तो वेनेडियम एमपी में कहाँ पर मिला है? वेनेडियम मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में मिला है, बहुत खास क्योंकि रॉकेट के मटेरियल बनाने में यूज होता है। फिर वो आपसे पूछेगा टिन मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलता है? क्या टिन मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलता है? तो टिन मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में मिलता है। टिन मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में? टिन मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में मिलता है। तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा। फिर यहाँ से आगे चले गए, फिर यहाँ से आगे चले गए तो एक और चीज़ क्या है? Limestone, gypsum, graphite, vanadium, tin. और फिर उसने आपसे पूछा कि मध्य प्रदेश में एस्बेस्टोस कहाँ मिलता है? मध्य प्रदेश में एस्बेस्टोस कहाँ मिलता है? तो मध्य प्रदेश में एस्बेस्टोस जो है आपका झाबुआ मिलता है, एस्बेस्टोस झाबुआ में। फिर उसने आपसे पूछा कि मध्य प्रदेश में डोलोमाइट कहाँ मिलता है? तो मध्य प्रदेश में भी जो डोलोमाइट है सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन अभी कहाँ हो रहा है? झाबुआ डिस्ट्रिक्ट में हो रहा है। तो डोलोमाइट भी झाबुआ में हो रहा है। फिर उसने आपसे पूछा कि मध्य प्रदेश में आप ये बताइए एस्बेस्टोस झाबुआ, डोलोमाइट झाबुआ, फेल्सपार कहाँ हो रहा है? तो एमपी में फेल्सपार का प्रोडक्शन जो लम्हेटा माइंस है कहाँ पर? जबलपुर में। तो जबलपुर की जो लम्हेटा माइंस है वहाँ पर फेल्सपार का प्रोडक्शन होता है। तो जबलपुर में कौन सी माइंस है? जबलपुर की जो लम्हेटा माइंस है यहाँ पर फेल्सपार का प्रोडक्शन हम लोग देखते हैं। तो ये भी एक फैक्ट याद रखिए ना। और उसी के साथ मध्य प्रदेश का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिनरल है जिसका नाम क्या है? डायमंड। बहुत इंपॉर्टेंट मिनरल है डायमंड। और जब भी डायमंड की बात आती है तो आप सभी को पता है कि मध्य प्रदेश में डायमंड का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ होता है? तो मध्य प्रदेश में डायमंड का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन पन्ना डिस्ट्रिक्ट करता है। तो कभी भी आ जाए कि डायमंड के लिए कौन सा डिस्ट्रिक्ट फेमस है, तो मध्य प्रदेश में डायमंड के लिए पन्ना डिस्ट्रिक्ट फेमस है। और डायमंड कौन से रॉक सिस्टम से हमको मध्य प्रदेश में मिलता है? तो कड़प्पा रॉक सिस्टम से मध्य प्रदेश में हमको जो डायमंड है बेसिकली मिलता है। कौन से रॉक सिस्टम से? कड़प्पा रॉक सिस्टम से मध्य प्रदेश में जो डायमंड है वो मिलता है। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा डायमंड के बारे में।
फिर यहाँ से एक और चीज़ वो आपसे पूछता है इसी डायमंड से रिलेटेड कि डायमंड मध्य प्रदेश का सबसे कैसा है, प्रीशियस मिनरल है। मध्य प्रदेश का मोस्ट प्रीशियस मिनरल कौन सा, इसी वाले मेंस में जो लास्ट वाला मेंस है उसमें पूछा था कि मध्य प्रदेश का सबसे प्रीशियस मिनरल कौन सा, डायमंड। सिर्फ तीन, तीन नंबर का क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश का सबसे प्रीशियस मिनरल कौन सा, डायमंड। और इसी डायमंड के बारे में अगर आपसे पूछे कि डायमंड पन्ना के अलावा कहाँ पर मिलता है, तो डायमंड पन्ना के अलावा एक और डिस्ट्रिक्ट है और उस डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या है, उस डिस्ट्रिक्ट का नाम है छतरपुर। तो पन्ना के अलावा जो डायमंड है वो छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में भी हमारे डायमंड के रिजर्व्स हमको मिलते हैं। और डायमंड की जो प्रोमिनेंट माइंस है जो एमपी मिलने वाली है, तो डायमंड की जो प्रोमिनेंट माइंस जो है मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है वो माइंस कौन कौन सी है उनके बारे में बात कर लेते हैं। डायमंड की जो सबसे इंपॉर्टेंट माइन है एक कौन सी माइंस है, मझगवा माइंस। कौन सी माइंस है, मझगवा डायमंड माइन। तो मझगवा डायमंड माइन मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, मध्य प्रदेश के पन्ना डिस्ट्रिक्ट में है। रामखेरिया डायमंड माइंस, कौन सी माइंस है, रामखेरिया डायमंड माइंस। तो रामखेरिया डायमंड माइंस मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, वो भी पन्ना डिस्ट्रिक्ट में है। फिर उसने आपसे पूछा हिनोता डायमंड माइंस, मध्य प्रदेश में हिनोता डायमंड माइन कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो हिनोता डायमंड माइन जो है वो भी मध्य प्रदेश के पन्ना डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेगी। और फिर यहीं से एक और उसने क्वेश्चन पूछा कि अंगोर माइंस कहां पर है, कौन सी माइंस, अंगोर डायमंड माइंस। तो ये जो अंगोर डायमंड माइंस है मध्य प्रदेश के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेगी। कौन से डिस्ट्रिक्ट में, अंगोर डायमंड माइंस मध्य प्रदेश के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा। और फिर उसने यहां से एक और क्वेश्चन पूछा कि बक्सवाहा फॉरेस्ट एमपी में कहां पर है। अभी रिसेंटली में छतरपुर जिले के बक्सवाहा के जंगलों में डायमंड के रिजर्व्स मिले हैं, तो बक्सवाहा डायमंड माइंस कहां पर है, तो बक्सवाहा डायमंड माइंस मध्य प्रदेश के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा। तो यहां से ये चीज निकल के आ गई कि मध्य प्रदेश में डायमंड जो है पन्ना डिस्ट्रिक्ट में मिलता है, उसके अलावा छतरपुर में मिलता है। कड़प्पा रॉक सिस्टम से हमको डायमंड मिलता है। डायमंड एक प्रीशियस मिनरल है। जो डायमंड की माइंस है वो कौन कौन सी, मझगावा माइंस है, रामखेरिया माइंस है, हिनोता माइंस है, अंगोर माइंस है, बक्सवा माइंस है। मझगावा माइंस आपका पन्ना में है, रामखेरिया माइंस आपका पन्ना में है, हिनोता माइंस आपका पन्ना में है, अंगोर माइंस छतरपुर में है और बक्सवा माइंस आपका छतरपुर में सिचुएटेड है। तो ये यहाँ से एक और चीज निकल के आ गई आपका कौन सा, डायमंड। तो डायमंड के बारे में इतनी चीजें हमको याद रखना है, रहेगी इतनी बात। इसके अलावा मध्य प्रदेश के कुछ जो दूसरे मिनरल भी मिलते हैं, तो दूसरे मिनरल में आपसे पूछता है कि मध्य प्रदेश में कैल्साइट कहाँ मिलता है, मध्य प्रदेश में कैल्साइट कहाँ मिलता है। तो एमपी में अगर आप बात करोगे कि मध्य प्रदेश में कैल्साइट कहाँ मिलता है, तो कैल्साइट मध्य प्रदेश के बड़वानी डिस्ट्रिक्ट में मिलता है। कैल्साइट मध्य प्रदेश में कहाँ मिलता है, कैल्साइट मध्य प्रदेश के बड़वानी डिस्ट्रिक्ट में मिलता है। तो इस फैक्ट को भी याद रखिएगा। फिर उसने आपसे क्वेश्चन पूछ दिया कि मध्य प्रदेश में कोरंडम कहाँ मिलता है, मध्य प्रदेश में कोरंडम कहाँ मिलता है, तो कोरंडम मध्य प्रदेश के सीधी और सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट में मिलता है। सीधी और सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट में आपको मध्य प्रदेश में कोरंडम मिलेगा, तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा। और सिंगरौली में कौन सी इसकी माइंस मिलेगी, तो सिंगरौली में आपको पिपरा परकोटा माइंस, कौन सी माइंस, पिपरा परकोटा माइंस सिंगरौली में आपको कोरंडम मिलने वाला है। तो एक ये भी फैक्ट यहाँ से हम कोरंडम के बारे में याद रख सकते हैं। तो कैल्साइट आपका बड़वानी, कोरंडम आपका सीधी। और इसी में आपसे वो एक और क्वेश्चन पूछेगा कि which city of Madhya Pradesh is known as marble city, Madhya Pradesh में मार्बल सिटी के नाम से किसको कहते हैं, मतलब मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा जो मार्बल है वो कहाँ मिलता है, तो मध्य प्रदेश में जो मार्बल है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा, मध्य प्रदेश में जो सबसे ज्यादा मार्बल है वो जबलपुर में मिलेगा। इसलिए मार्बल सिटी के नाम से किसको कहा जाता है, मार्बल सिटी के नाम से।
जबलपुर कहा जाता है। और इसी के साथ यहाँ से एक और चीज़ हम देखते हैं कि ये जो आपका जबलपुर है, यहाँ पर आपको कैसा मार्बल दिखता है, यहाँ पर आपको व्हाइट मार्बल दिखता है। लेकिन जैसे ही आप जाओगे कलर्ड मार्बल हमको कहाँ मिलता है, तो कलर्ड मार्बल आपको मिलेगा मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट है, मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में आपको कलर्ड मार्बल मिलेगा, मध्य प्रदेश के ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में आपको कलर्ड मार्बल मिलेगा। तो ये भी चीज़ हमको यहाँ से याद रखना है। तो लाइमस्टोन कटनी, जिप्सम आपका रीवा, ग्रेफाइट आपका बैतूल, वेनेडियम आपका बैतूल, टीन आपका Betul, asbestos Jhabua, dolomite Jhabua, feldspar Jhabua, calcite Barwani, corundum Sidhi, marble city Jabalpur. और यहीं से वो आपसे एक और क्वेश्चन जाते जाते पूछ लेगा कि मध्य प्रदेश में टंगस्टन कहाँ मिलता है, टंगस्टन कहाँ यूज होता है, टंगस्टन बल्ब में एज अ फिलामेंट यूज होता है, क्योंकि टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट 3500 डिग्री के आसपास होता है। तो टंगस्टन जो है मध्य प्रदेश में कहाँ मिलता है, तो टंगस्टन आपको आगर विलेज, कौन सा विलेज, आगर विलेज। अब आगर मालवा डिस्ट्रिक्ट नहीं जाना, आगर विलेज कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो आगर विलेज नर्मदापुरम में आपको टंगस्टन मिलता है। कहां पर, आगर विलेज नर्मदापुरम में आपको टंगस्टन मिलता है। तो ये भी फैक्ट यहां से याद रखिएगा। लेकिन अगर आप मुझसे गैसिंग पूछो तो MPPSC का ये बड़ा फेवरेट है, ग्रेफाइट मध्य प्रदेश में कहां से निकलता है, बैतूल। अंग्रेज कहते हैं मध्य प्रदेश में जब वो ग्रेफाइट निकाला करते थे कॉलोनियल पीरियड में, तो उन्होंने कहा है कि जब हम ब्रिटिश पीरियड में जो कॉलोनियल एरा में जब वो ग्रेफाइट हर जगह से दुनिया से निकाल रहे थे, तो उनका कहना था कि पूरी दुनिया में सबसे हाईएस्ट क्वालिटी का जो ग्रेफाइट निकलता है वो बैतूल डिस्ट्रिक्ट से निकलता है, और मैक्सिमम ग्रेफाइट उन्होंने निकाल के ले गए, बहुत कम रिजर्व बचे हुए हैं, क्या ना के बराबर है। तो याद रखिएगा ग्रेफाइट, क्यों, क्योंकि मध्य प्रदेश पीएससी कई बार इस क्वेश्चन को पूछ चुका है। तो याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश में ग्रेफाइट के रिजर्व हमको कहाँ पर दिखते हैं, तो मध्य प्रदेश के ग्रेफाइट के रिजर्व हमें बैतूल डिस्ट्रिक्ट में दिखते हैं। तो ये कुछ मिनरल्स है मध्य प्रदेश में, और इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट जो इंपॉर्टेंट मुझे लग रहे हैं। तो ये सब कुछ यहाँ पर लगभग हमारे मेन मेन मिनरल्स हमने कवर कर लिए। और इसी के अलावा एक और मिनरल मुझे याद आ गया कि वो उसका नाम क्या है, कैसेराइट। एक और मिनरल जो हम लोग देख रहे हैं उसका नाम क्या है, उसका नाम जो हम लोग देखते हैं कि कैसेराइट एमपी में कहाँ पर मिलता है। तो जो कैसेराइट है, कैसेराइट एमपी में मिलेगा कहाँ पर आपको, बैतूल डिस्ट्रिक्ट में। तो ये कुछ मिनरल्स हैं, इनको थोड़ा सा देख लीजिएगा। लगभग यहाँ से आपका काम हो जाना चाहिए कि इतने मिनरल्स हैं जो मध्य प्रदेश के कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स में मिलते हैं। और इसी के बाद हम जो नेक्स्ट टॉपिक है उसके तरफ चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग कौन सा चालू करने वाले हैं मिनरल्स के बाद, तो मिनरल्स के बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है ट्राइबल पर्सनैलिटीज ऑफ मध्य प्रदेश। वो कौन सा टॉपिक है, वो है आपका क्या, ट्राइबल पर्सनैलिटीज ऑफ मध्य प्रदेश। और जैसे कि हम लोग इसकी बात कर रहे हैं या ट्राइबल्स ऑफ एमपी, लेकिन पर्सनैलिटी से पहले क्या जरूरी है कि मध्य प्रदेश के ट्राइब्स के बारे में भी तो इन्फॉर्मेशन हो कि ट्राइब्स क्या है। एक ऐसा टॉपिक मध्य प्रदेश का जो कहीं ना कहीं geography का पार्ट है, लेकिन बहुत सारे लोग इसको बोलते हैं कि ये तो कल्चर का पार्ट है, लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि ये geography का पार्ट है, क्योंकि ट्राइब्स जो है ह्यूमन geography के अंतर्गत आती है। तो हम एक टॉपिक करने वाले हैं जिस टॉपिक का नाम क्या है, ट्राइब्स। और इसी के साथ मैं आपसे एक चीज़ पूछता हूं कि ट्राइब्स से आप लोग क्या समझते हो या ट्राइब्स कौन होते हैं। तो ट्राइब्स बेसिकली कौन होते हैं, tribes are the group of specific indigenous people who lives in remote and forest areas and cuts away from mainstream of social and economic development, and they have their own religious, social, cultural and political identity. और इनको ही क्या कहा जाता है, ट्राइब्स कहा जाता है। और जैसे कि आप ट्राइब्स की बात करते हो तो मध्य प्रदेश में जब हम ट्राइबल्स की बात कर रहे हैं तो एक और चीज़ निकल के आती है कि वो प्री में यहाँ से क्या क्या पूछता है। तो वो प्री में जो बेसिक चीज़ें आपकी यहाँ से पूछने वाला है वो किसी भी ट्राइब की आपसे लोकेशन पूछ सकता है, वो किसी भी ट्राइब से आप ट्राइब की आपको सबकास्ट पूछ सकता है, वो किसी भी ट्राइब की आपसे क्या पूछ सकता है, उसकी यहाँ से कोई डांस पूछ सकता है, वो किसी भी ट्राइबल ग्रुप के मैरिजेस के टाइप पूछ सकता है, और वो किसी भी ट्राइबल ग्रुप के किसी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी के बारे में पूछ सकता है। या तो उसको बहुत टफ क्वेश्चन बनाना होगा तो उसको अगर पूछना हो तो किसी ट्राइबल पर्सनैलिटी, किसी ट्राइबल गॉड के बारे में पूछ सकता है, जो बहुत कम चांसेस हैं। तो ट्राइब्स में वो आपकी इतनी चीज़ें यहाँ से पूछेगा। और इसी के साथ हम लोग देखेंगे कि एक बेसिक इंट्रोडक्टरी पार्ट की मध्य प्रदेश में ट्राइब्स में कौन कौन सी चीज़ें कवर होती है और हमें क्या क्या कवर करना है। तो ये इतनी चीज़ें हमको प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से कवर करना है। लेकिन मैं अगर आपको एक और चीज़ यहाँ से बता दूँ, वो एक और चीज़ क्या है कि जब भी हम मध्य प्रदेश में ट्राइब्स की बात करते हैं तो पहले एक बेसिक सा डेटा देखते हैं कि मध्य प्रदेश को क्या कहा जाता है। एमपी को कहा जाता है ट्राइबल स्टेट। मध्य प्रदेश को क्या कहा जाता है? ट्राइबल स्टेट, क्योंकि पॉपुलेशन वाइज पूरे देश में सबसे ज़्यादा जो आदिवासी समूह है वो कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। और मध्य प्रदेश में जो टोटल ट्राइबल पॉपुलेशन है वो एमपी की ट्राइबल पॉपुलेशन का कितना है? 21.1% है। और यहीं पर हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश में जो मैक्सिमम ट्राइब है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलती है, तो मध्य प्रदेश में जो मैक्सिमम ट्राइबल ग्रुप है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? धार डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा। और जो मिनिमम ट्राइबल ग्रुप है वो जो सबसे कम जनसंख्या जो ट्राइबल्स की है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलेगी, तो वो आपको भिंड डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा। तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा ट्राइब्स कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा ट्राइब धार डिस्ट्रिक्ट में और सबसे कम ट्राइब भिंड डिस्ट्रिक्ट में। लेकिन उसने क्वेश्चन को यहाँ पलट दिया और उसने पूछा कि मध्य प्रदेश में परसेंटेज वाइज मैक्सिमम ट्राइब्स कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में परसेंटेज वाइज मैक्सिमम ट्राइब्स कहाँ पर है, तो मध्य प्रदेश में परसेंटेज वाइज मैक्सिमम ट्राइब्स जो है आपका कहाँ पर है? अलीराजपुर में है। कितना? अलीराजपुर में आप देखोगे तो 89% जो ट्राइबल्स है वो कहाँ पर है? वो अलीराजपुर में रहते हैं। मतलब अलीराजपुर जिले की 89% जो जनसंख्या है वो कौन है? आदिवासी है। और यहीं से वो आपसे पूछता है कि परसेंटेज वाइज अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या आदिवासियों की कहाँ है, तो परसेंटेज वाइज सबसे कम जनसंख्या मध्य प्रदेश में आदिवासियों की भिंड जिले में है। भिंड में हम देखते हैं कि 0.4% के आसपास जो है ट्राइबल पॉपुलेशन हमको दिखाई देती है। तो ये एक बेसिक सा डेटा है जो हमको प्रीलिम्स के लिए याद करना है कि मध्य प्रदेश में जो मैक्सिमम ट्राइबल पॉपुलेशन कहाँ है, धार में है। मध्य प्रदेश में मिनिमम ट्राइबल पॉपुलेशन आपका भिंड में है। Percentage wise maximum tribal population Alirajpur में है और percentage wise minimum tribal population Bhind में है। तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा। और इसी के साथ यहाँ से कुछ बेसिक फैक्ट्स और लेके आते हैं कि वो हमसे क्या पूछता है कि मध्य प्रदेश में या इंडिया में जो नाइन्थ ऑफ अगस्त को क्या सेलिब्रेट किया जाता है, तो नाइन्थ ऑफ अगस्त को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड ट्राइबल डे, विश्व आदिवासी दिवस। कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो वर्ल्ड ट्राइबल डे जो है हम लोग नाइन्थ ऑफ अगस्त को सेलिब्रेट करते हैं। और इसी के साथ वो आपसे एक और क्वेश्चन पूछता है कि पंद्रह नवंबर को क्या सेलिब्रेट किया जाता है, तो पंद्रह नवंबर को जो सेलिब्रेट किया जाता है वो क्या किया जाता है, जनजातीय गौरव दिवस। क्या सेलिब्रेट किया जाता है, जनजातीय गौरव दिवस। तो जनजातीय गौरव दिवस कब सेलिब्रेट होता है, तो जनजातीय गौरव दिवस जो है आपका 15 नवंबर को सेलिब्रेट होता है। और इसी के साथ आप देखोगे कि एक और डेट आपसे उसने पूछी 31 अगस्त, तो 31 अगस्त को आप लोग क्या सेलिब्रेट करोगे? तो विमुक्त जाति दिवस। कौन सा जाति दिवस? विमुक्त जाति दिवस जो है आप कब सेलिब्रेट करोगे? तो विमुक्त जाति दिवस जो है आप सेलिब्रेट करोगे कौन से दिन? 31 अगस्त को। फिर आपको यहाँ से उसने पूछा कि 4 दिसंबर को आप लोग क्या सेलिब्रेट करते हो? तो 4 दिसंबर को हम लोग बोलेंगे टांट्या मामा बलिदान दिवस। कौन सा दिन सेलिब्रेट करते हैं? टांट्या मामा बलिदान दिवस। तो टांट्या मामा बलिदान दिवस हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं? टांट्या मामा बलिदान दिवस हम लोग जो है वो सेलिब्रेट करते हैं 4 दिसंबर को। तो अभी मैं आपको यहाँ से जो ये वाले टॉपिक्स चालू करने से पहले मैं एक बेसिक मिसलेनियस पार्ट बता देता हूँ जो हम लोग वहाँ टॉपिक के अंदर नहीं कर पाएंगे। और फिर यहीं से एक और चीज़ वो आपसे पूछता जाता है कि मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में एक और चीज़ है कि भील जो ट्राइबल कम्युनिटी रेडियो स्टेशन कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में जो कोरकू कम्युनिटी रेडियो स्टेशन, या आपसे वो पूछेगा कि मध्य प्रदेश का first tribal community radio station, Madhya Pradesh का पहला ट्राइबल कम्युनिटी रेडियो स्टेशन कहाँ खोला गया? तो मध्य प्रदेश का पहला जो ट्राइबल कम्युनिटी रेडियो स्टेशन है वो कहाँ पर खोला गया? अलीराजपुर में। कहाँ पर ओपन किया गया? वो अलीराजपुर में ओपन किया गया। कौन से ईयर में? 2011 में। और इसी के साथ वो आपसे पूछेगा कि कोरकू कम्युनिटी रेडियो स्टेशन कहाँ स्टार्ट किया गया? तो कोरकू कम्युनिटी रेडियो स्टेशन जो मध्य प्रदेश में स्टार्ट किया गया है वो स्टार्ट किया गया है कहाँ पर? वो स्टार्ट किया गया है आपका मध्य प्रदेश के खालवा। कहाँ पर? खालवा। और खालवा मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है? खालवा मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। फिर वो आपसे एक और क्वेश्चन पूछता है। क्वेश्चन क्या है कि उसने आपसे पूछा कि Gondi community radio station Madhya Pradesh में कहाँ पर है? गोंडी कम्युनिटी, क्या पूछा उसने? Gondi community radio station Madhya Pradesh में कहाँ पर है? Gondi community radio station Madhya Pradesh में कहाँ पर है? तो जो गोंडी कम्युनिटी रेडियो स्टेशन है मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? चिचोली। और ये चिचोली कहाँ पर पड़ता है? चिचोली मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में आपको पता पड़ेगा। फिर उसने आपसे एक और क्वेश्चन पूछा, Sahariya community radio station Madhya Pradesh में कहाँ सेटअप किया जा रहा है? क्या Sahariya community radio station Madhya Pradesh में कहाँ सेटअप किया जा रहा है? तो जो सहरिया कम्युनिटी रेडियो स्टेशन है वो मध्य प्रदेश में कहाँ सेटअप किया गया? वो किया गया श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में। तो सहरिया कम्युनिटी रेडियो स्टेशन कहाँ? श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में। फिर उसने एक और आपसे क्वेश्चन पूछा कि Baiga community radio station Madhya Pradesh में कहाँ सेटअप किया जा रहा है? तो बैगा कम्युनिटी रेडियो स्टेशन जो है आपका मध्य प्रदेश के डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में सेटअप हो रहा है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? वो आपके मध्य प्रदेश के डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में हम लोग सेटअप कर रहे हैं। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से हम याद रख सकते हैं। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट। तो एक ये चीज आपकी यहाँ से ये निकल के आ गई, तो ये भी हमको याद रखना है। इसके अलावा आप देखोगे कि एक और चीज आपकी क्या काम की कि मध्य प्रदेश में आपको तीन मोस्ट वल्नरेबल ट्राइब दिखती है। कितनी वल्नरेबल ट्राइब दिखती है मध्य प्रदेश में? थ्री मोस्ट वल्नरेबल ट्राइब दिखती है, मतलब मध्य प्रदेश की अति पिछड़ी जनजाति। तो मध्य प्रदेश की अति पिछड़ी जनजातियां कौन कौन सी है? मध्य प्रदेश की जो अति पिछड़ी जनजातियां है वो है आपकी कौन सी? बैगा, वो है आपकी कौन सी? भारिया, वो है आपकी कौन सी? भारिया, और वही है आपकी कौन सी? सहरिया। तो मध्य प्रदेश की अति पिछड़ी जनजाति कौन कौन सी है? बैगा, भारिया और सहरिया। और ये किन बेसिस पे इनको अति पिछड़ी बोला गया है? वो जो बेसिस है वो ये है कि यहाँ पर इनका एजुकेशनली बहुत ज़्यादा बैकवर्ड है, बहुत ज़्यादा रिमोट एरिया में रहते हैं।
आज भी प्रिमिटिव वे ऑफ एग्रीकल्चर करते हैं, तो इसलिए इनको मध्य प्रदेश की अति पिछड़ी जनजातियों कैटेगरी में रखा गया है। तो ये आपकी क्या निकल के आ गई, बैगा, भारिया और सहरिया कम्युनिटी हम लोग यहाँ से देखते हैं। इसी के अलावा एक क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि tribal health research institute Madhya Pradesh में कहां पर है। क्या क्वेश्चन पूछेगा वो कि tribal health research institute Madhya Pradesh में कहां पर है, ट्राइबल हेल्थ रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो जो ट्राइबल हेल्थ रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है। कहां पर? वो मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है आपका जबलपुर में। तो ट्राइबल हेल्थ रिसर्च इंस्टीट्यूट कहां पर है? Tribal health research institute Madhya Pradesh के जबलपुर में सिचुएटेड है। मध्य प्रदेश में कहाँ सिचुएटेड है? एमपी के जबलपुर में सिचुएटेड है। फिर जैसे कि आप यहाँ से देखोगे तो हम लोग एक और चीज़ क्या है कि यहीं से आपने क्वेश्चन पूछा तो एक क्वेश्चन क्या है, उसने आपसे पूछेगा कि मध्य प्रदेश में स्टेट ट्राइबल म्यूजियम कहां पर है। उसने क्वेश्चन क्या पूछा कि मध्य प्रदेश में स्टेट ट्राइबल म्यूजियम कहां पर है। तो मध्य प्रदेश में जो स्टेट ट्राइबल म्यूजियम है वो कहां पर है? आपके भोपाल में सिचुएटेड है। स्टेट ट्राइबल म्यूजियम मध्य प्रदेश में कहां पर है? भोपाल में है। फिर उसने आपसे एक और क्वेश्चन पूछा, सहरिया ट्राइबल म्यूजियम मध्य प्रदेश में कहां पर है। कौन सा क्वेश्चन पूछा? सहरिया ट्राइबल म्यूजियम एमपी में कहां पर है। तो जो सहरिया ट्राइबल म्यूजियम है वो मध्य प्रदेश में कहां बनाया गया है? तो सहरिया ट्राइबल म्यूजियम मध्य प्रदेश के श्योपुर में है। तो एक ये भी फैक्ट हम यहाँ से याद रख सकते हैं। फिर जैसे कि यहाँ से उसने एक और क्वेश्चन पूछा, तो उसने एक और क्वेश्चन क्या पूछा, बादल भोई ट्राइबल म्यूजियम मध्य प्रदेश में कहां पर है। क्या क्वेश्चन उसने पूछा? बादल भोई ट्राइबल म्यूजियम मध्य प्रदेश में कहां पर है। तो बादल भोई ट्राइबल म्यूजियम मध्य प्रदेश में, बादल भोई जो है ट्राइबल म्यूजियम जो है आपका मध्य प्रदेश में कहां पर है? बादल भोई ट्राइबल म्यूजियम आपके मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखता है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में आपको बादल भोई जो ट्राइबल म्यूजियम है वो दिखाई देगा। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखना, ठीक रहेगी इतनी बातें याद। तो ये आपका क्या हो गया, ये इतनी चीजें आपको ट्राइब से रिलेटेड याद रखना है जो आपके शायद प्रीलिम से पूछ सकता है। तो हमने क्या देखिया, Badal Bhoi tribal museum Chhindwara, tribal health research institute Jabalpur, state tribal museum Bhopal, Sahariya tribal museum Sheopur. Madhya Pradesh में आदिवासियों की जनसंख्या कितनी है? 21.1% टोटल ट्राइबल पॉपुलेशन है। मैक्सिमम धार में, मिनिमम भिंड में, परसेंटेज वाइज मैक्सिमम अलीराजपुर में, मिनिमम परसेंटेज वाइज भिंड में है। 9 अगस्त को वर्ल्ड ट्राइबल डे, 15 नवंबर को जनजाति गौरव दिवस, 31 अगस्त को विमुक्त जाति दिवस, 4 दिसंबर को टांट्या मामा बलिदान दिवस। बैगा भारिया सहरिया, इसको हम लोग क्या कहते हैं? मोस्ट वल्नरेबल ट्राइब, इनको क्या कहा जाता है? मोस्ट वल्नरेबल ट्राइब कहा जाता है एमपी की। और एक और चीज की मध्य प्रदेश में total number of recognise tribe कितनी है? पुराने डेटा में 46 थी, नया डेटा जो अपडेट होके आया है तो total number of recognise tribe, अब देखो वहां पर MPPSC पता नहीं अपडेट डेटा दिया तो अपडेट डेटा के अकॉर्डिंग कितना हो गया 43 रिकॉग्नाइज ट्राइब्स कितनी है एमपी में? रिकॉग्नाइज ट्राइब मध्य प्रदेश में 43 दिखाई देती है, पुराने डेटा में 43 हमको दिखाई देती है। तो ये मध्य प्रदेश का एक यहाँ से हमने ओवरव्यू देखा। ये क्या है, मिसलिनियस जैसा है। मिसलिनियस जैसा मतलब समझिए क्या कहना चाह रहा हूं मैं, कि ये इधर उधर अब टॉपिक में कवर नहीं होगा। अब हम सीधा ट्राइब पे आ जाएंगे कि उसकी लोकेशन, सबका डांस, और इसी के साथ हम मध्य प्रदेश का पहला ट्राइबल ग्रुप करने जा रहे हैं। और मध्य प्रदेश का जो पहला ट्राइबल ग्रुप है उस ट्राइबल ग्रुप का नाम क्या है? मध्य प्रदेश का जो फर्स्ट ट्राइबल ग्रुप है उसका नाम है आपका भील। वो मध्य प्रदेश की कौन सी जनजाति है?
वो मध्य प्रदेश की भील जनजाति या भील की स्पेलिंग में बी एच I L भी लिखूं या B H double E L भी लिखूं, दोनों सही है। तो ये जो आपकी भील ट्राइबल ग्रुप है बेसिकली मध्य प्रदेश में कहाँ मिलता है, तो ये जो भील ट्राइबल ग्रुप है बेसिकली मध्य प्रदेश में मालवा रीजन में मिलता है। कौन से रीजन में? मालवा और निमाड़ रीजन में आपको मिलेगा, मालवा और निमाड़ रीजन में, जिनमें इनके जो कोर डिस्ट्रिक्ट होंगे, इनके जो कोर डिस्ट्रिक्ट होंगे झाबुआ, इनके जो कोर डिस्ट्रिक्ट होंगे अलीराजपुर, इनके जो कोर डिस्ट्रिक्ट होंगे आपके धार, इनका जो कोर डिस्ट्रिक्ट है आपका बड़वानी। तो बेसिकली अलीराजपुर, झाबुआ, धार, बड़वानी, खरगोन, इन जिलों में आपको जो है ये जो है भील ट्राइब मिलेगी। जो वर्ड भील है वो वर्ड भील कहाँ से डिराइव हुआ है? वो वर्ड भील डिराइव हुआ है बील से, और बील का जो मीनिंग होता है, व्हील का मीनिंग होता है बो, बो का मतलब होता है धनुष। और फिर यहाँ से एक और चीज़ है कि ये अपने आप को किसका डिसेंडेंट मानते हैं, ये अपने आप को एकलव्य का डिसेंडेंट मानते हैं, कि ये अपने एकलव्य का अपना पूर्वज मानते हैं। और फिर यहीं से जब हम देखते हैं तो ये जो आपका भील ट्राइबल ग्रुप है, इसी के साथ एक और चीज़ निकल के आती है कि ये कौन सी रेस के है। हर ट्राइबल ग्रुप की अपनी एक रेस होती है, जैसे द्रविडियन रेस, आर्यन रेस। तो इस ट्राइबल ग्रुप की जो रेस है वो कैसी है? प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड रेस। कैसी रेस है? प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड रेस का इनको माना गया। और इसी ट्राइबल ग्रुप के बारे में अगर एक और चीज़ यहाँ से देखें रेस के अलावा, तो इनकी कौन कौन सी सबकास्ट आपको दिखाई देती है, भीलों की हमें कौन कौन सी सबकास्ट दिखती है, तो जो भीलों की हमें मेन सबकास्ट दिखती है, तो भीलों की जो मेन सबकास्ट है वो है आपकी भिलाला। भीलों की जो सबकास्ट है भिलाला। भीलों की जो सबकास्ट है आपकी बारेला, है ना। भीलों की जो सबकास्ट है आपकी पटेलिया, भिलाला, बारेला, पटेलिया। फिर एक जो भीलों की सबकास्ट है आपकी कौन सा है? रथियास। और एक और भीलों की सबकास्ट जो है पांचवें नंबर पे वो कौन सी है? वैगास। उसके अलावा एक इसमें सब ग्रुप और है जिसको क्या कहा जाता है, जिसको कहा जाता है तड़वी भील। तड़वी भील वह भील होते हैं जिन्होंने इस्लाम को अडॉप्ट किया है, तो उनको क्या कहा जाता है? उनको तड़वी भील भी कहा जाता है। तो तड़वी एक ये है, तो इनकी सबकास्ट क्या है? भिलाला, बारेला, पटेलिया, रतियास और बैगास। और भिलाला अपने आप को ऐसा बोलते हैं कि वो महाराणा प्रताप के वंशज है, तो वो कौन मानते हैं? भिलाला मानते हैं। उसके अलावा आप देखोगे कि हम इस ट्राइबल ग्रुप में एक और चीज देखते हैं, हम सीधे सीधे चले आते हैं इसके कल्चर के पार्ट पे, तो इनके कल्चर से हमें बहुत सारी चीज़ें दिखाई देती है। सबसे पहले तो यहाँ पर हमको दिखाई देता है कि भील ट्राइब में एक प्रथा है, जिस उस प्रथा को क्या कहा जाता है, उस प्रथा को कहा जाता है डापा सिस्टम। क्या कहा जाता है? डापा सिस्टम। अब ये डापा सिस्टम क्या है? डापा सिस्टम बेसिकली शादियों के टाइम में लड़की के बदले कुछ पैसा दिया जाता है लड़की के घर वालों को, जो लड़के के घर वाले देते हैं उसको डापा सिस्टम कहते हैं। और इस डापा सिस्टम के अगेंस्ट मध्य प्रदेश में भीलों ने कैंपेन चलाया जिसको बोला गया साथीदार कैंपेन। इस कैंपेन को किस नाम से बोला गया? साथीदार कैंपेन बोला गया। और ये साथीदार कैंपेन कब चालू हुआ? तो 2016 में साथीदार कैंपेन चालू हुआ था। तो ये भी अपने को यहाँ से याद रखना है। उसी के अलावा आप देखोगे कि भीलों के कल्चर की एक और चीज़ जो आप देखोगे वो कौन सी चीज़ निकल के आ रही है, वो है आपकी आ रही है पिथोरा पेंटिंग। वो कौन सी निकल के आ रही है? तो एक और अगली चीज़ आपको दिखाई देगी कि भील कौन सी पेंटिंग करते हैं। भील जो है बेसिकली पिथोरा पेंटिंग करते हैं। पिथोरा पेंटिंग कहाँ की जाती है? तो पिथोरा पेंटिंग जो है दीवारों पे की जाती है। पिथोरा पेंटिंग किसके लिए की जाती है? तो पिथोरा पेंटिंग जो है पिथोरा बाबा के लिए की जाती है। किसके लिए की जाती है? पिथोरा बाबा के लिए।
ये कैसी पेंटिंग होती है? तो पिथोरा पेंटिंग जो होती है आपकी रिचुअलिस्टिक पेंटिंग होती है। कैसी पेंटिंग होती है? रिचुअलिस्टिक पेंटिंग होती है। और इस पेंटिंग में सबसे ज़्यादा जो एनिमल डिपिक्ट होता है वो कौन सा होता है? हॉर्स। और ये जो आपकी पिथोरा पेंटिंग है ये इसको जनजातीय क्षेत्रों से दुनिया के सामने किसने रखा? तो उन व्यक्ति का नाम था पेमा फात्या। तो पेमा फात्या बहुत ही प्रोमिनेंट एक भील आर्टिस्ट है जो उनको मध्य प्रदेश सरकार का शिखर सम्मान मिला हुआ है। और ये कहाँ के रहने वाले हैं? तो झाबुआ के रहने वाले हैं। इसके अलावा पिथोरा पेंटिंग से हम एक और व्यक्ति को संबंधित देखते हैं तो वो कौन है? आपकी भूरी बाई। पिथोरा पेंटिंग से और कौन संबंधित है? तो पिथोरा पेंटिंग से जो व्यक्ति रिलेट करती है वो भूरी बाई है। और भूरी बाई मध्य प्रदेश के झाबुआ डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली है। तो ये एक और फैक्ट यहाँ से याद आ गया। इसके अलावा आपको इसी ट्राइबल ग्रुप में एक और चीज मिलेगा और वो चीज क्या है? वो है आपका भगोरिया। तो भगोरिया मध्य प्रदेश में कौन सा ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है? तो भगोरिया मध्य प्रदेश में भील ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है। कौन परफॉर्म करता है? भगोरिया मध्य प्रदेश में भील ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है। भगोरिया कितने दिनों का होता है? तो भगोरिया एक सेवन डेज फेस्टिवल है। भगोरिया क्या है? एक सात दिनों का फेस्टिवल है। तो Bhagoria is a seven day festival mainly celebrated by Bhil tribal group. और जब हम इस भगोरिया की बात करते हैं तो जो भगोरिया है कब होता है? बिफोर होली। भगोरिया कब होता है? होली के कुछ दिनों पहले। तो ये कब होता है? बिफोर होली। मतलब भगोरिया का जो आप मंथ देखोगे, भगोरिया का जो मंथ आप देखोगे, भगोरिया कौन से मार्च के महीने में मेनली परफॉर्म किया जाता है। इसी के अलावा आप एक और चीज देखोगे कि भगोरिया क्या है, एक आपका फेस्टिवल तो है, it is also mechanism of marriage, it is also a mechanism of marriage भी इसको कहा जाता है। और भगोरिया को एक और चीज के नाम से कहा जाता है, Bhagoria is also refer as festival of love. Bhagoria is also refer as festival of love. तो एक और चीज यहाँ से याद रखना, तो भगोरिया को क्या कहा जाता है? भगोरिया को फेस्टिवल ऑफ लव के नाम से भी कहा जाता है। तो ये आपका क्या आ गया? पिथोरा पेंटिंग। और पिथोरा पेंटिंग के बाद हमने क्या देखा? पिथोरा पेंटिंग के बाद एक और चीज हमने देखी भगोरिया। इसके अलावा आप एक और चीज देखोगे तो वो चीज क्या है? वो है आपका गाटा गटेला। गाटा गटेला क्या है? तो भीलों के यहाँ अपने एंसिस्टर्स की याद में कुछ स्टोन स्कल्पचर्स बनाए जाते हैं। तो उन स्टोन स्कल्पचर्स को हम लोग किन नामों से कहते हैं? तो उनको हम गाटा गटेला के नाम से कहते हैं। ये जो आपका भगोरिया होता है, भगोरिया में एक डांस परफॉर्म होता है जिसको बोलते हैं गोल गधेड़ो। तो गोल गधेड़ो डांस मध्य प्रदेश में कौन सा ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है? तो गोल गधेड़ो जो डांस है वो कौन सा ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है? तो आपके भील ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करते हैं। इसी के अलावा आप एक और चीज देखोगे इसी ट्राइबल ग्रुप में, तो भील ट्राइबल ग्रुप के जो घर है, भील ट्राइबल ग्रुप की जो हाउसिंग है, इनकी हाउसिंग को क्या कहा जाता है? तो इनके ग्रुप ऑफ हाउसेस को, इनके हाउसेस का जो ग्रुप होता है उसको क्या कहा जाता है? ग्रुप ऑफ हाउसेस को फालिया कहा जाता है। लेकिन भीलों का अगर कोई इंडिविजुअल हाउस होगा, भीलों का अगर कोई इंडिविजुअल हाउस होगा तो उसको कू के नाम से कहा जाता है। तो फालिया और कू, जैसे कि आप देखोगे ये एक है, ये गांव है, ये एक गांव है, ये एक सिंगल घर है, तो इसको बोला कू। लेकिन ये बहुत सारे कू मिलके बन गया क्या? फालिया। तो इसको हमने क्या बोल दिया? फालिया। तो भीलों की हाउसिंग को हम लोग किस नाम से कहते हैं? भीलों की हाउसिंग को हम लोग फालिया के नाम से कहते हैं। इंडिविजुअल हाउसेस को हम लोग कू के नाम से कहते हैं। इसके अलावा आप देखोगे कि भील ट्राइब के कुछ आपके फेमस लोकल फेस्टिवल्स भी होते हैं। वो कौन कौन से होते हैं? जतरा, गुल और नवई। तो नवई फेस्टिवल मध्य प्रदेश में कौन सा ट्राइबल ग्रुप सेलिब्रेट करता है? तो नवई फेस्टिवल मध्य प्रदेश में भील ट्राइबल ग्रुप सेलिब्रेट करता है। इसी के बाद आप एक और चीज देखोगे इसी ट्राइबल ग्रुप के साथ, तो भीलों की जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस है, भील कौन कौन सी एग्रीकल्चर प्रैक्टिस परफॉर्म करते हैं, तो भीलों की जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस आपको दिखेगी वो सबसे इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर प्रैक्टिस आपको जो है चिमाता। तो चिमाता एग्रीकल्चर प्रैक्टिस कौन परफॉर्म करता है? तो चिमाता एग्रीकल्चर प्रैक्टिस जो है भील ट्राइब के लोग परफॉर्म करते हैं। इसी के अलावा जब हम देखेंगे तो भीलों की आपको कौन सी फूड हैबिट दिखती है, तो भील जो है बेसिकली भील जो है आपका जो कड़कनाथ, आपने नाम सुना होगा कड़कनाथ जो है, क्योंकि बेसिकली नॉन वेजिटेरियन होते हैं, तो जो कड़कनाथ है जिसको जीआई टैग मिला हुआ है 2018 में, कहाँ पे? झाबुआ जिले से ये कड़कनाथ करके एक मुर्गे की एक प्रजाति है जिसको काली मासी भी कहते हैं, या आप इसको कह सकते हैं the fowl having the black flesh is known as Kadaknath, it's got GI tag in the year 2018 and it belongs to Jhabua district of Madhya Pradesh. तो ये आपका क्या है कड़कनाथ। इसके अलावा आप देखोगे कि यहाँ पर जो है ताड़ी कंज्यूम करते हैं, ताड़ी क्या है एक प्रकार का लीकर है तो उसको कंज्यूम करते हैं। और तीसरे नंबर पर आप देखोगे तो कड़कनाथ हो गया, ताड़ी हो गया, और ये जो है रबड़ी भी कर लेते हैं। तो एक और ये जो है रबड़ी इनका एक फेमस फूड है। रबड़ी के अलावा आप देखोगे जो घुघरी है वो भी आपको दिखाई देगा। तो ये आपकी क्या है आपका कड़कनाथ, ताड़ी, रबड़ी और घुंगरी। तो ये आपकी कुछ चीजें हैं जो हमको याद रखना है। तो ये आपका क्या है फूड हैबिट्स निकल के आ गई। और एंड में आपको याद रखना है कि भीलों के कौन कौन से फेमस गॉड्स है, तो भीलों के जो फेमस गॉड्स है वो आपको कौन कौन से दिखाई देंगे। तो भीलों के जो मेन रिलीजियस गॉड्स है वो आपको सबसे पहले आपको दिखाई देंगे कौन? पिथोरा बाबा। भील कौन से बाबा की पूजा करते हैं? तो भील जो है पिथोरा बाबा की पूजा करते हैं। इसके अलावा जो भील जो है भीलट देव की भी पूजा करते हो। भीलट देव का बहुत फेमस टेम्पल है नागलवाड़ी टेम्पल। कौन सा टेम्पल है? नागलवाड़ी टेम्पल। और ये नागलवाड़ी टेम्पल आपको मध्य प्रदेश में कहाँ दिखाई देगा? तो ये नागलवाड़ी टेम्पल मध्य प्रदेश के बड़वानी डिस्ट्रिक्ट में है। तो भीलट देव की पूजा कौन सा ट्राइबल ग्रुप करता है? तो भीलट देव की पूजा जो है भील ट्राइबल ग्रुप करता है। और इसी के यहाँ साथ आपका एक और ट्राइबल ग्रुप कंप्लीट हो, एक ट्राइबल ग्रुप हमने कर लिया भील। द वर्ड भील कहाँ से आया? भील से। भील का मीनिंग होता है वो रीजन आपने देख लिया, सबकास, भिलाला, बारेला, पटेलिया, रतियास, वैगास, तड़वी। भील वो जो इस्लाम को अडॉप्ट करते हैं। कल्चर में डापा सिस्टम देखा जिसमें मैरिज में जो कुछ पैसे का लेन देन होता है, लड़की के बदले जो पैसा दिया जाता है। 2016 में साथीदार इसके अगेंस्ट साथीदार कैंपेन चालू किया। पिथोरा पेंटिंग इनसे एसोसिएटेड है, भगोरिया इनसे एसोसिएटेड है, है ना। भगोरिया क्या है? होली के समय सात दिनों का फेस्टिवल होता है। भगोरिया को तीन स्टेज बनाया जाता है, गुलालिया, गोल गधेड़ो और उजाड़िया। पिथोरा पेंटिंग जो है वॉल के ऊपर की जाती है, पिथोरा बाबा को प्रेस किया जाता है, रिचुअलिस्टिक पेंटिंग्स होती है। पिथोरा बाबा और भिलट देव इनके मेन गॉड है। गाटा गटेला, गोल गधेड़ो जो है, गाटा गटेला क्या है? ये इसको स्टोन स्कल्पचर्स बनाते हैं अपने एंसेस्टर्स की याद में। गोल गधेड़ो क्या है? डांस है। हाउसिंग, इंडिविजुअल हाउसेस को, ग्रुप ऑफ हाउसेस फालिया। जतरा, गुल और नवाई कुछ अदर फेस्टिवल्स हमको दिखाई देते हैं जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस परफॉर्म करते हैं, उसको क्या बोलते हैं? चिमाता बोलते हैं।
कड़कनाथ, आपका ताड़ी और आपका रबड़ी और घुंगरी जो इनका फेमस फूड हैबिट्स में आपको दिखते हैं। उसके अलावा भीलों से संबंधित एक और चीज़ है, अगर आपसे पूछे कि हलमा किससे संबंधित है, तो हलमा क्या है? हलमा एक ऐसी प्रैक्टिस है जिसमें सभी लोग जो है साथ में काम करते हैं, ग्रुप में रहते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं, उसको हलमा प्रैक्टिस कहा जाता है। तो ये हलमा कौन से ट्राइबल ग्रुप में प्रसिद्ध है? हलमा आपके भील ट्राइबल ग्रुप में प्रसिद्ध है। और इसी के साथ आप यहाँ से देखोगे कि उसने आपसे पूछा कि भीलों का गांधी किसको कहते हैं, उसने एक और फैक्ट यहाँ से पूछा कि भीलों का गांधी किसको कहा जाता है, तो भीलों का गांधी किसको कहा जाता है? तो एक पर्सनैलिटी है जिनका नाम है मामा बालेश्वर दयाल। किसको कहा जाता है? मामा बालेश्वर दयाल को भीलों का गांधी कहा जाता है। तो ये भी एक याद रखिएगा कि भीलों का गांधी किसको कहा जाता है, तो मामा बालेश्वर दयाल को भीलों का गांधी कहा जाता है। तो ये आपका एक ट्राइबल ग्रुप और निकल के आ गया, भील ट्राइबल ग्रुप। अगले ग्रुप के तरफ चलते हैं, तो मध्य प्रदेश का वो कौन सा ट्राइबल ग्रुप है, उस ट्राइबल ग्रुप का नाम है कौन सा? गोंड। और मध्य प्रदेश में जो आपका गोंड ट्राइबल ग्रुप है, सबसे पहले जो वर्ड गोंड है वो कहाँ से आया है? तो जो वर्ड गोंड है वो एक वर्ड से आया है जिस जो है कोंड। और कोंड का मीनिंग क्या होता है? कोंड का मीनिंग होता है क्या? माउंटेन। कोंड का मीनिंग क्या होता है? कोंड का मीनिंग होता है माउंटेन। और जो गोंड ट्राइब के लोग हैं वो खुद को किस नाम से कहते हैं? गोंड ट्राइब के लोग खुद को कोयतूर के नाम से कहते हैं। कोयतूर का मीनिंग वो होता है the person who resides in mountain. Gond tribe के जो लोग हैं वो कौन सी रेस को बिलोंग करते हैं? तो गोंड ट्राइब के जो लोग हैं वो ड्रेविडियन रेस को बिलोंग करते हैं। कौन सी रेस को बिलोंग कर रहे हैं? गोंड ट्राइब के जो लोग हैं वो ड्रेविडियन रेस को बिलोंग कर रहे हैं। और फिर यहीं से एक और चीज जो है कि गोंड ट्राइब हमें मध्य प्रदेश के कौन से जिलों में मिलेगी? तो आप बताओ गोंड ट्राइब कहाँ? कोयतूर कहती है खुद को, मतलब पहाड़ों में रहने वाले। पहाड़ मध्य प्रदेश में कहाँ मिलेंगे? दक्षिणी जिले में। तो आपका कौन कौन सा जिला है? मंडला। आपका एक जिला है कौन सा? छिंदवाड़ा। तो मंडला, छिंदवाड़ा, उसके अलावा आप देखोगे बैतूल, उसके अलावा आप देखोगे क्या? नर्मदापुरम, नर्मदापुरम, उसके अलावा आप देखोगे क्या? डिंडोरी, उसके अलावा आप देखोगे कौन सा? डिंडोरी, उसके अलावा आप देखोगे आपका रायसेन। तो ये वाले जो जितने भी जिले हैं यहाँ पर आपको गोंड ट्राइबल ग्रुप दिखाई देता है, जहाँ पर पहाड़ी इलाके हैं। तो ये मध्य प्रदेश के गोंडों के मुख्य जिले। लेकिन आपसे पूछा कि गोंडों की मैक्सिमम पॉपुलेशन आपको मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में दिखती है, तो गोंडों की मैक्सिमम पॉपुलेशन मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में हमको दिखाई देगी। और फिर यहीं से एक और चीज निकल के आ गई, तो ये तो यहाँ से वाली बात हो गई। अब गोंडों की सबकास्ट कि क्या गोंडों की भी कुछ सबकास्ट है, जैसे भीलों की सबकास्ट है भिलाला, बारेला, पटेलिया, रतियाजो, वैगाजो, तड़वी भील्स, क्या वैसे भी गोंडों की भी सबकास्ट है? तो हाँ, हमको गोंडों की भी कुछ सबकास्ट मिलती है। और उस सबकास्ट के नाम क्या है? तो गोंडों की जो सबकास्ट है उनके नाम है प्रधान। प्रधान क्या होता है? गोंडों की कम्युनिटी में जो हेड होता है उसको हम लोग प्रधान के नाम से कहते हैं। उसके अलावा आप देखोगे कि गोंडों की एक और सबकास्ट है जिनको हम लोग क्या कहते हैं? अगरिया के नाम से कहते हैं। अगरिया कौन होते हैं? गोंड ट्राइब में वह लोग जो आयरन स्मेल्टिंग का काम करते हैं। कौन किसका काम करते हैं? आयरन स्मेल्टिंग का काम करते हैं। अब वह लोग जो आयरन स्मेल्टिंग का काम करेंगे उनके देवता कौन होंगे? उनके देवता होंगे लोहासुर। तो अगरिया के देवता कौन होंगे? लोहासुर। और इन्हीं अगरिया के ऊपर एक व्यक्ति है जिनका नाम है वेरियर एल्विन, उन्होंने कौन सी किताब लिखी है?
द अगरियास करके बुक किसने लिखी है, तो आपके बैरियर एल्विन ने लिखी है, तो इसको भी थोड़ा सा यहाँ से याद रखिएगा। इसी के अलावा आप देखोगे तो इसी अगरिया के बाद आप देखोगे प्रधान अगरिया, फिर आपको दिखेगा ओझा। गोंड ट्राइब में वह व्यक्ति जो मैजिशियन के रूप में काम करता है, तांत्रिक के रूप में काम करता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, ओझा कहते हैं। उसके अलावा आपका प्रधान अगरिया ओझा। फिर आप देखोगे सोलह हास, सोलह हास क्या होते हैं, सोलह हास जो होता है वो आपके कारपेंटर। सोलह हास कौन है, सोलह हास बेसिकली कौन होते हैं, जो कारपेंटर या बढ़ईगिरी का काम करते हैं, उनको सोलह हास कहते हैं। फिर पांचवें नंबर पे आप देखोगे कि कोयला भूतीस, कोयला भूतीस, तो गोंड ट्राइब में वह लोग जो डांसिंग और सिंगिंग का काम करते हैं, गोंड ट्राइब में वह लोग जो डांसिंग और सिंगिंग का काम करते हैं उनको क्या बोलते हैं, उनको कोयला भूतीस कहा जाता है। छठवें नंबर पे हम देखते हैं नागरची, छठवें नंबर पे हम लोग क्या देखते हैं, नागरची। तो गोंड ट्राइब में डांसिंग और सिंगिंग करने वाले एक होते हैं कोयला भूतीस और एक होते हैं नागरची। तो इस तरीके से आप क्या देखते हो, इस तरीके से आप देख रहे हो कि गोंडों में हमने क्या देखा, इस तरीके से आपने देखा कि गोंडो में हम लोगों ने एक चीज़ क्या देखी कि ये तो आ गई इसकी क्या सबकास्ट, और इन्हीं सबकास्ट के अलावा आप देखोगे तो गोंडो को दो और अलग सब ग्रुप में बांटा गया है। गोंडो को दो अलग सब ग्रुप और है, एक है आपका राजगोंड, एक है आपका कौन सा गोंड, एक है आपका राजगोंड। राजगोंड बेसिकली कौन होते हैं, जिनके पास खुद के एग्रीकल्चर लैंड होते हैं, और एक आपके कौन होते हैं, धुरगोंड। धुरगोंड जिनके पास खुद के एग्रीकल्चर लैंड्स नहीं होते। धुरगोंड कौन होते हैं, जिनके पास खुद के एग्रीकल्चर लैंड नहीं होते। तो एक आपका है राजगोंड और एक है आपका धुरगोंड। तो ये भी चीज अपने को याद रखना है। तो गोंडो की सबकास्ट क्या है, प्रधान अगरिया, ओझा, सोलहास, कोयलाभूतिस, नागरची। राजगोंड जिनके पास खुद के एग्रीकल्चर लैंड होते हैं, धुरगोंड जिनके पास खुद के एग्रीकल्चर लैंड्स नहीं होते। तो ये गोंडो में हम लोगों ने एक डिवीजन और देखा। फिर इसके अलावा देखते हैं कि इनका कल्चर किस पार्ट पे देखते हैं, गोंडो के कल्चर को समझने की कोशिश करते हैं। तो जब हम गोंडो के कल्चर को समझने की कोशिश करेंगे तो एक दो चीज़ें हमें और यहाँ से मिलने वाली है जो हमारे प्री के काम की है। जैसे कि हम लोग देखेंगे कि गोंडो के यहाँ एक मैरिज का सिस्टम होता है, गोंडो के यहाँ एक मैरिज का सिस्टम होता है, और उस मैरिज के सिस्टम को हम लोग किस नाम से कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं दूध लौटावा। तो आपको याद रखना है कि दूध लौटावा मैरिज का सिस्टम कौन से ट्राइबल ग्रुप में होता है, तो दूध लौटावा जो है जिसमें कजन ब्रदर और सिस्टर के बीच में शादी होती है उसको दूध लौटावा कहते हैं, जो आपके गोंड ट्राइब में होता है। इसके अलावा आप देखोगे लमझना और लमसना मैरिज सिस्टम, कौन सा, लमझना और लमसना इसको बोलते हैं। लमझना और लमसना क्या है, बेसिकली क्या है, सर्विस मैरिज है। लमझना और लमसना इसको सर्विस मैरिज भी कहते हैं। जो गोंड ट्राइब का जो लड़का है वो लड़की के घर जाके कुछ दिन रहता है और अपनी सर्विसेज देता है। सर्विसेज मतलब क्या कि उसके खेतों में जाके काम करेगा, उसके एग्रीकल्चर एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करेगा। और जब आप एंथ्रोपोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंग बात करते हो, बेसिकली हम जो पूछने की बात कर रहे हैं ये एंथ्रोपोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंग बातें हैं, जो इतना उन्होंने ट्राइब्स को डिस्कस किया है, जितना उन्होंने ट्राइब्स को समझा है, तो उससे हमें एक चीज पता चलती है कि ये जो लमझना सिस्टम था इसमें लड़का पाँच साल तक कभी-कभी लड़की घर तक रहता था, और फिर जब लड़की घर वालों को लगता था तब वो उनको पंचायत की परमिशन से अलग से घर बसाने की सहमति देते थे। तो इसको क्या कहा जाता है, इसको लमझना सिस्टम ऑफ मैरिज भी कहा जाता है। और इसी के बाद आप देखोगे तो गोंडो का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जो आपकी गोंड ट्राइब सेलिब्रेट करती है। और उस फेस्टिवल का नाम क्या है? उस फेस्टिवल का नाम है लारूकाज। लारूकाज बेसिकली कब सेलिब्रेट किया जाता है? लारूकाज दीपावली के अगले दिन सेलिब्रेट किया जाता है, जिसमें जो है सेक्रीफाइस किया जाता है किसी एनिमल का। और वो जो सेक्रीफाइस किया जाता है किसके ऑनर में किया जाता है? तो वो सेक्रीफाइस किया जाता है किसके ऑनर में? नारायण देव के ऑनर में किया जाता है। किसके ऑनर में किया जाता है? वो सेक्रीफाइस जो है नारायण देव के ऑनर में किया जाता है। और वो कौन से ओकेजन पे किया जाता है? तो वो जो किया जाता है वो दीपावली के टाइम पे किया जाता है। वो कब किया जाता है? तो वो जो है वो आपका दीपावली के टाइम पे किया जाता है। तो मैरिज में क्या है, दूध लौटावा, लमझना, लमसना, ये इनके मैरिज के टाइम दिखते हैं। और दीपावली के टाइम हम देखते हैं कि एक फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं। उस फेस्टिवल को ये लोग किस नाम से कहते हैं? उस फेस्टिवल को ये लोग लारूकाज फेस्टिवल के नाम से कहते हैं, जो नारायण देव के ऑनर में किया जाता है। इसके अलावा गोंड ट्राइब को आप देखोगे तो गोंड ट्राइब एक और फेस्टिवल सेलिब्रेट करती है, उसको कहा जाता है हरेली। तो गोंड ट्राइब में जब नई फसल आती है, है ना, जब न्यू हार्वेस्टेड क्रॉप आती है, न्यू क्रॉप के समय ये जो फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं उसको हरेली फेस्टिवल के नाम से कहते हैं। उसके अलावा मेघनाथ फेस्टिवल, मेघनाथ फेस्टिवल मध्य प्रदेश का कौन सा ट्राइबल ग्रुप सेलिब्रेट करता है? तो मेघनाथ फेस्टिवल भी है जो आपका गोंड ट्राइबल ग्रुप सेलिब्रेट करता है। उसी के अलावा जो आप एक और चीज देखोगे इसी ट्राइबल ग्रुप में, तो आपको एक चीज और दिखाई देगी कि जो गोंड ट्राइब के लोग हैं वो अलग अलग टाइप के डांस परफॉर्म करते हैं। गोंड ट्राइब के लोग जो है जो डिफरेंट टाइप के डांस परफॉर्म करते हैं, उन डांस के नाम कौन कौन से है? गोंड ट्राइब जो है कर्मा डांस करती है, गोंड ट्राइब जो है, लेकिन इसी कर्मा डांस को मंडला डिस्ट्रिक्ट में तीन अलग अलग फॉर्म में देखा जाता है, जिसको बोलते हैं कर्मा झूमर, कर्मा झूमर, कर्मा लहकी, कर्मा लहकी, और एक और नाम से हम कहते हैं कर्मा रागनी। तो कर्मा डांस के तीन फॉर्म आपको दिखते हैं कहाँ पे? डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में। और इसी कर्मा डांस के बारे में अगर मैं आपको एक और चीज़ बताऊं तो Guinness book of world record में भी शामिल है। Guinness book of world record में भी आपका कर्मा डांस शामिल किया गया है। तो एक चीज़ तो यहाँ से ये निकल के आ गई। इसके अलावा आप जो दूसरी चीज़ देखोगे तो कर्मा के अलावा जो एक और डांस करते हैं उसको बोलते हैं सुआ। सुआ बेसिकली शिव और पार्वती को के लिए परफॉर्म किया जाता है शिवरात्रि के समय। तो कर्मा, सैला, सुआ और एक और आप देखोगे सजनी, कर्मा, सैला, सुआ, और एक और आप देखोगे जो डांस परफॉर्म होता है वो कौन सा होता है? सजनी डांस। तो ये भी याद रखिएगा, कर्मा, सैला, सुआ और सजनी डांस, तो इसको भी हमको याद रखना है। तो ये कौन सा ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म कर रहा है? ये आपका गोंड ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है, तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। तो मध्य प्रदेश में एक ट्राइबल ग्रुप है गोंड, वो क्या कर रहा है? कर्मा, सैला, सुआ, सजनी, और पांचवें नंबर पे एक और डांस परफॉर्म करते हैं जिसको बोलते हैं गोंडी, तो इसको भी हमको याद रखना है। तो ये मध्य प्रदेश के गोंड ट्राइब के कुछ प्रोमिनेंट जो है फोक डांसेस हमको यहाँ से दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा भी जो हम कुछ बेसिक बेसिक चीज़ देखते हैं गोंड ट्राइब में, वो अपने को क्या दिखती है कल्चर का जब एक और डायमेंशन देखेंगे तो गोंड ट्राइब अपनी गोंडी पेंटिंग के लिए जाने जाते हैं। कौन सी पेंटिंग के लिए? गोंडी पेंटिंग के लिए, जो बेसिकली मंडला डिंडोरी में सबसे इंपॉर्टेंट आपको यहाँ से दिखाई देती है। उसके अलावा जो है गोंड ट्राइब में जो अगले डायमेंशन दिखाई देता है, तो एक और डायमेंशन आपको गोंड ट्राइब का दिखाई देगा, वो क्या है? घोटुल। गोंड ट्राइब का एक सब ग्रुप है जिसका नाम है मुड़िया। गोंड ट्राइब का एक सब ग्रुप क्या है? मुड़िया। और जो मुड़िया ट्राइब के लोग हैं और जो गोंड भी है, उनके यहाँ घोटुल सिस्टम होता है। घोटुल क्या होता है? Ghotul is a youth dormitory. Ghotul क्या है? एक यूथ डॉर्मेट्री है जिसमें लड़के लड़कियां एक लंबे समय तक साथ में रहते हैं, जिनके एक ऑब्जर्व करने के लिए एक महिला होती है, गांव की जो बुजुर्ग महिला होती है, जो मेल होते हैं वो ऑब्जर्व करते हैं। और <coughs> इसी घोटुल को स्टडी किया किसने? वेरियर एल्विन ने। And on the basis of his studies Verrier Elwin ने एक बहुत ही फेमस बुक लिखी जिसको बोला जाता है द मुड़िया घोटुल। तो जो घोटुल सिस्टम है वो आपको मध्य प्रदेश के कौन से ट्राइबल ग्रुप में दिखता है? तो जो घोटुल सिस्टम है मध्य प्रदेश में आपको मुड़िया ट्राइबल ग्रुप में दिखता है। और मुड़िया किसका सब ग्रुप है? तो मुड़िया गोंड ट्राइबल ग्रुप का सब ग्रुप है, ये भी याद रखिएगा। और घोटुल को किसने स्टडीड किया था? घोटुल को स्टडीड किया था वेरियर एल्विन ने। और वेरियर एल्विन ने अपनी स्टडीज के बेसिस पे कौन सी किताब लिखी, उस बुक का नाम क्या था? द मुड़िया घोटुल। तो वेरियर एल्विन ने कौन सी किताब लिखी है? द मुड़िया घोटुल। तो द मुड़िया घोटुल बुक किसने लिखी? तो द मुड़िया घोटुल बुक जो है आपके वेरियर एल्विन ने लिखी है। तो एक चीज यहां से ये भी याद रखिएगा। फिर आगे चले गए तो इसी ट्राइबल ग्रुप में एक और खास बात दिखती है कि इनकी एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस कौन कौन सी परफॉर्म करते हैं। तो ये जो ट्राइबल ग्रुप है जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिस परफॉर्म करता है उसको तीन नामों से कहा जाता है। उसको कितने नामों से कहा जाता है? इसको तीन नामों से कहा जाता है, जो है बारी, पेंडा और डिप्पा। क्या कहा जाता है? बारी, फिर एक और है पेंडा, बारी, पेंडा और डिप्पा। तो तीन नामों से इसको कहा जाता है। तो गोंड ट्राइब जो है तीन टाइप की एग्रीकल्चर प्रैक्टिस परफॉर्म करते हैं, बारी, पेंडा और डिप्पा करके जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस है मध्य प्रदेश की कौन से ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है? तो मध्य प्रदेश का वो गोंड ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है। और इसी गोंड ट्राइबल ग्रुप में एक और चीज हम देखते हैं कि इनके रिलीजियस गॉड्स कौन कौन से हैं। तो गोंड ट्राइब के जो रिलीजियस गॉड है कौन से? बड़ा देव। कौन है? बड़ा देव। इसको हम लोग महादेव के नाम से भी कहते हैं। तो बड़ा देव, महादेव, दूल्हा देव, दूल्हा देव, और इसी के साथ आप चौथे नंबर पर देखोगे बड़ा देव, महादेव, दूल्हा देव। तो ये आपको यहाँ से मेन गॉड दिखते हैं। इसके अलावा चंडी माता की भी पूजा किया करते हैं। किसकी पूजा किया करते हैं? उसके अलावा चंडी माता की पूजा किया करते हैं। तो गो जो इनके मेन रिलीजियस गॉड्स है गोंड ट्राइब के आपके, वो यहाँ पर इस तरीके से दिखाई देंगे। इसके अलावा आप देखोगे तो ये गोंड ट्राइब का यहाँ से मेन मेन चीजें निकल के आ गई। ये उनका सब ग्रुप निकल के आ गया। सबकास, प्रधान अगरिया, ओझा, सुलाहस, कोयलावती, नागरची, मैरिज में दूध लौटावा, लमसना, फेस्टिवल में लारूकाज festival, Hareli festival, Meghnath festival, dance में कर्मा सैला, सुगा सजनी, गोंडी पेंटिंग किया करते, घोटुल प्रथा दिखती है। इसको बेसिकली मुड़िया जो ट्राइब है, वो भी करती है। घोटुल को स्टडी किया वेरियर एल्विन ने अपनी किताबों के बेसिस पर उन्होंने मुड़िया घोटुल लिखा। एग्रीकल्चर प्रैक्टिस है बारी, पेंडा और डिप्पा। गोंड के जो सब ग्रुप है, गोंड के सॉरी जो रिलीजियस गॉड है बड़ा देव, महादेव, दूल्हा देव और चंडी माता, इनके मेन जो रिलीजियस गॉड्स आपको यहाँ से दिखाई देते हैं। तो इतनी चीज़ें हमको यहाँ से इसके बारे में याद रखना है। आपके कौन से ट्राइबल ग्रुप के बारे में, गोंड ट्राइबल ग्रुप के बारे में याद रखना है, ठीक। तो ये आपके क्या निकल के आ गया, आपका एक प्रोमिनेंट ट्राइबल ग्रुप जो है कौन सा है, गोंड। याद रहेंगे गोंड ट्राइब। तो बस इतनी चीज़ें याद रख लीजिए, आधे ज़्यादा काम हो जाएगा। एक और चीज़ याद आ गई कि ये एक डेथ सॉन्ग जो होता है काहुल पाठा, काहुल पाठा क्या है, तो गोंड ट्राइब में जो डेथ सॉन्ग होता है उसको काहुल पाठा, जब किसी की मृत्यु होती है तो गोंड ट्राइब एक गीत गाती है, उसको काहुल पाठा के नाम से कहते हैं। तो ये भी चीज़ याद रखिएगा। फिर यहाँ से एक और चीज़, जब ये घोटुल होता है तब क्या होता है, तो हुलकी डांस होता है। घोटुल के समय कौन सा डांस होता है, तो जब घोटुल परफॉर्म होता है तो आपका हुलकी डांस परफॉर्म होता है। तो बस इतनी चीज़ें याद रखिए। एक और ट्राइबल ग्रुप आपका जो गोंड है वो यहाँ से आपका लगभग क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। स्क्रीनशॉट लेना आप ले सकते हो पढ़ने के लिए। वापस से नेक्स्ट जो ट्राइबल ग्रुप की तरफ चल रहे हैं वो आपका कौन सा है, बैगा ट्राइबल ग्रुप। कौन सा ट्राइबल ग्रुप है, बैगा ट्राइबल ग्रुप। अब ये जो है आपके बैगा, ये आपको मध्य प्रदेश में जब हम बात करते हैं बैगा ट्राइबल ग्रुप, तो मैंने आपको तीन अति पिछड़ी जनजातियां बताई थी। कितनी बताई थी, मध्य प्रदेश में तीन अति पिछड़ी जनजाति बताई थी। इसमें कौन कौन सी थी, बैगा, भारिया और सहरिया। और बेसिकली जो बैगा ट्राइबल ग्रुप है वो मध्य प्रदेश में कहाँ मिलते हैं, तो बैगा ट्राइबल ग्रुप की जो एग्जैक्ट लोकेशन आप मध्य प्रदेश में देखोगे वो है आपका मंडला डिंडोरी बालाघाट। वो कहाँ पर है, वो है आपका मंडला, है ना, वो है आपका डिंडोरी, मंडला डिंडोरी और आपका बालाघाट। तो बैगा ट्राइब में आपको क्या दिख रहा है, मंडला डिंडोरी बालाघाट, ये एग्जैक्ट जो आपको लोकेशन दिखाई दे रही है, ये भी याद रखिएगा। फिर जैसे यहाँ से चले गए तो एक और चीज़ हमको यहाँ से याद रख आ रही है कि गोंड ट्राइब के लोग खुद को किस नाम से कहते हैं, तो जो आपके सॉरी बैगा ट्राइब के लोग खुद को किस नाम से कहते हैं, गोंड ट्राइब तो कोयतुर कहती है, तो बैगा ट्राइब खुद को धरती पुत्र के नाम से कहती है। इनका ऐसा मानना है कि हमारा ओरिजिन धरती से, इसलिए हम लोग खुद को क्या कहते हैं, धरती पुत्र कहते हैं। और ये जो इनकी लोकेशन है मंडला डिंडोरी बालाघाट, इसको किस नाम से पुकारते हैं, इसको बैगा चक के नाम से ही बोलते हैं। इसको किस नाम से कहते हैं, इसको बैगा चक रीजन के नाम से भी कहते हैं। और फिर यहीं से एक और चीज निकल के आती है कि ये कौन सी रेस को बिलोंग करते हैं, तो इनकी जो रेस है, इनकी जो रेस है वो कैसी है, ड्रेविडियन रेस है। इनकी जो रेस है वो कैसी रेस है, इनकी जो रेस है वो ड्रेविडियन रेस है। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से हमको याद रखना है। उसी के बाद हम यहाँ से देखते हैं कि ये जो सब ट्राइब है इसकी भी क्या सबकास्ट है क्या, तो बिल्कुल हमें बैगा ट्राइब की भी कुछ सबकास्ट दिखती है। सबकास्ट कौन कौन सी है जो बैगा ट्राइब की आपको दिख रही है, तो बैगा ट्राइब की जो फेमस फेमस सबकास्ट है वो कौन कौन सी है। पहली सबकास्ट है आपकी कौन सी, नरोतिया। पहली सबकास्ट कौन सी है, नरोतिया। दूसरी सबकास्ट कौन सी है, भरोतिया, नरोतिया भरोतिया। तीसरी सबकास्ट कौन सी है, रे मैना। तीसरी सबकास्ट कौन सी है, रे मैना। चौथी सबकास्ट है नरोतिया भरोतिया रे मैना। फिर आपका आएगा कड़ मैना, कड़ मैना, नरोतिया भरोतिया रे मैना कड़ मैना। पांचवी सबकास्ट आप देखोगे नाहर, पांचवी सबकास्ट आप देखोगे नाहर। और छठवीं सबकास्ट आप देखोगे बिछवार। तो नरोतिया भरोतिया रे मैना कट मैना नाहर और बिछवार, ये कुछ प्रोमिनेंट जो है सबकास्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो ये एक फैक्ट है, ये जो अपने को यहाँ से याद रखना है। रहेगी इतनी बातें याद, तो ये आपकी क्या निकल के आ गई, ये आपका यहाँ से इनकी सबकास्ट निकल के आ गई। और इसी के अलावा आप यहाँ से देखोगे तो सबकास्ट को कैसे याद रखें, नरोतिया, भरोतिया, रेमैना, कड़मैना, नाहर, बिछवार, दो तो ये आ गए, नरोतिया, भरोतिया, है ना। फिर आप देखोगे दो मैना आ गई, रे मैना, कड़मैना, नाहर और बिछवार। और फिर यहाँ से हम लोग देखते हैं कि इस सोसाइटी जो आपकी बैगा ट्राइब होती है, बैगा ट्राइब का जो हेड होता है उसको किस नाम से कहा जाता है, तो इस बैगा ट्राइब का जो हेड होता है उसको मुकद्दम के नाम से कहते हैं। बैगा ट्राइब के जो हेड होता है उसको मुकद्दम के नाम से भी कहा जाता है। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। और फिर यहीं से एक और चीज़ निकल के आ रही है बैगा ट्राइब के बारे में कि बैगा ट्राइब के रेफरेंस में हमें क्या क्या चीज़ पता चलती है। तो हमको एक, एक वर्ड पता चल रहा है पूर्वा। अब ये पूर्वा क्या है, जो बैगा ट्राइब के जो विलेजेस होते हैं, बैगा ट्राइब के जो विलेज होते हैं उनको किस नाम से कहा जाता है, उनको पूर्वा के नाम से कहा जाता है। इसी के अलावा आप एक और चीज़ देख सकते हो कि मध्य प्रदेश में जो गोदना सिस्टम है सबसे ज़्यादा पॉपुलर कौन से ट्राइबल ग्रुप में है, मतलब टैटू कल्चर। गोदना मतलब टैटू कल्चर मध्य प्रदेश के कौन से ट्राइबल ग्रुप में सबसे ज़्यादा दिखता है, तो ये मध्य प्रदेश का कौन सा ट्राइबल ग्रुप है, ये मध्य प्रदेश का बैगा ट्राइबल ग्रुप है, जहां पे आपको सबसे ज़्यादा गोदना कल्चर दिखाई देता है। तो ये एक चीज़ यहाँ से और निकल के आ गई। फिर जैसे यहाँ से देखोगे, फिर जैसे यहाँ से देखोगे जब यहाँ पे लड़कियां पाँच साल की होती है बैगा ट्राइब में तो पहला टैटू उनके मस्तक पे होता है। फिर पूरी उम्र जब से उनकी एज बढ़ती आती है तो बॉडी के अलग अलग पार्ट पे टैटूज होते हैं, क्योंकि आदिवासियों में या बैगाओं में ऐसा मानना है कि जब मरेंगे तो कुछ साथ नहीं जाएगा, लेकिन बॉडी पे जो टैटूज है, बॉडी पे जो गोदना है वो साथ जाएगा, और जितना गोदना हमारी बॉडी पे होगा हम उतने ज़्यादा सुंदर दिखेंगे, ऐसा इस ट्राइबल ग्रुप का मानना है। तो ये हमारा एक ट्राइबल ग्रुप हो रहा है, कौन सा, बैगा। तो बैगा ट्राइबल ग्रुप में आपको इतनी चीज़ समझ में आ गई कि हमने क्या बोला, लोकेशन याद हो गई, मंडला डिंडोरी बालाघाट, धरती पुत्र कहते हैं खुद को, क्या कहते हैं बैगा ट्राइब के लोग, धरती पुत्र कहते हैं। जो डेवलप्ड बैगा होते हैं उनको बिछवार कहा जाता है। नरोतिया, भरोतिया, रेमैना, कड़मैना, नाहर, बिछवार, बैगा जो इनके गाँव होते हैं उनको पूर्वा कहते हैं। गोदना और टैटू कल्चर हमको दिखाई देता है। इनके हेड को क्या बोलते हैं, इनके हेड को हम लोग मुकद्दम के नाम से भी कहते हैं। जैसे अगला जा रहे हैं तो अगली चीज क्या है कि इनकी इकॉनमी हमें कैसी दिखाई देती है, बैगा ट्राइब की इकॉनमी को हम लोग कैसे देखते हैं। तो बैगा ट्राइब की इकॉनमी बहुत ज़्यादा वीक है, क्योंकि बैगा ट्राइब क्या करती है दोस्तों, बैगा ट्राइब जो करती है वो करती है शिफ्टिंग कल्टीवेशन करती है। बैगा ट्राइब कौन सी कल्टीवेशन करती है, तो बैगा ट्राइब मध्य प्रदेश में शिफ्टिंग कल्टीवेशन करती है, और जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन है उसको वो तीन नामों से पुकारती है। उस शिफ्टिंग कल्टीवेशन को तीन नामों से पुकारती है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, दहिया, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, पोंडू, दहिया, पोंडू, और उसको हम लोग एक और नाम से कहते हैं वो क्या है, बेवार। तो ये तीन नामों से कहा गया, दहिया, पोंडू और बेवार। तो ये चीज़ अपने को यहाँ से याद रखना है, किन किन नामों से। तो इसकी जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन है उसको तीन नामों से बोला गया, दहिया, पोंडू और बेवार। और यहीं से जब हम देखते हैं तो इनकी अपनी एक फूड हैबिट्स है इनकी, और एक और चीज़ है इनकी जो मेन बेवार क्रॉप्स है, इनकी जो मेन बेवार क्रॉप्स है वो क्या है, तो ये जो उगाते हैं वो उगाते हैं सावा, वो उगाते हैं कोदो, वो उगाते हैं कुटकी, है ना। जो बेसिकली ये सब क्या है, ये है आपके मिलेट्स। तो मिलेट्स की खेती ये लोग बेसिकली किया करते हैं। और फिर यहीं से देखते हैं कि यहाँ से इनकी क्या है, इनकी फूड हैबिट्स कैसी है, बैगा ट्राइब क्या क्या खाती है, इनकी फूड हैबिट्स कैसी है। तो इनकी फूड हैबिट के भी कुछ डायमेंशन दिखाई देते हैं। इनकी फूड हैबिट्स के जो मेन डायमेंशन हमको दिखाई दे रहे हैं वो क्या क्या है, इनकी फूड हैबिट्स के जो मेन डायमेंशन है, सबसे पहले जो जो सुबह ये लोग खाते हैं उसको ये लोग बासी कहते हैं, जो शाम का बचता है, क्योंकि चार बजे सुबह तोड़ जाते हैं। फिर जो दोपहर ये आपके नाश्ते में लोग जो है पेज वगैरह जो है आपको दस ग्यारह बजे पेज बनाते हैं। पेज क्या होता है, आपके मिलेट्स वगैरह को मोटा पीस के क्रश करके दलिया ऐसा बनाया जाता है, उसको पेज कहते हैं। तो बासी, पेज और बियारी, बियारी क्या है, सब्जियों वगैरह से मिला के शाम के समय बनाई जाती है। तो शाम के भोजन को ये लोग क्या कहते हैं, शाम के भोजन को ये लोग बियारी के नाम से कहते हैं। तो बासी, पेज और बियारी। उसके अलावा बैगा ट्राइब जो है मध्य प्रदेश में कौन से डांस परफॉर्म करती है, तो बैगा ट्राइब जो है, बैगा ट्राइब बेसिकली आप देखोगे तो बैगा ट्राइब एक बहुत ही प्रोमिनेंट डांस परफॉर्म करती है, जिसको किस नाम से कहा जाता है, जिसको परधौनी डांस कहा जाता है। तो कौन सा डांस करते हैं, परधौनी डांस। और इसके अलावा जो है सुआ सजनी वगैरह जो गोंड ट्राइब करती है वो भी ये बैगा ट्राइब परफॉर्म करेगी, है ना। और एक और है बिल्मा डांस, कौन सा डांस, बिल्मा डांस। तो बिल्मा डांस मध्य प्रदेश का कौन सा ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है, तो बिल्मा डांस मध्य प्रदेश का बैगा ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है। इसको भी यहाँ से आपको थोड़ा सा याद रखने की जरूरत है। तो ये आपकी बैगा ट्राइब की इतनी चीजें निकल के आ गई। कौन कौन से डांस, परधौनी डांस, सुआ सजनी डांस, बिल्मा डांस, बांसी, पेज, बियारी। और फिर हम चल रहे हैं कि बैगा ट्राइब के देवी देवता वो कौन कौन से रिलीजियस प्रैक्टिसेस जो है आपकी बैगा ट्राइब परफॉर्म करते हैं। तो बैगा ट्राइब के जो मेन रिलीजियस गॉड्स आपको दिखते हैं, बैगा ट्राइब के जो मेन रिलीजियस गॉड्स आपको दिखाई दे रहा है वो कौन कौन से हैं। बैगा ट्राइब के जो मेन भगवान है आप देखोगे सबसे पहले बूढ़ा देव। कौन सा देव, बूढ़ा देव। बूढ़ा देव की पूजा मध्य प्रदेश में कौन सा ट्राइबल ग्रुप करता है, बैगा ट्राइब के लोग करते हैं। बूढ़ा देव के अलावा कौन सी है, बूढ़ी माई। बूढ़ा देव, बूढ़ी माई, है ना। उसके अलावा देखोगे खैर माई, कौन सी माई, खैर माई। तो बूढ़ा देव, बूढ़ी माई और खैर माई, इनकी जो पूजा है ये करते हैं। और इसी के अलावा हम लोग देखते हैं कि मध्य प्रदेश का वह कौन सा ट्राइबल ग्रुप है जो साल के पेड़ की पूजा करता है। तो मध्य प्रदेश का वह कौन सा ट्राइबल ग्रुप है जो साल के पेड़ की पूजा करता है, तो साल के पेड़ की पूजा जो है बेसिकली मध्य प्रदेश में ये कौन सा ट्राइबल ग्रुप है, बैगा ट्राइबल ग्रुप जो है वो करता है। क्यों? क्योंकि इनका ऐसा मानना है कि जो हमारे बड़ा, जो हमारे बूढ़ा देव है वो कौन से पेड़ में रहते हैं, साल के पेड़ में रहते हैं। उसके अलावा इनके एक और फोक गॉड आपको दिखते हैं जिनका नाम क्या है, ठाकुर देव। इनके एक और फोक गॉड कौन है, इनके एक और फोक गॉड है जिनका नाम क्या है, ठाकुर देव। तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा। तो ठाकुर देव भी है और ऐसा इनका मानना है कि ठाकुर देव इनके गांव की जो रक्षा करते हैं वो ठाकुर देव करते हैं। तो ये हमारी एक और सबकास्ट निकल के आ गई आपकी बैगा। और इन्हीं बैगाओं में अभी एक और चीज बची है कि मैरिजेस की, बैगा ट्राइब में कौन कौन सी मैरिजेस परफॉर्म होती है। तो बैगा ट्राइब में मैरिजेस के अलग अलग फॉर्म आपको दिखते हैं, कौन कौन सी मैरिजेस बैगा ट्राइब परफॉर्म करती है। तो एक तो यहाँ पर होती है पैठुल मैरिज। पैठुल मैरिज में क्या होती है, लड़की को जिस भी लड़के से शादी करने होती है वो उसके घर में जाके <coughs> बैठ जाती है और फिर उसको बोलती है मुझे तुमसे शादी करना है, तो उसको पैठुल मैरिज कहते हैं।
जब पति की डेथ हो जाती है, पत्नी की डेथ हो जाती है या डिवोर्स हो जाता है और फिर जो दोबारा रीमैरिज होता है, मतलब पहली शादी के फेलियर में, तो उस टाइम जो आपका वो होता है मैरिज होती है उसको उघारिया मैरिज कहते हैं। तो उसको कौन सी उघारिया मैरिज कहते हैं। हालांकि फिर हम लोग को इसमें लमझना लमसना सिस्टम भी मैरिज का दिखता है, कौन सा लमझना और लमसना भी दिखता है। और एक और आपसे पूछेगा कि मध्य प्रदेश में चोर विवाह कौन से ट्राइबल ग्रुप में होता है, तो मध्य प्रदेश में चोर विवाह जो है वो भी आपके बैगा ट्राइबल ग्रुप में होता है। तो पैठुल मैरिज, उघारिया मैरिज, लमझना मैरिज, लमसना मैरिज और चोर विवाह जो है वो आपका इस ट्राइबल ग्रुप में दिखाई देगा। और एक और मैरिज सिस्टम होता है, वो कौन सा होता है, उठवा। एक और क्या है, उठवा मैरिज। तो मध्य प्रदेश में उठवा मैरिज जिसमें इलोपमेंट या उठा के ले जाया जाता है जिस लड़की की शादी करनी होती है जिस भी लड़के से, तो इसको उठवा मैरिज के नाम से कहते हैं। तो उठवा मैरिज, पैठुल मैरिज, उघारिया मैरिज, लमझना मैरिज, चोर मैरिज और विडो रीमैरिज का सिस्टम भी हमें दिखाई देता है। तो इतने प्रकार के जो मैरिजेस के फॉर्म है आपके बैगा ट्राइब में दिख रहा है। तो ये हो गई आपकी कौन सी बैगा ट्राइबल ग्रुप भी यहाँ से लगभग कंप्लीट स्क्रीनशॉट लेना है, पढ़ने के लिए तो ले सकते हो, बिल्कुल शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में आपका यहाँ पर एक ट्राइबल ग्रुप हो गया, कौन सा, बैगा ट्राइबल ग्रुप। चलिए आगे चलते हैं। तो आगे कौन सा ट्राइबल ग्रुप करेंगे, तो अब एक और ट्राइबल ग्रुप आ रहा है जो बहुत छोटा सा है, जल्दी से हो जाएगा, वो है हमारा मध्य प्रदेश का कौन सा ट्राइबल ग्रुप, वो है मध्य प्रदेश का सहरिया ट्राइबल ग्रुप। वो है मध्य प्रदेश का कौन सा ट्राइबल ग्रुप, तो वो आपको एमपी का दिखाई देता है एक ट्राइबल ग्रुप जिसका नाम क्या है, सहरिया। अब जब हम जैसे इसकी बात कर रहे हैं सहरिया ट्राइबल ग्रुप के बारे में, तो जो सहरिया ट्राइबल ग्रुप है ये भी कैसा है, मध्य प्रदेश का एक मोस्ट वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है। ये भी कैसा है, मध्य प्रदेश का एक मोस्ट वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है। और ये जो सहरिया ट्राइबल्स है बेसिकली कहाँ मिलते हैं, सहरिया ट्राइब मध्य प्रदेश के उन जिलों में मिलेंगे जो राजस्थान से अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं। सहरिया ट्राइब मध्य प्रदेश के उन जिलों में आपको सबसे ज़्यादा मिलेंगे जो अपनी बॉर्डर्स किससे शेयर करते हैं, जो राजस्थान से अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं। राजस्थान से बॉर्डर करेगा आपका मुरैना, राजस्थान से बॉर्डर शेयर करेगा श्योपुर, राजस्थान से बॉर्डर शेयर करेगा आपका गुना, है ना। तो ये वाले जो जो है राजस्थान से बॉर्डर शेयर करेगा आपका राजगढ़। तो इन जिलों में आपका सहरिया ट्राइब सबसे ज़्यादा मिलती है। तो इनके जो मेन डिस्ट्रिक्ट है जहां आपको सहरिया ट्राइब मिलने वाली है, तो सहरिया ट्राइब आपको कहाँ मिलती है, सहरिया ट्राइब आपको मिलती है श्योपुर, सहरिया ट्राइब आपको मिलती है कहाँ पर, मुरैना, सहरिया ट्राइब आपको कहाँ पर मिलेगी, सहरिया ट्राइब आपको मिलेगी राजगढ़, और सहरिया ट्राइब आपको एक और जगह मिलेगी, उस जगह का नाम क्या है, गुना। तो श्योपुर, मुरैना, राजगढ़ और गुना, ये अलग अलग जगह पर जो है आपको सहरिया ट्राइब के लोग मिलने वाले हैं। तो ये आपकी एक और ट्राइबल ग्रुप हो गया सहरिया। सहरिया ट्राइबल ग्रुप को किस रेस का माना जाता है, तो जो सहरिया ट्राइबल ग्रुप है वो किस रेस के है, तो सहरिया ट्राइबल ग्रुप जो है वो आपका कोलेरियन रेस का आपको दिखाई देता है। फिर एक और चीज़ है कि उनको ऐसा बताया जाता है कि फिजिकली वीक होते हैं due to excessive intake of alcohol. तो ये भी एक फैक्ट याद रखिएगा, ये जो क्या होते हैं, ये फिजिकली वीक बताया जाता है due to excessive intake of alcohol. तो ये भी एक चीज़ याद रखना है। फिर जैसे यहाँ से चले गए तो एक और चीज़ क्या दिख रही है, इसी सहरिया ट्राइबल ग्रुप में आप जब देखोगे तो इनकी सोसाइटी को इस, इस कैसे बांटा गया है, तो इनकी सोसाइटी को कुछ हिस्सों में बांटा गया है जिसको बोलते हैं कुटुंब, फिर कुटुंब के बाद आते हैं पुरखे, कुटुंब पुरखे, और उसके बाद आता है सहराना। तो कुटुंब पुरखे और सहराना। और फिर यहीं से आपसे एक और चीज़ पूछता है कि जो आपकी बैगा ट्राइब है, ये सहरिया ट्राइब है, सहरिया ट्राइब की हाउसिंग को क्या कहते हैं, तो जो सहरिया ट्राइब की जो हाउसिंग है उसको किस नाम से कहा जाता है, उसको सहराना के नाम से कहते हैं। और सहराना की एक खास बात होती है कि ये कैसे बनते हैं, ये आप देखोगे तो ये एक जो एक हर एक सहराना की जो छत है वो आपस में एक दूसरे से जुड़ी हुई आपको दिखेगी, या तो फिर ऐसे इस शेप में बनते हैं, तो इस तरीके से जो सहराना बनते हैं और इनकी छत जो है आपस में जुड़ी हुई रहती है और बीच में एक बंगला होता है जिसमें जो किसका, उस बंगले में कौन रहता है, उस बंगले में रहता है पटेल। और बेसिकली पटेल कौन होता है, इनकी सोसाइटी का हेड होता है। पटेल कौन होता है, इनकी सोसाइटी का हेड होता है। और ये जो सहरिया ट्राइब के लोग हैं, या क्या कोई ये डांस वगैरह परफॉर्म करते हैं, तो बिल्कुल सहरिया ट्राइब के लोग एक डांस परफॉर्म करते हैं जिसको हम लोग किस नाम से कहते हैं, जिसको हम लोग दुलदुल घोड़ी के नाम से कहते हैं। जिसको हम लोग किस नाम से कहते हैं, जिसको हम लोग दुलदुल घोड़ी के नाम से कहते हैं। दुलदुल घोड़ी बेसिकली कब परफॉर्म किया जाता है, शादियों के समय पे परफॉर्म किया जाता है। इसके अलावा सहरिया ट्राइबल ग्रुप एक और डांस परफॉर्म करती है जिसको कौन सा डांस कहा जाता है, जिसको लहंगी डांस कहा जाता है। जिसको कौन सा डांस कहा जाता है, जिसको लहंगी डांस कहा जाता है। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखना है। तो दुलदुल घोड़ी और लहंगी जो अपने को यहाँ से याद रखना है। तो ये आपका क्या है, सहरिया ट्राइबल ग्रुप जो है इसको करते हैं। तो अब यहाँ से याद रखिएगा कि कुटुंब पुरखे सहराना, श्योपुर मुरैना राजगढ़ गुना, कोलेरियन और physically weak due to excessive intake of alcohol, इनकी सोसाइटी के हेड को क्या कहा जाता है, पटेल कहा जाता है। दुलदुल घोड़ी लहंगी डांस ये लोग परफॉर्म करते हैं। बस ये इतनी चीज़ें आप रख लीजिए। और अभी हम लोगों ने देखा है कि जो चीता रिहेबिलिटेशन प्रोजेक्ट जो है, चीता रिहेबिलिटेशन प्रोजेक्ट की वजह से मध्य प्रदेश के कौन से ट्राइबल ग्रुप को जो है डिस्प्लेस किया गया है, तो सहरिया ट्राइबल ग्रुप के। और यहीं से एक और चीज़ हमको निकल के आती है कि ये जो सहरिया ट्राइबल ग्रुप है इनके बारे में ऐसा बताया जाता है कि they are prone to tuberculosis, मतलब टीबी की बीमारी इस ट्राइबल ग्रुप में बहुत देखी जाती है। तो टीबी की बीमारी मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा कौन से ट्राइबल ग्रुप में देखी जा रही है, तो वो है आपका सहरिया ट्राइबल ग्रुप। और सहरिया ट्राइबल ग्रुप मध्य प्रदेश की मोस्ट वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप में आती है, है ना। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखना है। रहेगी इतनी बात याद। तो ये मध्य प्रदेश का एक और ट्राइबल ग्रुप हो गया, कौन सा आपका, सहरिया ट्राइबल ग्रुप। दुलदुल घोड़ी लहंगी डांस ये लोग करते हैं। ये बिल्कुल आप प्री के लिए तो इसको याद कर ही लेना, रटी लेना, दुलदुल घोड़ी और लहंगी, ठीक। ट्यूबरक्लोसिस, हाउसिंग को सहराना, इनकी सोसाइटी के हेड को पटेल। अगला जो ट्राइबल ग्रुप आपको निकल के आ रहा है वो कौन सा ट्राइबल ग्रुप है, वो है मध्य प्रदेश का भारिया ट्राइबल ग्रुप। मध्य प्रदेश का कौन सा ट्राइबल ग्रुप, वो है मध्य प्रदेश का भारिया ट्राइबल ग्रुप। और ये जो भारिया ट्राइबल ग्रुप है, ये जो भारिया ट्राइबल ग्रुप है ये मध्य प्रदेश में कहाँ मिलेगा, तो ये जो भारिया ट्राइबल ग्रुप है इसकी लोकेशन जो है कहाँ मिलेगी, वो मिलेगी पातालकोट। और ये पातालकोट आपको मध्य प्रदेश में कहाँ पर मिलने वाला है, तो ये जो पातालकोट है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। कहाँ पर सिचुएटेड है, छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में। और जब पहली बार ये इस ट्राइबल ग्रुप को देखा गया था पातालकोट छिंदवाड़ा में, तो एक सबसे बड़ा वो जब देखा गया तो ये आज भी उसी प्रिमिटिव वे ऑफ लिविंग में रह रहे हैं, आज भी उसी पिछड़े तरीके से रह रहे हैं, इसलिए इनको क्या बोला गया, इसलिए इनको क्या बोला गया, आदिवासियों के आदिवासी। तो इस ट्राइबल ग्रुप को क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है आदिवासियों के आदिवासी। तो आपसे कभी पूछे कि मध्य प्रदेश का वह कौन सा ट्राइबल ग्रुप है जिनको आदिवासियों का आदिवासी कहा जाता है, तो आदिवासियों का आदिवासी किसको कहा जाता है, आदिवासियों का आदिवासी जो है बेसिकली आपके सहरिया ट्राइबल ग्रुप, ये आपके भारिया ट्राइबल ग्रुप को कहा जाता है। मध्य प्रदेश में कहाँ रहते हैं, पाताल कोट में मिलते हैं। पाताल कोट क्यों, पाताल कोट का जो लिटरल मीनिंग वो क्या होता है कि पाताल का द्वार, इसलिए उसको पाताल कोट कहा जाता है। और आदिवासियों का ऐसा मानना है कि पाताल लोक के राजा जो है यहीं से पाताल की तरफ एंटर करते हैं, तो इसको हम लोग क्या पाताल कोट के नाम से कहते हैं। और इसी सहरिया ट्राइबल ग्रुप की आपको कुछ सबकास्ट दिखाई देती है। सहरिया ट्राइबल ग्रुप की जो है आपको क्या कुछ सबकास्ट दिखाई देती है, और वो कौन कौन सी सबकास्ट है जो आपको सहरिया ट्राइबल ग्रुप की दिखने वाली है, वो सॉरी सहरिया भारिया है ना, कौन कौन सी जो सबकास्ट से भारिया ट्राइबल ग्रुप की दिखाई देगी वो है आपकी कौन सी, भूमिया, भूमिया, फिर भूमिया के अलावा आपको भारिया ट्राइब की एक और सबकास्ट देखेगी पेडो, भूमिया पेडो, और तीसरे नंबर पे जो इनकी सबकास्ट दिखेगी वो दिखेगी आपकी भूईहार। भूमिया, पेडो और भूईहार जो भारिया ट्राइब के लोग पातालकोट में रह रहे हैं, आदिवासियों का आदिवासी सबकास्ट क्या है भारिया की, भूमिया, पेडो, भूईहार। ये गोंडों को अपना बड़ा भाई मानते हैं। किसको अपना बड़ा भाई मानते हैं, गोंड ट्राइब के लोगों को अपना बड़ा भाई मानते हैं। फिर जब हम देखते हैं तो इसी ट्राइबल ग्रुप में हम लोगों को एक और चीज़ क्या दिखाई देती है, तो इस ट्राइबल ग्रुप में हमको एक चीज़ ये दिखाई देती है कि इनकी इकॉनमी बहुत ज़्यादा वीक है। इनकी इकॉनमी कैसी है, बहुत ज़्यादा वीक है। और ये क्या है, पूर्ण रूप से किसके ऊपर डिपेंडेंट है, फॉरेस्ट के ऊपर बेस्ड है। इनकी इकॉनमी कैसी है, फॉरेस्ट के ऊपर बेस्ड है। लेकिन इस ट्राइबल ग्रुप को नेचुरल हर्ब्स का बहुत अच्छा नॉलेज है। किसका बहुत अच्छा नॉलेज है, नेचुरल हर्ब्स का बहुत अच्छा नॉलेज है, है ना। तो एक ये भी चीज़ अपने को यहाँ से इस ट्राइबल ग्रुप के बारे में याद रखना है। और फिर यहीं से एक और चीज़ निकल के आ रही कि ये जो आपका भारिया ट्राइबल ग्रुप है, इसमें से एक और चीज़ और कौन कौन सी काम की अपने को दिखाई देगी, तो इस भारिया ट्राइबल ग्रुप से काम की एक चीज़ और दिखाई देगी, इनके डांस फॉर्म। तो ये जो फेमस फेमस डांस जो है भारिया ट्राइबल के लोग जो परफॉर्म करते हैं, तो उसमें सबसे प्रोमिनेंट फोक डांस है आपका इनका कौन सा, वो जो प्रोमिनेंट फोक डांस है वो है आपका कौन सा, भैड़म सैतम। वो कौन सा है, भैड़म सैतम। तो भैड़म सैतम मध्य प्रदेश का कौन सा ट्राइबल ग्रुप करता है, भैड़म सैतम मध्य प्रदेश का भारिया ट्राइबल ग्रुप करता है। भैड़म सैतम बेसिकली क्या होता है, मैरिजेस के समय करता है, जिसमें ये यूथ जो है इस ट्राइबल ग्रुप के पार्टिसिपेट करते हैं और उसको परफॉर्म करते हैं। भैड़म में सभी लोग पार्टिसिपेट करते हैं, सैतम में टीनेजर्स का पार्टिसिपेशन ज़्यादा होता है और इसको कंबाइंडली हम लोग कहते हैं, इसको कंबाइंडली हम लोग भैरम सैतम के नाम से कहते हैं। तो इसको भी थोड़ा सा याद रखिएगा। फिर उसके अलावा आप देखोगे जो आपका सुआ सजनी वगैरह है, ये भी आपका ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है। तो ये आपका एक और ट्राइबल ग्रुप निकल के आ रहा है भारिया। और इसी भारिया ट्राइबल ग्रुप के बारे में अगर हम एक और चीज़ देखेंगे यहाँ से, तो ये जो है इनकी इकॉनमी का जो, या इनकी एक और जो चीज़ आप देखोगे वो क्या है कि इनके घरों को ये लोग क्या कहते हैं, ढाना कहते हैं। इनके विलेज को ये लोग किस नाम से कहते हैं, इनके विलेज को ये लोग ढाना के नाम से भी कहते हैं। और फिर आप याद रखिएगा कि नागदेव वगैरह की पूजा ये करते हैं। तो मध्य प्रदेश का एक छोटा ट्राइबल ग्रुप है जिसका नाम क्या है, भारिया। और एक और फैक्ट याद रखिएगा, इनको आदिवासियों के आदिवासी कहते हैं और मोस्ट वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप भी कहा जाता है। जो तीन है बैगा, भारिया, सहरिया, उसमें भी सबसे ज़्यादा जो है वो आपका कौन सा है, ये जो आपका बैगा ट्राइब, जो आपका भारिया ट्राइबल ग्रुप है, अति पिछड़ी जनजाति कैटेगरी में आता है। उसके बाद हम जा रहे हैं तो मध्य प्रदेश का एक आपकी होगी बैगा हो गई, भारिया हो गई, सहरिया। फिर मध्य प्रदेश का एक बड़ा ट्राइबल ग्रुप उठाते हैं जिसका नाम क्या है, कोरकू ट्राइबल ग्रुप। अब ये जो कोरकू है बेसिकली कोरकू का मीनिंग क्या होता है, जो कोरकू वर्ड है उसका मीनिंग क्या होता है, कोरकू वर्ड का मीनिंग होता है group of people. Korku word का मीनिंग क्या होता है, ग्रुप ऑफ पीपल के नाम से जाना जाता है। और ये जो कोरकू है बेसिकली कौन सी रेस को बिलोंग करते हैं, कोरकू जो है आपके कोलेरियन रेस को बिलोंग करते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि ये मुंडा ट्राइबल ग्रुप से भी आते हैं, ठीक है। तो ये भी चीज़ अपने को याद रखना है। इसी के अलावा अगर आप देखोगे तो कोरकू ट्राइब की जो रेस आपको दिखाई देगी, तो रेस बता दिया। अब ये कोरकू ट्राइब के लोग मध्य प्रदेश में आपको कहाँ पर दिखाई देंगे, कभी भी आ जाए आंख बंद करके लगा देना, मध्य प्रदेश का बैतूल जिला। कोरकू ट्राइब के लोग मध्य प्रदेश में आपको कहाँ मिलने वाले हैं, कोरकू ट्राइब के लोग मध्य प्रदेश में आपको बैतूल डिस्ट्रिक्ट में मिलेंगे। लेकिन मैं आपको एक और चीज़ यहाँ से बताना चाहूँगा कि बैतूल के अलावा ये टिमरनी, बैतूल के अलावा ये टिमरनी में भी मिलेंगे। टिमरनी बेसिकली कहाँ पर, हरदा। उसके अलावा आप देखोगे कि ये आपको कहाँ मिलेंगे, ये आपको मिलेंगे कहाँ, नर्मदापुरम में भी मिलेंगे, पंचमढ़ी के आसपास। ये आपको नर्मदापुरम में भी मिलेंगे कहाँ पर, पंचमढ़ी के आसपास। उसी के अलावा आप यहाँ से देखोगे कि ये ट्राइबल ग्रुप आपको कहाँ मिलेगा, ये ट्राइबल ग्रुप आपको मिलेगा खंडवा डिस्ट्रिक्ट के खालवा ब्लॉक में। ये ट्राइबल ग्रुप आपको कहाँ मिलेगा, खंडवा डिस्ट्रिक्ट के खालवा ब्लॉक में मिलेगा। लेकिन कभी प्री में आ जाए तो प्री में तो आंसर यही जाएगा कि जो आपका कोरकू ट्राइबल ग्रुप है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में मिलता है, तो कोरकू ट्राइबल ग्रुप आपको मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में मिलता है, ठीक है। रह जाएगी यहाँ से बात। फिर यहाँ से आगे चले गए तो इसी ट्राइबल ग्रुप में हम लोग देखते हैं सबकास्ट की कोरकू की कौन कौन सी सबकास्ट हमको दिखाई देती है। कोरकू की ट्राइबल ग्रुप की जो सबसे फेमस सबकास्ट है, जैसे जब हम कोरकू ट्राइबल ग्रुप की सबकास्ट में आते हैं तो कोरकुओं की जो सबकास्ट है पहले कौन से है आपकी, पोथारिया, दुलारिया, रूमा और मोवासी। तो कोरकुओं की सबकास्ट क्या है, पहली सबकास्ट है पोथारिया, उसके बाद कोरकुओं की सबकास्ट क्या है, दुलारिया। तो पोथारिया, दुलारिया, तीसरे नंबर पे कौन सा आ जाएगा, रूमा। तीसरे नंबर पे कौन सा आ जाएगा, रूमा। चौथे नंबर पे क्या आ जाएगा, मोवासी। पोथारिया, दुलारिया, रूमा, मोवासी। और पांचवें नंबर पे क्या आ जाएगा, पांचवें नंबर पे आ जाएगा बावरिया। पांचवें नंबर पे क्या आ जाएगा? बावरिया। तो और एक और चीज़ याद रखिएगा यहाँ से कि पोथारिया कोरकू कौन होते हैं? जो जिनके पास खुद के एग्रीकल्चर लैंड नहीं होते। जो बावरिया कोरकू कौन होते हैं? जो आपके कहाँ मिलते हैं? जो आपके बैतूल डिस्ट्रिक्ट में जो कोरकू ट्राइबल ग्रुप मिलते हैं उनको बावरिया कहते हैं। और यहीं से आप देखोगे कि जो कोरकू में एक और कोरकू होते हैं जिसको राज कोरकू कहते हैं, जिनके पास खुद के एग्रीकल्चर लैंड्स होते हैं, उनको किस नाम से कहते हैं? उनको राज कोरकू के नाम से भी कहते हैं। तो एक चीज़ तो यहाँ से कोरकू ट्राइब के बारे में इतनी निकल के आ गई कि कोरकू का मतलब क्या होता है। कोरकू का मतलब होता है ग्रुप ऑफ पीपल। कोलेरियन या मुंडा रेस के आते हैं। लोकेशन क्या है इनकी? बैतूल, टिमरनी, हरदा, नर्मदापुरम में मिलेंगे। सबकास्ट क्या है? पोथारिया, दुलारिया, रूमा, मोवासी और बावरिया। बावरिया कौन होते हैं? वह कोरकू जो आपके बैतूल डिस्ट्रिक्ट में रिसाइड करते हैं उनको हम लोग बावरिया कोरकू के नाम से कहते हैं। उसके अलावा इस ट्राइबल ग्रुप में आपको दो चार चीजें और दिखाई देगी, वो क्या है? तो जो कुछ अलग से जो चीजें आपको इस ट्राइबल ग्रुप में दिखाई देगी वो क्या है कि कोरकू ट्राइबल ग्रुप में एक बहुत ही फेमस प्रथा है जिसको कौन सी प्रथा के नाम से कहा जाता है? जिसको सिदौली प्रथा के नाम से कहा जाता है या सिडौली के नाम से भी कहा जाता है। कोरकू ट्राइब के लोग अपने एंसिस्टर्स की याद में एक कुछ मुंडा बनाते हैं, स्टोन के स्कल्पचर्स बनाते हैं या लकड़ी के स्कल्पचर्स बनाते हैं और उसको फिर इंस्टॉल करते हैं, क्योंकि अपने पूर्वजों को ही अपना भगवान मानते हैं और उसी प्रथा को ये लोग क्या कहते हैं? सिदौली प्रथा कहते हैं, है ना। तो the the making of the making and installation of Munda, the making and installation of Munda, the process of making and installation of Munda is known as Sidauli, है ना। Making and installation of Munda is known as Sidauli. इसी के अलावा कोरकू ट्राइबल ग्रुप में आपको एक और चीज दिखाई देगा, वो क्या है आपका खम्ब सॉन्ग। वो कौन सी चीज दिखाई दे रही है? वो आपकी दिखाई दे रही है खम्ब सॉन्ग। अब ये खम्ब सॉन्ग क्या है कि कोरकू ट्राइब के लोग मेघनाथ को प्रेस करने के लिए एक पोल जैसा स्ट्रक्चर बनाते हैं और उस पोल जैसे स्ट्रक्चर के अराउंड जो फोक थिएटर परफॉर्म करते हैं उसको खम्ब सॉन्ग कहा जाता है। तो खम्ब सॉन्ग मध्य प्रदेश में कौन सा ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म करता है? कोरकू ट्राइबल ग्रुप परफॉर्म कर रहा है। और एक और चीज याद रखना है, अगर वो आपसे पूछ दे स्वांग, तो स्वांग बुंदेलखंड में होता है, लेकिन खम्ब सॉन्ग कहाँ होता है? खम्ब सॉन्ग मध्य प्रदेश में कोरकू ट्राइबल ग्रुप जो है बैतूल डिस्ट्रिक्ट में परफॉर्म करती है। उसके अलावा कोरकू ट्राइब क्या बहुत सारे डांस भी परफॉर्म करता है, तो बिल्कुल कोरकू ट्राइब के अपने बहुत सारे डांस है जो हमारे लिए कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो कोरकू ट्राइब के कौन कौन से फेमस फेमस डांस है? तो कोरकू ट्राइब के जो फेमस डांस है वो है आपके चटकोरा। कोरकू ट्राइब का फेमस डांस कौन सा है? चटकोरा। कोरकू ट्राइब जो डांस करती है उसको बोलते हैं थपटी। कोरकू ट्राइब का एक और बहुत ही फेमस डांस है जिसको बोलते हैं ढांडल। चटकोरा, थपटी, ढांडल, है ना, ये आपके कोरकू ट्राइब के मेन डांस फॉर्म है। तो याद रखिएगा कि चटकोरा डांस, थपटी डांस और ढांडल डांस मध्य प्रदेश के कौन से ट्राइबल ग्रुप करते हैं? कोरकू। ये जो ढांडल डांस है बेसिकली इसको ग्रुप में परफॉर्म किया जाता है। कोरकू ट्राइब के जो मेल है वो इसको परफॉर्म करते हैं कब? गर्मियों के मौसम में शाम को। तो ये एक और ये चीज़ याद रखना है। और फिर यहाँ से आते हैं कि कोरकुओं के रिलीजियस गॉड्स कौन कौन से हैं, बस इनकी बात बची हुई है। तो कोरकुओं के जो, और कोरकुओं में एक और चीज़ है कि इनके मैरिज के सिस्टम आप देख लीजिएगा कि इनके मैरिज के सिस्टम में कोरकुओं में शादियों का एक प्रकार होता है जिसको बोला जाता है क्या?
राजी बाजी। तो याद रखिएगा कि राजी बाजी मैरिज का सिस्टम कौन से ट्राइबल ग्रुप में होता है, तो राजी बाजी जो सिस्टम है आपका कोरकू ट्राइबल ग्रुप में दिखता है। और भारिया में भी एक हमको दिखता है, वो कौन सा दिखता है कि आपका लमझना लमसना तो होगा ही होगा, विडो रीमैरिज भी होगा, लेकिन जीजा साली विवाह, तो जीजा साली विवाह भी आपको मध्य प्रदेश के कौन से ट्राइबल ग्रुप में दिखाई देता है, तो वो आपको जो है इसमें दिखाई देता है भारिया ट्राइबल ग्रुप में। उसके अलावा यहाँ पर रीमैरिज भी आपको दिखाई देगा, विडो रीमैरिज जो है आपको दिखाई देगा। तो ये एक और चीज़ यहाँ से याद रखिएगा। उसी के बाद हमने क्या देखा, उसी के बाद अपन ने देखा क्या, कोरकू, कोरकू का ग्रुप ऑफ मीनिंग, यहाँ से सिदौली, खम्बसोंग, डांस, चटकोरा, थपटी, ढांडल, मैरिज में राजीबाजी, बाकी लमझना लमसना, ब्राइड प्राइस है ना, आपका ब्राइड प्राइस भी चलता है, है ना, तो ब्राइड प्राइस भी याद रखिएगा, ब्राइड प्राइस। उसके अलावा लमझना लमसना, ये जो गोंड और बैगा करते हैं वो लमझना लमसना ये भी परफॉर्म करते हैं। गो जब हम इनके देवी देवताओं की बात करते हैं तो आपके कोरकू ट्राइब के जो फेमस गॉड है वो कौन से गॉड है, वो है आपके डोंगर देव। कौन से देव है, डोंगर देव। कोरकू ट्राइब के एक और गॉड है, उनका नाम क्या है, मुरवा देव। डोंगर देव और मुरवा देव। तो कोरकू ट्राइब के एक और गॉड कौन से है, उनका नाम क्या है, मुरवा, डोंगर देव और मुरवा देव। तो ये इनके मेन गॉड जो है आपको कोरकू ट्राइब के दिखते हैं। और एक और जो गॉड है वो क्या है, चंद्रमा। तो ये इनके मुख्य देवी देवता है जो आपको कोरकू ट्राइब के दिखाई देंगे। तो कोरकू ट्राइब मध्य प्रदेश में कहीं प्री में आ जाए तो कहाँ मिलेंगे, बैतूल डिस्ट्रिक्ट में। सबकास्ट क्या है, पोथारिया, दुलारिया, रूमा, मोवासी, बावरिया, सिदौली, खम्बसोंग और है ना डांस में चटकोरा, थपटी, ढांडल, मैरिज में राजीबाजी, ब्राइट वाइज, लमजना लमसना, डोंगर देव, मुरवा देव, चंद्रदेव। और यहीं पे पहले ऐसा बताते हैं ब्रिटिश पीरियड में जो कोरकू ट्राइब के लोग हैं कॉफी के प्रोडक्शन भी करते थे। कहाँ, बैतूल डिस्ट्रिक्ट में जगह पड़ती है कुकरू, क्योंकि आप सभी को पता है कि बैतूल मध्य प्रदेश का एकमात्र ऐसा जिला है जो कॉफी का प्रोडक्शन करता है। तो फिर यहाँ से हमको याद रखना है। तो बस ये इतनी चीज़ें हैं। तो हमको ये वाली बात यहाँ से याद रखिएगा, कौन सा ट्राइबल ग्रुप, कोरकू। अब जो हमारे पास एक और ट्राइबल ग्रुप जा रहा है जिसका नाम क्या है, वो है आपका कौन सा, आपका गोंड हो गया, आपका बैगा हो गया, आपका भारिया हो गया, आपका सहरिया हो गया, आपका बैगा हो और आपका कोरकू भी हो गया। और एक और ट्राइबल ग्रुप आपका कौन सा जा रहा है जिसका नाम क्या है, कोल। मध्य प्रदेश का एक और ट्राइबल ग्रुप कौन सा है, कोल ट्राइबल ग्रुप। और ये कोल ट्राइबल ग्रुप मध्य प्रदेश में कहाँ पर मिलेगा, तो इस कोल ट्राइबल ग्रुप की एमपी में आपको जब आप लोकेशन की बात करोगे, मध्य प्रदेश में इस ट्राइबल ग्रुप की जो लोकेशन है, लोकेशन आपको कहाँ पर मिलने वाली है, तो इस ट्राइबल ग्रुप की जो लोकेशन है वो बेसिकली वो आपको मिलेगी कहाँ पर, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, ये वाले जो रीजन्स है यहाँ पर आपको इसकी जो लोकेशन है सबसे ज़्यादा दिखाई देगी। बेसिकली ये भी कौन से रेस के हैं, इनको भी कोलेरियन और मुंडा रेस का कहा जाता है। ये नेटिव्स है झारखंड के, लेकिन बाद में मध्य प्रदेश में आके सेटल हो गए। और फिर इसी कोल ट्राइबल ग्रुप से रिलेटेड एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको यहाँ से बता दूँ कि ये जो आपका कोल ट्राइबल ग्रुप है इसकी भी हमें कुछ सबकास्ट दिखाई देती है। इस कोल ट्राइबल ग्रुप की भी हमें मध्य प्रदेश में अलग अलग सबकास्ट दिखाई देती है। वो कौन कौन सी सबकास्ट है, तो वो है आपकी रौठिया, वो है आपकी कौन सी, वो इनकी जो सबकास्ट है तो सबकास्ट है इनकी रौठिया, एक और सबकास्ट है इनकी रौठेल, रौठिया, रौटेल, फिर एक और है ठकुरिया, रौटिया, रौठेल, ठकुरिया, और एक और चौथी सबकास्ट है उसका नाम क्या है, कगवरिया। तो रौठिया, रौठेल, ठकुरिया और कगवरिया, तो ये आपको कुछ सबकास्ट दिखाई देगी कौन से, इस ट्राइबल ग्रुप की। और इस ट्राइबल ग्रुप का जो हेड होगा, इस ट्राइबल ग्रुप का जो हेड होगा उसको किस नाम से जाना जाता है, तो इस ट्राइबल ग्रुप का जो हेड है उसको चौधरी के नाम से जाना जाता है। उसको किस नाम से जाना जाता है, चौधरी के नाम से जाना जाता है। और एक और बड़ी खास बात है इस ट्राइबल ग्रुप के बारे में कि इस ट्राइबल ग्रुप की एक खुद की पंचायत होती है। तो वो जो पंचायत है, जो ये पंचायत आपको कौन से कोल ट्राइबल ग्रुप की दिखाई दे रही है, तो इनकी पंचायत को गोहिया पंचायत के नाम से भी हम लोग कहते हैं। कौन सी, गोहिया पंचायत। और इस गोहिया पंचायत को हेड कौन कर रहा है, चौधरी कर रहा है। इसी के अलावा जब आप देखोगे तो कोल ट्राइब में भी आपको अलग अलग सबकास्ट के अलावा आपको देखोगे तो यहाँ से ये इनके कुछ ओरिजिन्स है। इनका ऐसा मानना है कि हमारा जो ओरिजिन है वो शबरी माता से, लेकिन इनके आप देखोगे तो ऋग्वेद में भी इसका मेंशन दिखता है, इसका ऋग्वेद में भी मेंशन दिखता है। और ऋग्वेद में एक वर्ड है कोल हाथी, तो कोल ट्राइब ऐसा मानते हैं कि ऋग्वेद में जो वर्ड मेंशन है कोल हाथी वो हमारे लिए मेंशन है, तो कोल हाथी वर्ड जो ऋग्वेद में मेंशन है तो वहाँ पर भी अपना ओरिजिन मानते हैं। तो एक ये भी फैक्ट अपने को इसके बारे में याद रखना। और फिर यहीं से चले गए तो ये जो आपका कोल ट्राइबल ग्रुप है ये मध्य प्रदेश में एक डांस भी परफॉर्म करता है। उस डांस को किस नाम से कहा जाता है, उस डांस को जैसे कोल है तो कोयला क्या हो जाता है, दहक जाता है, तो कौन सा डांस करते हैं, दहका डांस करते हैं। तो कोल ट्राइब कौन सा डांस परफॉर्म कर रही है, दहका डांस कर रही है। और फिर इस ट्राइबल ग्रुप की अपनी एक खुद की हाउसिंग है, इस ट्राइबल ग्रुप की अपनी खुद की हाउसिंग हो। और ये ट्राइबल ग्रुप अपनी हाउसिंग को किस नाम से कहते हैं, बेसिकली इसकी हाउसिंग की आपको मैं खास बात बताऊं तो ये ग्रामीण इलाकों में, जैसे मान लो ये गांव है, एक छोटा सा गांव बसा हुआ है नॉर्मल पॉपुलेशन का, तो ये इस गांव के बिल्कुल बाहरी इलाकों में रहना पसंद करते हैं, वो ज़्यादा रिमोट और फॉरेस्ट एरिया में रहना पसंद नहीं करते। तो इनकी हाउसिंग को ये लोग किस नाम से कहते हैं, इनकी हाउसिंग को ये लोग टोला के नाम से कहते हैं, और कई बार वो कोल्हन के नाम से भी इसको कहते हैं, और कंबाइंडली इसको कोल्हन टोल के नाम से भी कहा जाता है। कंबाइंडली इसको क्या, कोल्हन टोला के नाम से भी कहा जाता है। तो ये इनकी हाउसिंग है आपके कौन से, कोल ट्राइबल ग्रुप की। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से हमको याद रखना है। और फिर यहीं से आप देखोगे कि इनके भी कोई रिलीजियस गॉड्स है क्या, तो बिल्कुल ठाकुर देव और बैरम देव इनके मेन गॉड जो है आपको दिखाई देंगे। ठाकुर देव और बैरम देव करके इनके मेन रिलीजियस गॉड्स आपको इस कोल ट्राइबल ग्रुप के दिखाई देने वाले हैं। ठीक रहेगी आते बात। तो ये आपका एक और ट्राइबल ग्रुप निकल के आ गया, कौन सा, कोल ट्राइबल ग्रुप। और बिल्ली की पूजा की मान्यता या कैट की पूजा की मान्यता कौन से ट्राइबल ग्रुप में दिखाई देता है, तो आपको कोल ट्राइबल ग्रुप में। तो लोकेशन रीवा सतना सीधी, और रीवा का भी एक बेल्ट है कुराली, रीवा के पास एक जगह पड़ती है कुराली रीजन, यहाँ पर इनकी जनसंख्या बहुत ज़्यादा दिखाई देती है। कोलेरियन रेस के है, सबकास्ट क्या है, रौठिया, रौठेल, ठकुरिया और कगवरिया। हेड कौन है, चौधरी। पंचायत क्या है, गोहिया। ओरिजिन कहाँ, ऋग्वेद में भी दिखता है। डांस कौन सा करते हैं, दहका। और प्रेस किसको करते हैं, शबरी माता को प्रेस किया करते हैं। और अभी करंट का डायमेंशन आपको बताऊं कि आपका कोल महाकुंभ कहां पर हुआ था, तो कोल महाकुंभ अभी मध्य प्रदेश में कहाँ पर हुआ? कोल महाकुंभ अभी मध्य प्रदेश के सतना डिस्ट्रिक्ट में हुआ था और इस महाकुंभ में भारत के गृह मंत्री अमित शाह जी आए थे और उसमें उन्होंने बोला है कि अब शबरी माता का एक स्टैच्यू लगेगा और शबरी माता का जो स्टैच्यू है वो कहाँ पर लगने वाला है? तो शबरी माता का जो स्टैच्यू है वो सतना डिस्ट्रिक्ट में बनने वाला है। तो ये आपका एक और ट्राइबल ग्रुप कंप्लीट हुआ, कोल ट्राइबल ग्रुप। और यहाँ से हम लोगों ने कोल किया, यहाँ से हमने कोरकू खत्म कर दिया, भारिया ट्राइबल ग्रुप हो गया, सहरिया ट्राइबल ग्रुप हुआ, गो बैगा को तो बहुत डिटेल में हम लोगों ने किया है। उसके अलावा आप देखोगे गोंड ट्राइबल ग्रुप पूरा का पूरा डांस से लेके, मैरिजेस से लेके, भगवान से लेके, खेती से लेके, और ये एक हमने किया था बहुत ही डिटेल में भील ट्राइबल ग्रुप की एक एक चीज़ कंप्लीट की। और उसी के साथ हमने ट्राइब्स का जो बेसिक इंफॉर्मेटिव डेटा है कि उनका रेडियो स्टेशन, उनकी कितनी रिकॉग्नाइज, उनका परसेंटेज, उनके फेमस दिवस, उसके अलावा उनके म्यूजियम और उनके रिसर्च सेंटर्स, सभी लोग सभी चीज़ें हम यहाँ पर कर चुके हैं। तो एक ट्राइबल ग्रुप, दो, तीन, चार, पाँच और आपका छः, ये जो है, और एक की सात। तो फेमस फेमस जितनी भी ट्राइब्स हम लोग कर चुके हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश में दो चार ट्राइबल ग्रुप्स हैं जो अलग अलग जगह पर मिलते हैं। जैसे कि आपसे उसने पूछ दिया कि मध्य प्रदेश में धुलिया ट्राइबल ग्रुप कहाँ मिलता है, कौन सा tribal group? Dhulia tribal group. तो धुलिया ट्राइबल ग्रुप मध्य प्रदेश के अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा और ये एक डांस करता है जिसको कौन सा डांस बोलते हैं? गुदुम बाजा डांस। कभी आपसे पूछा उसने कि गुदुम बाजा डांस मध्य प्रदेश का कौन सा जनजाति समूह करता है, तो धुलिया जो अनूपपुर में मिलते हैं। अब तुम बोलोगे गुदुम बाजा क्यों? क्योंकि इस साल विशाखापट्टनम में नेशनल ट्राइबल डांस फेस्टिवल हुआ था, गुदुम बाजा को बेस्ट डांस का अवार्ड मिला है। तो गुदुम बाजा मध्य प्रदेश की धुलिया ट्राइबल ग्रुप करती है जो कहां पर? अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में। इसके अलावा आप देखोगे कि बंजारा भी हमारे को मध्य प्रदेश में दिखते हैं, लेकिन बंजारा क्या है, मूवेबल है, आप किसी एक जगह पर इनको नहीं देख सकते। लेकिन इनके बारे में कि कॉम्ब का इन्वेंटर किसको माना जाता है, तो कॉम्ब का इन्वेंटर जो है बंजारा ट्राइबल ग्रुप को माना जाता है। फिर यहीं से एक और चीज है कि उसने आपसे पूछा मध्य प्रदेश में हलवा ट्राइब, हलवा ट्राइबल ग्रुप कहाँ मिलता है, तो मध्य प्रदेश में जो हलवा ट्राइबल ग्रुप है आपको बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में मिलता है। तो ये कुछ एडिशनल जो ट्राइब्स का डिस्ट्रीब्यूशन है यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया। तो ये आपके हो गए क्या ट्राइब्स का डिस्ट्रीब्यूशन। और इसी के साथ हम नेक्स्ट टॉपिक लेके जा रहे हैं ट्राइबल पर्सनैलिटीज ऑफ मध्य प्रदेश, और इसी के साथ इस टॉपिक को हम लोग एंड करेंगे पर्सनैलिटीज को लेके। और मध्य प्रदेश की ट्राइबल पर्सनैलिटी में जो पहला नाम आ रहा है अमर शहीद राजा शंकर शाह और अमर शहीद कुंवर रघुनाथ शाह। आपने मध्य प्रदेश में एक डायनेस्टी का नाम सुना होगा, गोंडवाना डायनेस्टी। गोंडवाना डायनेस्टी जिनमें एक सबसे प्रोमिनेंट रूलर हुए थे संग्राम शाह जी, और संग्राम शाह जिनको बावन गढ़ाधिपति के नाम से भी कहा जाता है, जिन्होंने अलग अलग बावन किलो पर रूल किया, दुर्गावती आई, ये सब हम हिस्ट्री में करेंगे। लेकिन दो नाम 1857 के रिवोल्ट में दिखाई देते हैं, अमर शहीद राजा शंकर शाह और रघुनाथ शाह। क्या हुआ था, जबलपुर की बात थी। जबलपुर में एक कैप्टन था या कर्नल था जिसका नाम था कैप्टन क्लार्क, और कैप्टन क्लार्क की एट्रोसिटीज से वहां के लोकल्स बहुत परेशान हो चुके थे। तो राजा शंकर शाह जी और उनके बेटे रघुनाथ शाह जी ने प्लान किया कि क्यों ना लोकल मास को अपने साथ लिया जाए और एक रिवोल्ट किया जाए, और इसी रिवोल्ट की तैयारी की जा रही थी। लेकिन जैसे ही कुछ चुगलखोर लोग होते हैं तो उन्होंने एक एक व्यक्ति था जिसका नाम क्या था, कुशल चंद्र, और कुशल चंद्र ने पूरी जानकारी किसको दे दी, अंग्रेजों को दे दी। और जैसी ये जानकारी और जैसे ही ये जानकारी अंग्रेजों तक पहुंची तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने राजा शंकर शाह जी और रघुनाथ शाह जी को पकड़ लिया और जबलपुर के जो फॉरेस्ट का जो ग्राउंड था, फॉरेस्ट के उस ग्राउंड पे इनको तोप के मुंह पे बांध दिया गया और जबलपुर का क्राउड वहां जमा होने लगा कि हमारे राजा को पकड़ लिया गया है, तोप के मुंह पे बांधा हुआ है, सभी लोग इकट्ठा होते जा रहे हैं। और धीरे धीरे क्या है, एक बहुत बड़ा क्राउड जमा हो गया। और जैसे कि आप देखते हो ब्रिटिशर्स की एक सोच होती थी कि सभी के अंदर डर का भाव पैदा कर देना, तो इसी के लिए उन्होंने क्या किया कि तोप के ऊपर इनको बांध दिया। फिर वहां पूछ रहे थे कि क्या करना है, आज के बाद कभी हमारे लिए अगेंस्ट रिवोल्ट करने का प्लान करोगे। और शंकर शाह जी जय चंडी माता का नारा लगाते हुए उन्होंने क्या किया, देशभक्ति के गीत गाना चालू कर दिया। और जो जनता इतनी खुश हो गई कि हमारा राजा देखो कितना बलवा बलवा वीर है कि वो अभी भी गाना गा रहा है, अभी भी देशभक्ति को प्रमोट कर रहा है। और लोगों ने नारे लगाना चालू कर दिए कि शंकर शाह की जय हो, रघुनाथ शाह की जय हो। और इसी को लेके अंग्रेज को एकदम से उनकी बाजी उल्टी पड़ गई, उनको गुस्सा आ गया, तो उन्होंने तोप में आग लगा दी और वहीं पर ये शहीद हो जाते हैं। कौन? शंकर शाह जी और रघुनाथ शाह जी। तो शंकर शाह जी और रघुनाथ शाह जी के बारे में आपको प्री में जो फैक्ट याद रखना है, आपको एक चीज़ याद रखना है कि गोंडवाना डायनेस्टी से एसोसिएटेड थे। कौन सी डायनेस्टी से? गोंडवाना डायनेस्टी से एसोसिएटेड थे। फिर 1857 के रिवोल्ट में पार्टिसिपेट किया था। कब? 1857 के रिवोल्ट में। और एक और चीज़ आप याद रखना कि एटीन्थ ऑफ सितंबर को शंकर शाह बलिदान दिवस एमपी गवर्नमेंट सेलिब्रेट करती है। क्या सेलिब्रेट करते हैं? शंकर शाह बलिदान दिवस हम लोग एटीन्थ ऑफ सितंबर को सेलिब्रेट करते हैं। तो ये एक और चीज़ अपने को यहाँ से याद रखना है। और इसी के चीज़ यहाँ से एक और याद रखना कि किसके एट्रोसिटीज़ के अगेंस्ट लड़ाई लड़ रहे थे, तो क्लार्क की एट्रोसिटीज़ के अगेंस्ट जो है लड़ाई लड़ी जा रही थी। अगला जो नाम आपको दिख रहा है भीमा नायक। भीमा नायक जी को क्या कहा जाता है? भीमा नायक जी को कहा जाता है रॉबिन हुड ऑफ निमाड़। इनको क्या कहा जाता है? इनको रॉबिन हुड ऑफ निमाड़ के नाम से कहा जाता है, जिन्होंने कहाँ पार्टिसिपेट किया था? जिन्होंने 1857 के रिवोल्ट में पार्टिसिपेट किया था और एक लड़ाई लड़ी थी जिसको बोला गया बैटल ऑफ अंबा पानी। कौन सी लड़ाई लड़ी? बैटल ऑफ अंबा पानी की जो लड़ाई है, बैटल ऑफ अंबा पानी की जो लड़ाई है वो इन्होंने यहाँ पर लड़ी है। और बैटल ऑफ अंबा पानी की लड़ाई में कैनेडी को हराया, जो कैप्टन कैनेडी है उनको हराया। और इसमें इनके जो हेल्प कर रहे थे, इनके जो एसोसिएट थे वो कौन थे? खज्जिया नायक। इनके जो एसोसिएट थे उनका नाम क्या था? खज्जिया नायक इनके एसोसिएट थे। बाद में भीमा नायक को पकड़ लिया जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा काउंटर अटैक में, और फिर इनको क्या है, काला पानी की सजा हो जाती है। काला पानी की सजा मतलब पोर्ट ब्लेयर है ना, पोर्ट ब्लेयर इनको भेज दिया जाता है। और 1876 में इनको फांसी दे दी जाती है। कब? 1876, और दिनांक थी 29 दिसंबर। इसलिए 29 दिसंबर को हम लोग क्या सेलिब्रेट करते हैं? 29 दिसंबर को भीमा नायक बलिदान दिवस जो है आपका सेलिब्रेट किया जाता है। 29 दिवस को क्या सेलिब्रेट किया जाता है? भीमा नायक बलिदान दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। और इनकी जो समाधि है, इनकी समाधि कहाँ बनाई गई है? तो इनकी जो समाधि है वो बनाई गई है ढाबा विलेज। कहाँ पर? ढाबा विलेज, जो मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है? Dhaba village of Barwani district. तो भीमा नायक की समाधि आपको मध्य प्रदेश में कहाँ दिखती है? भीमा नायक की समाधि आपको बड़वानी दिखती है। 1876 में ये शहीद हो जाते हैं, रॉबिन हुड ऑफ निमाड़ के नाम से कहा जाता है। 1857 रिवोल्ट पार्टिसिपेट किया।
बैटल ऑफ अम्बा पानी कैनेडी के अगेंस्ट लगा और इनके एसोसिएट कौन थे? खज्जिया नायक। तो खज्जिया नायक कौन, अभी हमने पूरी बात कर ली, वही जो भीमा नायक में पढ़ा कि बैटल ऑफ अम्बा पानी में पार्टिसिपेट किया था, भीमा नायक के एसोसिएट थे। इनको बाद में जबलपुर जेल में उम्र कैद की सज़ा हो जाती है, तो ये भी निमाड़ के क्षेत्र से लड़ा करते थे। अगला नाम आप देखोगे जिनको आप सभी लोग बहुत अच्छे से इमेज देख के जान गए होंगे, आपके और हमारे टांटिया मामा, जिनको प्यार से कई लोग टुंडरा भी कहते हैं, जिनको प्यार से कई लोग तांतिया भी कहते हैं। तांत्या मामा को जो बर्थ हुआ था मध्य प्रदेश के कहाँ हुआ था? तो तांत्या मामा का बर्थ जो हुआ था मध्य प्रदेश में पंधाना में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? पंधाना। और पंधाना तहसील कहाँ पड़ती है? तो पंधाना तहसील मध्य प्रदेश के खंडवा डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। कहाँ पर पड़ती है? खंडवा डिस्ट्रिक्ट में। और फिर टांट्या मामा जो है पहले बहुत ही प्रोफिशिएंट थे किसमें? आर्चरी में, और बाद में उन्होंने शूटिंग करना भी सीख लिया है ना, तो प्रोफिशिएंट हो गए किसमें? शूटिंग में। और फिर ये क्या किया करते थे, ये जो अंग्रेजों के जो मालगुजार लोग थे, अंग्रेजों के जो यहाँ पर लोग थे जो उनका टैक्स कलेक्शन का काम किया करते थे, उनके पास से जो टैक्स कलेक्शन का जो पैसा जो भारतीयों से ज़बरदस्ती लूटा जाता था वो वापस से उनके पास से लाके गरीबों में बांट देते थे। और फिर ये इन, इन्होंने अंग्रेजों को बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया था और इसीलिए अंग्रेज इनको पकड़ना चाह रहे थे। किनको? हमारे टांट्या मामा को। तो हम लोग इनको टांट्या के नाम से भी कहते हैं, हम लोग इनको मामा के नाम से भी कहते हैं, हम लोग इनको टुंडरा के नाम से भी कहते हैं और हम लोग इनको टांटिया के नाम से भी कहते हैं। तो अलग अलग नामों से इनको पुकारा जाता है। बाद में अंग्रेज इनकी घेराबंदी करते हैं कि टांटिया को अब पकड़ना ही है कैसे भी करके, बहुत तंग कर दिया है। अंग्रेज सफ़ेद अंदर घुसते थे जंगलों में और फिर लाल बाहर आते थे, इतना मारते थे जब भी अंग्रेज इनको जंगलों में मिलते थे। तो ये जो टांटिया मामा थे इनको पकड़ने के लिए अब क्या किया, फिर एक, एक चुगलखोर को ढूंढा गया, मिल गया। और वो चुगलखोर जो है उसने कुछ पैसों के वास्ते ये बता दिया कि टांटिया जंगलों में कुछ लोगों से मिलने आने वाला, उस व्यक्ति का नाम था गणपत। तो उसने बता दिया। और फिर जो टांटिया मामा के लिए पहले से एम्बुश लगा के रखा गया था। क्यों? क्योंकि वैसे तो टांटिया मामा पकड़ में नहीं आते थे, क्योंकि ये कौन सी वॉर टैक्टिक्स से लड़ा करते थे। टांटिया मामा जो है गोरिल्ला वॉर टैक्टिक्स से लड़ा करते थे। कौन सी वॉर टैक्टिक्स से? गोरिल्ला वॉर टैक्टिक्स से अंग्रेजों से लड़ा करते थे जंगलों में। और जो फिर यहाँ से इनके लिए एम्बुश लगाया गया और इनको पकड़ लिया गया। और ये जो खबर छपी 1889 का इवेंट था कि 1889 में टांटिया मामा को पकड़ लिया गया। और ये खबर छपी कहाँ? न्यूयॉर्क टाइम्स में। ये खबर कहाँ छपी? ये खबर छपी न्यूयॉर्क टाइम्स में। और न्यूयॉर्क टाइम्स से खबर क्या छपी कि भारत का रॉबिन हुड पकड़ा गया। तब से इनको एक टाइटल मिल गया, क्या? रॉबिन हुड ऑफ इंडिया। इनको टाइटल क्या मिल गया? रॉबिन हुड ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाने लगा। तो याद रखिएगा कि किस फेमस रेवोल्यूशनरी को रॉबिन हुड ऑफ इंडिया के नाम से भी कहते हैं, तो टांटिया मामा को रॉबिन हुड ऑफ इंडिया के नाम से भी हम लोग कहते हैं। तो ये एक और चीज़ आपका यहाँ से याद रखना है। और फिर बाद में इनको क्या हो जाती है, टांटिया मामा को, टांटिया मामा शहीद हो जाते हैं कब? 4 दिसंबर को और फिर उनकी जो डेड बॉडी है, जो अंग्रेज जो है वो पाताल पानी में लाके फेंक के चले आते हैं और फिर वहीं पर इनकी समाधि बनाई जाती है। तो इनकी समाधि कहाँ पर है? जो हमारे टांट्या मामा है, तो टांट्या मामा की जो समाधि है कहाँ पर है? वो है आपके पाताल पानी में। टांट्या मामा की समाधि कहाँ पर है? पाताल पानी में। और ये पाताल पानी मध्य प्रदेश में कहाँ पड़ता है? पाताल पानी मध्य प्रदेश में इंदौर जिले में पड़ता है। तो टांट्या मामा की समाधि कहाँ है? पाताल पानी इंदौर। इसलिए मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने इंदौर के भंवरकुआ चौराहे का नाम चेंज करके क्या कर दिया? टांट्या मामा चौराहा या जननायक टांट्या भील चौराहा कर दिया। इंदौर में जो नया बस स्टैंड बन रहा है उसका नाम चेंज करके टांट्या मामा आईएसबीटी किया जा रहा है। और इसी के साथ पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम भी चेंज कर दिया गया और इसका नाम चेंज करके टांट्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। तो इंदौर में इनकी समाधि है, तो टांट्या मामा की समाधि कहाँ पर? इंदौर में। और टांट्या मामा बलिदान दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो वो चार दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये भी अपने को यहाँ से याद रखना है। इसके अलावा आपको जो एक और नाम दिखेगा, गंजन सिंह कोरकू। गंजन सिंह कोरकू कौन है? बात थी उन्नीस सौ तीस की। उन्नीस सौ तीस में भारत में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चल रहा था और उसी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के समय पे मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट में एक इवेंट हुआ जिसको क्या बोला गया? उस इवेंट को बोला गया घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह। उस इवेंट को क्या बोला गया? उस इवेंट को बोला गया क्या? घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह। और ये घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह कब हुआ? घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह जो है आपका 1930 में हुआ है। कब हुआ है? 1930 में जो है आपका घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह हुआ है। और इसी घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह का लीडर कौन? तो इसी घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह का जो लीडर थे वो कौन थे आपके? गंजन सिंह कोरकू। कौन थे? गंजन सिंह जी जो थे वो इसके लीडर थे। और ये जो गंजन सिंह जो थे और ये घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट में हुआ? ये गंजन सिंह जी कौन से डिस्ट्रिक्ट के थे? तो ये मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट के थे। जब ब्रिटिशर्स ब्रिटिश पुलिस इनको पकड़ने के लिए घोड़ा डोंगरी से आई थी, ये बेसिकली बंजारी ढाल विलेज के रहने वाले थे। बैतूल में भी घोड़ा डोंगरी में कहां पर? बंजारी ढाल विलेज जो शाहपुर के पास पड़ता है, शाहपुर के पास पड़ता है। तो बंजारी ढाल विलेज बैतूल में इनको यहाँ पर जब पुलिस इनको पकड़ने आई तो यहाँ के लोकल्स जो थे, ग्रामीण जो थे, उन्होंने एक ह्यूमन चेन बना ली कि गंजन सिंह को तुम पकड़ के नहीं ले जा सकते, जिसमें पुलिस ने ओपन फायर कर दिया, जिसमें विष्णु गोंड, जिसमें कौन? विष्णु गोंड, और जिसमें आप एक और नाम देखते हो कोमा गोंड। तो विष्णु गोंड और कोमा गोंड की क्या हो जाती है? डेथ हो जाती है। तो इसी को याद रखिएगा। तो ये आपका क्या है? गंजन सिंह कोरकू जी जो थे, लेकिन गंजन सिंह कोरकू वहां से निकल जाते हैं क्योंकि उनको इस मूवमेंट को कंटिन्यू रखना था। तो ये घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह किन की लीडरशिप में हुआ था? गंजन सिंह कोरकू जी की लीडरशिप में हुआ था। मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट से है? तो मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट से है। घोड़ा डोंगरी जंगल सत्याग्रह कौन से ईयर में हुआ था? तो ये उन्नीस सौ तीस में हुआ था। और इसी के साथ आपको एक और नाम दिखेगा, बिरसा गोंड। <coughs> बिरसा गोंड इसलिए फेमस है 1942 में भारत में चल रहा था भारत छोड़ो आंदोलन, जिसको हम लोग क्विट इंडिया मूवमेंट के नाम से भी कहते हैं। तो इस क्विट इंडिया मूवमेंट में मध्य प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट था बैतूल, और बैतूल डिस्ट्रिक्ट से बिरसा गोंड ने पार्टिसिपेट किया था। क्या किया था, जो रेलवे रूट है कहाँ से, नागपुर से लेके इटारसी तक, उस रेलवे रूट को घोड़ा डोंगरी के पास क्या कर दिया था, डिस्ट्रक्ट कर दिया था, तोड़ दिया था। तो ये थे आपके कौन, बिरसा गोंड, जिनको बाद में ब्रिटिश पुलिस ने पकड़ लिया था। तो ये भी आपके कौन है, बिरसा गोंड। बिरसा गोंड मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट से आते हैं, मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। 1942 के क्विट इंडिया मूवमेंट ने पार्टिसिपेट किया है, रेलवे ट्रैक्स को इन्होंने डिस्ट्रक्ट कर दिया था। फिर एक नाम है भभूत सिंह, आदिवासी कोरकू राजा भभूत सिंह। आज तक पढ़ा ही नहीं होगा किसी भी किताब में इनके बारे में, लेकिन आप देखोगे कि आदिवासी कोरकू राजा भभूत सिंह घोड़ा डोंगरी से लेके जो पंचमढ़ी वाला जो जंगल का रीजन, रीजन पड़ता है, तो वो घने जंगल के रीजन में जो रूल किया करते थे आपके भभूत सिंह। और इनके बारे में कहीं सोर्स भी ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, लेकिन एक इन्फॉर्मेशन हमको मिलती है कि राजा भभूत सिंह ऐसा बोलते हैं इनके बारे में कि पहले आदिवासी मार्टियर, फर्स्ट ट्राइबल मार्टियर, ये कौन थे, फर्स्ट ट्राइबल मार्टियर। तो ये भी याद रखिएगा, जो भभूत सिंह कौन है आपके, फर्स्ट ट्राइबल मार्टियर जो है आपके कौन है, भभूत सिंह जी जो है, इनको अपने को याद यहाँ से रखना है। रहेगी बात याद भभूत सिंह के बारे में, तो बस ये आपके कौन हो गए, भभूत सिंह जी हो गए, जो मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट के थे, ये भी मध्य प्रदेश के बैतूल डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। ठीक, याद रहेगी इतनी बातें। फिर मंशू ओझा जी, मंशू ओझा भी जो कौन थे, मंशू ओझा जी बेसिकली गोंड ट्राइब से आते हैं। मंशू ओझा जी ने इंडिपेंडेंस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था, कहाँ से, बैतूल डिस्ट्रिक्ट से। तो मंशू ओझा जी कौन थे, फ्रीडम फाइटर थे। कौन थे, freedom fighter from Betul district of Madhya Pradesh, who revolted, who participated in the freedom movement of India. फिर एक नाम है बादल भोई। बात कौन से ईयर की थी, बात थी 1923 की। 1923 में एक जगह पड़ती है छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में जिसका नाम है परासिया। छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में कौन सी जगह पड़ती है, छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में एक जगह पड़ती है जिसका नाम है परासिया। तो यहाँ पर परासिया में बादल भोई ने क्या किया था, जो ब्रिटिश ऑफिसेज थे उसको अपने साथियों के साथ उसका घेराव कर दिया था शांतिपूर्ण तरीके से। और ये बहुत ही फेमस एक ट्राइबल पर्सनैलिटी हुए जो अंग्रेजों के अगेंस्ट लड़े थे। 1923 में इन्होंने रिवोल्ट किया था और इसी के याद में, इनकी याद में एक म्यूजियम बनाया गया, बादल भोई ट्राइबल म्यूजियम। हालांकि जो ट्राइबल म्यूजियम है 1954 में बन चुका था, लेकिन इसका नाम जो है बादल भोई कौन से ईयर में रखा गया, 1997 में रखा गया। तो बादल भोई ट्राइबल म्यूजियम का नाम चेंज किया गया 1997 में। उसके बाद आप देख रहे हो कि अब कुछ अभी तक हमने देखी हिस्टोरिकल पर्सनैलिटीज, अब एक पर्सनैलिटी आ रही है आपकी, कैसी personality, political personality, Harsh Chauhan. Harsh Chauhan ji basically कौन है, ये आपके कौन है, नेशनल कमीशन फॉर एसटी के चेयरमैन है। नेशनल कमीशन फॉर एसटी के चेयरमैन थे Harsh Chauhan ji. National commission for ST Indian constitution के कौन से आर्टिकल में है, आर्टिकल 338 में है। ये कौन से अमेंडमेंट के थ्रू बना, तो 89th constitutional amendment act के थ्रू इसको बनाया गया। हर्ष चौहान जी जो है किससे जुड़े हुए हैं? हर्ष चौहान जी जो है ये शिव गंगा प्रोजेक्ट से भी जुड़े हुए हैं और इन्होंने बहुत ट्राइबल डेवलपमेंट के लिए काम किया है। तो शिव गंगा प्रोजेक्ट से जुड़े हुए कौन आपके? हर्ष चौहान जी। इसी के अलावा आप देखोगे कि जो हलमा प्रोजेक्ट है, जो हलमा जो है चलता है, तो हलमा को भी इन्होंने बहुत प्रमोट किया। हलमा मैंने आपको बताया था ना, कम्युनिटी के तौर पे आप लोग सब लोग साथ में एक साथ जब काम करते हो, चाहे आप तालाब बनाने के लिए, एक दूसरे घर बनाने के लिए एक दूसरे की हेल्प कर रहे हो, उसको हलमा प्रोजेक्ट कहते हैं। तो ये आपके कौन है? हर्ष चौहान जी। और मध्य प्रदेश में कहाँ से आते हैं? तो मध्य प्रदेश में ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। फिर इसी के साथ एक और चीज आपको दिख रही है, फग्गन सिंह कुलस्ते जी। अभी तो आप चुनाव भी लड़ रहे हैं। अभी फग्गन सिंह कुलस्ते जी मंडला जिले से एट प्रेजेंट मंगला मंडला जिले के सांसद है, एट प्रेजेंट भारत सरकार में केंद्रीय मंत्री है, तो यूनियन मिनिस्टर है, के, केंद्रीय मंत्री है, तो ये भी याद रखिएगा फग्गन सिंह कुलस्ते जी। तो मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट से आते हैं? फग्गन सिंह कुलस्ते जी मध्य प्रदेश के मंडला डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। भारत सरकार में ये क्या है? यूनियन मिनिस्टर है, यूनियन मिनिस्टर है एट प्रेजेंट कौन सी कैबिनेट में? तो मोदी कैबिनेट में आपके ये यूनियन मिनिस्टर आपको दिखाई देंगे, मध्य प्रदेश के मंडला डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ रहा है, राजा नरेश चंद्र सिंह। राजा नरेश चंद्र सिंह बात थी कौन सी बात थी? ईयर था 1969। एक राजा थे जो मध्य प्रदेश के गोंड ट्राइबल ग्रुप से आते हैं और जो जिनको तेरह दिनों में जिनकी सरकार गिरा दी गई, तेरह दिनों में इनकी सर, तेरह दिनों के लिए इनको मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया था 1969 में। लेकिन जब इसी के साथ ही एक हिस्ट्री भी क्रिएट किया गए, first tribal CM of MP, first tribal CM of MP. तो मध्य प्रदेश के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री 1969 में बने थे, तेरह दिनों की इनकी सरकार थी, गोंड ट्राइब से आते हैं। तो आपके राजा नरेश चंद्र सिंह जो थे उनको याद रखिएगा। उसके अलावा जमुना देवी, जमुना देवी कौन है जिनको हम लोग सब लोग प्यार से क्या कहते हैं? जमुना देवी को हम सभी लोग प्यार से क्या कहते हैं? बुआ जी कहते हैं। इनको बुआ जी के नाम से भी जाना जाता था। मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट से आती है? मध्य प्रदेश के धार डिस्ट्रिक्ट से आती है। खास बात यह है कि धार डिस्ट्रिक्ट की कुक्षी तहसील से कई बार ये जो है आपके एमएलए भी बन के गई है। और इसी के साथ ये है कि मध्य प्रदेश की पहली महिला डिप्टी सीएम, किसी को नहीं पता, मैक्सिमम लोगों को ये चीज़ नहीं पता कि मध्य प्रदेश की पहली महिला first women deputy CM, first women deputy CM 1997 में जब दिग्विजय सिंह मुख्यमंत्री थे तब इनको मध्य प्रदेश की पहली महिला डेप्यूटी सीएम बनाया गया। और first women leader of opposition भी यही थी, first women leader of opposition, first women leader of opposition Madhya Pradesh में कौन रही है? तो वो भी आपकी जमुना देवी है। लेकिन ये भी याद रखिएगा डेप्यूटी सीएम कौन से ईयर की बात थी? 1997 की बात थी। 2010 में जमुना देवी जी की डेथ हो चुकी है, तो याद रखिएगा 2010 में इनकी डेथ हो गई है। मध्य प्रदेश के धार डिस्ट्रिक्ट से आती है, बुआ जी के नाम से हम इनको कहते हैं। नेक्स्ट नाम जो है आपके कांतिलाल भूरिया। कांतिलाल भूरिया बेसिकली कौन है? झाबुआ डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। कभी आपसे पूछे तो कांतिलाल भूरिया कौन है, तो झाबुआ डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। कांतिलाल भूरिया कौन है? पॉलिटिशियन है। कांतिलाल भूरिया जी के बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता हूं कि जो आपकी केंद्र में मनमोहन सिंह गवर्नमेंट थी, केंद्र में जब मनमोहन सिंह गवर्नमेंट थी तो उस गवर्नमेंट में ये जो है ट्राइबल मिनिस्टर के तौर पे आपको दिखते हैं। तो फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर भी है आपके कौन, ये आपके ये है। और इसी के अलावा आप देखते हो दिलीप सिंह भूरिया, आपने एक नाम सुना होगा पेसा एक्ट, आपने एक नाम सुना होगा क्या, पेसा एक्ट। तो पेसा एक्ट जो है कौन से ईयर में आया है, 1996 में। लेकिन एक कमेटी बनी थी जिसका नाम था दिलीप सिंह भुरिया कमेटी। कौन सी कमेटी बनी थी, दिलीप सिंह भुरिया कमेटी। कौन से ईयर में, 1994 ने, जिसने रिकमेंड किया था कि इसको पेसा एक्ट को। और इसी के साथ एक बहुत फेमस नारा है, ना लोकसभा ना राज्यसभा, सबसे ऊंची ग्राम सभा के नारा का जो नारा है इन्होंने दिया था, जिसमें क्या हुआ है, जिसमें आप देखते हो कि पेसा एक्ट जहां पर भी लागू होता है, मध्य प्रदेश में भी लागू हुआ है, वहां पर ग्राम सभा को एक्सेसिव पावर्स मिलते हैं। तो ये आपके कौन थे, जो पेसा एक्ट कौन सी कमेटी की रिकमेंडेशन पे आया, कांतिलाल भूरिया कमेटी की रिकमेंडेशन पे 1996 में इंप्लीमेंट किया है। तो ये आपका क्या है, पेसा एक्ट, इसमें ग्राम सभा क्या है, पावरफुल हो जाती है। और कांतिलाल ये जो आपके जो है दिलीप सिंह भूरिया जी, इनकी 2015 में डेथ हो चुकी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट जो है लहारी बाई, लहारी बाई जिनको बोला जाता है millet women of MP. Lahari Bai को क्या कहा जाता है, लहारी बाई को कहा जाता है मिलेट वुमेन। कहा क्या कहा गया इनको, मिलेट वुमेन कहा गया है। नरेंद्र मोदी जी ने मन की बात में इनकी बात की है और इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है मिलेट मिशन का। लहारी बाई को क्या बनाया गया है, लहारी बाई को ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया है किसका, इंडिया के मिलेट मिशन का। तो मिलेट मिशन की ब्रांड एम्बेसडर है। और मिलेट को अब हम लोग नए नाम से क्या बोलते हैं, मिलेट। मिलेट मतलब क्या, सावा, कोदो, कुटकी। इसको अब हम श्री अन्न के नाम से भी कहते हैं। इसको अब हम लोग किस नाम से कहते हैं, इसको श्री अन्न के नाम से भी कहा जाता है। और यहाँ से आप लोग देख रहे हो कि ये जो आपको पीछे जो फसलों की जो वैरायटी दिख रही है, ये जो सावा, कोदो, कुटकी जो है, तो इन्होंने क्या किया है, लहारी बाई ने एक पूरा ये जो मिलेट बैंक बनाया है। आप देखोगे डोंगर कुटकी, सीताही कुटकी, सिकिया कुटकी, फिर यहाँ कोदो, तो ऐसे ऐसे अलग अलग जो है इन्होंने क्या किए हैं, अलग अलग वैरायटीज जो है जो मिलेट्स की, सावा, कोदो, कुटकी वगैरह की जो है उसको प्रिजर्व किया है, कंजर्व किया है। तो ये आपकी कौन है, लहारी बाई है, जो मध्य प्रदेश के कौन से ट्राइबल ग्रुप से आती है, जो मध्य प्रदेश के बैगा ट्राइबल ग्रुप से आती है। कौन से बैगा ट्राइबल ग्रुप से, और ये मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट की है, तो मध्य प्रदेश के डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट की है। कौन, लहारी बाई। तो याद रखिएगा मिलेट वुमन के नाम से भी कहते हैं लहारी बाई। यहाँ से फिर नेक्स्ट चल रहे हैं जोधैया बाई बैगा, नाम से ही समझ में आ गया ट्राइबल ग्रुप कौन सा है, बैगा। लेकिन तुम्हारे काम को एक और चीज आसान कर देगी ये फोटो कि जैसी आप देख रहे हो तो जोधैया बाई कौन है, जोधैया बाई जो है, जोधैया बाई जो है वो पेंटर है। और जोधैया बाई मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट से आती है, तो जोधैया बाई जो है मध्य प्रदेश के उमरिया डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली है। जोधैया जोधैया बाई मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली है, तो ये मध्य प्रदेश के उमरिया डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली है। तो ये आपकी कौन है, जोधैया बाई।
बैगा रहेगी आपको यहाँ से इतनी बातें याद। चलिए फिर आगे चलते हैं तो आपके एक और व्यक्ति आ रहे हैं जिनका नाम है अर्जुन सिंह धुर्वे जी। अर्जुन सिंह धुर्वे जी जो है बेसिकली किसके लिए जाने जाते हैं? अर्जुन सिंह धुर्वे जी जो है परधौनी डांस के लिए जाने जाते हैं। किसके लिए? परधौनी डांस के लिए जाने जाते हैं। बेसिकली ये कौन सी ट्राइब को बिलोंग करते हैं? बेसिकली ये बैगा ट्राइब को बिलोंग करते हैं। 2022 में अर्जुन सिंह धुर्वे जी को पद्मश्री अवार्ड मिला है। कौन सा अवार्ड मिला है? पद्मश्री अवार्ड 2022 से मिला है। उसी के अलावा आप देखोगे कि ये जो आपके अर्जुन सिंह धुर्वे जी जो है ये पहले पोस्ट ग्रेजुएट है। ये क्या है? पहले पोस्ट ग्रेजुएट है बैगा ट्राइब के, तो ये आपके अर्जुन सिंह धुर्वे हैं। उसके अलावा आप देखोगे दुर्गाबाई व्योम। उसके अलावा आप कौन देखोगे? दुर्गाबाई व्योम। ये कौन सी पेंटिंग के लिए जानी जाती है? तो ये गोंडी पेंटिंग के लिए जानी जाती है। नारी शक्ति सम्मान इनको मिला हुआ है केंद्र सरकार के द्वारा, तो ये भारत सरकार के द्वारा। तो ये आपकी कौन है? दुर्गाबाई व्योम। किसके लिए जाना जाता है? तो गोंडी पेंटिंग के लिए जानी जाती है। क्वेश्चन MPPSC ने पूछा था दुर्गाबाई व्योम कौन सी पेंटिंग के लिए जानी जाती है? गोंडी पेंटिंग के लिए जानी जाती है। मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट के रहने वाली है? तो दुर्गाबाई व्योम जो है मध्य प्रदेश के मंडला डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली है। आगे की तरफ हम देखते हैं तो कुछ अदर नेम्स भी हमको दिखते हैं मध्य प्रदेश में ट्राइबल पर्सनैलिटी के। जैसे कि आपसे पूछेगा क्या शिव भानु सोलंकी, आपसे एक नाम है कि शिव भानु सोलंकी कौन है, तो याद रखिएगा शिव भानु सोलंकी भी ट्राइबल है और ये मध्य प्रदेश के फर्स्ट ट्राइबल डेप्यूटी सीएम थे। First tribal deputy CM of MP, first tribal deputy CM of MP. और ये शिव भानु सिंह सोलंकी मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले थे? तो शिव भानु सिंह सोलंकी मध्य प्रदेश के धार डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले थे। उसके अलावा आप यहाँ से एक और नाम देखोगे भज्जू श्याम। कौन से श्याम? भज्जू श्याम। तो जो भज्जू श्याम जो थे, भज्जू श्याम हमको हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश में ये बेसिकली इनको पद्मश्री मिला हुआ है और ये किससे एसोसिएटेड है? भज्जू श्याम जो है आपके गोंडी पेंटिंग से एसोसिएटेड है। भज्जू श्याम किससे एसोसिएटेड है? गोंडी पेंटिंग से एसोसिएटेड है। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रख सकते हैं। तो एक और नाम अब जो अगला देखोगे शिव भानु सिंह सोलंकी, भज्जू श्याम। उसके अलावा हमने कुछ नाम देखे थे जनगढ़ सिंह श्याम। जनगढ़ सिंह श्याम कौन है? तो जनगढ़ सिंह श्याम जो है वो भी कौन है? जनगढ़ सिंह श्याम जी जो है वो भी गोंडी पेंटिंग के लिए जाने जाते हैं। कौन सी पेंटिंग के लिए? गोंडी पेंटिंग के लिए जाने जाते हैं। मध्य प्रदेश के मंडला डिस्ट्रिक्ट से आते हैं और इन्होंने इनकी जो डेथ हुई थी, इनकी डेथ कहाँ हुई थी? जापान में हुई थी। तो ये आपके कौन है? जनगढ़ सिंह श्याम। इन्हीं जनगढ़ सिंह श्याम की जो बेटी है या सॉरी वाइफ है, उनका नाम क्या है? ननकुशिया श्याम। कौन सा है? ननकुशिया श्याम। ननकुशिया श्याम किससे एसोसिएटेड है? ननकुशिया श्याम भी गोंडी पेंटिंग से एसोसिएटेड है। फिर हम देखते हैं कि इन्हीं इनकी ही बेटी है कौन? जापानी श्याम। तो जापानी श्याम किससे एसोसिएटेड है? तो जापानी श्याम भी गोंडी पेंटिंग से एसोसिएटेड है और ये इनको फिक्की का यंग अचीवर्स अवार्ड ही मिला है। किसको? जापानी श्याम को। फिर इसके अलावा आपको एक और नाम दिखता है छठवें नंबर पे <coughs> तो ननकुशिया श्याम, जापानी श्याम, जनगढ़ सिंह श्याम, भज्जू श्याम, शिवभानु श्याम और फिर एक और है दिलीप श्याम। कौन से श्याम? दिलीप श्याम। ये सब जितने भी आपको श्याम वर्ड वाले दिख रहे हैं ये सब कौन से ट्राइबल ग्रुप को बिलोंग करते हैं? ये सब गोंड ट्राइबल ग्रुप को बिलोंग करते हैं। और जो दिलीप सिंह श्याम जो है ये भी किससे एसोसिएटेड है? ये मध्य प्रदेश में गोंडी पेंटिंग से एसोसिएटेड है। तो ये मध्य प्रदेश में आपको ट्राइब से रिलेटेड जितनी भी चीज़ हो सकती थी वो सारी की सारी हमने कर ली। हमने सारे ट्राइब्स का डिस्ट्रीब्यूशन कर लिया, हमने ट्राइब्स की पर्सनैलिटी कर ली। और जाते जाते मैं आपको एक बार एक रिव्यू दे देता हूँ कि मध्य प्रदेश में हमने जो ट्राइब्स का डिस्ट्रीब्यूशन किया है थोड़ा सा, कि आप अगर भूल गए होगे तो मैं आपको ये यहाँ से ये करवा देता हूँ, तो आपको याद रहेगा कि हमने किस तरीके से कहाँ कहाँ पर कौन कौन से ट्राइबल ग्रुप देखे थे। ठीक है, तो जैसे ये वाला जो एरिया था श्योपुर, मुरैना, आपका यहाँ से अशोकनगर और राजगढ़ वाला, तो यहाँ पर आपने कौन सा ट्राइबल ग्रुप देखा? तो यहाँ पर जो आपने ट्राइबल ग्रुप देखा उसका नाम क्या है? वो है आपका सहरिया ट्राइबल ग्रुप। वहाँ पर, यहाँ पर कौन सा ट्राइबल ग्रुप है? सहरिया ट्राइबल ग्रुप। और फिर जैसे आप यहाँ से देखोगे ये वाला जो पोर्शन है कहाँ से आपका मालवा और निमाड़ वाला, यहाँ से कौन सा ट्राइबल ग्रुप है? यहाँ पर आपको जो ट्राइबल ग्रुप दिखता है यहाँ पर वो है भील ट्राइबल ग्रुप। जैसे कि आप यहाँ चले गए तो पूरा ये वाला जो पोर्शन है आदिवासी इलाका है, यहाँ पर जो है बैतूल डिस्ट्रिक्ट, बैतूल में आपने कौन सा ट्राइबल ग्रुप देखा? तो बैतूल डिस्ट्रिक्ट में आपने कोरकू ट्राइबल ग्रुप को देखा। फिर जैसे कि आप यहाँ गए तो ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट है आपका? बालाघाट डिस्ट्रिक्ट। बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में आपने कौन सा ट्राइबल ग्रुप देखा? तो बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में आपने बैगा ट्राइबल ग्रुप देखा। बाकी पूरी की पूरी जो नर्मदा वैली है, मंडला, डिंडोरी, बालाघाट पूरे इन सभी जिलों में आपने कौन सा ट्राइबल ग्रुप देखा? तो गोंड। यहीं पे छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में आपने कौन सा ट्राइबल ग्रुप देखा? तो छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में आपने देखा भारिया। और फिर यहीं से आपने देखा ये वाला जो पोर्शन है तो यहाँ पर कौन सा ट्राइबल ग्रुप मिलेगा? तो यहाँ पर जो ट्राइबल ग्रुप मिलेगा उसको बोलते हैं कोल ट्राइबल ग्रुप, जो आपको पूरे बघेलखंड रीजन में जो मिलेगा उसको हम लोग बोलेंगे कोल ट्राइबल ग्रुप। तो ये अलग अलग ट्राइबल ग्रुप से जो मध्य प्रदेश के अलग अलग रीजन में हमको दिखे थे। भील, मालवा, निमाड़, बैतूल में कोरकू, छिंदवाड़ा में भारिया, बाकी पूरे नर्मदा वैली दक्षिण मध्य प्रदेश में गोंड फैले हुए, बैगा आपको मंडला, डिंडोरी, बालाघाट, कोर जो है आपको रीवा, सतना, सीधी सिंगरौली वाला जो बेल्ट है वहाँ पे कोल ट्राइब मिलेगी। उसी के अलावा जाते जाते एक एक और बढ़िया टॉपिक करेंगे हम लोग अभी, जिसका नाम क्या है? सॉइल ऑफ एमपी। नाम, टॉपिक का नाम क्या है? मध्य प्रदेश की मिट्टी। टॉपिक का नाम क्या है? सॉइल ऑफ मध्य प्रदेश या मध्य प्रदेश की मिट्टी के नाम से भी हम लोग इस टॉपिक को कहते हैं। ये वाला जो टॉपिक है सॉइल ऑफ एमपी, बेसिकली अगर मैं आपसे पूछूं कि यहाँ से किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, बहुत बेसिक को बहुत जनरलाइज क्वेश्चन आते हैं हर बार। वो ये पूछता है काली मिट्टी मध्य प्रदेश में कहाँ मिलती है, कपास के लिए कौन सी मिट्टी बेनिफिशियल है, आपका वो ये पूछ सकता है कि रेगुड़ सॉइल किसको कहते हैं, वो आपसे पूछता है मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी है, ब्लैक सॉइल है। वो आपसे पूछता है मध्य प्रदेश में कछारी सॉइल कहाँ मिलती है, लेटेराइट सॉइल कहाँ मिलती है, मध्य प्रदेश में रेड एंड येलो सॉइल कहाँ मिलती है। इस टाइप के वो क्वेश्चन है, बहुत जनरलाइज है, पाँच दस मिनट में टॉपिक खत्म हो जाएगा। लेकिन उसके पहले सॉइल क्या होती है, मिट्टी क्या होती है, the upper most layer of the earth crust which supports life and having organic and inorganic components. तो ये इसको आप किसको बोलोगे, उसको आप बोलोगे सॉइल। तो याद आ गई डेफिनेशन कि the upper most layer of the earth crust which supports life having organic and inorganic component is known as soil. और सॉइल का जो फॉर्मेशन होता है वेदरिंग वगैरह की प्रोसेस के थ्रू होता है। और सॉइल का जो नेचर है, सॉइल की जो क्वालिटीज है, डिपेंड करती है पेरेंटल रॉक के ऊपर। तो वो हमसे पूछता है मध्य प्रदेश में आपको कितने टाइप की जो सॉइल है मिलती है। तो मध्य प्रदेश में आपको जो अलग अलग टाइप की जो सॉइल है वो मिलती है, वो कौन कौन सी है। पहली जो आपकी सॉइल है वो आपको कौन सी मिलेगी, रेड एंड येलो सॉइल। कौन सी soil, red and yellow soil. कौन सी सॉइल, वो है आपकी रेड एंड येलो सॉइल। फिर एक और जो चीज़ है वो जो आपको मिलती है वो कौन सी सॉइल मिलती है, रेड एंड येलो सॉइल के बाद आपको यहाँ पर मिलेगी ब्लैक सॉइल। मध्य प्रदेश में कौन सी मिट्टी आपको एक और मिलेगी, वो मिलती है मध्य प्रदेश में आपको, जिसका नाम है ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल के अलावा मध्य प्रदेश में जो आपको दूसरी मिट्टी मिलती है वो कौन सी है आपकी, रेड एंड येलो सॉइल। कौन सी, रेड एंड येलो सॉइल। तो रेड एंड येलो मिट्टी। फिर उसके अलावा आपको मध्य प्रदेश में एक और मिट्टी मिलती है जिसको हम लोग कहते हैं एलुवियल सॉइल। कौन सी मिट्टी, एलुवियल सॉइल। तो ये आपकी एक आ गई एलुवियल, जिसको कुछ इलाकों में कछारी के नाम से भी कहा गया। तो रेड एंड येलो एलुवियल। और एक और मिट्टी आपको मध्य प्रदेश में मिलती है जिसको हम लोग क्या नाम से कहते हैं, लेटेराइट सॉइल कहते हैं, है ना। तो मध्य प्रदेश में ऐसे पांच प्रकार की मिट्टी आपको मिलती है। कितने प्रकार की मिट्टी आपको एमपी मिल रही है, तो मध्य प्रदेश में बेसिकली आपको फाइव टाइप की सॉइल जो है आपको मध्य प्रदेश में मिलने वाली है। तो five types of soil found in MP, ठीक, ये वाली चीज। और जैसे कि हम लोग बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे किस मिट्टी के बारे में, ब्लैक सॉइल के बारे में। क्यों? और पहली बात है कि ये ब्लैक सॉइल मध्य प्रदेश में हमको कहाँ मिलने वाली है। जैसे कि आप देखोगे ब्लैक सॉइल जो है, अगर हम मैप के थ्रू इसको समझने की कोशिश करें तो ये हमारा मध्य प्रदेश का मैप बनाने की कोशिश की और फिर हमने देखा कि ये वाला जो पोर्शन है मालवा निमाड़ और ये वाला जो पोर्शन है नर्मदा वैली वाला, यहाँ पर आपको ब्लैक सॉइल दिखेगी। यहाँ पर आपको क्या दिखेगी, यहाँ पर आपको ब्लैक सॉइल दिखेगी। और ब्लैक सॉइल ही मध्य प्रदेश में तीन टाइप की मिलती है। ब्लैक सॉइल ही मध्य प्रदेश में कितने, तीन टाइप की मिलती है। कैसी, पहली मिलती है हमको मीडियम ब्लैक। कैसी मिलती है, पहली हमको मिलती है मीडियम ब्लैक सॉइल। फिर हमको मध्य प्रदेश में एक और ब्लैक सॉइल मिलती है, उसका नाम क्या है, डीप ब्लैक सॉइल। कौन सी black soil, deep black soil. और फिर तीसरी जो हमको मिलती है उसका नाम क्या है, शैलो ब्लैक सॉइल। कौन सी, शैलो ब्लैक soil, medium black soil, deep black soil और शैलो ब्लैक सॉइल। अब जैसे यहाँ से बात कर रहे हैं <clears throat> कि जो मीडियम ब्लैक सॉइल है ये हमको मध्य प्रदेश में, ब्लैक सॉइल ओवरऑल एमपी में कितनी ब्लैक सॉइल हमको मिलती है, तो मध्य प्रदेश में जो ओवरऑल जो ब्लैक सॉइल है वो कितनी है, मैक्सिमम 47% एरिया पे आपको ब्लैक सॉइल मिलती है मध्य प्रदेश में। इसी ब्लैक सॉइल को हम लोग रेगूर सॉइल के नाम से भी कहते हैं। किस सॉइल के नाम से? रेगूर सॉइल। इस ब्लैक सॉइल में हमको ह्यूमस सबसे ज़्यादा मिलता है। क्या? ह्यूमस क्वांटिटी हमको सबसे ज़्यादा मिलेगी। और ये जो ब्लैक सॉइल होती है ये किसके लिए जानी जाती है? कॉटन के प्रोडक्शन के लिए जानी जाती है। किसके लिए? कॉटन के प्रोडक्शन के लिए जानी जाती है। तो ब्लैक सॉइल मध्य प्रदेश के 47% एरिया मिलती है, इसको रेगूर सॉइल भी कहते हैं। और यहाँ पर हमको ह्यूमस की क्वांटिटी सबसे ज़्यादा मिलती है और कॉटन भी सबसे ज़्यादा मिलता है। ब्लैक सॉइल में बेसिकली हम लोग देखते हैं सबसे पहले तीन प्रकार की मिलती है। Medium black soil. Medium black soil जो आपको है वो कहाँ मिलेगी? तो मीडियम ब्लैक सॉइल आपको मिलेगी मालवा एंड निमाड़ रीजन। कौन से रीजन में? मालवा और निमाड़ रीजन में आपको कौन सी black soil, medium black soil मिलेगी। और आप सभी को पता है कि इसी मालवा और निमाड़ रीजन में सबसे ज़्यादा कॉटन का प्रोडक्शन होता है। तो ये आपका एक चीज़ निकल के आ गई। फिर एक और है डीप ब्लैक सॉइल। तो ये डीप ब्लैक सॉइल आपको कहाँ मिलेगी? तो डीप ब्लैक सॉइल आपको मिलेगी सेंट्रल नर्मदा वैली में। डीप ब्लैक सॉइल आपको मध्य प्रदेश में कहाँ मिलेगी? ये मिलेगी सेंट्रल नर्मदा वैली, मतलब आपका नर्मदापुरम, मतलब आपका हरदा, मतलब आपका रायसेन। यहाँ पर आपको डीप ब्लैक सॉइल मिलेगी और ये पूरा क्षेत्र जो है वीट के प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है। और फिर आपको मिलेगी शैलो ब्लैक सॉइल। ये जो शैलो ब्लैक सॉइल है मध्य प्रदेश में कहाँ पर सबसे ज़्यादा मिलती है? तो शैलो ब्लैक सॉइल आपको मिलेगी कहाँ पर? बैतूल और छिंदवाड़ा में। शैलो ब्लैक सॉइल मध्य प्रदेश में कहाँ मिलेगी? शैलो ब्लैक सॉइल जो है मध्य प्रदेश में आपको मिलेगी बैतूल और छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में। तो ये भी एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा, medium black soil, deep black soil और शैलो ब्लैक सॉइल। तो ऐसे करके तीन जगह पर आपको मिट्टी मिलेगी। जैसे हमने देखा medium black soil Malwa Nimar में, deep black soil central Narmada valley में और शैलो ब्लैक सॉइल जो है आपका बैतूल छिंदवाड़ा वाले रीजन में मिलेगी। ब्लैक सॉइल मध्य प्रदेश में 47% एरिया मिलती है, इसको रेगुर सॉइल भी कहते हैं। इसमें ह्यूमस की क्वांटिटी सबसे ज़्यादा होती है, कॉटन के प्रोडक्शन के लिए जाने जाती है। फिर एक और जो मिट्टी है जिसका नाम क्या है, लेटेराइट सॉइल, जिसको हम यहीं पर खत्म कर देते हैं कि मध्य प्रदेश में लेटेराइट सॉइल हमको सबसे ज़्यादा कहाँ मिलती है। तो ये वाला जो रीजन आपको दिखता है कौन सा, सिवनी बालाघाट वाला रीजन। तो लेटराइट सॉइल मध्य प्रदेश में कहाँ पर आपको मिलने वाली है? लेटराइट सॉइल आपको मिलने वाली है सिवनी और बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में आपको जो मिट्टी मिलने वाली है वो आपको कहाँ पर, जो सिवनी बालाघाट में लेटराइट सॉइल। ये जो सॉइल है बेसिकली आपको किस वजह से होती है, लीचिंग वगैरह की वजह से आपको ये जो सॉइल है इसका फॉर्मेशन होता है। और बहुत ज़्यादा एक्सेसिव क्या होती है, वाटर लॉगिंग जब होने लगती है तो इस सॉइल का फॉर्मेशन होता है, जो बहुत ही फर्टाइल नहीं होती। ये सॉइल क्या है, फर्टाइल नहीं होती। फिर जैसे यहाँ से आप देखोगे तो एक और मिट्टी आपको बच रही है जिसका नाम है रेड एंड येलो सॉइल। कौन सी मिट्टी है, रेड एंड येलो सॉइल। तो red and yellow soil Madhya Pradesh के कौन से रीजन में, red and yellow soil Madhya Pradesh के इस वाले रीजन में, मतलब बघेलखंड वाले रीजन में या ईस्टर्न पोर्शन ऑफ एमपी है, यहाँ पर आपको रेड एंड येलो सॉइल मिलने वाली है। ठीक है, यहाँ पर मैंने वापस रेड एंड येलो लिख दिया, बेसिकली मिक्स्ड सॉइल एक टाइप है। ठीक, तो mix soil, black soil, red and yellow, alluvial, laterite. तो ये जो है आपका रेड एंड येलो सॉइल, ये आपको मध्य प्रदेश में कहाँ मिलेगी, ये मध्य प्रदेश के बघेलखंड रीजन में मिलेगी, मतलब ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट्स। ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट मतलब ये उमरिया, शहडोल, अनूपपुर वाले जो जिले हैं, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, ये वाले जो जिले हैं आपका सतना, ये वाले जो जिले हैं यहाँ पर आपको ये मिलेगी। इसके अलावा आप यहाँ से एक और चीज़ देखते हो कि यहाँ पर किसका प्रोडक्शन होता है, राइस का। इस मिट्टी का कलर रेड क्यों होता है, आयरन ऑक्साइड की वजह से, है ना, या फेरिक ऑक्साइड की वजह से बोल सकते हो कि फेरिक ऑक्साइड की वजह से इस जो मिट्टी है इसका कलर क्या होता है, फेरिक ऑक्साइड की वजह से इस मिट्टी का कलर क्या होता है, रेड होता है। तो ये भी याद रखिएगा कि फेरिक ऑक्साइड की वजह से इस मिट्टी का कलर क्या होता है, रेड होता है। मध्य प्रदेश के बघेलखंड में अनूपपुर, उमरिया जो आपका सतना है वहां पर मिलेगी। राइस इसमें होता है, फेरिक ऑक्साइड की वजह से इसका कलर रेड एंड येलो होता है। फिर आती है आपकी एल्यूवियल सॉइल। अब ये एल्यूवियल सॉइल मध्य प्रदेश में कहाँ मिलेगी, एल्यूवियल सॉइल जो है एमपी के ये वाले पोर्शन में, नॉर्दर्न पोर्शन में आपका बेसिकली कौन सा है, भिंड, मुरैना, श्योपुर। एल्यूवियल सॉइल आपको कहाँ मिलेगी, भिंड, मुरैना, श्योपुर में मिलेगी, जिसको उस क्षेत्र में कछारी के नाम से भी हम लोग कहते हैं। क्यों? अब तुम बोलोगे अलग अलग नहीं होती क्या? अलग अलग होती है, लेकिन पार्टिकल का जो साइज है उसकी वजह से अलग अलग होती है, उसका ये एक पार्ट आप इसको बोल सकते हो। और ये उतनी फर्टाइल नहीं होती है, कैसी है, लेस फर्टाइल सॉइल है। ये आपका कौन सा एलुवियल सॉइल हो गया। और लास्ट बचती है मिक्स्ड सॉइल। तो मध्य प्रदेश का जो बुंदेलखंड वाला रीजन है, यहाँ पर हमको कौन सी मिट्टी मिलती है, तो मिक्स्ड सॉइल मिलती है। तो मिक्स्ड सॉइल मध्य प्रदेश में कहाँ पर मिलने वाली है, मिक्स्ड सॉइल मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड जिले रीजन में आपको मिलने वाली है। तो मध्य प्रदेश में सॉइल के अलग अलग टाइप है। यहीं पर मैंने जल्दी से आपको खत्म कर दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है सेशन, आपको याद रखिएगा। मिक्स सॉइल बुंदेलखंड में, ब्लैक सॉइल आपको यहाँ पर ये अलग अलग रीजन में, मालवा निमाड़ में, रेड एंड येलो सॉइल आपको बघेलखंड में, एल्यूवियल सॉइल आपको नॉर्थ एमपी में दिखाई देगा, कछारी बोलते हैं। और जो आपका लेटराइट सॉइल है आपको ये साउथ ईस्टर्न पार्ट, ये कहाँ मिलेगा लेटराइट सॉइल, अगर आपको इसको ऐसे भी देखना है तो लेटराइट सॉइल मध्य प्रदेश के कौन से साउथ ईस्टर्न पार्ट में आपको लेटराइट सॉइल मिलती है। ये सिवनी बालाघाट वगैरह में वाटर लॉगिंग वगैरह से इसका फॉर्मेशन होता है। तो ये आपकी एक और सॉइल यहाँ पे खत्म हो गई और इसी सॉरी एक और टॉपिक आपका खत्म हो गया। इसके बाद जो अपना नेक्स्ट टॉपिक यहाँ से जा रहा है जिसको अपन लोग करने वाले हैं वो है वो है ज्योग्राफिकल डिवीजन्स ऑफ मध्य प्रदेश। और जैसे ही हम लोग देखेंगे, आपने सुना होगा मध्य प्रदेश को अलग अलग फिजियोग्राफिक डिवीजन के बेसिस पे बांटा गया है। और जब हम देखते हैं कि वो कैसे बांटा हुआ है तो पहले हम यहाँ से उसका ये देखते हैं, ये वाला पोर्शन। जब आप देखोगे कि मध्य प्रदेश को ज्योग्राफिकल डिवीजन पे कैसे बांटा गया है, जिसमें मुख्यतः आपको दिखाई देता है सेंट्रल हाईलैंड्स, सतपुड़ा मैकल और ईस्टर्न पार्ट, जिसमें मध्य प्रदेश का एक बहुत बड़ा हिस्सा है जो किसके अंडर में आता है, सेंट्रल हाईलैंड्स में, जिसमें आप देखोगे कि रीवा पन्ना प्लेट्यू, जिसमें आपका बुंदेलखंड प्लेट्यू, जिसमें आपका नर्मदा वैली, जिसमें आपका बुंदेलखंड प्लेट्यू, ये सारे के सारे सेंट्रल हाईलैंड्स के पार्ट आते हैं, जिसमें आप कौन सा देखोगे, central India plateau, Bundelkhand plateau, Rewa Panna plateau, Malwa plateau और नर्मदा वैली रीजन। तो ऐसे पांच करके रीजन है। तो सबसे पहले हम सेंट्रल हाईलैंड्स को देख लेते हैं। इसमें सबसे पहला जो पार्ट आ रहा है वो है central India plateau. Central India plateau basically Madhya Pradesh के कौन से रीजन को कवर करता है, ये मध्य प्रदेश के नॉर्थ रीजन को कवर करता है। इसमें आपका ग्वालियर, इसमें आपका भिंड, इसमें आपका मुरैना है ना, इसमें आपका श्योपुर, शिवपुरी, ये वाले जो रीजन आ रहे हैं। और इस पूरे रीजन में आपको जो है continental type of climate condition मिलने वाली है। कैसी कंडीशन है, कॉन्टिनेंटल टाइप ऑफ क्लाइमेट। और यहाँ पर जो रॉक सिस्टम आपको मिलने वाला है वो मिलने वाला है कैसा, विंध्यन रॉक सिस्टम आपको इस पूरे इलाके में मिलने वाला है। तो ये आपका क्या है, सेंट्रल इंडिया प्लेट्यू है जो हमको याद रखना है, जो मध्य प्रदेश में जो एक बड़ा एरिया कवर करता है, टेन परसेंट के आसपास जो है मध्य प्रदेश के ज्योग्राफिकल एरिया कवर करता है। फिर एक आता है बुंदेलखंड प्लेट्यू। बुंदेलखंड प्लेट्यू में भी हमें कैसी continental type of climatic condition, मतलब एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशन मिलती है। इसमें आपका निवाड़ी, इसमें आपका निवाड़ी, इसमें आपका टीकमगढ़, इसमें आपका टीकमगढ़, इसमें आपका छतरपुर, मतलब बुंदेलखंड के जो जिले हैं वो सारे आएंगे। और ये जो है आपका बुंदेलखंड प्लेट्यू, ये मध्य प्रदेश में आप देखोगे कि ये भी एक बड़ा एरिया कवर करता है आपका। तो ये आपका कौन सा है, बुंदेलखंड प्लेट्यू। फिर एक आता है रीवा पन्ना प्लेट्यू, यहाँ पर आपको कौन सा रॉक सिस्टम मिलता है, विंध्यन रॉक सिस्टम। कैसा रॉक सिस्टम मिलता है, यहाँ पर आपको विंध्यन रॉक सिस्टम मिलता है। यहाँ पर आपको कड़प्पा रॉक सिस्टम मिलता है। यहाँ पर कैसा, विंध्यन रॉक सिस्टम, यहाँ पर आपको कड़प्पा रॉक सिस्टम। तो दो टाइप के रॉक सिस्टम आपको यहाँ पर मिलते हैं। और यहाँ पर कैसी क्लाइमेटिक कंडीशन यहाँ पर मिलती है, यहाँ पर आपको मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट कुछ हद तक मिलता है, या tropical monsoon type of climatic condition मिलती है। और ये वाले रीवा पन्ना प्लेट्यू में आपको डायमंड के रिजर्व्स भी मिलते हैं। इसी के अलावा आप देखते हो मालवा प्लेट्यू। मालवा प्लेट्यू की सबसे खास बात कि मध्य प्रदेश का लार्जेस्ट ज्योग्राफिकल डिवीजन, अगर आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा ज्योग्राफिकल डिवीजन कौन सा है, मध्य प्रदेश का लार्जेस्ट ज्योग्राफिकल डिवीजन जो है आपका क्या है, मालवा प्लेट्यू है, जो मध्य प्रदेश का अट्ठाईस परसेंट के आसपास का एरिया कवर करता है। तो मध्य प्रदेश का largest geographical division Malwa plateau. और इस मालवा प्लेट्यू की एक खास बात, सब चीज़ तो हम पढ़ के आ ही चुके हैं, सॉइल से लेके सब खास बात। एक खास बात यह है कि इसका ओरिजिन कैसा है, इसका ओरिजिन आपको याद रखना है कि इसका ओरिजिन कैसा है, वॉल्केनिक ओरिजिन है। इसका ओरिजिन आपको कैसा दिखाई देता है, तो इसका जो ओरिजिन है वो है आपका वॉल्केनिक ओरिजिन। तो ये भी याद रखिएगा कि मालवा प्लेट्यू के बारे में कि लार्जेस्ट ज्योग्राफिकल डिवीजन है, 28% के आसपास एरिया कवर करता है। ये वॉल्केनिक ओरिजिन का हमको दिखाई देता है। यहाँ पर इसका जो क्लाइमेट है सबसे सूटेबल क्लाइमेट माना जाता है। उसके अलावा नर्मदा वैली, यहाँ पर मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट, जिसमें आपको नर्मदा के जो नर्मदापुरम, रायसेन, जितने भी जिले नर्मदा जहाँ से क्रॉस करती है, नरसिंहपुर, वो सब दिखते हैं, नर्मदा वैली है। और आप देखोगे कि इसके बाद ज्योग्राफिकल जो आपका मालवा प्लेट्यू, मालवा प्लेट्यू है, उसके बाद सबसे बड़ा ज्योग्राफिकल डिवीजन जो है 26% के आसपास जो है आपको नर्मदा वैली का दिखता है। और फिर यहीं से हम लोग देखते हैं वो आपका कौन सा है, ईस्टर्न प्लेट्यू और सतपुड़ा मैकल रेंज। ये ईस्टर्न प्लेट्यू जो है इसके बारे में खास बात, मतलब मध्य प्रदेश का जो ईस्टर्न पार्ट बघेलखंड, ये मध्य प्रदेश का स्मॉलेस्ट ज्योग्राफिकल डिवीजन है। कैसा है? स्मॉलेस्ट ज्योग्राफिकल डिवीजन है जो मध्य प्रदेश के ईस्टर्न पार्ट में पड़ता है, जो मध्य प्रदेश का मात्र सेवन परसेंट एरिया कवर करता है। तो मध्य प्रदेश का जो सबसे बड़ा ज्योग्राफिकल डिवीजन मालवा प्लेट्यू है। यहाँ पर आपको कैसी बेसाल्टिक रॉक सिस्टम मिलेगा, या वॉल्केनिक ओरिजिन का है। ईस्टर्न जो बघेलखंड प्लेट्यू है, यहाँ पर आपको गोंडवाना रॉक सिस्टम मिलेगा। मध्य प्रदेश का स्मॉलेस्ट ज्योग्राफिकल डिवीजन है। मध्य प्रदेश में कोल रिजर्व्स के लिए जाना जाता है। सतपुड़ा मैकल रीजन, सतपुड़ा मैकल रीजन जो है मध्य प्रदेश में जो सतपुड़ा माउंटेनियस रीजन वाला पार्ट है उसको सतपुड़ा मैकल रीजन कहते हैं। ये बेसिकली ट्राइबल ग्रुप्स के लिए जाना जाता है। मैक्सिमम जो ट्राइब्स है आपके वो आपको इसी रीजन में मिलेंगे। मैक्सिमम जो नेशनल पार्क्स है एमपी के इसी रीजन में मिलेंगे। यहाँ पर भी जो आपको क्लाइमेट मिलने वाला है वो मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट मिलने वाला है। तो इस तरीके से हम लोग तोड़ते हैं और यहीं पर हम देखेंगे इस मैप के थ्रू, अगर इसको एक बार और देख लो तो तुम्हारा रिविजन हो जाएगा। सबसे पहले आपने एक इसको देख लो कि प्लेटियो ऑफ बघेलखंड। तो प्लेटियो ऑफ बघेलखंड की जब मैं बात कर रहा हूं तो मध्य प्रदेश का स्मॉलेस्ट ज्योग्राफिकल डिवीजन है, सात परसेंट का एरिया कवर कर रहा है। ये पूरा जो ईस्टर्न पार्ट है इसको हमने क्या बोल दिया, ये जो पूरा ईस्टर्न पार्ट है हमने इसको क्या बोल दिया, इसको हमने बोल दिया प्लेट्यू ऑफ बघेलखंड के नाम से कहते हैं। फिर ये जो आपका जो पूरा पोर्शन जा रहा है सतपुड़ा मैकल रीजन जो है माउंटेनियस रीजन, जहां पर आपको मैक्सिमम जो है मिनरल्स मिलते हैं। यहाँ पर आपको क्या मैक्सिमम मिनरल मिलेंगे, जिसमें आप देखोगे कि यहीं पर आपको क्या मिल जाएगा, यहीं पर मैंगनीज मिल जाएगा, यहीं पर आपको क्या मिल जाएगा, यहीं पर आपको कॉपर मिल जाएगा, इसी वाले रीजन में आपको क्या मिल जाएगा, इसी वाले रीजन में आपको ग्रेफाइट मिल जाएगा, है ना। तो यहाँ पर मैक्सिमम जो मिनरल्स है आपके मध्य प्रदेश के इसी वाले रीजन में आपको वेनेडियम मिलता है बैतूल डिस्ट्रिक्ट में। तो ये वाले रीजन में आपको क्या मिनरल्स बहुत सारे मिलने वाले हैं। फिर आपकी नर्मदा सोन वैली जो है आपका ये वाला पोर्शन है। मालवा प्लेट्यू मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा ज्योग्राफिकल डिवीजन 28% के आसपास। इसका ओरिजिन कैसे दिखता है, इसका ओरिजिन हमको कैसा दिखता है, ये वॉल्केनिक ओरिजिन का है। मालवा प्लेट्यू कैसे ओरिजिन का है, मालवा प्लेट्यू आपको वॉल्केनिक ओरिजिन का दिखाई देता है। यहाँ पर आपको कैसी मिट्टी मिलती है, तो यहाँ पर आपको मालवा प्लेट्यू में जो है ब्लैक सोइल दिखाई देती है। तो ये भी याद रखिएगा कैसे ओरिजिन का है, वॉल्केनिक ओरिजिन का है। और फिर जैसे ही हम लोग यहाँ से जा रहे हैं तो आपका ये वाला पोर्शन दिखाई देता है। कौन सा पोर्शन, जो आपका सेंट्रल इंडिया प्लेट्यू है। और ये आप देखोगे सेंट्रल इंडिया प्लेट्यू यहाँ तक आता है ऐसे कवर करते हुए। तो आपका ये मध्य प्रदेश में हम लोगों ने कुछ अलग अलग इलाके देखे थे, जिसको हम लोग इस डायग्राम के थ्रू हमने उसको समझने की कोशिश भी की थी कि ये इस तरीके से हम लोग इसका बाइफर्केशन करते हैं। याद रखने के लिए तुम बोलोगे हमको नहीं समझ में आ रहा, कोई दिक्कत नहीं, सबसे बड़ा ज्योग्राफिकल डिवीजन याद रख लो, क्या मालवा प्लेट्यू जो वॉल्केनिक ओरिजिन का है, बेसाल्टिक रॉक सिस्टम के बना है। सबसे छोटा ज्योग्राफिकल डिवीजन याद रख लो एमपी का, बघेलखंड प्लेट्यू जो सेवन परसेंट के आसपास एरिया कवर करता है, मालवा प्लेट्यू 28 परसेंट के आसपास एरिया कवर करता है। बाकी पूरा जो हम लोग ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हैं, हमने डायमंड पढ़ा, कड़प्पा रॉक सिस्टम, तो रीवा पन्ना प्लेट्यू है ना। ये जो आपका ये जो बुंदेलखंड प्लेट्यू, अगर आप एक चीज़ मैं आपको यहाँ से बता दूँ तो आपको मध्य प्रदेश में कहीं पूछेगा कि आर्कियन रॉक सिस्टम मध्य प्रदेश में आपको कहाँ मिलता है, तो आर्कियन रॉक सिस्टम आपको इसी जो है बुंदेलखंड प्लेट्यू मिलेगा। तो ये एक चीज़ छुट्टी थी वो बता दी। विंध्यन रॉक सिस्टम हमको इस वाले मिलेगा, बेसाल्टिक रॉक सिस्टम हमको इस वाले मिलेगा, यहाँ पर हमको थोड़ा सा धारवाड़ रॉक सिस्टम मिलेगा, फिर यहाँ पर हमको गोंडवाना रॉक सिस्टम मिलना चालू हो जाएगा। नर्मदा वैली में हमको टर्शरी रॉक सिस्टम मिलता है थोड़ा बहुत। तो इस तरीके से हम लोग ये पूरा देखते हैं। और रीवा पन्ना प्लेट्यू में फिर हमको विंध्यन रॉक सिस्टम मिलना चालू होता है। तो इस तरीके से हमने इसको तोड़ा है। और इसी के साथ Madhya Pradesh Geography के जो मैक्सिमम टॉपिक थे हम लोग 90 परसेंट से 100 परसेंट तक पूरे कर चुके हैं। मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि एनर्जी, डेमोग्राफी और कम्युनिकेशन भी करना है, लेकिन वो जो पार्ट है हम लोग उसको एमपी इकोनॉमी की मैराथन एक और लाने का सोचा है, जिसमें हम थोड़ा आराम से उसको और डिटेल में करेंगे। तो हम लोग उसको कहाँ करेंगे, हम लोग उसको एमपी इकोनॉमी में वहाँ पर कवर करेंगे। और जैसे ही हम लोग उसको वहाँ पर एमपी इकोनॉमी कवर करेंगे तो वो पूरा एमपी का एग्रीकल्चर, एमपी का geography, एमपी का जो है आप वहाँ देखोगे एनर्जी, एमपी का डेमोग्राफी और एमपी का थोड़ा बहुत प्लानिंग वगैरह, तो हम लोग उसको एमपी इकोनॉमी वाले पोर्शन में कवर कर लेंगे। यहाँ पर बेसिकली हमने इसको geography में के जितने पोर्शन है सब कुछ कवर कर दिए, तो उसका लोड मत लेना कि वो टॉपिक्स कहाँ हैं, तो आपको अगले एमपी इकोनॉमी मैराथन में सारे के सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। होप आपको ये मैराथन अच्छी लगी हो, क्लास अच्छी लगी हो, तो फिर मिलते हैं दोबारा। बाकी आप सभी को त्योहारों का मौसम चल रहा है तो त्योहारों की बहुत सारी शुभकामनाएं। पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए, है ना। चलिए thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। हैप्पी दिवाली एक बार फिर से आप सभी को। चलिए thank you.